वेलकम तू तु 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 पेपर वन का पार्ट टू इसमें आपको मिलेगा जिसमें यूनेट 6 से लेके यूनेट 10 तक कवर किया जाएगा इससे पहले हम पार्ट वन लेके आ चुके हैं अगर जिन्होंने पार्ट वन नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे रखा है वो आप उसके देख सकते हैं तो पार्ट वन और पार्ट टू को मिलाके ये टोटल 20 गंटे का कोर्स बनेगा पेपर वन के लिए जो यूट्यूब के तिहास में पहली बार 20 गंटे के अंदर आपको पेपर वन की तियारी करवाई जा रही है वो भी फ्री ओफ कोस्ट बस आप वीडियो देखें सासा लि बना मत भूलिए तो अगर हम पेपर टू के लिए वीडियो लेके आएंगे इसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो अगर आपको पीडियो नोट चाहिए स्टडी मेटेल चाहिए तो आप हमें इस नंबर पे कॉंटक्ट ओवाट्सअब कर सकते हैं तो अगर आपको हमारा टेलिग्रम चैनल जॉइन करना है फ्री वीडियो के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है आप असे जाके जॉइन कर सकते हैं अगल ćा पाधन यहन जो सल्सक्रिप्श का शब्द है परमान उस्कार्थ क्या है घ्यान का साथन है देखिए सबसे पहले मैं जो इसकी फॉन है प्रमान है सिंपल شब्द हो बताऊगा परमान होता क्या परमान को इंग्रिश पे गैत्ने प्रूफ अब देखिया अपने MA की होगा Master of Arts किया होगा कियोंने PhD किया होगा तो वो कैसे पता चलेगा कि आपने PhD किया है MPIL किया है MA किया है कुछ भी किया है वो आपको पता चलेगा आपके परमान पत्र यान की certificate से ठीक है फ्रेंच तो जैसे कोई वेखते आपको आपके गए कि मैंने MA किया हुआ है तो उसके लिए क्या होगा उसके लिए आप उसका परमान पत्र देखोगे तब ही ठीक है फ्रेंच यान की परमान एक ऐसी चीज है जो किसी प्रूफ के बारे में दर्शाती है अब यह मान के चले कि किसी अधाले में आप देखे देखे फ्रेंच की जज भी होता है वकील भी होते तो वहाँ पे मुझरिम भी होता है तो एक केश चल रहा हो कि हाँ वाके ही उसने चोरी की है चोरी के लग्शाम से पकड़ा हुआ है तो यह कैसे प्रमान इत होगा कैसे प्रमान होगा इसका कि उसने चोरी कि है तो सीधे शब्दों में तो होगा नहीं कहने से तो होगा नहीं तो वो सबूत मांगें सबूत कैसे होगा कि जह जगा पे चोरी की बात कही गई है अगर वहाँ पे CCTV कैमना में उसकी फोटो आ चुकी है कुछ भी उसका वीडियो बन चुका है तो उससे प्रमानित हो जाएगा प्रमान मिल जाएगे कि हाँ वाके ही यही चोर है तो किसी भी तरह से सिधन नहीं हो पाता तो उसे छोड़ दिया जाता है तो कहने का सिंपल मतलब है कि प्रमान एक ऐसी चीज है जिससे तो इसका अतात परिया भारतिय दर्शन में ज्यान विमानसा से इंग्रिश में ज्यान विमानसा को अबेस्टेमोलोजी कहते है ठीक है ज्यान जो भारतिय दर्शन है जो इंडिन फिलोस्पी है तो इसमें ज्यान विमानसा कहा जाता है तो फ्रेंट देखिए प्रमान का ध्यान यह है कि कैसे सही ज्यान प्रापत किया जा सकता है कोई कैसे जान सकता है कोई कैसे नहीं जान सकता और किसी चीज़ के बारे में किस हट तक ज्यान अरजित किया जा सकता है तो प्रमान का यह प्रमान यह देखता है परमान का परमान यह देखता है कि कोई जो है वो कैसे कोई व्यक्ति कैसे सही ग्यान प्रापत कर सकता है यानकि हम कैसे सही ग्यान को प्रापत कर सकते हैं परमान में यह देखा जाता है कोई कैसे जान सकता है या कितनी हद तक जान सकता है कि नहीं जान सकता है तो यह यह पर्मान में दिखा जाता है कि किसी चीज़ को जानना किसी चीज़ को ना जानना तो किस अधर जानना यह परमान में होता है प्राचीन और मद्धे युकीन भारतिय ग्रंथ स्टीक ग्यान और सत्ते के सही साधनों के रूम में पहचान करते हैं जो प्राचीन यानकी जो इंशेंट और मद्धे युकीन यानकी जो मौडरन हिस्ट्री है जो भारतिय ग्रंथ है उसमें accurate ग्यान यनकी सटीक ग्यान और सत्य के लिए सई साथनों को प्योग यनकी जो प्राचीन इतियास है जो मध्य कालीन जो इतियास है वहाँ पे अगर हमें correct knowledge या सत्य के बारे में जानना है तो उसके लिए परमान शब्द का प्रयोग किया जाता है हमें प्राचीन और मध्य कालीन जो भारतिये ग्रंथ है वहाँ पे इसका इस्तमाल बहुत हुआ है अब देखिए जो प्रमान है उसके छे रूप है प्राचीन काल और मध्य कालीन भारतिये जो ग्रंथ है उसमें प्रमान शब्द का इस्तमाल किया गया है उसके छे प्रकार बताएगए पहला कौन सा है दिखिए संस्क्री शब्द है प्रतेक्ष यहां प्रतेक्ष अनुमान या अनुमना फिर तीसरा है अपमना जिसे तोलना या उपमान भी कहते हैं नेक्स्ट है व्युत्पन यनकी अर्थपती फिर है अनुपलब्दी फिर है शब्द तो यह जो छे टाइप्स है यह है प्रमान की टाइप्स है इसी को हम एक एक डिस्कुस करेंगे अपने अगले लेक्षर में इन में से प्रतेक को भारतिय दर्शन के प्रतेक स्कूल द्वारा सशर्ता पूरंता आतम विश्वास और तुर्टी के संभामना के संदर में वर्गी गयत किया गया है तो प्रतेक को यनकी जो छे की छे जो इसके भारतिय दर्शन में जो परमान के छे परकार बताये गए है तो भारतिय दर्शन के यांकि इंडिन फिलोसपी के परते एक स्कूल परते एक स्कूल का मतलब है कि इंडिन फिलोसपी में हर जगा पर यानि कि भारतिय दर्शन के हर एक जगा पर इसका इस्तेमाल हुआ है तो फ्रेंट देखें कि भारतिय दर्शन के प्रते कूल दुआरा सेसरता पुरंता आतम उश्वात तुरूटी के संभावना के संदर में वर्गिग्रित किया गया है यानि कि जो ये 6 के 6 इसके जो परकार बताये गए है ये भारतिया दर्शन की हरे की पार्ट में इसको बर्गिग्रेत किया गया है तो देखिए friends होता है कि कई बार की होता है कि हमें जो परमान है hanussे हमें सटी ग्यान जो प्रापत करना है कई बार उसमें तूटियां भी आ जती यानकी गलतियां भी आ जाती है दुनिया की कोई चीज ऐसे नहीं है जो बिलकुल सही हो तो हरी चीज में गलती कोई न कोई होती है तो परमान के जो छे इसमें प्रकार बताये गए हैं उसी के अधार पर भारतिय दर्शन में इनको तो पताया गया है साथ में इन में तूटि होने की संद्भावना भी बताई गई है तो फ्रेंट देखें नेक्स्ट प्रमान शब्द यानकी प्रमान शब्द आमतर पर हिंदू धर्म के विभिन स्कूलों में पाया जाता है बाधिक द्यास में प्रमान को परमधा के रूप में संधर्बित किया गया है तो फ्रेंट बाधिक साहित्ते में प्रमान को प्रमदा के रोब में संदर्वित किया गया प्रमणना भी युक्ति की भारतिय दर्शन है उसमें जो अवधार्णा है जैसा की प्रमान है वैसा ही भारतिय जो दर्शन है भारतिय जो अवधार्णा है वहाँ पे एक और शब्था युक्ति जैसे प्रमान है वैसा ही युक्ति है युक्ति का आर्थ है कि किसी चीज को सो समझ की करना हम किसी चीज के प्रमान पर कैसे पहुंचते हैं जब हमें उसकी युक्ति पता हो तो प्रमणना भी और युक्ति भी दो शब्द इस्तमाल हुए हमारे भारतिये दर्शन में या भारतिये धार्णा में जिसका आते अनुप्रियोग या जो पहले से ही जानता है नवाचार, चत्रोभ्यान या कनेक्शन, कारेपणाली या तर्कचाल, एक साजुणना, अक्समिक्ता, साधन, विधी, नवीनता का अनुप्रियोग अथिक कुशलता से एक देश्य से प्रापत करना है तो फ्रेंड देखिए इसमें है क्या एपिस्टोमिलोजी जैसे हिंदी में ग्यान विमानसा कहते हैं तो इसमें है क्या कि जैसे नवाचार, कोई नवाग्यान हो, कुछ चत्रोभ्यान हो, कुछ युक्ति है, उस युक्ति को फॉलो करते करते हम एक प्रमान पर पहुंचाते हैं, या इनके प्रमान तक पहुंचने से पहले हमें कई चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, तो हम किस जीजों को कैसे प्रापत करेंगे, उसके लिए हमें किसी साधन की, किसी विधी की कही जीजों का इस्तवाल करना पड़ता है, तो नेक्स्ट है, युक्ति और प्रमान पर कुछ भारति गृंथों में एक साथ चर्चा की गई है, जिसमें युक्ति को फॉलो कर धारना के मादम से ग्यान प्रापत करने के निश्क्रिये, प्रिक्रिया के विप्रिद, ग्यान प् भी बताया गया है, इसमें युक्ति का अवलोकन, वही बात फिर से आगई, यानि कि युक्ति का अवलोकन करके, यानि कि हमें ये पता करना होगा, कि हमें किस चीज के बारे में ग्यान प्रापत करना है, उस चीज को पहले हम ध्यान में रखेंगे, उसके ध्यान में रखते करने के स्क्रिय प्रक्रिया के रूम में वर्नित किया गया है तो इसमें क्या है कि जैसा युक्ति के माध्यम से जैसे जो भी हम ग्यान प्राप्त करते हैं तो इसमें है क्या निश्क्रिय प्रक्रिया के विप्रीत ग्यान तो यानिकि जो हमें चीज हमें जो ग्यान प्रापत क कि यह प्रापत करते हैं वो हमें तो तर यह पूँचा देती है। तो लास्ट है देखें विशेश रूप से सांखे योग मिमानसा और अद्वैत वेदान्त हिंदु धर्म के स्कूलों द्वारा परमण के गरंतों में अनेक उनके अर्थ और गलतियां शामिल हैं देखें इसमें क्या है कि जो विशेश रूप से जो शांखे हैं योग मिमानसा और अद्वैत वेदान्त हैं यह हिंदु धर्म के स्कूलों द्वारा परमण जो परमान शब्द है उसका जो हिंदु धर्म के स्कूल है स्कूल मनलब की सांखे योग मिमानसा और द्वैत वेदान्त इन्हें हिंदु धरमों के स्कूल जो है वो बताया गया है यहां पर क्या है कि परमाद शब्द का प्रयोग हुआ है साथ में यह भी बताया गया है कि परमाद शब्द के साथ साथ उसके बारे में जानकर दिए गई है यही करने कि मुनिश गलती करते हैं और गलत ग्यान दक पहुंचते हैं अगर कोई जान सकता है तो कैसे हो सकता है गलत है और यदि हैसा है तो कोई कैसे पता लगा सकता है कि महामारी पत्ति तुरुटी पुरण है या किसी के निश्करिये सत्य को तुरुटी बनाया गया था ताकि स्वयकर संशोधित किया जा सके और सही ग्यान प्रापत किया जासके इसमें प्रेंट कुछ नहीं है कि जो सांखे योग मिमास अध्वे विदान्त हैं हिंदू रम के स्कूलों द्वारा यहां पर पहली बातों की गई है बात की गई है प्रमान की साथ ही गई है गलतियां की यानि कि इसमें यह पताए गया है कि अगर हम प्रमान को प्रापत करते हैं तो वो किसी ग्यान के द्वरा प्रापत करेंगे तो उस ग्यान में गलतियां भी हो सकती है तो कई बर के होता है क गलत ग्यान की चीज़ को प्रापत करने के चक्कर में कुछ जो मनुश्य है वो गलती कर लेते हैं गलत ग्यान तक पहुंच जाते हैं तो उने कैसे पता चलेगा कि उनने वो चीज गलब प्रापत की है, उनको सही ग्यान प्रापत नहीं हुआ है, तो वो कैसे उनको सही कर सकता है, यानकि जब एक इनसान किसी गलत ग्यान को प्रापत कर लेता है, तो उसे सही ग्यान की प्रापत करनी होती है, तो उसे कैसे पता चलेगा तो यह पता चलेगा उनकी गलतियों से जो किसमे बताई गई है सांखे योग विमान ज़ावर्द विधानत में यांकि हमारा टार्गेट क्या है प्रमान तक पहुचने का तो अगर हमें गलत गयान के प्रापत प्रापती होती भी है तो इसके द्वारा वो सही करने का सुझा भी यहाँ पे दिया गया है हमें परमान दो तरह से प्रापत होगा सही का भी गलत का भी कोई चीज गलत है इसका भी परमान हो जाएगा कोई चीज सही है इसका भी परमान हो जाएगा तो कौन सी चीज सही है कौन सी चीज गलत है उसके परमान के बारे में भी यहां पे डिसक्स किया गया थे पहले बाद है कि इसकी प्रवाशा बढ़ते हैं प्रतक्ष प्रतक्षा एक संस्क्रिट शब्द है और भारतिय योगी के दर्शन यानकी भारतिय जो फिलोसफी है इंडियन फिलोसफी है उसमें धार्णा के रूप में व्याख अगरी के फ्रेंस् तो जैसे एक्जाम्पल के तौरह आपने आपने यह देका कूई कोई देखने चलेगे कोई मोवी देखने चलेगे आपने पर्तक्षे बड़ी अब जिसने मूवी नहीं देखी है आपका फ्रेंड ने कोई वो बता रहा है कि उसमें ऐसी स्टोरी थी ऐसी स्टोरी थी यह तो गलत बता रहा है तो आपने इस knowledge को सही कैसे किया, तो उसे बोलते हैं प्रत्यक्ष, यहां कि जो घटना आपके आखों के सामने घटित हो, उसे बोलते हैं प्रत्यक्ष. ठीकिए, तो देखें, प्रत्यक्ष को मौटे तोर पर, दो प्रकारों में विवाजित किया जाता है, पहला है प्रतक्ष धाड़ना या अनभव दूसरा है समरन धाड़ना या सम्रीदी तो रेंड प्रतक्षा को दो प्रगारों में भाजित करते हैं इसके दो टाइप से पहला है प्रतक्ष धाड़ना या अनभव यहन की जो चीज आप अपने अनभव से प्रापत करते हैं कान माँख कान और हमारा टप्रेश यह यक्यान की स्किन को इंधी अंकों हमें जाइव से सुंगते हैं घ्रस भते हैं danis कर रहे हैं स्वारच टेस्ट कर्दे यब प्रतक्षा में आएंगे आपके पांच ग्यानिद्रियां ठशटी या निंदरी नहीं आएंगी वह कहांप पर आएगी सम्रंधाना में देखे सम्रंधाना स्मूरिदी में क्या है कि जो आपके दिमाग में जो जिजए है जो आपने याद राएग tecnica कोई बी इंसीरिंट और कोई भी धाड़ना विशेष्ट विशेष्था को पहचानने के बिना बनाई जाती है देखे यहां पर क्या है कि जो इसमें निर्विकल्ब में विभाजित कर सकते हैं ठीक है तो इसमें है क्या कि अगर हमें किसी वस्तु के कर Viel कि अगर हम किसी बारे में उसके बारे में ठीक है विशेष्ट विशेष्टा पहचाने बेना हम जब कोई चीज करते हैं और वहत्पह बॉरन धाड़ना या सब जिकनः विशेष्ट पर देखते हैं पैले थे देखते हैं कि जहाब किसी विशेष्ट के दिखते हैं शूरभ दिखते हैं ठाड़न देखें देखें अध्यवैत्-विदान्त में विवेयं कि अभवय धारन प्रकार्मात्परन है क्यों इसका अर्थ है कि परमवार्श्वक्ता या ब्रामन या सु Means 10 हो सकता है मुक्ती होती है देखें समें जहिए कि जहिकी अध्यर हुआuage रहेध्यफ्ट्ल थे तो परिच्श्च में सामने घटित होती। हैं, तो प्रभड को प्रापत करने , तो प्रभड को प्रापत करने के चार प्रीके हैं, पैला है इंद्री प्रधिषटा, जनकी किacesे कहता हैं इंद्रय बोध्, यह मानस प्रदिश्टा किसे क्यों हैं जहोद्ण प्रदिश्टा किसे आतम जतना से योगा ब्यास शसामने अंतर खिन से पर यह चाहर पर रखी जो टॉब्स है ये थैप ये पर्तक्सा की है शायर भी आपको कोई अपने लेक्षर में ये बताएं तो आजका लेक्षर काफी स्पेशल है इसको अच्छ से देख सकते हैं तो देखे फ्रेंट्स योग परचार का यह अंतिव तरीका केवल एक बार सोलब है जब एक योगी ने योग के आठ गुना पत का भ्यास किया और अशुद्य को हटा दिया ताकि वे अधिक पुरर रशुद रूप से महजूस कर सके हैं अब यहां पर आठ गुना पत यहनकी एट फोल्ड पाथ जीवन के वह आठ रस्ते यह किस ने दिया था यह गौतम बुद्ध ने दिया था उन्होंने एक बात बोली थी कि दुनिया क तो फ्रेंट से अब किसमे शामिले यह शामिल है योग में तो इसका प्रयो कोन करता है एक योगी एक सचा योगी आजकल की योगी नहीं एक सचा योगी जोगा वो आठ रस्तों पर चलेगा उस रस्ते पर चलके वो ठीक है इसका अभ्यास करेगा यानि कि जो आखरी योगा भ्यास है यह प्रतक्ष के अंदर आता है इसका इस्तमाल कौन करेगा योगी करेगा क्यूं करेगा क्यूंकि उसे अपनी अशुद्यों को हटाना है हटाने के बाद वो अपने आपको शुद्र मेसूस कर सके अशुद्यां हम फ्रेंट्स हमारे अंदर होती हैं हम किसी से बुरा करते हैं कुछ भी करते हैं तो हमारे अंदर अशुद्यां आ जाती है यह बात नहीं कि गंगा नहा लिया तो हो गया सब कुछ भी उसे पाप करने लगे ऐसा नहीं है आप अपने मन की शुद्यां हटाईए कैसे अटा सकते हैं जोगा भ्यास से उसके बाद आपने आपको आप शुद्रुप से मैसूस करेंगे ठीक है तो प्रतेक्षा में वह चीज आते हैं कि जो हमारी आखों सामने घटना घटी दोती है तो नेक्स अनुमान ठीक है अनुमान का क्या रहत है अनुमान एक संस्क्री भाशा संस्क्री शब्द है जिसका अनुमान जा ग्यान जो इस प्रकार है देखें परहें सिंपल जी बात है अनुमान होता क्या है कि जब हम किसी चीज़ के बारे में अंदाज लगाते हैं या अंदाजा लगाते हैं वो होता है अनुमान आप सिंपल सी बात करते हैं पेपर 1 में इतने कॉशन किये मैंने पेपर 2 में इतने कॉशन किये अब आप वो देख लोगे कि मेरे इस एक्जाम में कितने कॉशन सही थे कितने गलत है मैं क्या इस बार पास हो पाऊंगा या पाऊंगी क्या मैं फेल हो जाऊंगा या जाऊंगी ठीक है तो आप इससे एक अ अनुमान लगा लिते हो वो होता है अर्मान तो अनुमान फृ करन अब्रेंस शुन यह बादल भूहे हैं आज बारिश ज्रूर होगी तो धू बारिश अगर हो गई तो आपका अनुमान हो गया सही अगर धूप निगल है तो आपका अनुमान गलत हो गया यानकी जो knowledge थी वो correct थो हो यह नी ठीक है? यानकी अनुमान है क्या तो देखे फ्रेंट्स यह भारतिय दर्शन में प्राणों या सही ग्यानों के स्तुरोतों में से एक है अनुमना यानकी अनुमान एक नए निश्कर्स और सच्चाई तक पहुँआने के लिए अवलोकन पिछले सत्य उर् कारण का प्योग कर रहा है यह यानकी इसमें होता है कि जो अनुमान होता है वो है क्या? एक अनुमान से हम एक नए निश्कर्स पर पहुँँचते हैं एक सच्चाई पर पहुंचते हैं कैसे अवलोकन से, ठीक है फ्रेंश, अवलोकन महला कि जो हम चीज़े अवजर्वेशन करते हैं कही चीज़ को, ठीक है फ्रेंश, तो एक सधारन अधारन धुआ देख रहा है और अनुमान लगा रहा है कि आगोन चाहिए, जैसे कि आग, किस थोई को देख रहे हो तो आप एक अमान लगा लोगे ना कि यार कहीं पर आग लगी होगी है ना तो वह लुक्त अनुमाना में पांच चरण होते हैं एक परिकल्पना येनकी प्रतिजन, कारण येनकी हितु, एक उधारन येनकी उध्रन, पुने पुष्टी, उपनेयन और निश्कर्ष येनकी निगमन, ठीके फ्रेंज, ये अनुमना येनकी अनुमान के पांच उधारन है या पांच चरण होते हैं, ठीके फ्रेंज, जिसके अधार पर हम एक अनुमान लगा सकते हैं, परिकल्बना, हमारी सोच, हम किसी चीज़ को सोचते हैं, किसी कारण से, किसी धारण से, किसी पुष्टी से, किसी निश्कर से, ये अनुमान के 5 चरण है, आपको पेपर में डिरेक्ट कोक्षन पूछ ले जाएगा, बताईए इन में से क्या अनुमा रूप से सच है कि यदि सक्रात्म गुधारण है तो जवाबी सुबूतों का अभावे यदि जो सामने चीज़े हैं वो सारी ही प्रतक्ष रूप से है पर उसमें जवाबी सुबूत वो कम है ठीक है तो अनुमान और दो अन्य प्राण ये इनकी प्रतक्ष और शब्दा केवल का अर्ददार्षनिक स्कूल कारवद का मलग की चावार्rete है या या अबर ding की लिख हो गया चावार्गाazing गाए चावार्गा अर्द दार्षनिक स्कूल ग्यां के एक मात्र वैयल सुरुत क सब्द्द के रूप में परत्यक्यान को सविगार करने के वाजाए अमान को सविगार करता भी कि ऩर्मार इंगी अनुमान को ठीकि तो देखें जो शेव। है उसमें जो ग् Autumn हेऐ उसमें जो ग्यार का जो एक मातरं वैद स्स्तोत है वो कि से माना गया यह वह अनुमान को माना गया है इंदी को होता है शब्द शब्द संस्क्रीब भाशा का शब्द है जिसका अर्थ है भाषन द्वनी यानि कि जब हम कोई चीज बोलते हैं तो उसमें ध्वनी हमें सुनाई देती है वह होता है शब्द तो इस फ्रेंट सिंपल जी बात है कि देंगे शब्दों का यहन की शब्द जो है एक वैलिट प्रूफ है किसका प्रमान का जो किसमें आता है भाशा के अंदर ठीके फ्रेंट बेना शब्दों के कोई भी भाशा नहीं हो सकती ठीके फ्रेंट यह कभी-कभी विद्व चुमके त्रंगों या कंपन उर्जा को जो ध्वनी है, जो sound है, जो vibrate होगए यानकि जो कंपन से एक जगा से दूसरी जगा पर जाती है, जो हवा होती है वहाँ पर अगर आब आवाज लगाओगे तो उसमें कंपन पैदा होगा, कंपन हो होके हवा के जड़ीए उसके कान तक पहुंचेगा तो आपके दौरा कहे उसको वहाँ पर सुनाई देंगे ठीक है तो व्याक्रन विदो के लिए शब्द भाशा भाशन की एक इकाई है हिंदू और योगिक दर्शन में यह है मौकिक वास्तविक्ता या ब्रामन के ज्यान प्रापत करने के तरीके के रूप में मौकिक वाई का वर्णन करता है देखे यहां कि जब हम किसी से कुछ बात करते हैं तो जरूरी नहीं कि हर बात को लिखके दिया जाए वही वैलेट प्रूफ है जब हम किसी चीज को बोल के बताया जाए तो होती है मौकिक वास्तविक्ता ठीक तो जैसे आप देखे कि जो ब्रामन का ग्यान प्रापत है जैसे जो मंत्रों के बारे में सब कुछ पता है वो उसकी क्या है वो उसकी मौकिक गवाही है कि हाँ इसने इसके बारे में ग्यान प्रापत किया है यानि कि जिस चीज के बारे में हमें पता हो वो हमें मौकिक ग्रूप से आ जाए ठीक है वो होता है मौकिक गवाही किसके लिए होता ह वैदिक साहित्य में शब्द ब्रहमन को ओम की ध्वनी के इंद मादम से शरव्यापी कहा जात है शब्दों में सरसे सरप्रिये कौन सा है सरव्यापी शब्द कौन सा है त्यूंकि जो उसका साउंट है वो सबसे उंचा है इसलिए शब्दा एक विशेश अर्थ व्यक्त करने वाला शब्द है जो ध्वनी द्वारा प्रकड होता है अब देखें कि जो शब्द है वो विशेश अर्थ व्यक्त करता है यानि कि अगर हमें विशेश अर्थ जो व्यक्त करना है वो किसके द्वारा वह वो शब्दों के द्वारा होगा जो किससे प्रकड होता है जो ध्वनी द्वारा प्रकड होता है अभए अगर आपको गुस्ता है Ugh को वो प्यार में बोलते हैं फिर भी उसने शब्दी बोले हैं तर आपको उसमें गुस्ता नहीं है कि जो मत्र के है व्याटिकक्स आहिते में जो मंत्र हम्हों उसके द्धायब को का द्शात कि दीं कि जो हमारे मंतर है चाहिए वो हमारे जीमे से रिलेटीड हो चाहिए वो शादी से रिलेटीर हो जो वैधिक शहीता है । वुष में क्या लिखा गया है शब्दों के उच्छारण से हीजी पता चलता है कि जो यह मंत्र हैं we किसके लिए हैं ठीके फैंज तो यह अध्यात्मिक परभावों को दश आते हैं आप देखें कि मंत्र जिस भी भगवान के बारे में जो भी मंतर लिखे होते हैं वो मंतर किसके रूब में लिखे होते हैं शब्दों के रूब में यानि कि दुनिया में जो शब्द है वो बहुत ज़्यादा काम में है वो बहुत ज़्यादा इस्तमाल के जाते हैं आप शब्दों के बिना किसी से भी कोई भी बात नहीं कह सकते। दुनिया में जतनी भी language है, चाहे वो बोल के बताई जाए, चाहे वो लिक के बताई जाए, चाहे वो किसी किताब में, गरंथ में कहीं भी हो। तो उसमें सारी जो चीजें हैं एक ही common होगी, क्या होगा उसमें शब्द कॉमन होगा। अब आपको चुमा पढ़ा रहा हूँ, वो भी मैं शब्दों के माधन से आपको पढ़ा रहा हूँ ना। उपनिश्दों में सरवदा पहली बार ब्राह्मन के दो प्रकारों की व्याख्या में दिखाई देता है, यानिकि जो शब्द है वो उपनिश्दों में पहली बार दो प्रकार से दिखाई देगा। मैं आपको उपनिश्दों में और दो रहा है कि जब रिषयों की द्वारा कहिगा जो कथन होते हैं वो किसमे दरज्दों में यान कि जब रिशी मोनी पुराने समय में धैट के प्रवचन देते तब लोग उसको उसको बैठ si session thus bestenda mo såFP पहली बात जो शचब्त की दो प्रक्राहर की व्याख्य हम नौरल बात करते हैं किसी पैशल बोर्ड को वह एक है किछी पैसल खास शब्र को वोता थैए तो इस पे हम धनी का इस्नमान करते हैं जब दोस्त को अवाज लगाओगे तब इसको थोड़ा सा अलग स्टाइल से अवाज लगाओगे तो यह जो शब्द है तो यह प्रमान के अंदर आते हैं किसी को वैलिट तो यह अगला है अगर हमें किसी चीज की तुलना करनी है तो हमें दो बातों का ध्यान चाहिए पहली बात तो उन चीजों को दोनों में आपस में कोई सब्सक्राइब को चल रही सरकार को वोट डालोगे या नई सरकार को नई पार्टी को फिक है वोट डालोगे ठीक है तो आपको गौर्णमेंट को चुनना है तो आप यह comparison तभी कर पाओगे जब आपने पिछली बार बोट डाला था या जब आपको किसी पार्टी के बारे में पता है कि वो कैसे काम करती है ठीक है तो यह है उपमानेर की दो चुछों का आपस में comparison करना तुलना करके दि हम आपने दोनों दे रिखें ता हम यह दोनोंगा क्या है कि यी कैसी दिनी का अगर आप ने एक दे इन्हां में नहां नहीं पता हुआँ कि दोनों में से कौन मैटर था ऑफ़ाद की ग्याद्पे है नहीं है पार नहीं कि अगर हमें किसी चीज के बारे में पहले से ही पता है तो हम उस चीज का जुड़ाव या उस चीज का कनेक्ट आपसमें कर पाएंगे तो आपको उसके बार में थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा तो सबसे बिड़ी एक्जामपर यह है कि अगर आपने पहले अगर आपको इसके दो शब्द बनते हैं अर्थ और उत्पत्ती यानिकि अर्थ की उत्पत्ती होना ठीक है अर्थपति का मीनिंग क्या है अर्थ की उत्पति होना ठीक है तो यह संस्क्रिभाजा का शब्द है जिसका अर्थ है अनुमान तो एक तरह से यह लगाया जाए कि अर्थ की उत्पति कैसे होती है वो अनुमान के अंदर ही आ जाता है ठीक है यानि कि आपके सामने कोई नहीं अध्वेथ विदान्त परनालियों और पूरा मिमान साथ के भट्टा स्कूल की योग दर्शन में यह चे पर पर्मानों नहीं है इस परकार पॉस्टिलेशन और अन्मान का अपयोग करने के लिए तो फ्रेंट्स अर्थपति में यह कहा जाता है कि आपको जो सारी जानकारी जो है वह सुलव यहनकी असानि से प्रापत नहीं हो थी प्रापत के ऊसा जो teacher है वो student को गलास में पढ़ा रहा है जो एक शिक्षक है विद्यारतियों क्लास में कख्षा में पढ़ा रहा है तो होता है कि क्या है पाठ को पढ़ाना पर पाठ को अच्छे से पढ़ाएगा पर पूरा नहीं पढ़ाएगा एक दम से तोड़ा थोड़ा पढ़ाएगा उसके जो मुश्किल शब्द है उसका वो अर्थी बताएगा तो कहने का मतलब यह है कि जब शिक्षय कलास में बच्चों को पढ़ क्यां जाएगा तो पढ़ाने के वगत जो शब्दों की उत्पत्य होगी जो शब्दों का अर्थ हो निखलेगा थीका है मुश्किल शक्यों का अर्थ है उसे बोलते हैं आस की ऊत्पत्ति है कि तो दूसरे खाफ़ यहां पर यह ब जैसे मान के चलिए कि आप को शीज यहां तो आप एक्जाम्पल आपको दूँगा देखिए मानके चलते हैं कि यह मानते हैं कि दिसंबर 2018 में जो एंटी नेट का अबने एक्जाम्पल आपको दोघ्रा था मुश्कुल था तुछ नवीजिए चलते हैं कि यार इसमे पार मुष्किल तो तो फिर उसको जानेंगे ज़ुलाई में जो हुआ था ना दो डटारा में उसको देखेंगे फिक करते करते हैं काफी प्रिवेजर कॉशन देख लेंगे तो उसमें यह वहां पर अर्थ निकालेंगे इस साल यह मुश्किल था इस साल असान था ऐसे सिकर के तो हम उसकी फुल नॉलेज बिढ़ जाएगी कि कौन से साल में पेपर असान मुश्किल था तो आगे कैसे होना वाला है किस की कैसे त्यारी करनी है कौन से चुनेर कैसे पढ़ना है तो इससे क्या निकला अर्थ निकला ठीक है यानि कि हमने एक चीज़ के बारे में हमें नॉलेज प्रापत थी किस बढ़ एकजान थोड़ा सा मुश्किल था तो हम उस पकड़ते हुए हम पिछले सालों में चले गए तो समने एक पूरा को पूरा जो जानकरी है पूरी की पूरी information वो निकाल ली ठीक है 2017 से क्या निकला अर्थ निकला जिसे हमने पूरी की पूरी knowledge प्रापत की जिसे कहते हैं अर्थ पती फ्रेंस यह एक अच्छी तरह से स्थाफित तत्य का समर्फिन करने के निकला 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 जिक orieक खारने पार ङुशाला पूरिफ हो फूरी कीज्जी पूरी liberal लेकिमिर के पूरी फूर्फिन पर मुश्ले वारे थे यह वारा वाले एक्जाम भी साथ में देखें तुसे हमने निकाला कि कौन से हल में असान था कौन सा मुश्किल था पर जो मुद्दा था इस वार जो मुश्किल भी पर था वो वही का वही रह गया यह एक अच्छित हलांकि कुछ विद्वान इसे अन्य प्रमाणों फ्रेंस यहां पर दो गल्दियां यहां पर तब इसको सही कर लेना यहां पर प्रमाण आना था प्रमाण की तुलना में ग्यान प्रापत करने की एक कमजोर विधी मानते हैं तो कुछ जो विद्वान है इसे ग्यान प्रापत करने की कमजोर विधी मानते हैं हालांकि है तो प्रमाण नहीं है और इसे तत्त में जाते हैं कि दर्शन शास्त्र के स्कूल अर्थपदि नlungsत्की शेड़ फेशेँ कि बीव करते दिकनिक से शह पर प्रमाणों में से यह पांचमा है तो यह तो हो गया अर्थपती तो अब हम करते हैं अनुपलब्दी अनुपलब्दी का मनलब क्या है अनुपलब्दी का सिंपल सा मनलब क्या है कि अगर आप अपने घर में नहीं हो अगर आप कहीं पर बार गए हो इसका क्या मनलब है कि आप अपने घर पे उपलब्द नहीं हो ठीक है तो यहीं बात है बस ठीक है तो उसके बाद अनुपलब्दी में बहुत सारी चीज़ा आ जाती है आप किसी रेस्टरण में जा रहे हैं कुछ खाने के लिए आपने माँ पर ऑडर किया तो आपको वेटर बता रहा है कि नहीं यह चीज आपर नहीं मिलेगी यानि कि वह पर इए हको 'Mें सॉरी यह अनुपलब्द नहीं घाए जब भी चाहिं पर किसी चीज़ के बारे में या जब्र कोई चीज़ ना हो उसे बोला जाता है अनुपलब्दी ठीकमरन्स अनुपलब्दी इस बात को सविकार करते हैं कि प्रिवेशक और इनका प्रिवेश्चिke न नकरात्मक संबन्द में चीज़ें मुझूद है अब देखें जमें है क्या हम ये चीज़ें सविकार तो करते है अनुप लब्दी इस चीज़ को सविकार करते है कि हर एक चीज़ में क्या है साकरात्मक और नकरात्मक संबन्द जो है वो चीज़े मुझूद होती है साक्रात्मक समंद का मतलब है कि वे इंद्रिय द्वारा माना जाता है यानकि साक्रात्मक समंद का क्या मतलब वे इंद्रिय द्वारा इंद्रिय कहुंसी है जो हमारी जो पांच इंद्रियां होती है तो वो होता है सक्रात्मक समंद अगर हमें कोई चीज दिखाई देरी चुछ भी है तो उससे हम कुछ ना कुछ अर्थ निकाल लेंगे तो आपको कुछ बात कहे तो आप उसका अर्थ निकालोगे इसने क्या कहा चाहे वो अच्छे वो बुरी आपको पतातल देगा नो तो यनकी वो हो गया सक्रात्मक समंद जो इंद्रे द्वारा होता है हलांकि नाक्रात्मक समंद या गयर असित्व में उन्हें इंद्रे द्वारा नहीं माना जाता है इसलिए मन के विगल्पिक आंदोलन के वश्कता है देखे इसमें क्या है कि जो नाक्रात्मक समंद है उसमे दोरा जो चीजे प्रापत होती है अर्थ-प्रापत होता है दो यह maan के मन पे है यहां पर क्यों नहीं है ऐसे से घर से तो होता क्या है कि जब किसी चीज की अनुपलब्दी होती है तो आप आपका मन परिशार हो जाएगा जैसे आपको मैंने बताया कि अगर आप हिंदी मेनु के नोट्स ढूंड रहे हो अगर सबी जगा पर वह अनुपलब्द हो ठीक है तो आपको वहाँ पर दिक्कत कि आप एक चीज़े कैसे प्रापत कर पाऊगे ठीक है तो यह की हर जगह से कोई चीज ना मिले तो सबसे पहले जानते हैं कि जिस चीज़ के बारे में हम परकार या सरंचना जानते हैं उस वर्ड का मीनिंग है क्या सबसे पहले अनुमान की बात करेंगे जैसे मैंने पिछल वही common example आपको मैं दूँगा जैसे मानके चले कि आपने अकाश की तरफ देखा तो उसकी तरफ देखने पे आपको पता चला कि उसका रंग काला है यानि कि आपको पता चला कि मौसम खराब है आपने यह अनुमान लगा लिया कि बारिश होने वाली है अगर बारिश हो गई तो आपका अनुमान बिल्कुल सही हो जाएगा अगर बारिश ना होई तो आपका अनुमान हो जाएगा गलत ठीक है फ्रेंस तो अनुमान एक वो सत्य होता है जो कभी देखे अनुमान वो चीज होती है जो सही भी हो सकती है वो गलत भी हो सकती है ठीक है फ्रेंस देखे एक ग्यान के बाद और उसके कारण उत्पन होने वाला दूसरा ग्यान अनुमान है यानि कि जब हम एक ग्यान को प्रापत कर लेते हैं और उसके बाद जो उस ग्यान के बाद जो एक कारण निकलता है तो उसका जो दूसरा ग्यान है वो अनुमान होता है अनुमान में जिस वस्तो वस्तु को सिद्ध करना है यानिकि जिस वस्तु को हमें सिद्ध करना है उसे कहते हैं साथ है जिसके द्वारा सिद्ध करना है उसे बोलते हैं हितु और जिसके जिसमें सिद्ध करना है उसे बोलते हैं पक्ष तो सिंपल सी बात है कि अनुमान के सरंचना में कितनी तरह की है य यानिकि जो अनुमान का प्राण, यानिकि जो व्यापती है, वो क्या चीज है, जिसके अधार पर हम अनुमान को लगाते हैं, ठीके फ्रेंज, यानिकि जब हम अनुमान लगाते हैं, उसमें एक चीज common होती है, एक चीज हमेशा कारे करेगी, वो होता है व्यापती, व्यापत वाके ही सही है, इसकी बात की गरंटी, इस बात का प्रमान कौन देता है, ये देता है व्यापती, यनकी जब हम किसी चीज के बारे में सत्य प्रापत कर लेते हैं, वो चीज वाके ही सच है, वाके ही सत्य है, तो वो हमें एक व्यापती के द्वारा पता चलता है, देखें, अन दूसरे वक्तवे को स्पष्ट कर लेते हो ठीके फ्रेंस यानिके आपने कोई एक सीन देखा मैं आपको यहां पर एक्जामपल अभी भी दूंगा एक बात में भी दूंगा देखे दो दोस जा रहे हैं किसी पहाड़ी पर पहाड़ी से निकल रहा है धुआ जब उन्हें धु दूसरे वक्तवे कौन सा होगा आग वाला यान की एक चीज को देखे दूसरी दिश्ट को नने एक अंताजा लगाया यान की अनुमान हेतु के द्वारा पक्ष में सिद्ध का ज्यान है न्याय ने निगमन और आगमन और निगमन तरको लगलग नहीं किया यानिकि इसमें निगमन आगमन तरको लगलग नहीं किया गया इसकी हम टाइक को यहां पर देखेंगे अनुमान में दोनों का समावेश है यानिकि निगमन और आगमन दोनों ही जीजे किसमें पाई जाती है अनुमान में यानिकि इसमें हम दोनों ही जीजों को देखने माले हैं अनुमान म हम नेक्स लाइट में जो है वो अच्छे से डिसक्स करेंगे ठीक होते हैं तीन साध्य हेतु पक्ष जो अभी हम डिसक्स करने वाले हैं प्रतिग्या व्याक्य में पक्ष में साध्य अर्था सिद्ध की जाने वाले वस्तु का निर्देश है देखे प्रतिग्या क्या है वाक् में अनुमान को सिद्ध करने वाले का कारण या साथन का निर्देश होता है हित्व क्या होता है कि जब हम किसी अनुमान को सिद्ध करने वाले हैं तो किस कारण करने वाले हैं किस बेस पर करने वाले हैं तो वह होता है हित्व हित्व में में बेस ठीक है अब देखें अनुमान तो खतम हो गया आपको यहां पर दो चीजे ग्यात रखनी है याद रखनी है पहले उसके तीन पद हैं दूसरे इसके बाके पांच है तो वह बिल्कुल सत्य होता है इस बात की गरंटी देता है व्यापति वही चीज है जिसे साब से हम किसी चीज की सचाई तक पहुंचते हैं बिना व्यापति के हम कभी भी कोई अनुमान नहीं लगा सकते क्योंकि इसमें दो दूसरे दूसरे को वक्तव या जस्टिफाई हमें करना होता है जैसे व्यापति क्या चीजे आपको एक एक जामपल फिर से दूँगा दो दोस्त जा रहे हैं किसी पहाड़ी के उपर पहाड़ी से निकल रहा था धूँआ जब उन्होंने एक दोसरे देखा कि पहाड़ी से धुआ निकल रहा है तो उसने दूसरे दोस्त को कहा कि यहाँ पर आग लगी हुरी है ठीक है फ्रेंस तो उसने अनुमान लगा लिया उस चीज का, वो किस हिसाब से लगाया, वो लगाया व्यापती पर, ठीक है, व्यापती के बिना उसका अनुमान नहीं बैठता फिट, अगर यहाँ पर धुआ उठता ही ना, तो वो कह देता कि यहाँ पर आग लगी हुए, तो वो सिद्ध करना मुश्किल हो जाता, क्योंकि कारण किसका है, इसमें है, बेस किसका है, व्यापती का, देखें, दो वस्तों, यहाँ पर आगया, अनुमान का प्राण व्यापती है, दो वस्तों के नियत समंद को व्यापती कहते हैं, यह समंद कार या कारण, भाप और आशित है, दो वस्तों में व्यापती समंद को सिद तब ही हम कहेंगे आग लगी हुई है अगर आप धूप नौ तो हम कैसे कहेंगे आग लगी दिए ठीकर फ्रेंस तो इनकी दो वस्तों में जो व्यापती समय उसे सिद्ध करने के लिए प्रभावी कारण हो नहीं चाहिए ठीकर फ्रेंस प्रगार बेज से अनौन भी अलग से जो ग्यान प्रापत होता है वे अनुमान की व्यापती के द्वारा प्रापत होता है ठीक है फ्रेंस यानि कि जब हमें किसी चीज की ग्यान के अनुभूती होते हैं जब हम किसी चीज के ग्यान को प्रापत कर लेते हैं वो हमें किसके द्वारा प्रापत होता है वो हमें अन लिए पर उसमें आपकी मेहनत ने काम किया तो मेहनत क्या हुआ आपकी व्याप्ती हुई है किसी एक दृष्टी में वस्तु विशेश की सत्ता का अनुभव ना होकर उसके समाने रूप का ही परिचे में लिकुश रही बात है वस्तु ग्रहेंड कारे से उसके साधन के रूप जब आप दिखें आप में अगर आप किसी नदी का पानी मित्त मैल मैल आ um ऐब पर सिक्राओ तो तो अब लगा सकते है अब देखते हैं देखिए व्यापती के जो दो टाइपस है इंडक्टिव और इडक्टिव यानकी निगनात्मक ठीक है पहले हम बात करेंगे निगनात्मक विधी यानकी इंडक्टिव मैथिल की देखे अनवे इसमें जो अनवे है अनवे क्या है दो चीजों के बीच उपस्तिती के समझोते के समंध का अवलोकन करना है यहां भी दूए को दिखा जाता है वहाँ उनकी आग देखी जाती है यानि कि जब हमने धुआ देखा है तो वाक्य ही अगर आग लगी होगी तब ही दुआ उठेगा इसलिए आग और धुआ यह दो चीजें हैं दोनों आपस में संबंध हैं दोनों आपस में जुड़ी हैं तो यह किससे पता चलेगा यह पता चलेगा अनवे से इससे क्या पता जलता है कि दो चीजों के बीच में अन उपस्तिति का होना है नेक्स्ता ब्त व्यति रीका उन चीजों की अनुप Candon करना यहां की अब हम दो कि पहले हमने उपस्तित देखी थी अफैं इसमें इसमें अनुपस्तित गो देखें गेdar तारण जहां भी आग अनपस्तित है धुआ भी अनपस्तित है पिछले हमने पॉइंट में क्या बढ़ा था जहां पर आग होगी वहां पर दुआगा यहां पर क्या बढ़ा है कि जहां पर आग भी नहीं होगी वहां पर दुआ भी नहीं होगा तो यहां पर व्यतिरका में क्य कि जब दो चीज़े नहीं होगी तब कुछ भी नहीं होगा ठीक है अन्वे क्या है कि जब दो चीज़े होंगी उनमें संबंध होगा व्यतिरिक क्या है कि जब दो चीज़े होंगी नहीं तो उनमें कुछ भी नहीं होगा ठीक है फ्रेंट्स ना आग होगा न धुआ होगा किसी विप्रीत परसंगों की अनुपस्तित का पालन करना यानकी जो चीजें हमें दिखाई नहीं देरी फिर भी हम विप्रीत परसंग उसके बारे में देखते हैं यह कदम विप्रीत दार्नों के गैर अवलोकन को संदर्बित करता है यानकी जो चीजें हमें जो चीजें अनुपस्तित है कुछ है नहीं हम उसका गैर अवलोकन करते हैं यानकी उसे हम जांचते हैं तीक है कैसे जांचते हैं हम यह कहते हैं कहीं पर धुआ भी नहीं हो आग भ गदम बिना शर्ट के संबंध करें कि ये कदम कौंसा है? जो बिना शनकर संबद्ध पर और परीवरतने संबंध को जानने में में देट North कि आर्की जो स्थिति की अनुपाइप सिरती है ये जो स्थिति है वहाँ पे अगर जो दो घटनाई हो चुकी है अनमें आपस में जो अपरिवर्तिने समण्द यानि कि जब दो घटनाए घटी है वो कैसे घटी है किसी ने देखा तो नहीं है अब अगर पहाडी पे आग लगी है किस ने लगाई है कैसी लगी है यह तो किसी देखा नहीं है ठीक है वहाँ पर उस चीज की अनुबस्तिदी है फिर वह चीज आपस में जुड़ी है उसका सम्मंद्र देखने के लिए उप धिनी रिशा को देखा जाता है ठीक है फ्रेंट्स अनुबस्तिदी की विजी दोरा कोई लिख सकते हैं कालतनिक तर्क को संदर्भित करता है ठीक है फ्रेंश इसमें कहें कि कालतनिक तर्क क्या है कि अगर हम किसी चीज को देखते हैं तो हम अपने मन में विचार बनाता है कि यह चीज ऐसी है हम आपने देखा है धुआ है वहाँ पर तो वहाँ पर आग लगियोगी है यह समाने लक्षन देखें धारणा या अंत्र ज्ञान शामिल है पिछले सभी चल्णों में बीशेद्ण धारणों के धार पर दो घ्टनाओं के बीचकार समंद सापित करने का प्रयास के गया है अब देखें समाने लक्षन क्या है देखें जब डॉक्टर के पास जब आपको पता चले कि आपको फीवर हो गया बुखार हो चुका है तो उसके समाने लक्षन होता है ना कि आपको कोल्ड है आपका जो जो आपका शिरीर है वो तप्रा है तो इस समाने लक्षन होगे तो ऐस कि बीच में संबंद को लेकर चलते हैं कि यह चीज ऐसे हुई होगी वह किश्मय का समाने लक्षना में तो नेक्स्ट आग्मन विधी यह है डिटक्टिव मैथड अभी हमने इंडक्टिव मैथड बढ़ाए आपको फ्रेंड से ऐसा जो मैटीरियल है शायदी किसे लेक्षर मे आद देखें यह चीज आगमन विधी है क्या डिटक्टि मेह हैं क्या डेख्यों क्या होता है पहाडी उगर है यानिकि पहाडी पर आग लगी हुई है वह क्या है प्रतीजन क्योंकि उसमें दुआ है वो क्या है हेतु ठीक है फ्रेंस हेतु क्या होता है बेस यानिकि हम कहारे रहे है कि आग लगी हुई है ठीक है पहाड़ी उगर है पहाड़ी पर आग लगी है वह प्रतिचन हो गया ठीक है हमने क्यों क्या किस के हेतु कहा किस बेस पर कहा तो क्योंकि क्यों उसमें खूं़ा है वह गया है वह पर कि दूंवां निकल रहा है और जैसे आग के इसलिए पहाड़ी पर आग लगी गयए तो यह क्या है? निγमन ठीकल नहीं है तो फ्रेंट यह थो ऑगे इसके आखमन-पॉइंट निगमन-अखमन हंने दोख लिए ये बहुत-बहुत-बहुत-बहुत जольшe इसको अच्छे से देखिए ठीक है तो यहां पर हमने व्यापती किया अब हम करेंगे अनुमान का हेता ववास ठीक है फ्रेंज यहनकी फैलसिस ऑफ इन्फिनेंस अब देखें व्यापती में हमने क्या देखा कि जब हम किसी चीज के सत्ते के बारे में कोज करते हैं या हम किसी सत्ते के किसी चीज के सच को प्रापत कर लेते हैं वो बिल्कुल सच है ठीक है उस बात की ग्रेंटी को लेता है व्यापती देता है अब अनुमान का हेता ववास क्या है कि हमने कोई चीज प्रापत की है पर वो सही नहीं है उसमें गलतिया है अगर हम किसी सचाई पर पहुं और्मान के विचार में गलती हैं Jadi तो एक्रोटी व्幽ाफ करते हैं पर हतिक है प्रेंज वहार विचार विरोध बाधित असिद और सत्य प्रितिवक्ष देखें सभी विचार क्या है इसे अनेकांतिक भी कहते हैं इसे तीन भागों में बांड़ा गया है देखें पहला है सधारन यह के सभी चार को तीन भागों में बांड़ा गया है सधारन असधारन और अनुप संखारी सधारन में क्या है इसमें प्रथम दिश् निकल रहा है आपने पहली चीज देखी तो मन में आपके दिमाग में आपके विचार सही था कि यहाँ पे कुछ ना कुछ हुआ अगर तम ही यहाँ से धुवन निकल रहा है ठीक है यनकी पहली चीज हमने जो देखी वो देखते ही हमारी आंखर जो देखा वो गलत था ठीक है तो आपके दिमाग में विचार सही था पर आपने जो देखा वो गलत था वो आएगा सुधारन में और सुधारन में का इसमें उल्टा है यानकी जो आपने देखा है वो सही है पर आपके दिमाग में कुछ गलत था कि दिमाग में पिच्चर कुछ और बढ़नी थी देखा कुछ हो रही आपके अनुप्स जंखारी क्या है इसमें तुरूटी प्रथम द्रिश्टता या विचार की एक अनुमान दो नहीं होता है इसमें दोने ची जाएंगी याई इसमें जो आपने चुछ देखी है वो भी ग ठीके यहिए इनकी जब हम किसी साथ्य को यहितम के चीश के सत्य के अबारे में ज्जन प्रापत करना है हम अनुमान भी लगा रहा है पर अनुमान लगाने में ही गल्ती होती तो वो क्या है विरूध है नेक्स्ट है बादित जिस त्रूटी के साथ साध्य का अभाव दूसरे परमानों के द्वारा भी सिध्ध हो वैबादित होता है यानिकि जिस त्रूटी के साथ यानिकि जब जो गलती है उसके साध्य का अभाव हो यानि कि जब आप किसी चीज को देख रहे हो पर वो गलत है वो गलत किसे है वो दूसरे के परमानों के द्वारा भी गलत है यानि कि जो आपने चीज देखे वो गलत है आपने माना गलत है अब दूसरा बंदा आकर इसको गलत ठहरा दे तो वो बादित होगा यान कि वो चीज वाके ही गलत हो जाएगी अधै प्रतम दिश्टता देकर विचारों का मिला कर लगाया गया अनुमान जिसके दो रूप सवरूप में बादित होता यानकि एक तो आपने देखा गलत है एक इसे और ने देखा वो भी गलत है ठीक है कि जब तुरूटी के पक्ष में विद्मानता यानकि जब आप एरर है जो कोई तुरूटी है उसके पक्ष में यानकि वो चीज सही होई न यानकि जिस चीज में तुरूटी है वो चीज सही होई न वो उसका जो बेस है उसका जो हेतू है वो असिद है यानकि आपने जो जो चीज आपको जिस बेस पर दिखाई दे रही है पर दूसरा बेस उसको गला ठहरा रहा है यानकि जिस चीज को आप देख रहे हो जो आप बेस देख रहे हो किस चीज को पाने के लिए जैसे शब्द सुनने के कारण नेते हैं अतै इसे सत्थ प्रतिबख्ष हेंदाफास कहेंगे जिरूरत होती है जैसे हमने जो अल्फावेट्स होते हैं जैसे A, B, C, D, E हमने सारी यहाँ पर अल्फावेट्स लिखे हुए है और उसके बाद उसके बाद हमने नमबरीं करी हुए है फरस्ट अफॉल हमें यह पता होना चाहिए कि जो टी मैठड क्या होता है जैसे फ्रेंड्स यहाँ लिखा हुआ है E, J, O, T, Y अगर आप देखोगे E, 5 पे है, J, 10 पे है, O, 15 पे है, T, 20 पे है और Y, 25 पे है अगर मैं देखोँ तो यह यहाँ पर निकल के आते हैं यह सारा E, जो टी बनता है इसमें कुछ की पॉइंट्स है फ्रेंड्स जो हमें याद करेंगे वो की पॉइंट्स है जैसे मैं यह याद करूँगा, जो इसका हाफ होता है suppose यह इसका हाफ है M, M हमारा होता है 13 पे, उसके बाद हम याद रखेंगे R जो है हमारा 18 पे है, ठीक है फ्रेंड्स, एक हमने R याद रखना है, M 13 अब 1 से और 13 के जो मिडल लेटर होता है, वो होता है 7, जो होता है हमारा पास G और जो 18 होता है, 18 का हाफ होता है I, इसकी मदद से हम यह लर्न कर सकते हैं, कि कौन सा लेटर कौन से नमबर पे है जैसे फ्रेंड्स, A, B, C, D हमें पता है, यह 1, 2, 3, 4 पे, E हमें हो गया 5 पे, G हमारे पास 7 हो गया, क्योंकि टोटल लेटर होता है, 26 का हाफ हो गया 13, 13 का जो मिडल लेटर होता है, वो G होता है G हमारे पास 7 है, E और G, इसके बीच में आता है F, ऐसे ही 18 जो हमने याद करा है R की मदद से, इसका हाफ होता है 9, 7 और 9 के बीच में H होता है, 8 नमबर पे, J अगर 10 पे है, तो K, आप मेरे नाम से याद कर सकते हैं, कमल, और 13 हो गया, M पे उसके बाद, जो T की मदद से हमें ये पता है, O 15 पे है, और उसके बीच बारा लेटर होगा, N, N हमारा पास है 14 नमबर पे O के मदद हम डिरेक्ट बोलते हैं, P, O P, तो हम P या रखेंगे 16 पे, 18 हमें पता है, R पे है, बीच का मिड़ल जो लेटर है, वो हो क्यो हो हमारा 17 पे, S A T 20 पे है, और बीच का S जो है, वो हमारे पास 19 है, जैसे हमने याद करा कि A, B, C, D, 1, 2, 3, 4 होता है, इसको आप सीधे फ्रेंड्स याद कर लीजिए, U, V, W, X को 21, 22, 23, 24, ये लाइन आप अलग से याद कर लीजिए, मैं नहीं चाहते हैं किसको पर रूप कोई, आपको ये बता दू कि U के इस वर्ट से आप याद कर लीजिए, वी इस वर्ट से, आप इसको ऐसे याद करिए, वो काफी रसान ह है, U, V, W, X, 21, 22, 23, 24, जोटी की मज़र से हमें ये बता चलता है, कौन सा लेटर, कौन से नंबर पे हैं, उसको फ्रेंड्स हमने ये दिखना है, ओपोजिट लेटर कौन से होते हैं, जैसे A का ओपोजिट होता है, Z, B का ओपोजिट होता है, Y, C का X, D का W, E का V, ये कैसे है जैसे A स्टार्टिंग से अगर देखेंगे, तो अगर आप लग्ट साइड से इंगली से इल्फपर में देखेंगे, तो A हो गया, हो जाएगा मन पर 1, B, तो लास्ते देखेंगे, तो Z होईगा, इसको लर्न करने का जो सबसे सर्ल मेथड है, वो फ्रेंड्स, आपने इसको 27 से माइनस कर देना है, तो इसका आप मिडल लेटर, उसका ऑपोजिट लेटर पता लगा पाते हैं, जैसे हमने सपोस कहा कि जी हमारे पास होता है 7, B, तो मैं 27 से 7 माइनस करता है, तो 20 आ जाता है, तो हमें पता है T होता है 20, जो प्रीविएस हमने, मैंने स्लाइड में बता पते हैं, लेकिन अगर कोई हमें कहें कि क्यों से हमें, सपोस के माइनस करना तो हमें सोचना पड़ जाता है वापर, तो इसलिए हमें जो वर्ड होते हैं, उसके लेटर याद करने बहुत जरूरी होते हैं, कभी भी ऑपोजिट लेटर आपने याद करना है, आपने उसको 27 स से माइनस या कर देना है सुपोज जैसे M है M 13 पर होता है 27 से अगर मैं 13 माइनस करता हूं तो यह हमारे पर 14 आ जाता है 14 हमारा N पर होता है सinking दिक ऐसके होता हैं स्पोर्च जहां पर o सब्सक्राइबर दे रखेंढ़ हो सकता है यह लेटर यहां पर भू करें यह लेटर यहां पर भू करें यह लेटर यहांपर भू करें ऐसी टापस को नजराती है इ undertaking से जहांबर 0 लेटर्स दे रखे हैं तो कैसे मूग करते हैं यह लेटर यहां पर मूग कर जाता है यह लेटर यहां पर मूग कर जाता है यह यहां पर और जो हाफ बाकी लेटर बचते हैं उसके यह लेटर यहां मूग करेगा यह यहां पर यह यहां पर ऐसी टाइप से होती है और फ्रेंड एड करने भी बन सकता है प्लस थी ऐसे ही हो सकता है जी रोजी नहीं कि यह प्लस ही होएगा हो सकता है माइनस हो हो सकता है एक पर प्लस हो एक पर माइनस हो तो ऐसे questions हमें coding recording की types में नज़र आते हैं जैसे friends हम एक question discuss करते हैं जैसे in a certain language मदरास is coded as M-B-E-S-B-T and how is Bombay coded in that code इसको करने के लिए हम क्या करेंगे जैसे friends मदरास है मैं उसके नीचे लिख लूँगा N-B-E-S-B-T अब इसके मुझे letters जैसे M होता है 13 पे A1 पे D4 पे R18 पे 1 पे और 19 पे S होएगा यह 14 पे होता है यह 1 पे होता है यह 5 और 19 टू और 20 यह letter लिखने पे इतना सरल हो जाता है कि कौन सा letter किस तरह से हमारे जो coding है वो जहाँ पर करेट किये जा रही है जैसे friends देखिए यह 13 है यह 14 बन रहे है B sorry 2 पे 1 से 2 बन रहा है 4 से 5 बन रहा है 18 से 19 बन रहा है तो देखना कितना असान हो जाता है यहाँ पर हमने क्या देखा कि सारे जो letters है वो plus 1 पे हो रहे है तो इसी तरह से वो पूछ रहा है बताईए Bombay का code क्या होगा तो हम सीधे लिखेंगे B का 1 प्लस हो रहा है C हो जेगा O का P M का N B का C O का P and Y का Z अब नेक्स कोशिन देखते है फ्रेंट इन अ सर्टेन कोड मॉंकी इस रेटन एज एक्स डी सर्डी मॉंकी को हम लिखते है X, D, J, M, N, L अब देखिए फ्रेंट अगेन हम यहाँ पर M 13 पे होता है O 15 पे, यह 14 पे, यह 11 पे, 5 पे और 25 पे यह 24 पे, यह 4 पे, यह 10 पे, यह 13 पे, यह 14 पे और यह 12 पे तो फ्रेंट देखिए, इसको देखिए यह 13 है तो यहाँ पर 13 की जो नेरवार आपको नज़रा रहा है 12 नज़रा रहा है तो दिखा जाए कि 13 से 1 माइनस हो रहा है फिर 15 से 1 माइनस हो गए 14 हो रहा है, 14 से 1 माइनस 13, 11 से 10, 5 से 4 और 25 से 24 यहां से देखना कितना असान हो जाता है, अगर हम यह जान पाते हैं कि यह लिटर्स के नमबर वो हम एजोटी के मंदर से याद करते हैं एजोटी का में जो परपास होता है यह होता है कि हमने लिटर्स होते हैं उसके नमबर्स याद करने होते हैं अब यह पूछ रहा है हमारे पास tiger का code क्या होगा तो देखिए हमें अब पता इसका sequence हमें जो series है वो पता चल पर पता लग चुकी है तो देखिए यह t20 पहोता है तो हमारे पास हमारे पास t से 20 पहोता है और 19 पहोगा होगा यहां पर s होगा और यहां पर i है 9 है और h होजगा हमारे पास 8 पह जी 7 है और यहां पर होजगा c sorry 6 पहारा f e5 पहें e5 पहें तो हमारा होजगा डी और आर 18 पहें और हमें 17 पता लग जाएगा क्योग नेक्स कुछना फ्रेंड्स if in a certain language kindle is coded as जो kindle है उसको हम लिखते है e l d n i k how is exotic coded in that code अब देखें फ्रेंड्स यहां पर क्या है k i n और यहां पर क्या है k i n हमने क्या करा हुआ है यह जो letters है इसको यहां पर last में reverse की order में लिखा है यहां क्या है d l e तो इसका उल्टा क्या है e l d तो same type में exotic का क्या होगा यह जो three letters है इसको क्या करेंगे हम उल्टा कर देंगे c i d और same e x o इसको हम क्या लिखेंगे e x o next question friends if in a certain language council is coded as b i t i r a k हम जो council है उसको लिखते हैं b i t i r a k देखिए यह c है यह third पर होता है यह 15 पर होता है यह 21 पर यह 14 पर 19 पर 5 और यह 12 पर तो यह 2 पर होता है यह यह हमारा 9 पे 20 पे 9 पे 18 पे 1 पे और हमारा 11 पे अब हमने लेटर्स लिख लिए अब देखिए यहां पर किया 3 से 2 बन रहा है लेकिन यह 15 से 19 इसका मुझे पता नहीं लग पा रहा था देखिए 21 से 22 बन रहा है उसके बाद और अगें 14 से यह 9 आ रहा है फिर 8 जो S है 19 से 18 बन रहा है तो मैं देख रहा हूं कि यह जो हमारे और लेटर्स हैं 1st, 3rd, 5th और 7th यह एक-एक कम हो रहे हैं लेकिन जो even लेटर्स हैं उसमें क्या है जैसे 15 का अगर मैं डिफरेंस देखूं 19 में से तो 6 का आता है अगें next जो even digit लेता हूं जो 14 है 14 से यहां पर रहा है 9 जो डिफरेंस है वो 5 का है उसके बाद E 5 पर तो इसका और यहां पर जो डिफरेंस आ रहा है 4 का रहा है तो हमने दिखा जो odd places हैं वो तो एक-एक करके कम हो रहे हैं लेकिन जो even places हैं वो first time का डिफरेंस 6 होता है फिर 5 हो रहा है फिर 4 हो रहा है तो सेम मैंनल से हम बताएंगे उसने पूछा क्या है जो गाइड़ेंस है उसका कोड क्या होईगा पहले हम और प्लेस को लिख देंगे जैसे और यह है यह है और उसके बाद यह है और यह है है अब इसको एक करके हमने कम करना है जैसे तो हमारी हो गई जो और प्लेस थी अब तो even में क्या है यू हमें बता है at 21 पर होता है तो हम ने 6 A, B, C, D इससे पीछ जब मैं इसमें से 4 minus करूँगा तो A यहाँ पर पीछी जैसे फिर सुरू हो जाता है Z, Y तो जैसे मैंने 5 minus करना 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ तक minus करूँगा ठीक है Y है पर तो क्या आज़ेगा? Y आज़ेगा अब जैसे यहाँ पर N है even place पर तो यहाँ पर मुझे कितना minus करना है? यहाँ पर मैं 5 minus यहाँ पर 4 minus करूँगा तो हमारा 10, 10 जो आएगा वो J पर आएगा ऐसे यहाँ पर E है अब यहाँ पर मैंने 4 minus करना है अब यहाँ पर even place पर 3 minus करूँगा तो 3 minus करने पर क्या आएगा? मेरा B तो friends question का answer आजएगा F O H Y Z J B B क्या हो रहा है इस question में odd और even places अलग-अलग vary कर दे next question है friend if certain is written as यहाँ पर क्या है question में certain को वो लिख रहा है X V I G Z R और M बहले हम यहाँ पर इसके यह 3 है, यह 5 है, यह 18 है 20 है, 1 है 9 इसको end होता है 14 पर तो X हमारा पस 24 यह 22 पर होता है यह 9 पर 7 पर 26, 18 और 13 अब friends इस question में देखिए देखिए यहाँ पर C है धर्ड नमबर पर उससे X 24 है ऐसे question में friends जैसे मैंने आपको बता रखा है कि एक opposite letter से हम कैसे दिखते है किसी भी चीज को हम 27 से minus करते हैंगे English alphabet में तो वो उसका opposite letter होता है अगर मैं 27 में से suppose 24 minus करता हूं तो 3 आता है it means इसका यह opposite है अगर मैं 27 में से 22 minus करता हूं तो 5 आता है it means यह जो सारे letters है वो एक दूसरे के opposite में है जैसे मैंने आपको starting के पता रखा था कि opposite letters क्या होते है जैसे starting में से English alphabet में starting A क्या होता है 1 पे होता है तो last से देखेंगे तो Z 1 पे होएगा तो इस तरह से A का जो opposite हो गया वो Z हो गया तो इसी तरह से वो पूछ रहा है mundane ठीक है जी इसका code पूछ रहा है तो again मैं सभी को क्या करूंगा 27 से minus करना शुरू कर दूंगा 27 से 13 गया तो 14 आएगा 14 होता है N पे U हमारा यह होता है 21 पे यह 14 पे यह 4 पे यह 1 पे यह 14 पे और यह 5 पे 27 से minus करता चले होगा 6 हमारा होएगा F पे यह 27 से 14 minus करना 13 आएगा 13 होता है M पे फिर मैं 27 से 4 minus करना 23 वो आ जाता है हमारे पास W अगेन 26 Z पे आजएगा 20 हम फिर 14 minus करेंगे तो 13 आजएगा वो M आजएगा और 27 में से 5 minus करेंगे तो 22 22 हमारा पास आ जाता है V पे तो यह हमारे पास अंसर निकल करेगा NFMW Z और सॉरी W Z MB इस question में यह type क्या थी friends इसमें हम opposite letter की मदद से question को सौर किया है अब यह type देखी friends वो कहा रहा है कि A, B, C इस इकल टू है 6 बताइए फेर कौन से नमर पे होगा फेर का code क्या होगा अगर मैं दिखा A होता है 1 B होता है 2 C होता है 3 तो 6 कैसे आएगा जब इन तीनों को मैं सम कर देता हूँ तो हमारा जाता है 6 वो क्या कर रहा है question में जो letter है उनके जो numeric value है उसको add कर रहा है ऐसे ही वो पूछ रहा है fair जैसे यह हो गया 6 पे यह हो गया 1 पे I हो गया 9 पे और 18 हो गया R हो गया 18 पे अब यहां friends इसको plus करेंगे 6 प्लस 1 7 7 प्लस 19 16 16 और 16 के बीच में हम इसको add करेंगे तो यह हमारे पास आजएगा 34 हमारा answer दिकल लगाएगा 34 अब यह type देखिए if Bombay is written as my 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 and how will Tamil Nadu be written in that code इस time में क्या कर रहा है friends Bombay इसमें क्या कर रहा है वो कर रहा है my my अब देखिए my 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 यहां पर है तो वो क्या कर रहा है जो 3 का table है उसको repeat करी जा रहा है वो जैसे 3 का table पर 3 होता है फिर 6 होता है तो यहां पर my फिर वो my को 3 time repeat करता है तो सेम अब बोल रहा है Tamil Nadu तो यहां पर 3 का table यह 3 पर उसका यह 6 पर और यह 9 पर तो m n u तो यह 3 बार repeat होगा m n u m n u ठीक है friends यह थोड़ी अलग type अब यह question देखे रहे if diamond is coded as suppose यह diamond है diamond को बोल लिखादा है v q y m k l v यह d हमारे पास 4 पर होता है यह 9 पर यह 1 पर यह 13 पर यह m o है यहां पर तो यह 15 पर यह 14 पर यह 4 पर तो again यह v मेरे पास 22 पर और यह 70 पर होगा है यह 25 पर यह 13 पर यह 11 12 पर और यह 22 पर यह जब मैं लेटर लिख लिए अगर आपको यह लेटर ज़्यार है तो अब मैं 26 से माइनस करता हूं तो 4 आ जाता है और अगेर मैं जैसे 26 में से 17 माइनस करता हूं तो मेरे पास 9 निकल के आता है तो जुरूरी नहीं है फ्रेंड्स की हर बार अपोजेट लेटर का कोश्चन आएगा वह ऐसे कोश्चन भी पूसकता है आप किसी एक वैल्यू मेंस करते तो जैसे टोटल लेटर से मेरे पास 26 है तो 26 से माइनस कर जा रहा हूं 26 से 22 को मैनस करेंगे 4 आजेगा 17 मैनस करेंगे 9 आजेगा 26 से 25 मैनस करेंगे तो 1 आजेगा तो सेम वह पूछ रहा है फीमिल का कोड क्या होगा अब पहले इसको यह 6 है यह 5 है यह 13 है 1 और L हमारा 12 पे और 5 पे आए तो फ्रेंट्स सेम हम 26 से माइनस करेंगे 6 यह T आजेगा यह U आजेगा यह M आजेगा यह Y आजेगा और यह N और यह U ठीक है क्या कर रहा है इस कोश्चन में सारे लेटर्स को 26 से माइनस कर रहा है क्यालेंटर में हमारे देखें दो टाइप के यहर होते हैं एक होता है लीप यह और एक होता है और यह ठीक है लीप यहर में हमारे डेज कितने होते हैं 366 और February में कितने days होते है 29 ठीक है तो similarly हमारे ordinary जो year है उसमें day कितने है 365 और February कितने days की होती है 28 ठीक है तो इसमें एक concept आता है extra day या फिर हमें इसे बोलते है odd day ठीक है यह हमारा हमने calculate करने होते हैं चाहे वो leap year है चाहे वो हमारा ordinary year है ठीक है तो जब हम 366 को 7 से divide करते हैं तो हमारे पास 2 remainder बचता है ठीक है तो यही जो 2 है यह हमारे odd days है लीप year में ठीक है जैसे ही आपको leap year दिखे तो आपके mind में आना चाहिए कि leap year में 2 extra day या फिर odd day होते हैं ठीक है ordinary year में जब हम इसको 7 से divide करेंगे तो हमारे पास 1 remainder बचेगा 1 इसमें odd day है ठीक है तो leap year में weeks कितने बढ़े 52 week और प्लस 2 odd day ठीक है जो उपर हमने निकाले है ऐसे ही इसमें 52 हमारे week होते हैं और प्लस 1 हमारा odd day होता है ठीक है बस यह concept हम यहां से सीख लें इसी को हम अपने जो numerical होंगे उन्हें solve करने में यूज़ करेंगे ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो चलिए calendar की हम type 1 करते हैं क्या है कि date with the same month ठीक है तो पहले हम एक month में भी देख लेते हैं कि month में कितने odd day होते हैं एक month में अगर तो हमारा month 30 दिन का है इसे 7 से divide करेंगे तो 28 कट जाएगा और दो बचेगा तो यह दो हमारा odd day होगा अगर जो हमारा month है वो 31 का है उसमें 31 दिन आते हैं तो उसमें 3 odd days होंगे ठीक है चलिए तो अब पहला नमेरिकल है जहां साम में हमारे पास कि उसने डेट दी हुई है कि टू मई 2018 is Friday then 18 मई 2018 is ठीक है तो यह देखिए यहां मई 18 मई 18 मई 18 मई 18 month same है year same है ठीक है तो सिंपल क्या करना है 18 में से 2 को हम माइनिस करते हैं ठीक हमारे पास कितना बचा 16 16 को आप 7 से डिवाइड के लिए 7 से हमने सभी जगा डिवाइड किया 7 से क्यूं कर रहे है क्यूंकि एक week में 7 days होते हैं ठीक है 7 days का एक week का meaning हो गया कि इसमें कोई भी और डे नहीं है जो 7 से डिवाइड हो जगा तो जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो यह टू टाइम कर जाएगा 14 आएगा और दो हमारे पास और डे आजेंगे ठीक है इन्हीं और डे को हम इस फ्राइडे में एड कर देंगे ठीक है अब फ्राइडे प्लस टू कितने हो जाएगे सैटरडे और संडे तो इसका अंसर क्या आजेगा option number D ठीक है तो चलिए इसी से ए इसी के बेस पे एक और एक्जांपल करते हैं ठीक है अब है 6 feb 1970 is thursday यह हमें given है और उसने बोला है कि 26 feb 97 को क्या होगा देखिए month same है वो यह year भी same है ठीक है तो simple क्या करेंगे 26 minus 6 क्या आगया 20 20 को आप 7 से डवाइड करें तो 14 और 6 बचेगा six remainder कहलो odd day कहलो extra day कहलो जो thursday था उसमें आप छे जोड़ दो ठीक है अब देखिए अगर यहाँ पर साथ होता ठीक है तो तो थ्रस्डे में 7 जोड़ते तो हमें थ्रस्डे मिलता वहे तो आप finger पर count कर लो कि थ्रस्डे, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday and Wednesday ठीक है तो इसका answer के आजएगा Wednesday अधरवाइस इसमें जैसे एक कम है तो इसमें 6 जोड़ेंगे तो भी Wednesday आजएगा option number D ठीक है I hope आपको ये same month वाला concept के लिए हो गया होगा ठीक है अब इसमें type 2 करते हैं कि date with different month ठीक है अब हमारा जो month है वो change हो गया देखे कैसे हमारे पास क्या है कि 31 मार्च 2002 इस Sunday है और 10 अगस्त 2002 का पूछा होगा है ठीक है तो पहले इसमें देखते हैं कि हमारे पास month कौन-कौन से आ रहे हैं एक तो April, May, June, July, August ठीक है मार्च नहीं हम लेंगे क्योंकि मार्च का तो 31 उसने दे दिया है, April से start होगा, April में 30 दिन है, इसके 31, June में 30 दिन है, July के 31 और अगस्त का, अगस्त में है तो 30 दिन है लेकिन उसने 10 तक पूछा है, तो हम 10 लेंगे, ठीक है अब इन को जब हम 7 से डिवाइड करेंगे, हमें simple odd day से मतलब है, बाकी से किसी से मतलब नहीं है, ठीक है यहां से 2 आएगा, 3, 2, 3, और जब इसको डिवाइड करेंगे तो 7 और 3 बचेगा, इसका भी, ठीक है इन सभी को आप एड करता है, कितना बनेगा, 6, 6 और दो 8, 8 और दो 10 और 13, ठीक है, डिवाइड बाइड बाइ 7, फिर 6 बच जाएगा 6 क्या होगा, हमारा फिर से odd days है, ठीक है, जैसे हमने उपर किया था, अगर 6 आजे, जितना दिन गिवन है, उसमें से एक कम कर दो, चाहिए ऐसे कर लो, नहीं तो आप, फिंगर पर काउट कर लो, तो इसका अंसर क्या आजाएगा, Saturday, ठीक है, तो I hope आपको ये clear हो गया होगा different month का भी, same month का भी, ठीक है, इसी में एक और example करते हैं, ठीक है, अब हमारे पास, 5 January, 2012 is Thursday, और 8 April 2012 का, ठीक है, यहाँ पर दिखेंगी कि, यहाँ April है, और यहाँ पर January है, ठीक है, अब इसमें एक और चीज़ भी हमें ध्यान से देखनी पड़ेगी, कि इसमें ये जो given है, year, ये कौन सा year है, पीछे जो भी हमने किये, वो सारे के सारे हमारे ordinary year थे, लेकिन यहाँ पर जो 12 है, यह हमारा leap year आ गया, ठीक है, तो चलो, अब दिखें, पांच जनवरी से start करना, पहले month लिख लेते हैं, January, February, March, April, ठीक है, जनवरी के 5 से start करना है, जनवरी में दिन कितने 31 ह होते हैं, उनमें से 5 निकाल दो, तो हमारे पास 26 बचेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर जो February है, यह February 29 देश की होगी, ठीक है, तो जो March है, March में 31 दिन है, और April के up to हमने 8 जाना है, ठीक है, अब simple इन सभी को आप सास से divide कर दो, वैसे यह मैं आपको समझाने के लिए कर रहा हू यहाँ पर कट जाएगा, पांच इसका remainder बचेगा, यहाँ 28 पर कटेगा, तो 1 बचेगा remainder, यहाँ March का तो पता ही है कि हमें, यह होता है, और 8 को जब हम March से कटेंगे, तो 7 पर कटेगा, एक बचेगा, और देखा, इन सभी को add कर लें, देखे हमने add करके final फिर भी 7 से divide करना ह यहाँ पहले ही आप चेक कर लो कि क्या कहीं 7 तो नहीं बन रहा देखो, 5, 6 और 7, यह फिर आपस में कट गे 7 से, तो क्या बच गे हमारे पास, 3 odd days, ठेक है, तो इन 3 को हमें क्या दिया हुआ था, Thursday, Thursday में आप 3 जोड़ दो, Friday, Saturday और Sunday, ठेक है, तो हमारी option क्या आजाएगी, त यहाँ E लिख लिखते हैं, option number E, ठेक है, वो प्रिंटिंग में लिखना शक भूल गये होंगे, तो इसका अंसर आजेगा हमारे पास, Sunday, I hope आपको जे different month का भी clear हो गया होगा, ठेक है, अब type 3 करते हैं, with different year, अब इसमें क्या है, कि हमें type 3 में date दी हुए है, 20 January, 2014 is Monday, ठेक है, और 20 January 17 को क्या दिन है, ठेक है, तो पहले हम इससे solve करते हैं, 20 January, देखो date same है, month same है, लेकिन year different है, ठेक है, तो 2014 लिखा, फिर 15 आएगा, 16 आएगा, और फिर 17 आएगा, ठेक है, ये हमारा normal year है, ये भी normal year है, लेकिन ये जो 16 वाला है, ये leap year है, ठेक है, इस चीज़ का हमें बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, ठेक है, ये भी leap है, अब just हमने, इन मेंसे extra day निकने करें, एक year में extra day कितने हैं, अगर वो normal year का है, हमने बीछे सिखा था, एक आएगा, इसमेए extra day क कितने होंगे, ऐक होंगे, लेकिन leap year में extra day कितने होते हैं? दो, ठेक है, अब 17 भी, हमारा non leap year है तो इसमें extra day कितने होंगे यहाँ zero होंगे zero क्योंगे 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 जो given date है वो February से पहले की है अगर March जहाँ April में तो जहाँ आता ठीक है अब simple हम इसे count कर लेते हैं 2, 3 और 1, 4 हमें दिन कितना दिया हुआ था Monday Monday प्लस चार तो हम इसमें add करेंगे तो हमारे पास जह आजएगा simple Friday Tuesday Wednesday Thursday Friday भी ठीक है चलिए एक और इसी के base पे करते हैं ठीक है देखें 13 फिर 14 आएगा 15 फिर 16 17 और फिर 18 यहाँ पर मैंने जियर लिखे यहाँ मैं इनके extra day काउंट करूँ यह जो 13 है यह मेरा odd day है एक एक तो आता ठीक है लेकिन यह जो date है दोनों में compare बलो यह जो date है यह फ़र्बरी के बाद की है तो यहाँ एक नहीं आएगा यहाँ 0 आएगा फ़र्बरी तो पास होगी 14 नॉर्मल यह रहे 1 15 भी 1 16 हमारा leap year आगया तो यहाँ 2 आएगा 17 हमारा नॉर्मल यह रहे तो यहाँ 1 आएगा अब 18 में भी 1 आएगा क्यों आएगा क्योंकि इसमें February count हो रही है है तो यह नॉर्मल यह तो इसके लिए एक अब इस सभी को add करके आपको 7 से divide करना है तो यह एक दो दूचार पांच छे ठीक है जितना दिन हमें दिया हुआ है उससे छे में उससे एक कम कर दो हमारा वह अंसर आजेगा Saturday ठीक है आई hope आपको यह clear हो गया इसी के base एक और example कर लेते हैं ठीक है अब आएटी एट 15 अगॉस्ट यहाँ पे 10 दिसंबर 97 था ठीक है अब देखो के 88 89 90 91 92 93 और 94 ठीक है तो 88 के लिए और डे क्या होंगे जीरो के और डे कहलो ऑक्साड़ के लो ठीक है यहां पे जिए लिखें ठीक है 89 के लिए क्या होगा 190 के लिए क्या होगा वान इहां भी वन यह जा 92 है इसे चक करओगी क्या यह four पे ड़एड हो रहा है बिर्कुल हो रहा है तो यह हमारा क्या आज जाग लीपियर तो इसके दो आएगे इसका भी वन इसका भी क्या आएगा वन अब वन क्यों आएगा क्यूंकि इसमें फेबरी काउंट हो रही है इसमें फेबरी काउंट नहीं हो रही थी इसलिए से इनोर कर दिया ठीक है तो जब हम इसको काउंट करेंगे तो क्या आएगा एक दो तीन दो पांगrist छेस साथ, ठीक हाँ? साथ भाई शाथ करेंगे तो कड़ मेंडर ठीक हाँ? तो जब जीन अजे? Is. जीनो मेंडर आजे जो दिन हमें के गिवन पहता है वही वाला यह दिन होता है वही मारा अच्वर होता है तो साज है hottest Monday ठीक है? आई होग आपको जे तीनों टाइप से क्लियर होगी होगी चलिए इसमें हम एक लास्ट टाइप कर लेते हैं टाइप नंबर फॉर के डेट विद प्रिवियस येर ठीक है तो जैसे कि यहां किया है ट्वैलों मार्ट दोजार छे को संडे दिया हुआ है लेकिन ट्वैलों मार् इंद तो इसमें एक्स्टराज नॉर्मल जीर है तो इसमें एक्स्टरा डे होगेियर होगे जीर क्योंकि फेवरी तो पास हो गई निकल गईि...... 2006 में यह और्डिनरी यह यह जानों लीप यह तो इसके एक्स्टा डे कितने आएंगे वन ठेक है तो प्रीविएस यह के इस कंसेप्ट में क्या करेंगे जो दिन हमें गीवन है संडे उसी में से यह जो एक्स्टा डे उसे माइनस कर देंगे तो हमारे प्यास क्या आजएगा सैटर्डे तो आप्शन नंबर ए ठीक है चलिए एक लास्म कर लेंदें कि टैंग सर्बरी 2018 इस संडे ठीक है और 2016 का कट गया तो इसके ओड्डे होंगे दो टवन्टी सैंवनमलययो में यह नारमल यह नहीं यह नील नहीं हुई है तो इसमें और दैंगे बरे बन टी transferring यह निलu ठिन शे को उसमें और अड़े कितने होंगे इसलिए कुणि यह फैबरी पूरी पास नहीं होई है ठिक है तो हमारे एक्ष्टा डे गुल्या, संडे तो किसमें महीं से माइनस तीन शेले में से कर देंगे तो प्लेगिन शेला एख भूंडे ध्रिर चाहिए है ठीक है आप्शन नमबर एज ठीक है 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 से लेकि यहां तक का जो एरिया है यह क्या है इसके बीच वाला जो सारा है यह नौर्थ इस्ट है इसको हम क्या बोलेंगे यह है नौर्थ इस्ट ठीक है जी और यहां से यहां तक का जो एरिया है इसे हम क्या बोलेंगे नौर्थ वेस्ट ठीक है जी और यह जो एरिया है यह स साउथ इस्ट ठीक है इतना जो बीच का एरिया से सारा साउथ इस्ट है यह आपने याद रखने हैं सेकंड चीज आपको पता होना चाहिए डिरेक्शन सेंस में क्लॉकवाइज का मतलब क्या होता है ठीक है जी क्लॉकवाइज में जैसे के नाम ही आ रहा है क्लॉकवाइज जैसे क्लॉक गुमती है तो हम देखाएंगे जग गड़ी है वह ऐसे गुमती है ठीक है इसको हम बोलें गड़ी गूम रही है उसके बिल्कुल opposite वो कैसे होगा ऐसे इसको क्या बोलेंगे हम anti-clockwise ठीक है जी यह आपको basic चीज़े पता होना चाहिए उसके बाद आपको पताना चाहूंगा कि suppose जो right moment होती है उसका मतलब क्या होता है right moment का देखिए friends मान लिए ये point है ए ठीक है जी अब यहां से मैं suppose यह कह रहा हूं कि मैं north की और जा रहा हूं suppose यहां north है मैं यहां पर suppose five kilometer गया ठीक है जी एक चीज़ा रखना friends जैसे मैं इधर जा रहा हूं जैसे आप paper के सामने बैठे हुए हो जैसे य भी right है और यह मेरा left है तो इसी तरह से यह भी right होएगा और यह भी left इसमें कोई difference ने रहेगा यह आपको फमेशा पताओ चैसे अगर मैं इधर को जा रहा हूं ऊपर को तो यह right रहेगा और यह left रहेगा George पेपर के सामने बैठा हूँ उसी तरह से अगर मैं पूछता हूँ कि मैंने राइट के और मोग करना है अब देखिए यह इदर को जाएगा राइट को इदर को अगर इदर को जाता हूँ यह लेफ्ट साइड है तो इदर को लेफ्ट होएगा तो मैं भी चलो राइट के बारे तो फिर नीचे आ गया क्योंकि मेरा इधर लेफ्ट को ऊपर को चले जाना था तो माली जी यहां पर नीचे को आ रहा था तो मेरा इधर राइट होगा और इधर लेफ्ट आप चलके देखिजिए इसके उपर अपने आपको इमेजिन करके देखिए तो राइट इधर आएगा लेफ्ट इधर आएगा फिर राइट में फाइव किलिमेटर जाता हूं तो उसी पॉइंट पर पहुंच जाता हूं तो यह मेरा ऊपर राइट हो जाता है तो यह मेरा नीचे लेफ्ट हो जाता है तो यह तो हो गई है हमारे से चला नॉर्स्की और 5 किलोमेटर और जब जा रहा हूं यह मेरा रैट होगा यह लेफ्ट हो गया तो नीचे अब फिर फाऍफ्ट की और 5 किलो मेटर जाऊंगा तो नीचे को आऊंगा होंगा इधर अ मेरा यह मेरा रह रहेगा यह तो 5 किलो मेटर स्पोज मैं फिर नीचे आगया अब फिर मैंने लेफ्ट गुमना है तो लेट कितर होगा देखिए आप स्पोज कीजिए कि अमेजिन कीजिए आप नीचे को आ रहे हो तो आपका जो लेफ्ट होगा इस एट्रेक्शन में होगा तो लेफ्ट को फिर 5 किलमेटर जाओगे तो फिर उसी पॉइंट में पहुंच इतना आपको पता है 90 डिगरी होता है इतना भी 90 डिगरी होता है यह भी इतना 90 डिगरी होता है और यह भी 90 डिगरी हो यह टोटल बनता है 360 अगर मैं इसमें से सीधी एक लाइन बीच में से खीच दूँ ठीक है तो यह कितना बचेगा यह 45 डिगरी और यह भी 55 डिगरी तो तो सभी को एड़ करेंगें थिशिक्ति हमारा बन चाएगा जो सबसे इंपॉर्टन्ट चीज है जो डिग्री के केस में है जैसे पन ताली डिग्री यहां पर हैंगल एक चीज हमेशा जा रखना सपोज मैं हम कहते हैं कि यहां खड़ा हूँ मैं नौर्थ की और पांच किलो मेटर जा रहा हूँ तो मैं यहां पर पांच किलो मेटर चल गया ठीक है जी लेकिन अगर मैं कहता हूँ मैं यहां पर हूँ और मैंने पंताले डिग्री राइट को मूव करना है तो आप कैसे करोगे एक हमेशा चीज चाहाँ रखना फ्रेंट्स डिग्री का मतलब मैं आपको बता दू यह बहुत इंपोर्टन चीज़ आप जहाँ पर हो पंताले डिग्री राइट को मूव कर रहा है देखी माले ऐसे बना लिए आपने राइट के दर होगा इधर की डिरेक्शन में लेकिन हम इसको बनाएंगे कैसे देखी फ्रेंट्स जब भी एंगल हो आप ऐसे खड़े हो ठीक है जी अब पंताले जब भी आपने डिग्री में एंगल में जब भी मूव करते हो आप आपकी पोजीशन चेंज नहीं होती आप यहाँ पर ही रहोगे आपका सिर्फ एंगल चेंज होगा ऐसे ठीक है जी आप ऐसे आ जोगे द्वारा बता रहा हो फ्रेंट्स आप ऐसे थे आप खड़े यहाँ पर हो तो आप इधर ही रहोगे सिर्फ आपका एंगल चेंज होगेगा मैं इसको यहाँ 55 डिपरी करना था तो यहां से था इदर को देख रहे थे तो आपने face इदर को कर लिए तो यह कतना हो गया पंन्ताली डिपरी राइट को ऐसे एंकल में मुग करते हैं, जब आपको questions कराऊंगा तो इसके और भी आपको अच्छे से समझा पाईगा इसी समझ से friends, first question करते हैं, वो कहरा है, रभी travels 10 km North, रभी जो है, वो 10 km North की और जा रहा है, मैं माल लगता हूँ कि रभी यहां पर है, वो 10 km, किदर जा रहा है, North की और, ठीक है जी, तो यह North की और, इदर North होता है, ठीक है जी, and turns left, अब देखी जब वो इदर को जा रहा था, तो यह उसका right था, यह उसका left था, अब वो कहता है कि 4 km वो left जाएगा, तो 4 km माल लेता हूँ, यहां पर 4 km, अब देखी वो इदर जला गया, ठीक है जी, अब इदर जब जा रहा था, तो ऊपर उसका right होगा, नीचे उसका left होएगा, अब देखी, then, and then again turns right, फिर वो right के और, and covers another 5 km, फिर वो खह रहा है कि right के और turn करेगा, ठीक है friends, अब turn किदे करेगा, right, अब जब इदर को जा रहा है, तो right किदे होएगा, उपर को, तो यह 5 km, उपर को चला गया, ठीक है जी, and travels another 4 km, and he turns right, फिर वो right के और move करता है, अब देखी, इदर को right है, इदर को left है, जब उपर को जा रहा है, तो right को move करता है, कितने km जाता है, वो जाता है, 4 km, तो वो आ गया, इदर आ गया, नीचे भी 4 सा, तो इसके बराबर आ गया, अब यहाँ पर पहुंच गया जी रवी, वो कह वो कहता कि जहां से उसने अपनी जर्नी शुरू करी थी, जर्नी कहां से शुरू करी थी, यहां से, how far is he from the point of starting of his journey, कहां से, how far का बतला कितनी दूरी पे, जहां से जर्नी शुरू करी थी, कितनी दूरी पे है भी वो, देखिए, इसका हमने shortest distance लेना होता है, जब कुछ भी न पूछ रहा है कि starting point से अभी वो कहा है, देखिए, 10 km तो यहां तक हो गया, अब अगर मैं इदर लाइन, यह 5 था, तो यह भी 5 होएगा, ठीक है जी, अब 10 इदर, 5 इदर, 10 और 5 कितना हो गया, 10 और 5 हो गया, हमारा 15 km, ठीक है जी, 15 km, starting point से जहां तक पहुँच गया, 10 यहां तक यह 5 था, तो इतना भी 5 होएगा, ठीक है जी, तो 10 और 5, 15, हमारा अंसर आगया, 15 km, next question है, राम starts from a point A, राम जो है, वो A point से शुरू करता है, ठीक है friends, अब यहां पर मैं लेता हूँ, कि यहां point है A, ठीक है, यहां से शुरू करता है, walks 6 km north, north की और 6 km जाता है, मैं कहता ह कि यह 6 km north की और आ गया जी, उपर को क्या है, north नीचे को क्या होता है, south, then turns left, फिर वो left, देखिए इधर उपर को जा रहा हूँ था, इधर राइट है, मैरा तो इधर लेफ्ट है, he turns left and walk 8 km, अब left किदर होएगा, इस side, कितने km जाता है इधर, इधर जाता है वो 8 km, ठीक है अब जब इधर को जा रहा था, उपर राइट होएगा, नीचे लेफ्ट होएगा, then he turns left, अब left नीचे है, and walks 12 km, अब बारा किलोमेटर नीचे आता है, अब देखिए friends, जहां तक अगर 6 ता तो नीचे तक पहुंच जाएगा, मैं मालने तो कि यहां तक है, यहां तक है 12 km, ठीक है, अब यहां पहुंच गया, up to the point D, वो इसको point बोल रहा है, D है, in which direction is Ram facing, वो पूछ रहा है, बताइए Ram किदर को, Ram लिखी इदर को जा रहा था, तो face किदर कर रहा है, नीचे को क्या होता है हमारा, south, तो यहां पर भी हमारा answer south होएगा, एक चीज और friends, यहां तो उस पूछता, कि in which direction is Ram facing from the starting point, अगर वो पूछता, यह हमारा starting point है, देखिए, अगर यह starting point है, तो इसका यह बनता है, तो इसका यह बनता है, तो यह जो इतना सारा area होता है, यह सारा area, यह किसका है, यह south west का है, तो हमारा answer होता, d कितर था, इस area में, इस area में, देखिए, यहां से इसके बीच में है, तो यह होना था, हमारा south west, ठीक है जी, south west होना सा answer, कब, जब जो पूछता है, in which direction is Ram facing from the starting point, फिर हमारा answer, west, southwest, लेकिन अभी वो क्या पूछ रहा है, in which direction is Ram facing, अभी कितर को move कर रहा है, अभी वो south की और move विशाल walks two kilometer to east, ठीक है जी, next question में, कि विकास जो है, वो east की और move करता है, कितने kilometer, वो move करता है, यहां पर reference, two kilometer move करता है, then it turns north west, फिर वो north west की और जाएगा, अब यहां पर reference, पहुंच गया, विशाल, तो देखिए, यहां पर मैं ऐसे, उपर नीचे diagram में आता है, अब वो कि north west की दो होएगा, इधर को, इधर को वो move करा, कितने kilometer, तीन kilometer, यह दो है, तो यह आगे थोड़ा सा निकल जाएगा, ठीक है जी, three kilometer, ठीक है जी, अब then he turns south, फिर वो south की और move करता है, and walk five kilometer, और पांच kilometer जाता है, अब friends, यहां से वो पांच kilometer, देखिए, वो पांच kilometer जाएग तकरीवन तकरीवन यहां तक पहुंच जाएगा, ठीक है जी, तो पांच kilometer नीचे आजएगा, इस point से, ठीक है जी, क्योंकि यह तीन kilometer है, तो यहां तक पहुंच जाएगा, तो यह पांच kilometer नीचे जाएगा, south की और, then again he turns west, फिर वो west की और move करता है, west कि दो होएगा, इधर कितना move करता है, two kilometer, तो मैं यह माल लेता हूँ, यह two kilometer है, west की और move करा, finally he turns north and walks six kilometer, फिर वो दिखिए यह तोटर है, यहां पर five, वो करता है, six kilometer फिर वो north की और move करता है, तो north का उपर ले जाएगे, इस point से थोड़ा से आगे चला जाएगा, तो यहां पर पहुंच गया, क्य कि यह पहुंच गया है, वो कहता है, in which direction is he facing from the starting point, देखें, मैं जो बता रहा था, वैसा question आ गया, अब वो कह रहा है, यह उसका starting point था, यहां से वो चला था, ठीका जी, अब पुछे, यहां से किस direction के और अभी वो, मतलब, अभी वो किस direction में है, starting point से, तो जब भी ऐसे पू होता है, यह north है, यह south है, नीचे, ठीका जी, और यह east होता है, यह west होता है, तो यह किस इस area में पढ़ता है, तो यह answer क्या होएगा, हमारा, यह north है, और यह हमारे पास west है, तो यह answer क्या होएगा, हमारे पास north-west, ठीके फ्रेंट्स, तो दिन गौस्टन्स हम स्वाल करेंगे पहले आप बेसी को समझ लेजिए ताके जो difficult जब कोश्टन्स आएंगे ब्लेड इस्को समझ पाओगी तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं बिळलरड रिलेशन पार वन जिसमें हम देखेंगे जब्रेक्टेस कि यहां पर दकिए अगर मैं स्टार्टिंग से करूग इस निस। डॉर्टर है जैसे मैंने बोला बेटा है बेटी है बांजी है बांजा है इसको बतीजा बतीजी बतीजा भी बोल देते हैं नाइस का मतलब बतीजी भी हो सकता है बांजी भी हो सकता है नेफियो का मतलब बांजा भी हो सकता है बतीजा भी हो सकता है तो देखिए अगर वो सन ह है We are Christian वह उपर Estamos घळली आध़ है जैसे अंकलम घृत्व से यहां पर कुद इस उसके जेसे रहे हैं मुंत आथ हम जैसे जैसे generation चोपर को जाते हैं हमारा फॉन फॉन प्लसन होता रहते हैं जब उपर से नीचे आहें जैसे बोल दें कि वो फादर का बेटा है तो बेटा क्या है उसका अब जो डॉरALL data piace है तेकर इन दोनों में जो जनरेशन के याप होगा वो तो को नीचे नीचे हम आएंगे तो माय माइनस 2 का हो झाएगा ऊपर को जाएँगे यहां से जहां तक देख़र एक यह पर तो क्या होझेगा प्लस टू होजेगा ठीक है यह था जनरेशन के अप इसका बेनेफिट यह हमें पता होना बहुत जूरी है जब मैं कॉश्चन कराऊंगा आपको पता लग पाएगा कि यह कैसे हमें बेनेफिशल है कुछ बेसिक चीज है फ्रेंट्स जैसे हम जो एक फैमिली ट्री बनाते हैं तो मैं यहाँ पर एक फैमिली ट्री बनाऊंगा आप उसको समयने की कोशिश कीजिए कि फैमिली जो ट्री होता है वो क्या होता है ठीक है इसके बारे में मैं पता होना जो जूरी है जैसे कैसे बनाना है हमने जब कॉश्चन को सॉल्प करना है जैसे मैं बोल दिया यह है सन ठीक है अब सन का देखिए उसका फादर भी होएगा ठीक है उसकी मदर भी होएगी एक जी जा रखना है जब भी हम इन दोनों में दो लाइने डालेंगे डबल लाइन का मतलब होएगा कपल ठीक है और सिंगल लाइन का मतलब होएगा सिंगल है ठीक है ठीक है सिंगल मतलब प्रदर, सिस्टर से अब देखे cheering मैंने सन लिखा उसका फादर अर यह मदर हो गया अब यह मजेगा फादर का फादर हम इसको क्या बोलते हैं का ग्रेंट घू ऐडतर अब ऐसे ही दो फादर के मदर क्या होएंगे grand mother इसी तरह से जैसे यह son है जिसके मतर है अगर देखा जाए इनके जो father हम उसको क्या बो इनके जो मतलब अगर son की मतर है मतर यह क्या होता है इसको बोते हम maternal grand father ठीक है ठीक है और यह क्या होएंगे इनके son के जी maternal grand mother अब देखिए इसको जैसे हम बोलते हैं यह जो maternal grand father जा मतर होते हैं यह हमारे क्या होते हैं nana nani जो grand father यह क्या होते हैं दादा और दादी चाहे लिखा हो grand father चाहे लिखा हो paternal grand father इसका मतलब same होता है paternal grand father इसी तरह से चाहे हम बोले दादी grand mother चाहे बोले paternal grand mother paternal का मतलब papa की side maternal का मतलब होता है mother की side ठीक है friends यह को paternal grand mother बोलेंगे grand mother लिख लेता हूं तभी वो नाना जा नानी बलेंगे maternal grand father बोलेंगे तब नाना और जब maternal grand mother बोलेंगे वो नानी होईगी अब देखिए friends अगर मदर की sister है ठीक है जी तो अगर देखा जाए यह सान है यह मदर की sister है यह मदर की sister है तो देखिए अब यहाँ पर जी मैं दो लाइन लेंगे क्योंकि यह अपना एक दूसरी में यह husband wife होईगे यह भी husband wife तो double life अब यह single line गए यह brother sister के लिए है अब देखिए friends यहाँ पर अगर जी sister है मदर की तो इसका इसमें से क्या relation होईगा यह इसका मामा लगेगा हम बोलते हैं मामा मतलब इसको हम इसका अंकल बोलेंगे ठीक है जी जो भी जैसे मेरे फादर की मदर का जो ब्रदर होता मेरा मामा लगता है मतलब ऐसे जो फादर की side मेरे जो फादर है उनकी जो sister होईगी वो मेरे भुवाजी लगेंगे ठीक है जी? वो मेरे भुवाजी लगेंगे तो उनका जो husband होएगा वो इनका जो husband होएगा वो फूफाजी होएगे ठीक है जी? फूफाजी ठीक है जी? और यहाँ पर ये सोरी मेरे मदर की जो सिट्रों की मामी ठीक है अब मेरे जो मदर की सिस्टर है उसका सन जाड़ डाउटर जा फिर मेरे जो फादर की सिस्टर है उसका सन जाफिर डाउटर यह आपस में यह और यह यह आपस में हमेशा क्या होते हैं कजन ठीक है फ्रेंट्स तो ऐसे जो हम फैमली ट्री बनाके चलते हैं तो जब हम questions करेंगे तो हमें ये ट्री बनाना असानी से पता लग पाएगा कुछ relations जिसके बारे में हमें पता होना बहुत जोड़ी है जैसे brother in law brother in law का मतलब जीजा भी होता है, साला भी होता है, देवर भी होता है और जेट भी होता है ऐसे डाटर in law को बोलते हैं बहु, थोड़ी हम रिस्पेक्ट बोलते हैं, जैसे जो बहु होती है, जिसको हम नू भी बोल देते हैं तो ऐसे father in law के आता है, ससुर, और mother in law के आता है, सास, यह हमें basic चीज़ है जो पता होना चाहिए अब फ्रेंट्स कुछ question देखते हैं, कैसे हमने यह tree बनाना कैसे सीखना है अब एक question है, A and B जो आपस में brother है, C and D are sisters, A's son is D's brother, how is B related to C वो कहरा कि A और B दोनों बाई हैं आपस में, C और D आपस में दोनों sister है, जो A का बेटा है, वो D का बाई है तो बताईए, B का C से क्या relation होईगा, तो friends, जैसे कि A and B brothers हैं, हम क्या करेंगे, सबसे पहले A और B brothers हैं, कि कैसे जी दोनों brother हैं, तो एक चीज़ जात रखने हैं, कि जब भी male आएगा, जब भी male आएगा, उसके लिए plus हम sign choose करेंगे, जब female आएगा, तो उसके लिए minus sign, तो दोनों brother है, तो दोनों के साथ में मैंने plus लगा दिया, यह single line क्या donate करती है, कि यह brother sisters है, एक ही generation है, जो double line है, वो couple को बताएगी, अब next line के है, C and D are sisters, maximum students यहाँ पर गलती करते हैं, गलती क्या करते हैं, देखी वो A and B की बा और B की क्या कहीं और बात करी है, तो देखें, इस line को अभी छोड़ दीजिए, जहां पर आगे चलते हैं, यह एक ही बात करी है, एक असन, महला हमने एक बार जो लिख दिया, पहले लिखना है, उसके related कुछ और तीज़े हैं, ताकि tree बनना बहुत असान हो, अगर आप सीध है, तो यहां पर plus आएगा, क्या है, इस D's brother, वो D का भाई है, तो A का son, D का brother है, single line है, तीकरी, अब वो कह रहा कि C and D are sisters है, यहां हमने बोल दिया, यह तो male है, A का son है, C and D आपस में sister है, यह sister तो इसकी sister होएगी, यहां पर C, वो भी minus sign कर दिया, female के लिए, तो वो पोच रहा है, बताईए, B का C से क्या relation होएगा, अब देखिए, B यहां पर है, और C यहां है, इन दोनों का हमने आपस में relation बताना है, देखिए, यह आपस में तीनों बाई बहन है, यह दोनों sister हैं, जिसका बाई है, इनका जो पापा है, उनके फादर है फादर का जो ब्रदर है, तो मेरे फादर का ब्रदर मेरा क्या लगता है, हम उसको बोलते हैं, अंकल, जिसको हम चाचा बोलते हैं, ठीक है जी, तो इसका relation क्या होगा यहां पर, अंकल, D अंसर होगा, ठीक है फ्रेंस, देखिए, यह आपस में बाई बैन है, तो मैं बोल सकत और B, A जो है, वो B की सिस्टर है, तो मैं माइनस हैं, B का भी मुझे जेंडर नहीं पता, C is the brother of D, अब C, D की बात कर रहें, यहां पर तो A, B की बात कर रहें, तो हम आगे चले जाएंगे, इफ D is the sister of A, अगर वो कह रहें, D है, वो A की सिस्टर है, तो यहां पर D, किस की सिस्टर है, A की, और फिर पिछे यह देखिए, C और D आपस में brother है, अब वो पूछ रहें, अब वो पूछ रहें, बताईए, How is B related to D, काई स्टूड़ों यहां पर एक कंफ्यूज हो जाते हैं, कि यह बताना है, कि D की B का लगता है, कि B D का, जब भी फ्रेंट्स लिखाओ, How is B related to C, वो पूछ रहा है, B का D से क्या रिलेशन है, बी का, B का D से क्या रिलेशन है, अब एक चीज़ देखिए फ्रेंट् यह male भी हो सकता है, और यह female भी हो सकता है, तो यह आपस में सभी भाई बैन है, लेकिन यह नहीं पता कि B इसकी sister है, कि B इसका brother है, तो option में चलते हैं, brother तो नहीं हो सकता, क्योंकि हमें confirm नहीं है gender, sister भी नहीं हो सकता, third option क्या है, brother और sister, हाँ जी, brother भी हो सकता है, और sister भी सक questions में ध्यान रखना चेक करना जेंडर पता होना बहुत जुरूरी है अगर यह बी और सी आप्शन में नहीं होता तो हम बोल देते एक आप्शन में लिखा होता नानवदी जाहां फिर कैनोट भी डेटर्मेंट तो अगर अंसर में लिया हुआ डी की सिस्टर है यह मैंने एम बनाया एम सिस्टर है तो यहां माइनस कर दिया किसकी सिस्टर है डी की है जो डी है वो ब्रदर है के का डी किसका ब्रदर है डी यह ब्रदर हुआ तो मैं यह लिख दिया जहां पर किसका ब्रदर है के का एफ इस दा मदर आफ एम एफ जो है मदर है किसकी एम की तो पूछ रहा है बताईए के एफ का क्या लगा अब के यहां पर देखिए इसका हमें अगेंज जेंडर जो जेंडर है नहीं पता फ्रेंड्स ठीक है तो इट मींज अब देखते हैं यह सबी आपस में बाई बहन है तो यहां पर यह इसका अब के पूछ रहा है के सन भी हो सकता है इसका के बेटा भी हो सकता है के बेटी भी हो सकती है तो सन अकेला नहीं हो सकता डॉर्टर भी हो सकती है यह option क्या है son or daughter यही हमारा क्योंकि बेटा भी हो सकता है बेटी भी हो सकती है क्योंकि हमारे में यहां पर gender का नहीं बता रखा अब next question देखें वो कह रहा है B is the only child of only daughter of C's paternal grandfather बताईए how is C's father related to B ऐसे questions में इनको solve करने के लिए इक चीज बेटाईए यहां से निहीं शुरू करना हमने हमने यहां से शुरू करना है जैसे बोले goi the father of, mother of जी ऐसे कुछ दे रखा हो तो हमने वो कहना है कि A हमने कहाँ से शुरू करना है कहना C's paternal large से शुरू करना है यहां से पहले हम बताएंगे C is paternal grandfather माली ये वो कैसे बनाएंगे पहले हमने C लिख देना है कि कहां जी पैटरनल मींस फादर की साइट पहले इसका एक फादर होएगा यह की एक मदर होएगी और पैटरनल इस फादर की साइट तो इसका भी एक फादर होएगा जिसको grandfather तो इस एसा फादर बोलेंगे है यहां ग्रैंड मदर तो ऐसे बनेंगा तो यह तो क्या का प्रमन ग्रैंड फादर आप पूछ रहा है है अब यहां से पीछे चलेंगे देखिए ऐस यहां सेमें पीछ जलेंगे only daughter इसकी only daughter मतलब ये तो son है तो इसकी केवल एक daughter भी होएगी तिका जी इतमिस ये आपस में बाई बहन होए मैं लगो कह रहा है कि A की बेटी है C के grandfather की A की बेटी है तो ये मैं लिख लता हूँ daughter लिख दिया मैंने अब वो कह रहा है कि B is the only child of only daughter उसकी एक ही बेटी है और उसका एक ही child है जो B है इसका एक child है जो B है मैं जा ले लिख दो child वो question में पूछ रहा है बताइए C का father जो C का ये father इसका B से क्या relation है ठीक है जी इसका इससे क्या relation है देखिए ये क्या है ये स्पोज़ ये मैं हूँ ये मेरे father है मेरे father की ये sister हुई देखिए इनकी daughter तो आपस में इनकी तो sister हुई न तो मेरे father की sister का बेटा ठीक है जी अब इन दोनों में क्या relation होईगा ठीक है जी मेरे जो father है उसकी sister का बेटा अब वो पूछ रहा है लगेगा maternal uncle, maternal uncle कैसे लगा देखिए यह B है इसका यह mother है B की mother यह है mother का ब्रदर क्या लगता है हमेशा मामा तो यह क्या लगा B की यह mother हुई उसका ब्रदर क्या लगेगा मामा लगेगा तो इसको हम बोलते है maternal uncle इसमें सबसे पहले एक चीज में आपको बताना जाहूँगा जो बहुत ज्यादा important है वो है यह आप हमेशे एक चीज जा रखना suppose यह एक गिलास है ठीक है जी यह गिलास पूरा पानी का बरा हुआ है ठीक है जी और दूसरा गिलास है यह पानी का half बरा हुआ है ठीक है एक चीज में आपको बरा हुआ है जो पूरा बरा हुआ है पानी का गिलास वो आदा भी बरा हुआ है ठीक है अगर मैं को पहुँँ यह पूरा बरा हुआ है पानी का गिलास है तो मैं यह भी कह सकता हूँ कि यह आदा बरा हुआ है लेकिन जो दूसरी example है कि पानी का जो गिलास है वो आदा बरा हुआ है अगर जी आदा बरा हुआ है मैं कभी नहीं बहुत सकता कि यह पूरा भी बरा हुआ है जो आदा है वो कभी पूरा नहीं हो सकता है अब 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 का सबसे पहले सबसे पहले इसमें होता क्या है आपको एक स्टेट्मेंट दे रखे होगी उसके बाद उसके सबसे गलत है पहले हम बेसिक चीज़े समझेंगे अब सबसे अब करेंगे जब भी और भी तो वह कहना कि यह जो ए अब जो बना रहा है तो इसके डियागरम कई बनेंगी और यह जो सालोगी जब है इसमें हमीशा जा रहा हुआ हम इसको बोलते हैं इसमें अपनी और से दिमाग नी जूस करना है, जिका जी, नॉर्मल कॉश्यंस में, जो दिया हुआ है, हमने उसके अकॉर्डिन ही चलना है, उसने हमें स्टेट्मेंट में बोला है, अगर मैं बोलूं कि सारे A B है, और मैं कनक्लूजन में बोलूं, कनक्लूजन में, बताईए, कि सम A R B है, देखिए फ्रेंट्स, अगर सारे A B है, तो मैं ये भी बोल सकता है, कुछ A B है, जैसे मैंने बोला कि पानी का पूरा गलास बढ़ा हो तो वो आदा भी है, अगर मैं बोलूं कि सारे A, B है तो मैं ये भी बोल सकता है कुछ A, B है Second अगर मैं बोलूं Sum B, R, A अफ्रेंट फेरिस में देखिए अगर मैं इसी चीज को थोड़ा सा रिफल में मैं बना दूँ जैसे पैन का रिफल होता है तो मैं माल लेता हूँ कि ये जो पाठ है ये A है तो ये जो सारा पाठ है ये क्या है B है तो मैं कह सकता हूँ कि ये देखिए B बीच में आ रहा है तो मैं कह सकता हूँ कि Sum B या रहे कि कुछ B A भी है ठीक है जी एक जी जा रखना उपर को एक normal चीज बताता हूँ उपर को सारे all है और नीचे को sum के cases है उपर के सारे all cases है नीचे को है sum के cases जैसे all a or b नीचे को रहेंगे sum b or a yes sum b or a है जैसे मैंने एक diagram आता हूँ all a are b ठीक है जी और all b are c तो उपर को all रहेंगे नीचे को sum रहेंगे जैसे all a or b है तो all a or c भी रहेगा अगर all b or c है तो all a or b है all a or c भी है अगर नीचे को चलेंगे sum c or b भी है sum c or a b है sum b or a भी है तो नीचे को sum के cases रहते हैं ऐसे diagram बे अब second चीज दिखते हैं एक चीज आखना ये तो है normal cases एक इसमें normal cases होते है एक normal cases होते है दूसरी होते है possibilities cases possibilities cases possibility cases पे और normal में ये फरक होता है मैंने बोल दिया suppose बाहर बारिश हो रही है अगर मैं ये बोलू बाहर बारिश हो रही है तो मैं अगर ये बोलू के शायद आज बारिश हो तो बड़ी awkward सी बात हो जाएगी क्योंकि बारिश तो already हो रही है तो वहाँ पर मैं यह चीज नहीं यूज कर सकता कि possibility वहाँ डूट नहीं रखता मैं वहाँ पर यह नहीं कह सकता कि शायद आज बारिश हो माल दीजे बादल हो रखे हैं तो मैं कह सकता हूँ कि शायद आज बारिश हो जो possibilities के वाले cases है संबाबना हमने डूट नहीं होती है इसमें can वाले cases होती हैं may, might, if वाले cases जहां पर may, might, possibility के cases can, may यह सारे possibility के cases होती है जी तो अभी discuss हम उपर कर रहे थे जी नॉर्मल cases थे अब मैं बताता हूँ possibility के cases का मतलब क्या है suppose अब जैसे हम अभी discuss कर रहे हैं all a.r.b, अगर मैंने बोल दिया all a.r.b और मैं question में पूछ रहा हूँ all a.r.b is a. possibility देखिए, all a.r.b हमें normal में दे रखा है अगर already बारिश हो रही है तो मैं कैसे कह सकता हूँ कि शायद आज बारिश हो अगर already a.r.b है तो मैं यह नहीं कह सकता है कि all a.r.b is a possibility तो शायद सारे a.b हो तो यह गलत हो जाएगा जो चीज नॉर्मल में सही होती है वो possibility में गलत हो जाती है क्योंकि संबाबना हम वहीं पर डूनते हैं जहां पर नॉर्मल केसे नहीं होते हैं अगर मैं बोलू अल बी आर ए इस आ पॉसिबिलिटी अब इसमें देखिए जब भी फ्रेंड्स आपको कंक्लूजन में दे रखा कि इस आ पॉसिबिलिटी हमने हमेशा से possibility की डायगराम बना कर रेखनी है फॉस्ट स्टेप मैं आपको बता दू फॉस्ट स्टेप अपने क्या करना है possibility cases में फॉस्ट डायगराम बनानी है सेकंड स्टेटमेंट चेक करनी है स्टेटमेंट थाऔर में देखना अगर सारे जो कनक्लूजन अगर स्टेटमेंट्स आहीं सही है सारी स्टेटमेंट्स है तो तो हमारा question यहिए स्टीक होगा otherwise अगर कोई भी स्टेटमेंट गलत आ रही है आपक्री डायगराम की कार्डींग तो अपने नो करना है तीन स्टेप लेने है, डियागराम बनानी है, स्टेटमेंट्स चेक करनी है, फिर उसके बाद डिसाइड करना है, कि वो सही है, कि गलत है, अब जैसे, मैंने, हम डिसकस करें थे, all A are B, ठीक है जी, और question पुछने है, all B are A is a possibility, सबसे पहले हमने, all B are A is a possibility की डियागराम बनानी है, वो हमने देखना है, जैसे A, है न, अब all A, A तो ही है, सारे B, A कब होईगे, जब इसके बिलकुल उपर मैं B बना दूँगा, देखिए, अब ऐसे ही मैंने डियागराम बना दी, जिसमें all B are A है, देखिए, बिलकुल उपर, और अब सबसे पहले मैंने क्या क्या रहा है फर्स्ट स्टेप मैंने डियागराम बना दी, सेकंड अब स्टेटमेंट, स्टेटमेंट चेक करने हैं स्टेटमेंट क्या थी, स्टेटमेंट थी all A, R, B, तो स्टेटमेंट भी सही है, क्योंकि अगर मैंने डियागराम ऐसी बनाई है, जैसे all B are A नज़र आ रहा है, तो all A, स्टेट्वेंट भी सही होगी जब डायग्राम भी सही बनी है स्टेट्वेंट भी सही है तो हमारा कंक्लूजन क्या होगा सही तो आल बी आर इस पॉसिबिल्टी वह देगा हमारा सही सेकंड एक बहुत इंपोर्टन चीज अब देखिए फ्रेंट अब यहां पर हम डिसकस कर रहे थे कि आल ए और बी अब देखिए मैं नीचे बना देता हूँ जैसे सपोर्द हमने डाइगराम मना रखी थी अल ए और बी अब वो कॉस्चन में पूछ रहे है सम बी आर नौट ए देखिए फ्रेंट्स उसने सिरफ बात करी है अल ए और बी कि सारे ए बी है कॉस्चन में पूछा है सम बी आर नौट ए बताईए सही है गलत है अगर आप देखोगे यहाँ पर आपको नज़र आएगा कि कुछ बी ए नहीं है लेकिन हमने क्या दे रखाए और बी उसके बारे में उसके बाद उसने कुछ नहीं बताया तो स्टार्टिक में मैंने बता कॉस्चन में देखा है सम बी आर नौट ए इस आ पॉसिबिलिटी फिर हम संभावना टूनेंगे फिर हम दूसरा जो चीज नहीं दे रखी फिर उसके बारे में सोचेंगे हां मुझे नजर आ रहा है कि कुछ बी ए नहीं है फिर यह सही होगा नॉर्मल में यह गलत होगा क्य ठीक है फ्रेंड्स हो सकता है फिर्स टाइम में आपको कुछ काफी कन्फ्यूजन हो लेकिन जब आप तीन चार वीडियो में बना दूँगा इसके उपर आपको समझ आना शुरूगा जब कॉस्चन करांगा और ज्यादा समझ आएगा इसमें ठीक है फ्रेंड्स इसी समझ स अब क्वेश्चन में क्या पूछा है उसने उसने पूछा है औल केक्स है तौफी सारे केक्स है देखें फ्रेंड्स ऊपर को मैंने आपको पताया सारे औल किस्तस होते हैं तो सारे केक्स को कवर कर रखा है तौफी ने तो आल केक्स हार टौफी भी है तो ये सही हो गया सेकंड है ऑल टौफी और आइसक्रीम वो कहता है कि सारे टौफी क्या आइसक्रीम है देखें नीचे को हमने पताया कि सम की किस्तस होते हैं नॉर्मल में पॉसिबिल्टी में अ तो उसमें उपर से तौ ऐसे बुझा नहीं है नजर भी आ रहा है क्लोंकि हमने बताय कि नीचे सम के केस सिरे मुझाकि और यह क्लोमी नहीं है तो इसे हैले नहीं हमारा पास गलत होझेगा ये इसमें चार पार्ट्स है जैसे औल अर भी सेकंड पार्ट आप मैं डिस्कस कर रहा हूँ इस वीडियो में दो डिस्कस करूँगा दो मैं नेक्स वीडियो में डिस्कस करूँगा उसके बाद मैं questions के उपर ही आ जाओगा ठीक है जी उसके बाद एक आपको आइदर वाला केस भी समझाओगा वो अलग वीडियो में लेके आऊँगा देखे एक है sum A, R, B तो इसकी डाइगरम कैसे बनेगी फ्रेंट्स ऐसे बनेगी sum A, R, B sum A, R, B का मतलब सिर्फ ये portion जो share हो रहा है कुछ A, B है question में क्या दिर्खा है? कुछ A, B है अगर मैं बोलू कि sum A, R, B conclusion में पूछता है sum B, R, A वो सही हो देगा क्योंकि अगर देख कुछ A, B है तो कुछ B, B, A है यहाँ पर अगर वो पूछता है कि sum A, R, not, B अब वो पूछ रहा है कि कुछ A, B नहीं है फ्रेंट्स यहाँ पर देखिए उसने देखिए अर्खाई सिर्फ इतना portion हमने यहाँ तक की सीमित रहना है normal cases में possibility में अभी यहाँ पर नहीं discuss रहा next tips भी जो step में बताऊँ का देखिए यहाँ पर सिर्फ इतनी बात करें कि sum A, R, B तो it means यहाँ पर sum A, R, not, B की बात उसने नहीं करी तो यह गलत हो जाएगा ठीक है जी? हमें नहीं पता कि sum A, R, not, B है जा नहीं है अगर वह पूछ ले sum B, R, not, A तो वो भी हमारा गलत हो जाएगा लेकिन अगर वो पूछता है अगर वो कहता है कि sum A, R, not, B is a possibility तो उस case में क्या है? फिर हम संबाबना देखेंगे फिर देखेंगे कि ऐसी कोई संबाबना पहले डाइगराम बनाएगे डाइगराम तो ऐसे ही बनेगी इसमें भी इसमें भी डाइगराम ऐसे ही रहेगी अलग से तो sum A, R, B मुझे यह sum A, R, not, B नज़र आ रहा है पहले मैंने डाइगराम बनाई ठीक है जी डाइगराम तो यही रह जाई तिर मैंने statement चेक करनी है कि मुझे जो नज़र आ रहा है कि sum A, R, not, B मेरी statement है sum A, R, B तो sum A, R, B भी change नहीं हुआ इट मींज जो statement है वो भी मेरी change नहीं वो भी सही होगी तो यह दोनों step पकर clear हो जाते है तो sum A, R, not, B is a possibility, yes यह सही हो जाएगा अगर वो पूछता है sum B, R, not, A is a possibility तो वो भी sum B, R, not, A वो भी देखी हमें संभावना में डाइगराम तो यही रह जाए कि sum B, R, not, A is a possibility, yes संभावना है संभावना में हमने हमने फिर जब संभावना दे रखिया है फिर हमने दूसरे नजरिये से देखना है otherwise normal cases में जो दिया हुआ है उसके उपर ही सिमिती रहना है वहाँ पर no brain diagram यूज होएगी और possibility की कैसर में little bit हमारा brain यूज होएगा, ठीक है जी अब देखिए friends यहाँ पर एक मैंने question लिखा है कि some pairs are gems है और some gems are ornament है पहले मैं diagram बना हूँगा देखिए some pairs, some p are क्या है? gems है some pairs are gems उसका करेंगा some gems are ornament और लिख दिया यह तो हमारा बन गया statement अब पूछ रहा है some gems are pairs कोई some जो gems है यह some gems are pairs है यह कि इसके साथ यह share कर रहा है हमने देखना कि यह चीज़ बन रही है some gems के साथ pairs का यह चीज़ बन रही है तो यह बन रही है यह मारा सही हो गया second वह पूछ रहा है some ornaments are gems some ornaments देखिए ornaments और gems बे यह चीज़ बन रही है some ornaments भी जो gems है तो यह भी सही हो जेगा लकिन अगर वो friends पूछता के some reconciliation data क्या है प्रचीनकाल से हि मनुष्य प्रतेक मनुष्य के जीवन से समंग या आंक्डों का सबंद रहा है यहि aperture हम देखें तो हरेक मनुष्य के जीवन से आंक्डों का समंद रहा हिए व्यापक अर्थ में समांक या आंकडे सूचना की इकाई समझे जाते हैं जिनके अधार पर कोई व्यक्ति समपूरन सूचना प्रापत करने के बाद उस विशे पर कोई निर्णे लेता या विचार रखता है अब देखिए व्यापक अर्थ में समांके या आंकडों को ये देखा जाए ये सूचना की एक इकाई है ठीक है यानि की जो हमें information जो हमें सूचना प्रापत हो रही है तो data का है उसकी एक इकाई है जिसके अधार पर हम पूरी की पूरी जो समपूरन सोचना है उसको उस विशे का परिणाम निकाल सकते है उधारन के तोर पर जैसे मान के चलते हैं कि जैसे देखिए आज से दस साल पहले या आज से देखिए कि चलो आज से हम ये देखते हैं आज से पचास साल पहले या बीस साल पहले बीस साल पहले की बात करें तक्रीबन काम online system से हो रहा है ठीक है जैसे आपको कोई form भनना हो कुछ भी करना हो तो सबकुछ हाजकल online हो रहा है तो offline और online में दोनों में व्यापगंतर पाया गया है तो अगर हम data कठा करें जब offline काम होते थे सारी ठीक है जो paper work के ज़्यादा होता था तब हम offline की बात करते है उसका data और आज जब इतना जमाने ने तरक्की कर लिए और online system सारा आ चुका है तो उसको देखते हैं ठीक है दोनों की विश का अंतर देखते हैं न हम कैसे तो वो होता है data ठीक है तो उसके बाद यहनकी होता कुछ नहीं है कि एक data जिसके धार पर हम एक नई विचार धारा या नई सूचना प्रापत करने के बाद किसी विशे के उपर कोई विचार लेते हैं ठीक है जैसे कुछ सरकार है वो यह दिखते है कि पिछले 5 सलों में ये तुन रकी नहीं होई तो वे ऐसा काम काम करेगी ये त्रकी हो जाएगी ठीक है जैसे की अब देखे या अंक्ड़ प्रतिशत निकाले जाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है अब देखें कि जैसे अधारन के तोर पर किसी विदाले में चात्रों का प्रिक्षा का परणाम देखना है ठीक है किसी नगर की साक्षरता देखनी है या किसी विपार के कुछ वर्षों के लाभानी को देखना है तो वह किस से होगा वो डाटा से होगा जब भी कोई डाटा नया आता है तो उसको सं पिछले से compare करके दिखा जाएगा नेक्स्त ये आंकडों को स्थ्रोत अब देखें कि जो हमने data की बात की थी आंकडों की बात की थे जो आंकड़े इसक्पराइमेरी लाठा गया थाक्या है प्राथ मनें की प्राइसमिक य़के लोग में जिनको प्रस्क्रणूस स्वयम किसी व्यक्ति या किसी स्मूद द्वारा प्रापत किया जाता है यह कि प्रात्मिक आंकड़े क्या है जिसे हम स्वयम प्रापत करते हैं या कोई व्यक्ति या किसी स्मूद द्वारा जो पहली बार जो है आंकड़े कठे की जाते हैं जैसे किसी का इंट्रुवी ले लि खेक है यह की घुकि आपने कठा गए तो मैं वैसे वास्फ्विक तो होंगी क्योंकि इसकी मिइन कि यह अधिक पैसा और ज्यादा कारे करना पड़ता है लेकिन यह आंकड़ अधिक प्रभावी होते हैं प्रास्मिक आंख्डों को सर्वे के द्वारा जिसमें लोगों से फॉन पर बात करके जैसे अभी चुनावी मौसम चल रहा है तो फोन आते न क्या बोड डालेंगे इसको डालेंगे सर्वे हो कौन से सरकाजी ते यह डाटा ही कठ्थ है आंकड़े कठ्थे कर रहे हैं और क्या है व्यक्तिकरूप से मिलकर मेल के जरीए लोगों से विचार विमर्च करके उनसे स्वाल जवाब पूछ कर किसी विशे का परियोग करके एकत्रीत किया जाता है आप देखें कि जैसा कि आपन कि जैसे मैंने बात की है भी कि कौन सी पार्टी जीतेगी कौन सी नहीं जीतेगी तो उसके बार में सरवे हो रहा है यह आंकड़े कठ्थे की जा रहे हैं देखें उधारन के तौर पर जैसे यदि कोई व्यक्ति यह पता करना चाता है कि उसके एक्षेत्र में कितने लोग प करेगा तो कुछ से जाकर पता करने में जो जान कर रिखठा होगी वह प्रात्मी आंकड़े कहलायों गर्डियाओंगी इसी तरह दुइतिक आंकड़े यह कि सकेंड़ी डाटा दुइतिक आंकड़े व्यक्ति उते हैं जिसको किसी से प्रापत किया जाता है या आंकडे पहले से त्यार होते हैं इसमें दोनों संभावना हो सकती है कि येस वास्तवी क्या है या नहीं देखें जो secondary data है वो हम किसी और के data को पढ़ते हैं ठीक है फ्रेंज जैसे भी कहा है कि कोई newspaper से पढ़ रहे हैं तो कुछ ऐसा कर रहे हैं ठीक है तो वो तस candidate data यानकी जिसमें हमारा data नहीं होता किसी और का data होता है जिसके अधारफ़ हम data का आंकडी कठे करते हैं ये संभावना होते हैं कि ये सही भी हो सकते हैं ये गलत भी हो सकते हैं वास्तविक भी हो सकते हैं और ये अवास्तविक भी हो सकते हैं इन आंकडों को एक्तिरित करने में कम समय, कम पैसा और कम कारे करना पड़ता है लेकिन या आंकडे अधिक प्रभावी होंगे यह नहीं कहा जा सकता है इसमें क्याए कि कम पैसे लगेंगे कम समय लगेगा कारे भी काम करना पड़ेगा पर इस बात की गारेंटी बिल्कुल नहीं है कि ये परभावी भी हो सकते हैं क्योंकि primary data वो है कि जो आप नहीं कठा किया है अब देखिया आप खुछ से notes जो बनाओगे वो आपका primary data होगा अब बने बनाए notes या बने बनाए books आप ले लोगे कुछ भी ले लोगे तो वो इतना परभावी नहीं हो पाएगा जो आप खुछ से बना लोगे इन आंकडों को अख़वार से website से या सरकार के दोरा प्रकाशित पत्रिकाओ या data के अधार पर एकरित किया जाता है ठीक है यदी कोई व्यक्ति जय जाना जाता है कि उसके एक शेतर में कितने लोग हैं जो अगर हमी चुना में वो डालेंगे तो यह आंकडों जानने के लिए वाई थैसील से जानकारी जुटाएगा यह जानकारी दृतिक जानकारी दृतिक आंकडे कहलाएंगे सिंबल सी बात देखे कि अगर हमें देखना है कि कुई कौन वोट डालेगा कौन नहीं डालेगा तो हमें तैसील में जाना पड़ेगा ठीक है फ्रेंट ते दृतिक आंकडे प्रास्में आंकडे वो आंकडे जो हम खुद ही कठे करते हैं दृतिक आंकडे को आंकडे हैं जो हम दूसरे के द्वारा ही कठे के आंकडे को इस्तमाल करते हैं अब देखते हैं आंकडों की प्रापती आंकडे आंकडे तो हमने बहुत कर लिए हैं अब देखते हैं यह प्रापत होता कहां से है ठीक है आंकडों की प्रापती हैं की equation of data देखे जब कोई व्यक्ति सरकारी सरस्था या company आंकडों को उपकरनों software या hardware के द्वारा एक्तित कर लेती है ताकि भुविश्य में समय समय पर इनका उसका सही उपयोकर के जानकार नहीं जा सके देखे होता क्या है कि कोई व्यक्ति है चाहे कोई सरकारी सर्था है चाहे कोई company है वो क्या करते है कि computer में software या hardware में के दाटा को इख्ठा कर लेते हैं कि जब कुछ साल बितेंगे तो देखेंगे कितनी तरक्की हुई है कहां कहां पर क्या क्या कूछ कश करना है तो उसको वो आ तो वो उस आंकड़े के हिसाब से फिट बैठेगा, ठीक है, मुखेता ऐसे software बड़ी company और सरकारी संस्ताओं में होते हैं, आप देखे, single आदमी जो है, वो तो single का मेरे मतलों कहने का कोई simple अगर अकेला व्यक्ति है, तो वो क्या करेगा, कि वो तो इतना नहीं कर पाएगा, प इस इन आंकड़ों के संकेतों में, बदलकर negotiator से जानकारी लीग जाती है, आप देखे इनका आंकड़ों कि याई कमपेटर में फीटा दे जाती है, इस प्रियोक तापमान, परकाश, उर्जो औरधवनी आदिस समधी जानकारी के लिए किया जाता है, तो रिजाती जैसे मौसम में होने वाले बदलावों को कंप्यूटर के जरीये सूचना में बदल कर जानकारी उपलबत कराता है कि आज मौसम कैसा है कहां पर वर्षा की संभावना है और किस स्थान पर धिक्तम या न्यूंतम तापमान है अब देखें मौसम भागने का गया है कि आज आनकडों का इस्तमाल यहां पर किया जाता है अब देखे आंकडों का वर्गी गरण यनकी classification of data आईए कितने प्रकार क्या देखे आंकडों को एकद्री करने से सही निश्कर्ष नहीं निकाला जा सकता जब देखिया आपने आंकड़े ही कठे कर ली है पर आप उसका सही निश्कर्ष नहीं निकाल सकते जब तक कि हम उन आं किसी नेट के लिए के काफ़ी डाटा पढ़ा हुआ है पर आपके पास डूट डाटा वो पुराना भी है नया भी है सब कुछ मेक्स है तो आपको वो किसी काम कानी है जट तक आप गुस्पव विवस्थित नहीं कर लेतें आपको यहीं पता नहीं कि इसमें कौन सा चप्टर पढ़ना कॉन सा नहीं पढ़ना जब तक यह नहीं लोगे तो आप किसी निश् pendant पहुंच you नहीं पाऊँगे को रगगी करान के अंतरगत इन्हें किसी निश्चित करम में यह समूग है तो ए किलлять कि उसे समझाब देखेंगे कि हमारे देश में कितनी औरते हैं कितने बूडे हैं व्हेश्चे जवान ब buys नहां होगा कि इसके साधी ना समझा जासके हैंगि हमारे देश में 12 को 121 करोड की अबादी है according to census 2011 यान की 2011 की जनकरण गुजान हमारे देश में 121 करोड के अबादी है तो उसमें देखें कितनी औरते हैं बच्चे बुड़े जवान कितने तो हमें उसका क्या करना है वर्गी करना है तो अगर हम उनको वर्गी गरं उसका करेंगी तब करना तिया ऑग्णो को चार भागों में वर्गी के ऐग्या आशकला करना होगा तो गुणाथमा कांक्ड़े यानि कीूली टिव टाटीम था इसी जो आक्र मांचाज भागो ale बांठ सकते एप अब अब जो डाटा है किसी विद्याले में चात्रों को वजीफा देने के लिए चात्रों का वजीफा स्कॉलर्शिप देनी है जिसमें उसकी एक अक्षा उम्र जाती पता और प्रिवार के आमधनयों को समूहों में विभाजित एक क्रम में लगाया जाता है जिस वर्ष वजीफा दिया जाना है यह वर्ष काल करम कहलाएगा ताके पिछले और आने वाले वर्षों सिर्फ का तुल्नात्मा अध्यान किया जा सके यानिकि इसमें जो वजीफा दिये जाता है तो पिछले वर्षों और आने वाले वर्षों में दिखा जाता है तो नात्म की जाते उसका नाम गुनात्मक आंकडों के अंतरगत आएगा ठीक है यहनकी जो ततर कक्षा और उम्र मात्रात्मक आंकडों के अंतरगत आएगे ठीक है फ्रेंस यहनकी जो स्कूल का नाम क्या है भोगली का अंकडों में चातर की जाते उसका नाम गुनात्मक आंकडों में ठ अब नेक्स्ट करते हैं देखिए गुणात्मक और मात्रात्मक आंक्डे गुणात्मक और मात्रात्मक आंक्डे क्या है या आई जानते हैं देखें तो फ्रेंड से पहली बात है कि गुणात्मक आंक्डे क्या है जिसे क्वालिटेटिव दाता करते हैं देखें गुणात्मक रोगाश्म को कोई मÁP या पहमाना नहीं होता इनको हम लिखित रूप से व्यक्त नहीं कर सकते हैं इन आंकरों को का अनवान गुनभव के दःतर पर पर उनमें कोई विशेषता पाई जाती है तो वो होते हैं गुणात्मक आंकड़े गुणात्मक आंकड़ों में सांखे की करना को प्रयोंग नहीं होता है यह आंकड़े करंबत नहीं किया जा सकते हैं देख इसमें होता है कि अगर किसी आंकड़ों में विशेषता पाई जात या चित्रों में व्यक्ति किया जाकता है। इन आंक़नों में संखे की गणना के द्वारा निशकर्ष निकाले जाते हैं देखे, सबसे पहले बाद क्या है कि मात्रात्मक मात्रा मैंने कि यहांपे गणना करने ही ज़रूरी है इनकी वो आंकडे जो मापे जा सकते हैं यह आंकडे एक निश्यत परकार से करंबत किये जाते हैं करके निकालेंगे वह तो चीज बिल्कुल सही होगी जब हम गुणात्मक में सिर्फ उसके गुण देख रहे थे अब यहां पर हम चीजों कर निकालेंगे ठीक है मातरात्मक जैसे जब किसी विद्यालए में चात्रों के पूरे वर्ष का परिणाम निकाला जाता है तो प्रत्तिय आनवल चातरों को प्रधश्य परदाश्य करने के लिए जो विथी अपनाई जाती है मातरात्मक आँकडे सोगहिए न जैसे को वह कैसी होगए वह नमबर के धार पर रहए रहना वह उसको माक्स मिलेंगे उसका इज नुए पॉसके धार पर गातिश का मगध मातरात्मंग शहत्ते कर्मभ रिका समय में दो कारना और मांचित्र अब यहाँ पर हम यह दिखेंगए कि जिए आंकडों का जो वर्गी गरण है वो तमने देख लिए कितने प्रकार का है पर यहां पर देखेंगे किस खुग कैसे कैसे पेश किया जाता है इसके टाइपस क्या है आगे जाके देखें आंकडों को विशली शात्मक धंक से अध्यन करने के लिए उन्हें चित्रों के द्वार फिर है पाई चार्ट फिर है टेबल चार्ट फिर रेका चार्ट देखें यह जो आंकडे हैं जो प्रस्तुत करने का तरीका है इन्हें हम इस तरीके से कर सकते हैं तो यह जानते बार चार्ट क्या है बार चार्ट एक ऐसा चित्र होता है जिसमें आयत या आयताकार बार दिय जाता है इन आयतों की लंगई को लगळग संख्याओं में अनुपातिक रूप से पर्दर्श्ट किया जाताः जैसे दिकें होते के बार ग्राफ। यासो होता है आप देख सकते हैं यह से किस्य विजयालय में तीन दे रखाए नहीं, तो यहां पर आपको ऐसा बारचार्ट दिखाई देगा, ठीक है Histogram क्या है? Histogram मैं आपको देखें हम आपको यहां पर बता दूँ, दी Olis इनके बीच मैं कोई भी Gap नहीं है जबकि इनके बीच मैं आपको भी देखेange gap सब्सक्राइए चाहिए इसको कहाँ पर इसको बताये गये आँक्रल करते चार्टी परकात निदेटी में यहां पर तो सबसे अच्छा तरीका भाना घाए यहां पर देखे कि table chart में आपको ऐसे चार्ट बनाया होगा यहाँ पर एक तरफ वर्ष लेखे होंगे एक तरफ यक्ति लेखे होंगे तो आपको उसमें बताना होगा common जी यह table chart इतकरी बनाता है रेखा चार्ट क्या है रेखा चार्ट में आप देखे कि आपको ऐसे करना है कर दो कैसे करेंगेPal regnum मेंति करें गुंसकी तो कैसे करेंगे लेखे सबसे पहले आपको अगर data interpretation यनकी समंगों का विवरन आपको देखना है तो उसके लिए आपको ये पांच चीज़े बहुत जरूरी है कौन-कौन सी है पहली बात है प्रतिशत फिर है वृद्धी या कमी की दर लाभानी प्रतिशत और अनुपात तो फ्रेंट्स जैसे कि मैंन प्रिवियस जो पार्ट्स है जिसमें ratio and proportion and average हो कर रहा है उन जिन लोगों ने नहीं देखा क्रिपेपले वो देख ले ताकि आपको ये पता लग जाए कि ये ratio क्या होती है और average क्या है तो फ्रेंट्स आज डिसकस करने जा रहे हैं जो हमारे पास जो first question है जैसे आपको एक च यहां पर organization दे रखी है P, Q, R, S, T, U और यहां पर उनके years दे रखे हैं यह number of executive recruited by six different recruit का मतलता है जो आप नए employees आप रखते हो अपनी company में organization में तो यहां पर years दे रखे हैं years दे रखे हैं कि जैसे P का 2004 में 458 यहां पर recruit है क्याओ में 24 में 512 ऐसे ही 2005 में सभी के P, Q, R, S, T, U साल बर साल उन्होंने कितने लोग रखे हैं तो friends जैसे यह हमार पास question है और इसमें जो first question वो पूछ रहा है वो first question पूछ रहा है the total number of executive recruited by all the organization together in the year 2006 वो पूछ रहा है हमें total number of executive कितने recruit हुए है all the organization, सभी organizations में कौन से साल में 2006 में तो फ्रेंट्स अब दिखा जाएं यहां पर जो अगर दिखा जाए 2006 कहां पर है यह है हमारे पास यह 2006 है और सभी organization मतलब 2006 में पी के है 480 क्योंके 495 आर के 465 इन सभी को हम क्या कर देंगे total number पूछा है इन सभी को हम add करेंगे जब मैं इसको add करूंगा पांच चर नौ जीरो पांच चर नौ आट सतारा चौविस चौविस आठ यह हमारे पास हो गया जीरो पांच चर नौ नौ आट सतारा तीन जी हो गया हमारे पास पचीस पचीस आठ हो गया हमारे पास तो तीन आ गया इन जो भी को समकर उसके बार हमारे पास तीन भचा फिर आठ नौ उसतारा तारा शी हमारे पास टीजरो और 31 बड़्यों पांच आगे हमारे पास और उसके बाद जब हमने इसको टोटल लगाया इन सभी को तो यह हमरे पास है 2953 और उसने क्वेश्चिन में क्या पूछा है हमारे पास यही पूछा है कि तो हमारा अंसर के आगया 2956 यहां पर आया हमरे पास अंसर 5 नन अफ यहां पर 2953 जो है किसी में भी यह अवेलिबल नहीं है तो 25 इसमें पूछा फ्रेंट्स टोटल लंबर ओफ वट इस टोटल लंबर ओफ एग्जेकुटिव रेकुरूटर बाइ और्गनेजिशन यू इन दा यहर 2007 एंड 2009 तूगैदर तो टोटल लंबर ओफ एग्जेकुटिव रेकुरूटर बाइधा और अर्गनेजिशन पी इन दा सेम यह फ्रेंड्स इस रेश्चिव में क्या करना होता है जब भी बात आए रेशो इट में जो फर्स्ट वैल्यू है वह आप ऊपर रखोगे और जो सेकर वाली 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 वह आप नीचे रखोगे तो वह कह रहा है कि टोटल नंबर ओफ एग्जेकुटिव रेकुरूटर बाइधा यू ने जितने भी और्गनेजिशन ने जो कितने रेकुरूट करें है 2-7 और 8 में तो यहां पर बी के राएंगे यहां पर यू के राएंगे अब पहले हम क्यों हूँ की गए जलते हैं तो यह होगा है दो यह 7 वैली होगी और दूसरी दो यह नौ में ये वैली होगी तो यहां पर हमेरे पास आया 3534 प्लस 210 ठीक है इसको हम प्लस करेंगे तो यह हमारे पास आ गया दस्तो चतालीस यह UK आ गया 2007 में भी और 2009 में भी अब उसके बाद एक बो पुछ रहा था कि PK 27 में और 2009 में इसको भी आड़ कर लेते हैं पांसर चे प्लस 492 यह अब आगया हमारे पास 998 अब देखिए यह हमारे पास आगे PK 277 और 2009 में यह आगे हमारे पास UK 277 और 2009 के तो हम कॉश्चन के और जलते हैं तो फिरेंस रेश्य वाले कॉश्चन को हमीशा एक लाइन में सौल करना आपने यहां फर हमारे पास हैस उपर वैल्यू वान जीरो डबल पॉर और निच्चे हैसे हमारे पास 998 इसको दो पे कट जाएगा यह दो पे चालेगा दो चुख्या दो नहीं अठारा और दो नहीं वाली वैल्यू पहले आएगी देखा आपको यहां पर अंसर में उल्टा भी दे रखा तो उपर ऊंसर के हैं 522 रेश्य 499 अब फ्रेंस ऐसे ही जो नेस्स कोश्चन है what is the average number of executives recruited by organization S over all the years together और यहां प्रूसमी कहाँ है rounded of the to the nearest integer अगर पॉइंटों में आएगा तो आप nearest value ले लोगी जैसे अब पहले तो देखना है कि total जो average पूछ है friends यहांब average का मतलम होता है average का मतलम होता है sum of items divided by number of items ठीक है अब देखते हैं पहले हम S organization पर चलते हैं यहां देखिए अब जी S organization की value है पहले हम S organization के सारे values को count कर लेंगे तो friends इसको सभी को sum करोगे अब जा आपको सब sum करोगे तो यह आएगा 29 आप sum कर लीजे इसको 29 और 65 ठीक है जी ठीक है जी average का बलुदा जैसे S organization इस सभी को हमने sum कर लिया तो यह हमारे पास value है 2965 ठीक है जी और average का क्या था हमारे पास यह देखिए हमारे पास था sum of items 2965 total organization कितनी है total organization है हमारे पास वह भी देख लेते हैं तो friends एक दो तीन चार पांच छे टोटल अब इसको आप solve करोगे जैसे 2424 और शे नाम चरंजा दो शे शे 2424 पॉइंट जैसे माली जी इतना आया अब हमने round off कर देना है इसको 495 494 है हमारा answer क्याएगा 494 तो round off का मतलबता है आपने decimal अगर 0.5 से उपर है value तो आप next digit को लिख दोगे अगर 0.5 से नीचे है तो आप previous value को लिख दोगे जैसे 494 अगर 0.6 आता है तो हम 495 लिख लेते हैं अगर 494 पॉइंट जैसे 5 से कम 2 आदा 3 आता है तो हम 494 लिख लेते हैं हमने round off कर दिया उसको तो यह हमारा answer है तो friends जैसे के जो next question है हमारे पास वह है what is the percentage increase in the number of executed by the organization or in 2005 from the previous year वह कहता है 2005 में जैसे मैंने आपको percentage में बताया था मालो यहां पर है 2005 ठीक है यह 2005 साल है यह की बात कर रहे है तो previous year से यह increase हुआ होगा कुछ percent वह percent पूछ रहा है कितना बड़ा है तो हमने हम पहले देखते हैं question की और देखें friends अब 2005 में जो r की value है वो है 472 और जो उसकी previous value है 418 418 472 तो यहां लिखेंगे 418 472 तो friends यह जो value थी 2005 की है और यह value है 2005 से पहले कि 4 की तो इसमें सबसे पहले percentage कैसे निकालते हैं सबसे पहले difference करते हैं दोनों का difference करेंगे तो हमारे पास यह value आएगी 54 अब 54 है वो किस पे increase हुआ है 418 पे जिस पे increase होता है हमेशा previous value पे increase होता है तो multiply 100 जब आप इसको solve करोगे तो यह हमारे पास निकल के आएगा 12.92 तो आप इसको solve कर लिजे देखेंगे क्या करा किया है हमने यह basic concept का दोनों का difference होता है जैसे मेरे पास 100 है 10% increase अगर मेरा 100 से 110 बन गया it means मैंने कितने पैसे कमाई 10 रपे लेकिन कमाई किस पे है 100 पे कमाई न तो इसी में क्या करा है difference के है 54 कि 50 और किस पे increase हो है 4 सबसे पहले मेरे पास value कितनी थी 418 तो 418 जो है वो 54 पे increase हो है तो हमने करा difference डिवाइड बैस जिस पे increase करा है multiply 100 ऐसे friends जैसे number of executive recruited by organization T in the year 28 जैसे friends एक और important जहांब लिखाए तो है 28 approximately what percent of total number of executive जब भी ऐसे दे रखा हो A is what percent of B इसका मरत होता है A divided by B multiply हो simple बहुत simple यह question हमेशा आता है what percent in the two years are approximately what A is approximately what percent of total number of executive recruited by all the organization in that year अब देखिए पहले T पे चलते हैं T पे था हमारा जैसे 2008 की बात कर रहा है वो T में 2008 देखिए friends यहां पर लेखिए 2008 T T यह हमारे पांसो दस ठीक है जी पांसो दस तो उपर वाली हमने क्या करा कि A by B A divided by B multiply 100 तो A कितना है 2008 में यह उपर वाली value यह A है जब what शुरू हो जाता है उसके बाद जो value आती है वो B शुरू हो जाती है तो यहां पर हमारे पांसो दस और नीचे के जब इनका सभी काम सम करेंगे आप करके दिख लीजे यह आएगा 2854 तो हमारे पास टोटल जो है 2854 तो यह हमारे पास आगया नीचे multiply 100 कर देंगे आप इसको cutting करोगे तो यह हमारे पास approximately 18% के पास अंसर आएगा इसको आप सौल करके देख सकते हो क्या कर रहा हमने जब भी आजे a what percent of b जो what से पहली वाली value है वो ऊपर जाएगी और जो what से पीछे वाली value वो नीचे आएगी multiply 100 करना है तो friends देखेंगे यह क्या है यहां पर एक graph दे रखा है जिसमें number of units यहां पर दे रखें number of units और यहां पर दे रखें companies के name तो friends यह जो unit produced है यह जो first lines है आपको यह first है यह second है ठीक है जी जो first line दे रखेंगे हैं यह सारे क्या है यह जो first lines है यह सारे है units produced और उसके बाद जो दे रखेंगे हैं वो है units sold ठीक है friends अब इस question में क्या आप पूछा आउसने सबसे पहले what is the average number of units sold by all the companies together उच्छा उसने है average average मैंने आउलड़ी आपको पता रखा है कि average का मतलब होता है sum of items divided by number of items अब unit sold देखें unit sold कौन से यह second number की जो बार दे सारी है देखें जी अब इसका वो average पूछ रहा है सबसे पहले हम इसका sum करेंगे जैसे यह मेरे पास है जैसे unit sold है यह है देखें यह 600 यह 700 इसके मीडल में है यह तो यह कितना है 650 उसके बाद B का कितना है बी है हमारे पास 300 उसके बाद C में हमारे 50 और डी में हमारे पास 450 उसके बाद E में हैं हमारे पास 300 और उसके बाद F के पास हमारे पास है 400 टोटल कितने हैं 1,2,3,4,5,6 sum of items divided by total जो number of items number of items कितने हैं 6 जने हैं 1,2,3,4,5 जैसे हम average निकालते हैं इसको solve करेंगे। अब इसको sum कर लिए 6,3,9,9,10,10,10,4,14,15,16,17,18,19,21,21,21,21,21,21,22,25 जैसे मरें आपस और 68 तो 68 लिए 30 और इसके बाद 62 और avoir उसके बाद 62 ने हैं पनी और 16, lingu चांकी अपनी है। तो friends हमारे पास आया 375 average क्या होता है अकसर यह question में पूछी लेता है sum of items divided by number of items तो friends second question में उसने पूछा है which company the highest percentage of sale with respect to its production कहने का मतलब कि हमने percentage की sale कितनी जाता हुई है production की comparison में कौन सी company है देखिए friends यहाँ पर 900 है और यहाँ पर 650 है तो यहाँ पर जो sale है 650 की है यहाँ पर sales देखिए बहुत जारे difference है 300 है यहाँ 150 है यहाँ 450 है और यहाँ पर अगर फर्स्त का हम देखें किस sale देखिए sale हुई है 650 900 देखिए percentage कैसे निकालते है 900 और 650 ठीक है जी और दिवाइडर पर 900 multiply 100 ठीक है जी तो यह वर पर दिफरेंस दिकल के आया है यह 0000 कर जाएगी percentage यहाँ पर ठीक है लिए नहीं वह question में क्या पूछ रहा है वह पूछ रहा है the percentage of sale with the structure sale कितनी हुई यहाँ पर देखिए sale हुई है 650 और production कितनी हुई है production हुई है 900 multiply 100 ठीक है 0000 कर जाएगी यह जाएगा नहीं जाएगा बहत्रपंड कुछ परसंट ही जाएगा एका बी का देखेंगे 700 है यहाँ पर 300 है तो 300 हमारे पास क्या हुई है यहाँ पर देखिए 300 हमारे पास sale हुई है लेकिन हमने कितनी production कर जाएगी 700 की तो कटिंग करेंगे साथ चोक 28 और दो जीरो सो ठीक है बतालीस पॉइंट फुछ आजएगा तो सबसे जो हाइएट है वह 72 है जैसे आप ग्राफ में भी देखोगे तो आपको ग्राफ में निकल के तो जब हम सबी को देखते हैं तो वैसे भी ग्राफ से हमें सीज़े सीच हो रहा है जहां पर यह difference कम होएगा अगर यहाँ पर जितना difference कम होएगा उतनी ज़्यादा जो percentize of sales जाएगी, जितना difference जाएगा उतनी percentage of sales कम होएगी, तो आप लेखेंगे जहाँ पर इसमे plate value भी जाएगी और difference भी कम है, तो हमारी highest जो हमारा जो percentage of sale है वो निकालने का दिखा कितनी sale हुई है और divide by कितनी production हुई है कितनी sale हुई है अबरे पास और कितनी production हुई है इस question में अरा answer जो है A है अब देखिए second question third question में पूछा कि the average number of units produced by all the companies अब units produced मतलब वो जो फर्स्ट वैलियू है जो production कि इन सबी की वो बात कर रहा है तो इन सबी का अगर मैं सम करूँगा अगर मैं देखूँ यह फर्स्ट है हमारे पास अगर मैं इन सबी का सम करूँ जो देखिए 900 है यह वाला हमारे पास 700 है और यह हमारे पास है 300 और उसके बा यह हमारे पास है 550 ठीड़ी और उसके बाल है उमरे पास 600 तो सम करते हैं नौसाथ यह हमारे पास हो गया 16 तीन 19 और 19 और यह हमारे पास 27, 27, 27 27 और 5 32 13 13, 33 49 यह टूल हमारे पास आता है 49 यह जब मैंने सम करा सभी यूनित production का तो यह हमारे पास 49 निकल कर आता है टोटल कितने units हैं वो हमें वापास है A, B, C, D, E, F टोटल है 6, तो 60 मैं डिवाइड का दूँगा, तो यह मैंने का 6 कर चति, तो यह मैंने का 6 कर चति, तो 650 में निकल के आता है average number of productions, ठीक है, अब next question में पुछा है, the unit sold by the company A, B, C approximately is what percent of the total unit produced by these companies, देखिए यहां पर sold की है, मैंने बताया था आपको A is what percent of B का मतलब होता है, A divided by B multiply 100, तो यहां पर A क्या है, A क्या है, total number of units sold by A, B, C, तो unit sold है A, B, C, देखिए A कहा है, 300, 300, 900, और 1,5 हो गया, 1100, ठीक है जी, यहां पर था, 1,5, A का, B का सा 300, रिसका सा 1,5, तो यह कितना बना हमरे पस, तो यह हमरे पस बना 9, 10, 1100, ठीक है जी, अब ऐसे ही, second value किया है, total unit produced by these companies, नहीं, इन तिनों unit की production के है 900, यह, 98, 1700, और 1700, 300, यह मरे पस आ गया, यह 700 था, 900, 1600, 1600, तो फ्रेंट्स, second value कि मरे पस B कितना है, वो है 1900, तो उसने 1900, ठीक है जी, अब पूछा किया, the unit sold by, मैंने किया बता है आपको, A is but percent of B का मतलब होता है, A divided by B, multiply 100, तो इनका हाया मरे पास 1100 वेल्यू, और इनका वेल्यू हाया, 1900, multiply 100 से करेंगे, तो यह हमारे पास आएगा, double 0, double 0 काट दीजे, जो 19,95 बच्चान में, बंद आ जाएगा, जी तक्रीवें देखेंगे, 58% के आसपास आ जाता है, यह बार पास, अब जिसको solve कर वेल्यू, ठीक हो फ्रेंड्स, तो यह क्वेशित, नेक्स क्वेशन दा, the ratio of total production of company, D and E, देखिए, production की बत कर रहा है, D and E, देखिए, यहाँ पर production है, हमर पास 8500, और यहाँ पर हमर पास 550, ठीक है, 8.34, यह हमर पास कितना आता है, 1400, ratio में रिखना है, तो second में 2 के बत के लिखना है, total sales of the same company, total sales भी पूछ रहा है, किसकी D and E की, यह D मर पास, यह आगया मर पास 1500, और यह आगया 300, 1500 और 300, यह मर पास आगया 750, तो यह मर पास ratio आती है, अब कटिंग कर लिजे, 0 स 0 गट जाएगा, 5 पर चले जाएगा, 5 के 5, और यह मर पास आया, 28, ratio 15, तो यह मर पास आया, जो question देख रहे हो, यहाँ पर हमें 2 डाइग्रम्स दे रखिए, देखिए, distribution of students at graduate level, and toast graduate level, in 7 institutes, सबसे पहले हमें यह बतां दिए, यह जो draw करा हुए है, आप इसको थोड़ा दियान से देखेंगे, तो यहाँ पर क्या है, total number of students of graduate level, कितना है वर पास, यहाँ पर 27,300 है, यह जो percentage है, यह इसकी दे रखिए है, जैसे M का है, जो institute M है, उसकी 17% है, N की 12 है, P की 12 है, Q की 13 है, R की, ऐसे हमें सबी की percentage दे रखिए है, second है, जो मरकास, जो total number of students of post graduate level, यहाँ पर post graduate level है, यहाँ पर graduate level है, यहाँ पर graduate level है, यह हमें सबी के पता होना देगे, तो यह percentage के according, उसके values डिवाइड कर रखिए है, तो friends, इसमें जैसे, जो question वह पूछ रहा है, जैसे first question आप देख रहे हो, first question पूछ रहे हो, what is the total number of graduate and post graduate level is institute R, वो पूछ रहा है, graduate level में, और post graduate level में, अब यहाँ पर देखेंगे, जो institute R है, वो यहाँ पर है, और इसमें institute जो आ रहा है, वो यहाँ पर है, ठीक है जी, इसका 17% पूछ रहे है, total कितना है हमारे पस, 273 00, अब R का यहाँ पर graduate level में 17%, 17% का मतलता है, divide by 100, तो 00 से 00 हमार कर देखेंगा, कटिंग करके 4641, आप इसको multiply कर लेंगे, इस तारा से स्टार तीक उंजा, पांच, तो करेंगे तो 4641 आ जाएगा, यहाँ पर भी हमने, total है, 247 00, multiply करेंगे, R कितना है, 14%, तो 14% है अगर मैं करूंगा multiply, यह 00 से 00 कट जाएगा, यहाँ पर इसको multiply कर लीजे, तो यहाँ पर, यह हमारे पास आएगा, 3, 4, 5, 8, जब आइसको multiply करेंगे, ठीक है, तो हमारे पास, यह आगया, हमारे पास graduate level का, और यह हमारे पास आगया, post graduate level किसका, R का, तो यहाँ पर question में क्या पूछाता, total number of graduate and post graduate level of institute R, तो हम दोनों को plus कर देंगे, 4, 6, 4, 1, and 3, 4, 5, 8, इसको plus करेंगे, यह 9 आगया, 9 आगया, 0 और 8, तो हमारे पास आसर आया, 8, 0, 99, तो यह हमारे पास answer हो गया, अब friends, जो next question है, वो हमारे पूछ रहा है, what is the ratio of number of students studying at post graduate and a graduate level respectively from institute S, friends, जहाँ पर भी बात, जब ratio की करेंगे, ऐसे question को हमेशा एक line में solve करना है, ठीक है जी, तो यहाँ पर वो कहा रहा है, कि ratio किसकी बूछ रहा है, number of students studying at post graduate from institute S, अब देखिए, post graduate अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर institute जो S है, पहले post graduate की बात कर रहा है, तो 21% है, तो 21% किसका total का 247 00, ठीक है जी, और ratio, जब भी पूछे ratio हो, देखिए का मतलता है, एक value उपर और एक value नीचे, तो पहले बात है, post graduate, second बात है, graduate, graduate अब S में graduate, देखिए, S में 14% है, किसका 243 00, 14% है, किसका 273 00, अब जब % से % कट गया, साथ 3 पे, और साथ 2 पे, 00 से 00 कट गई, ठीक है ठी, अब इसको हम कर लेंगे, यह 3 पे कट देगा, 3 पे जगा, 3 नमस्ताई, 3 कम तो यहाँ पर जो नीचे value आजेगी, अब इसको फर्दर आप कटिंग कर लेंगे, तो यह 13 के टेबल पर कट जाएगा, तो यह 13 के टेबल पर कटेगा, जब भी ratio वाला question आना friends, जो पहले value दे रखी है वो उपर, जो बाद में value दे रखी है वो नीचे, एक ही line में आपने इसको solve करना है, ठीक है friends, जैसे, आगे भी question आएगा, वो आपको कराऊँगा, जैसे थर्ड question है, how many students of institute M and S are studying at graduate level, यह question देखिए, वो कहरा कि, जो graduate level है, जो हमारे पास यहाँ पर graduate level है, वहाँ पर वो M and S का पूछ रहा है, ठीक है जी, एसा नहीं कि मैं M का पहले करूँगा और S का बाद में करूँगा, ऐसे नहीं, पहले मैं दोनों को sum कर लूँगा, मैं M plus S दोनों कर लूँगा, जैसे M का है 17 और S का है 14, ठीक है जी, मैं क्या करूँगा, 17, M का हमरे पास 17 प्लस 14, तो यह हो गए 31%, एकठा मैंने M and S का 31% हो गया मेरे पास graduate level पे, अब 31% मैंने निकालना है, 31% किसका निकालना है, टोटल वैल्यू कितनी सी हमरे पास graduate level की, 273 00, इसको solve करेंगे, जब आप इसको solve, यह percent का मतलब 1 by 100, यह 2 0 से 2 0 कर जाएगी, 31% का table हम यहाँ पर read करेंगे, आप इसको multiply करोगे, तो हमारे पास जो answer निकल का होगा, 8463, तो यह हमारे पास अंसर होगा, 8463, तो जैसे हमारे पास ऐसे ही एक और question है, ratio वाला, देखिए ratio between number of students studying at postgraduate level from institute s, अब postgraduate level, अब देखिए friends, postgraduate level, यहाँ पर था हमारे पास, हम यहाँ पर देखते हैं question को, यह देखिए, जो question का पुछ रहा है, the ratio between the number of students studying at postgraduate level, अब देखिए, postgraduate level में क्या था, postgraduate level में, कौसा institute s की बात कर रहा है, तो यहाँ पर 21% है, the ratio between total number of students from institute s, the number of students studying at graduate level from institute क्या हूँ, तो ratio पुछ रहा है, ratio को कैसे करेंगे, अब देखिए, यह मारे पास question था, रिश्क को करेंगे, कैसे करेंगे, सबसे पहले, सबसे पहले मुझे लेना है, postgraduate from s, यह postgraduate है, from s, s कितना है, 21%, 21% किसका total 247 00, और उसके नीचे किरा है, number students graduate level from क्याउँ, अब जहाँ पर देखिए, क्याउँ में कितना है, 13%, तो नीचे कितना हैगा, 13%, total कितना है students graduate level में, 273 00, तो यह 00 से 00 कट जाएगा, यह cut गे हमारे पास, और उसके बाद, अब इसको cutting कर लेंगे, यह 21 पर कट जाएगा, जी देखिए, 211 एकम एकिस, और यहाँ पर 6, 21, 3, 3, 6 होगा, 13 बच गया, यहाँ 13 कट जाएगा, तेरा कब तेरा, और एक सुस्तारा, तेरो ना है, एक सुस्तारा, तो 19 रेशो तेरा हमारे पास आजएगा, अंसर, next question में, next question है, total number of students studying at graduate level from institute M and N, अब M and N की कठी करें, मैं M अलग से और P, जोरी M and P, अब N अलग से और P अलग से नहीं करूँगा, मैं पहले M and P, N and P को add कर लूँगा, देखो, हमारे पास post graduate level है, यहाँ पर जो N है, वो है हमरे पास 15% और P कितना है, 12%, पहले में 15 प्लस 12 को add कर लूँगा, यह हमरे पास 27%, 27%, अब 27% हमने निकालना है, 27% हमने किसना निकालना है, total number जो post graduate से हमरे पास 24700, यह percentage से 200 कट जेंगी, तो हम यहाँ पर इसको multiply कर लेंगे, तो हम multiply करोगे, तो हमरे पास आएगा 6669, आप इसको multiply करके देख लिए, तो 6669 हमरे पास अंसर आजएगा, यह हमरे पास friends, जैसे question था, कि कैसे हमने मालो ratio में देरखा, तो एक लाइन में कैसे solve करते हैं, सही तरीके से चलाने के लिए, क्या करते हैं, कि जो आंकड़े होते हैं, उनको इकठागर के रखती हैं, फिर उन आंकड़ों के अधार पर वो नई नई policy यानकी नीतियां बनाती हैं, ठीक है, जैसे मान के example के तोर पर चलते हैं, कि हमारे देश में कितनी गरीबी है, कितनी बेरोजगारी है, तो वो पिछले पांच वर्षों के या पिछले एक साल के कुछ भी अंबेलब पिछले वर्षों के वो आंकड़े देखेंगे, उस हिसाब से ऐसी नीतियां बनाएंगे, कि आने वाले कुछ सालों में उनके उपर वो कंट्रोल कर सके, ठीक है फ्रेंज, तो आए जानते हैं देखें, आंकड़े और सुशासन में सुशासन का अर्थ है, आंकड़ों को वेवस्ति धंग से संचालित करना, अब देखें, आंकड़े तो हमने पड़ी लिये क्या है, और सुशासन क्या है, कि सुशासन का वे अर्थ है कि आंकड़ों को वेवस्ति धंग से संचालित करना, फ्रेंड्स देखें, नेक्स लिखाएं यहां पर, कोई भी व्यक्ति या कंपनी या संस्ता किसी आंकड़े को बहुत ही मातब और अंडंग से सुरक्षे रखता है, ताकि बविश्य में उसका प्रयोग कर सके, अब होता क्या है कि चाहे कोई भी आंकड़ा हो, तो क्या चाहे कोई व्यक्ति हो, कोई कंपनी हो, चाहे कोई सरकार हो, कोई भी हो, वो सभी आंकड़ों को इकठार के रखेगी, ताकि बविश्य में उनका प्रयोग किया जा सके, होता है न ऐसे, जैसे सरकार कोई 5 साल के लिए सरकार आती है, तो उसने हर एक साल में क्या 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 है उसका आंकड़ा जमा करके रिखेगी ठीक है फ्रेंस तो उसने कितने सालों में क्या क्या किया है कितने परसेंट की ग्रोथ आई है तो वो यहाँ पे देखते हैं अब वो देखते हैं कि भारत जब से अजाद हुआ है 15 अगस्त 1947 से आज हम पहुंच चुके 2019 में तो इन सालों में क्या क्या चेंजिस आये हैं क्या क्या हुआ है वो आंकड़ों के अधार पर ही होता है ठीक है फ्रेंस तो next दिखें कोई भी आंकड़ा पुराने वर्ष या अगामी वर्ष में बीद चुका है तो उसको ध्यार में रखते हुए अगामी वर्षों के लिए क्या क्या योजना होनी चाहिए तो उसमें उनकी तुलना की जाती है जिसे उसका तो नात्मक अध्यन होता है यानकि अगर भविश्य जो भूत काल में कोई गलती हो जाती है कोई चूक हो जाती है तो भविश्य में उसे सुधारा भी जा सकता है तो इनी आंकड़ों के अध्यार पर कई संस्थाएं या कमपनियां वर्षों के लाब हानी उत्पादन आधी का अध्यन करती है यानि कि इससे क्या होगा इन आंकडों के अधार पर क्या होगा जो संस्ताइं हैं जो कमपनिया हैं तो उनको क्या लाब हुआ है पिछले वर्षों में कहानी हुई है कितना उत्पादन हुआ है अधियन करते हैं आप देखे कि जैसे आपने कॉशन तो देखे हुआ है पिछले वर्षों के आप देखे कि वहां पर बताया होता एक कंपनी है यहां पर मजदूरों के संक्या इतनी है इन कलकार अब और इतना था इस साल में उसने इतने पैसी कमाई फिर इतने कमाई इतने करोड़ कमाई अब बताई उनको नुक्सान हानी है तो यह सब कुछ किसमें देखा जाता है यह देखा जाता है आंकडों के अधार पर ठीक है यह आंकडे सुसफष्ट और सत्य होने चाहिए ताकि उसके अधार पर लिए गए गए नेड़ने उपयोगी हो अब सबसे बड़ी बात है कि जो अंकडे इकठे किये गए है वो बिल्कुल सही होने चाहिए सटीक होने चाहिए बलकि सत्य होने चाहिए क्यों क्योंकि अगर हमें कोई नेड़ने लेना है तो उसका जो बेस है वो बिल्कुल सही होने चाहिए ताकि उसके धार पर जो आप देखे कि जो उसके धार पर निन्ने हो वो प्योगी हो है ना अगर वो आंकडी गलत होंगे तो उसके धार पर निन्ने लिया गया गलत हो जाएगा किने कि कि इस घहां ने कि कुई भी त煮िकास ने की सिए 10 अब देश के उना को विकास जाता है घए 1 अब देखें कि चाहें 10 ज्यादा भार्त कर और देश तो कोई भी देश किसी भी क्षेक्तर में बदलाब के लिए आंकड़ पर निर्फ़र करता है जिसकी साइथा से उन बदलाबों को नया रूप दिया जाता है यह अगर कोई भी देश है वहाँ पर कोई भी क्षेक्तर है वहाँ पर बदलाब के लिए क्या होता है यह देखे मान आंकडे पड़े होंगे कि यह जो जगह है यहां पर कभी भी तरक्की नहीं हुई ठीक है अब यह मांत के चलते देखे कि जो हमारा इंडिया का जो नॉर्स जो शरी जो इस्ट वाली साइड है जावे मिजोरम नागरेंड वाली सारे जो मेगाले वाला जो यह साइड है यहां इस्ट वाली साइड है यहां पर फेसिलिटीज कम है तरक्की बहुत कम है क्योंकि यहां पर सड़के बगारा बहुत ज़ला कम है तो इन्हों ने आंकडों में देखा है कि यहां पर तरक्की हो नहीं पाई है तो वह कहां से पता चला वह पता चला था यहां से जो आंकडों से तो यहां पर विकास हो रहा है। तो विकास होने के बाद फिर से आंकड़े कठे किये जाएंगे। यह दिखा जाएगा कि जो पहले आंकड़े थे हैं, आई विकास करने के बाद थीक है? और और इपोर्ट्स को देखके वो डौकटर उसकी बिमारी को समझ लेता है उस आपसे उसकी द्वाई को चालू कर देता है तो आंकडे वे वह हिसाब है कि आंकडों से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि यहाँ पे कितनी द्रक्की करनी है कैसे करनी है कैसे इसको सही करना है आज का पूरा विश्वे 21 सदी के बदलाव को से होकर गुजर रहा है जिसमें जन संक्या आर्थिक स्तिदी मौसम की जानकारी कार ओपर करार ओपन आए एवं विया कि सभी जानकारिया आंकडों के धान पर उबलब दोती आज देखे कि जो आज का पूरा विश्व दे sophisticated अर्थिक बहुत Candi कर सकते हैं ठीक है बहुत फॉस्ट जमाना हो चुका है ठीक है जिसमें जन संख्या भी एयर्तिक स्तिदीfundी है अल्यों की भैठर हो तो मौसम की जानकारी आपको देखे मौसम विफाग पहले फोन करना पड़ता था ना तो टीवी में दिखाते हैं आज कर तो सभी के पास जो स्मार्ट फोन में वहाँ पहले पता चल जाता है ठीक है फ्रेंस तो नएने टैक्स से आए वे जो है जो है सब कुछ जान करी है आपे उलब दें परते एक देश में इस प्रकार के आंकड़े उसके लिए एहम होते हैं अज के जुक में सभी आंकड़ों को कंप्यूटर की रित किया जाता है ताकि वे सुरक्षित हो तथा कंप्यूटर की मरसर्स को अगणात्मा को उपयोग किया जा सके अब आप मान के चलते हैं देखिए आज से 50 साल पहले चांटा साल पहले जब कंप्यूटर का जमाना नहीं था तो था क्या यह वहां पे जो आंकड़े कड़े जो आंकड़े थे तो वैसी रख्वे जाते हैं आज किल कर कहीं पर संभाद के रखनी पड़ेगी अगर आपके पास वही PDF की फाइल के रूप में हो तो आप उसको अराम से कहीं पर रखसद्यों किसी पेंड राइब में किसी फोन में किसी कम्पूटर में है न तो उसे क्या होगा एक तो वह जगह भी कम धेरती है ठीक है तो कम्पूट कि मासिक एवन शमासिक वार्षिक और पंच वर्षिय उजनाओं उसके प्रगर्ति के तुम्नात्मक आंकडों का बरदरशन और प्रस्तुदी करण सुषासन के लिए अवश्य कंग बन गया है अब देखें जो पंच वर्षिय उजना कि 5 सालों में कैसे कैसे कारे होन सकता है इस प्र से क्या है इस चमणाप फविभी तो मौस्ति को आंक्कडी शन समुझाया जाज सोता है इस पर गेदर से क्या है कि आम जंता जो आम जंता है उसको समाज के विभीन समधा को असानी से समझा जा सकता है ठीक है कि जैसे विभीन समधाओं में क्या क्या हो रहा है क्या क्या नहीं हो रहा है कौन गरीब है कौन कैसा है ऐसे तो शिक्षा, सवास्ते, सडक, परिवहन, पहिजल, अवास, इत्यादी की अधार्बू सेवाओं के आंकड़े परशासन को पारदर्शी, प्रभावशाली और विकास उन्मुक बनाने के लिए कारे में लिये जाते हैं जो सभी काम है, शिक्षा, सवास्ते, सडक, वाईर, जो कुछ हो गया है, इस विकास की काम में आते हैं, आप देखें कि अगर पता चलेगा कि शिक्षा यहां पे कम है, यहां पे जादा है, तो सरकार को कैसे पता चलेगा? कहीं पर बिजली नहीं है कहीं पर सड़क नहीं है का heeft कोई आज कोई कम्पीटर बेस टेस्ट हो चुकी है तो आज के समय में कप्यूटरा बढ़ते चलने को बढ़ा दिया है क्या होते की सचना और संचाः प्रधाकि के कि आधुनिक कम्यूटिंग का बुनियादी रहा ह唱 और विद हो दि псих का बेस है ठीक है, computing का base है, किसी भी computer का base होता है ICT, ICT सुचना प्रवध्योगी का ही प्रयाय है, यानि इसे प्रयाय है, ICT को कभी-कभी IT यानि सुचना प्रवध्योगी के लिए साथ समान रूप से उप्योग किया जाता है, ठीक है, कभी-कभी IT को ICT के रूप में भी, यानि इसे प्र वाची भी माल लिया जाता है हलाकि ICT का आम तोर पर IT की तुल नाम है computer और digital प्रोध्योगी को से संबंदि सभी घटको कि अधिक व्यापक सूची का पृतिनिधित करने के लिए क्या जाता यानि कि जो ICT है ICT, IT की मुकाबले कहीं ज्यादा व्यापक अवधार ना है ठीक है जो ICT इससे कहीं ज्यादा ब्रॉड है हलाकि ICT की कोई एकल यह सावभामिक परिभाशा नहीं है ठीक है हम यह नहीं कह सकते कि सिर्फ यहीं चीज़ है ICT है इस सब्द काम तोर पर सभी जैसे जो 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 उपक कि घटक है अनु उसके अनुप्रय क्या है प्रिणाल या क्या है इन सभी के लिए से स्वीकार किया जाता है ठीक है जो सभी तरूप से लोगों और संगठनों यानि वेवसायों गैर लाब अजैंसियों सरकार और आप रादिक उद्मों को बात करने की अनुमति देते हैं डिजिटर दुनिया में ज़िटर वे में किस प्रकार सेंश चया है और क्या क्या है उसके यूज़ है और ऑप्रदिक जो उद्हम है उनमैं किस प्रकार से इनका यूज किया जाता है इन सभी के और यह सब आपस में किस प्रकार से डिजिटल वे में बात करते हैं यही क्या होती है ICT कि क्या होती पेटा यही ICT ठीक है आप बेटा इसके नोट्स पी साथ के साथ में बनाते चले ना ठीक है अच्छा पेटा यह है UNESCT ठीक है इसके अनुसार यह किस प्रकार से बताते हैं ICT के पारे में UNCT उन तक्निकों को रूपों को संदर्वित करता है जिनकों प्योग सूचना को बनाने में किस-किस रूप में संधर्वित करता है, किस-किस रूप में परिभाशित करता है, किस सूचनाओं को बनाने में, उनको संगरीत यानि घटा करने में, साजह करने में, परसारित करने में, ठीक है, और विन्यमे करने के लिए किया जाता है, किस-किस के लिए, एक तो सूचनाओं और करने के लिए किया जाता है कि आई सीुल में रेडियो टेलिविजन वीडियो डीवीडी टेलीफॉन फिक्स ब्लाइन एंड मुबाइल सेटलाइट सिस्टम कंप्यूटर और शॉप्टoire सामिल है क्या क्या है सिफ यह ने है कि कंप्यूटर बोल देंगे आज के टाइम में ह और उसाइटरी को इलेच्ट ने Fr over नेट्वर्क हाडवएर सुप्वेर इन स्वी सम् ngay सुचनाय प्रब्त करते आ अ उपकरण इन तकनिकों से जोड़ी से वाईजेसे की वीडियो कॉन्फरेंसिंग electronic mail यह सभी क्या आते हैं ICT में ही यह सामिल है ठीक है पिटा ऐसा नहीं कि हम सिर्फ computer को ही ICT के लिए उप्योग करते बलकि चाहे वो radio हो, television हो कोई भी video conference हो electronic mail हो, यह सभी क्या आते हैं ICT के अंतरगत आते हैं अब आगे देखते क्या है रास्टिय पाठे चर्चा की रूप रेगा 2005 ठीक है ने भी इसकूली सिक्षा में ICT के महत को रेखांकित क्या है इन्होंने बताए कि किस प्रकार से जो आज कल की सिक्षा उसको किस प्रकार से online किया जाए ताकि जो दूर दराज छेतरों में लोग बैठे जैसे समय बढ़ता जारा कंप्यूटर का यूग आ गया ठीक है तो इस तरह से जो हमारी स्कूली सिक्षा उसको किस प्रकार से कंप्यूटर से जोड़ देना चाहिए यही सब चीजे इसमें इसके अंतरगत आती है जिसमें निर्देशात्मक सिक्षन होता बहु अनुशास्मत जो समस्या को सलजाने और महत्पूर्ण और रचनात्मक सोचकोशल को बढ़ारा देने की विशेस्ता है जो सेकिंड वीटा ठीक है यानि कि जो बच्चे या फिर कुछ ऐसे छेतर जहां पर लोग स्कूल नहीं जा पाते से घशा मकाते हैं अंत्ता यां है skill कोचिंग जो गई है ठीक इतनी सास्ती हो गई खीन जो कोचिंग चलती थी तो उसमें बहुत ज़ादा एक तो बच्चों का जो पैसा इंवेस्ट होता थीक उसमें पीशित्य होता था और क्या जो दूर दराज के गरीब बच्चे वो offline classes लेने में सक्षम नहीं होती थी ठीक है तो जो सिक्षा का जो पहुश थी वो कुछ ही लोगों तक सीमित रहे गए कुछ ही लोगों तक वो limited रहे गए लेकिन जिस तरह से ICT का आज कल उपयोग बढ़ रहा है उससे क्या हो गया कि जो सिक्षा का छेत्र है वो और भी ज्यादा व्यापक हो गया ज्यादा से ज्यादा लोग सिक्षा को ले पा रहे हैं किसके यह कैसे संभव हुआ यह ICT के द्वारा ही संभभ हो पाया है उनसे आप अगर यह वीडियो देख पा रहे हो तो यह भी किस वद्धे से ही ICT के द्वारा ही है ठीक है तो I hope कि आप ICT को जानगे होंगे विश बैंक काई सरकारे प्राधिकरान है या फिर कुछ जो एंजियो उनकी नीते और कारेकरम की जो वकालत करते हैं जिनका उद्धेश उन व्यक्ति और आबादी के बीच ICT तक अधिक पहुछ प्रदान करके डिजिटल डिवाइड को पाटना ठीक है जो कि जो अमीर और गरीब के बीच में खाई रहे गई उन सभी को वो पाटना है ठीक है उनको पूरा करना है ये लोग बोलते हैं कि ICT के दुआरा हम उन लोगों को लाभू पहुचा सकते हैं जो कि अभी तक भी सिक्षा से वंचि रहे गए हैं ठीक है या फिर दूर दराज के छेत्रों में ठीक है जहां पर मतलब यह इंटरनेट सॉरी लाइट की भी सुईधा नहीं है कुछ ऐसे भी छेत्र है ठीक है आपने कई बार देख होगा न्यूस चैनल में तो वहां पर किस प्रकार से किस प्रकार से पढ़ाई क जाता जो आइसीटी बनाता ठीक है इसलिए सामाजिक आर्थिक संदर्व में आगे पीछे हो जाएगा क्या है यह जो संस्थान कौन-कौन से वर्ल्ड बैंक हो गया कुछ सरकारी जो प्राधिकरान हो गए ठीक है कुछ सरकारी जो वेब साइट्स हो गई है गैर सरकार कुछ सब्साद उस चोटे से च्छोटे से छोटे उस च्छोटे से लोग पास भी ICT की पहुच होनी चाहिए ठीक है जिसमत अब तक पीछे रह गए थे ठीक हैं जिससे की हमारा देस आरत्थिक और सामाजिक विकास कर सके और उन लोगों का भी सामाजिकार्थिक विकास हो जाए ठीक है वो पीछे ना रह जाए सब्सक्रास्टिया अपने सारी बिटा सतत विकास लक्षो यानि SDG यानि Sustainable Development Goals में से एक को क्या है जो सतत विकास के जो लक्षे है ठीक है उन में से एक क्या है सूचन और संचार प्रध्धगी तक पहुच में उलेकनी व्रध्धी है ठीक है बना किस प्रकार से सूचन और संचार प्रध्धगी की जो पहुच को उसे बढ़ाया जा सके तो यह संवितरास्ट्य बताता है कि 2020 तक कम से कम विक्सित देशों में इंटरनेट के लिए सारभाम सथी पहुच पर्दान करने का प्रियास करता है ठीक है जो सतत्व ही कास संवितरास्ट्य संगे यह साथ है इनमें से क्या है सूचन और संचार प्रध्धगी का हर एक तक पहुच होनी चाहिए ठीक है और कम से कम 2020 तक जितने भी विक्सित देज है ठीक है उनमें सभी लोगों के पास में संपूर्ण रूप से सस्ती ICT की पहुंच होनी चाहिए ठीक हो ICT तक आसानी से पहुंच सके अब देखते बिटा ICT के घटक क्या क्या है इसमें न केवल कंप्यूटर और साफ्ट्वेय अनुप्रियोगों से जुड़े हार्डवेयर उपकरन सामिल होंगे ठीक है इसमें केवल जो कंप्यूटर से ही रिलेटट चीज़े सामिल नहीं होंगी बलकि इंटरक्टिव डीजिटल सामंगरी जैसे की इंटरनेट और अन्या उपगरह संचार उपकरन क्या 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 सिर्फ इन्होंने बताया कि इसमें कंप्यूटर से सामिल जो उपकरन नहीं होंगे बलके इसके लिए कुछ interactive, digital सामंगरी होगी, उसके लावा internet और अन्य उपग्रह संचार उपरण भी होगी, ठीक है, इसके लावा radio, television होगी, इनकी सेवाई होगी, और web आधारित, repository होगी, ठीक है, interactive forum होगी, learning management system और प्रबंदन सूचन परनाली भी सामिल होगी, ठीक है, तो य अगर हम ICT के लावों के बारे में बात करें तो सबसे पहला आता, precision यानि ICT के माध्यम से जो सूचना हमें मिल रही है, ठीक है, जो जानकारी हम प्राप्त कर पा रहे हैं, वो बहुत सटीक हो, ये नहीं कि हम कुछ भी जानकारी प्राप्त कर पा रहे हैं, ठीक है, आज कल ज इंटरनेट का इस्तमाल बढ़ा है, ICT का उप्योग बढ़ा है, क्या है कि हम कोई भी दुनिया की चाहिए कोई भी जानकारी है, उसे कुछ सेकेंड में प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है, जो कि संचार में कोई समय अंतराल नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमें जो हमारी पहुच ह इंफोर्मेशन तक उसमें टाइम नहीं लगता, इसलिए जो संभावना, गलती की संभावना होती है, वो भी कम हो गई क्या है, गलती की संभावना, गलत फैमी की संभावना भी कम हो गई है, यानि जो सूचना वो पूर इता है, हमें सटिक मिलती है, सच मिलती है, और data को किस प्रकार से हट्टा करें ठीक है। उसके प्रकार से उसका сьका authentication करें कि वह सही चल खलत है। ऐस ahorita कौn प्रक्रिया होगी अपने किसी भी कारे को करने के लिए digital way में इस बारे में बताता है ठीक है। यह सिर्फ यह निए कि सिर्फ इससे एक दो कम लिमिटेड की काम किये जा सकते बलकि इससे बहुत सरे काम एक साथ में किये जा सकते हैं सूचना का कोई भी इंफर्मिशन उसको हम प्राप्त कर सकते सूचना का संचार क्या जा सकता है आईसीट इस तरह के संचार के लिएक Multimedia Platform हमें प्रदान करती है क्या है Multimedia Platform हम कर सकते हैं वीडियो इसके दवारा हम एक दो लिमिटेड कम один के कर सकते learning कि बहुत सारी चीज़ इसके द्वारा की जा सकती है नेक्स्ट क्या डिजिटल डिवाइड डिजिटल डिवाइड आई-सी-टी संसाधनों के वित्रण और प्रभावी उप्योग में एक आबादी में दो या दो सर्दिक समों के बीच बड़े अंतर को संधर्वित करता है क्य लेकिन एक समों ऐसा भी है जिसके बीच जो मतलब आसानी से ओनलाइन यह जितने भी संसाधने तक नहीं पहुच पाता हो दारन के लिए सहरी और ग्रामेंट भारत में इंटरनेट की पहुच काफी बिनने ठीक है आप देखते होंगे कुछ लोग जो बच्चे सहरों से ब्ल काम करवाने के लिए इंटरनेट के दुवारा जो भी काम हो रहों से करवाने के लिए उन्हें आज भी सहरों तक आना पड़ता है एक द्रस्टी कौन में ICT को आवादी के उपसमों के बीच की खाई को पाटने के लिए माना जाता ठीक है तो इस प्रकार से ICT को उप्योग जो है उसको हम यह भी कह सकते हैं कि इसके दौराहं हम जो यह ख़ाई हैं छौडाहिा भानस पीच में इसको हम पाटने का कारे皮 करते हैं पैसा के दौरा को educated को ठाने के लिए уг esos मतलब काफी लोग ये भी बोलते कि जो ICT का चलन बढ़ रहा है इससे यह जो खाई है वो और भी जादा चौड़ी हो रही है बढ़ रही है ठीक है इनका जो गैप वो और भी जादा बढ़ रहा है क्यों बढ़ रहा है क्योंकि जो पहुंच हो सुर्फ सहरों तक ही limited होगे गा से क्या है जो सहरों की लोग है वो ही इसका फायदा उठा पा रहे हैं और गावों में इसका प्रियोग नहीं किया जा रहा है आगे दिखते हैं स्वास्त है इंटरनेट और सोशल नेटवर्किंग की लद्थ ICT के उद्धहों का एक लोग प्रेया और पहचाना जाने वाला इंटरनेट को कम ध्यान समस्याओं के साथ भी जुड़ा ठीक है जो लोग ज्यादा तर इंटरनेट का यूज करते हैं मला आप देखते होंगे फॉन्वास के बहुत ज्यादा बिजी हो गए तो इसका अफेक्ट उनके जो बच्चे स्टूडेंट उनकी रिजल्ट पर भी साथ में और भी बहुत सारी प्रॉbelम होती हैं मैंटली भी प्रॉबलम हो जाती हैं कभी-कभी तो ठीक हैं इस तरह से जहाँ एक तरफ जो यह ICT हमारे उपर अच्छे प्रभार डाल ले हैं ongoing ही एक तरफ हमारे हेंथ से भी कही नकीब कुछ नकुछ fulfilवाण जरूर कर रही ह ठीक है जैसा कि कहा भी घए कि जो विज्ञान है सिर्फ एक वर्दान ही नीए अभिशाब भी है थीक है वर्दान के साथ साथ में अभिशाब भी है हर किसी प्रविख साइड इफेक्ट अब देखते बिटा आइसी ट्यूप करन वह बहुत जादा महेंगे होते हैं ठीक है जो गाउंगों के लोग होने तो डेफिनेटल महेंगे लगेंगे लेकिन जब हम उनके पहुँचत का जो मतलब हिसाब रखते हैं तो बहुत सस्ते हो पहुचते हैं ठीक है अइसा नहीं है कि वह बहुत जादा महेंगे पहले तो हमें लगता कि हो देखो कितना महेंगा आए ठीक है लेकिन जब हम दीरे-दीरों तक पहुचने लगते हमें सस्ते लगने लगते उधारण के लिए पाठ्थे पुस्तकों को मुद्रित करने में लागत सामिल होने के साथ साथ परियावरण की दरस्टी से भी बहुत ज़्यादा अधिक है अधिक है यहां जब कोई बुक्स वगरा छपती है ठीक है एक तो उनमें जो छपाई में उनकी प्रिंट करने में उनमें बहुत जादा लागत लगती बहुत जादा पैसा वेजट होता और क्या है जब कोई भी बुक्स के लिए पेड़ों को काटते हैं ठीक है इससे करन के लिए कहीं अच्छी भी है ठीक है इससे क्या हो रहा है क्योंकि हम आज ओनलाइन वे में पढ़ाई कर रहे हैं ठीक है बुक्स जो हो गई वो PDF फॉर्मेट में हो गई है तो इससे क्या होता है कि पेड़ बचे रहेंगे और हमें ज्यादा बुक्स चापनी नहीं आते हो ठीक है किसी का कुछ है जैसे प्रीतिनागर.com अगयरा ठीक है इस तरह से और यह सेवाई इंटरनेट के माध्यम से प्रदान कर देए ठीक है जब तक आपका अकाउंट नहीं होगा आप इंटरनेट को यूज नहीं कर सकते इंटरनेट के माध्यम से लोग चोरी कर ल लीते हैं और दूसरों के स्विप्स जो पासवर्ड मतलब स्कॱरेटी पासवर्ड उनको अपने पास में खटता करBT या और जो दूसरों कांट तक रॉ कुल फॉच्ट जाते है हैं इसे ही क्या कहा जाता है hacking यानि आम भासा में से computer चोरी भी कहा जाता है ठीक है बिटा सेकिंड क्या अनाध्जिक्रत सामंगरी का उप्योग क्या है बन सेकिंड डेटा के इंटरनेट और डिजिटल रूप ने सामंगरी के इस रूतों को जिम्मेदा स्विकार किये बिना सामंगरी के आसन धोराओ के अनुमति दे दिया ठीक है कई बार कैसा होता हमारे पास में कोई message आया ठीक है WhatsApp पे एक इंसंस है और क्या है वो फिर दूसरा भी उसे भे तो इस तरह से किसी भी सामंगरी का ओलोड हो गया है ट्रोल और गाली ठीक है इंटरनेट भी लोगों को अनलाइन ट्रोल करने और गाली देने के रूप में व्यक्तिकत दुस्मनी व्यक्त करने का एक मंज बन गया ठीक है आपने देखा होगा कि जैसे कुछ लोगों को काफी लोगों उने ट्रोल किया ठीक है तो और इंटरनेट बिल्को एक सही जगा है बिलगर बहुत सारी गलगप चीज़ें है कुछी इनटरनेट में पहचान चुपा नहीं इसलिए लोग कि इसारा ले लेते हैं पता नहीं चलता कि वह किसी दूसरे की आईडी से भी छीज़ें कर सकते हैं किसी को ट्रूल कर सकते हैं ठीक्डेंचों को बागी कई का वारी वार वास में सेलीपिर्टी को देखे बिटा वाइरस ठीक है वाइरस लोगों दुवारा लिखे गए अपिक शक्रत सरल कारे करम है ठीक है और कम्प्यूटर है उनकी फाइलों के लिए उपदर विया छती का कारण बनते हैं आपने सुना होगा कि उनके वाइरस घुज गया फॉन में वाइरस घुज गया ठ स्ट करते हैं लिए देटा को नथे फिघन उसे खराब करते हैं रहो आपके इन परसेनल जो उसको चुरा लेते हैं तो यह सभी चीजें बड़ी खराव हो चुके हैं आगे देखते हैं इसका सिक्षा में इसका का ICT का क्या-क्या महत्यों है तो क्यूंकि आप इस्टुड्रेंट तो आपके लिए जानने वह ज्यादा जरूरी है शिक्षा में गुणवत्ता सुधार के सबसे प्रमुक्तावन में सभी तक जाए ठीक है उसके बाद में फिर ICT ने 2005 में यूनिवर्सल बैटा ये नोट करने वाली चीज़े हैं ICT ने 2005 में यूनिवर्सल सेकेंडरी एज्यूकेशन पर अपने रिपोर्ट में सेंट्रल एडवाईजरी बौर्ड ऑफ एज्यूकेशन C, A, B, E द्वारा सिफारिस किये गए स्कूली सिक्षा के मान दंडों में भी बड़े पैमाने पर बदलाव किया गया ठीक है इसके बाद में जब ये सुधार किये गए सिक्षा के शेतर में 2005 में तो उसके द्वारा बहुत सारे स्कूलों को मतलब मैं ये नहीं कहूंगी कि स सभी को लेकिन जब मोस्टली स्कूलों को ICT से जोड़ा गया ठीक है जिससे की जो सिक्षा की पहुच है वो हर एक तक पहुच पाने आसान हूँ ICT वे आधारित बनने के साथ दूरस्त सिक्षा कारे करम के लिए उप्योगे ठीक है डिस्टेंस लर्निंग के लिए इसका मतलब होता बिटार डिस्टेंस लर्निंग डिस्टेंस एजुकेशन के द्वारा जैसे कुछ लोग मान के चले बैंगलोर में पढ़ना चाहते हैं ड अधारित ब्लाप्त कर सकते हैं अच्छी तरह से प्रशिक्षित सिक्षक द्वारा समर्थित होने के लिए अधार जैसे को दो प्लेटफर्म पर आगई है कि कोई भी उसे प्राप्त कर सकता है अच्छी तरह से प्रशिक्षित सिक्षक द्वारा समर्थित होने के लिए अख्षा में ICT को प्योग करने के साथ सिक्षक के लिए प्रशिक्षर into Pradhat क्या प्रवाई है ति क्या जो आज कल सि Coach coach क्यों कि जो सिक्षा है सिरफ कि सी एक सिटी तक नहीं को सिंनरे रहे विंटेट ऑल इंडिया नहीं कि ऑङ्याल व zoning कर तक फैल गई है ठीक है तो इस थरह से जो सिक्षा प्रादान करते को बोह जादे प्रस्शिवत होने जाएं ठीक है उन्हें एक एक को सिक्षित करना ठीक है वर्ल्ड में कोई भी उनसे शिक्षा प्राप्त करें इस तरह से वह उन्हें प्रशिक्षित किया जाए ठीक है जो सिक्षक है उनके पास में इतनी टेक्नोलोजी हो कि हर किसी को वह सिक्षा पुर्दान करने में सक्षम ह पाए आगे दिखते हैं सूचना और संचार प्रद्धवगे के माध्यम से शिक्षापर रास्टे मिसन क्या है शिक्षापर रास्टे मिसन क्या बेटा एन एम ए आई सी सीटी ठीक है मानव संसाधन विकास मंतराला यानि महत्वकांशी परियोजना क्या बेटा यह मानव संसाधन विकास मंतराला ठीक है उसके दवारा यह शुरूपी गई परियोजना बहरे सरकार सभी योग्या और चुक सिक्षारतियों को गुणवत्त पूर्ण स्यक्षिक सामंगरी प्रदान करने की द्रस्टी से ठीक है यह जो परियोजना है क्या है एन एम ए आई सीटी ठीक है यह मानव विकास मंतराला द्वारा सुरू की गई है क्यों क्या की गई है कि जितने भी जो लोग ऑनलेन सिक्षा देना चाहते हैं ठीक है जितने भी इच्चुक सिक्षारतियों उनको एक अच्छी सामंगरी प्रदान की ज लिए जो जुड़वा पैडल के रूप में सामंगरी और कनेक्टिविटी की परिकल्पना किया है कि ठीक है उन्हें अच्छी सामंगरी प्रदान हो और उन्हें अच्छी कनेक्टिविटी भी मिल पाए इस बारे में इन्होंने बात किया यह है डिजिटल डिवाइड को पाटने का भी कार्य करता है ठीक है जो रो पतलब एक खाई बन गई यह लोगों के बीच में तो उसे भी गैब बन गई उसे भी पाटने का कार्य करता है अर्थात उत सिक्षा शेत्र में सहरी और ग्रामेंट सिक्षकों सिक्षारतियों के ब करने के कौशल में अंतर और उन लोगों को शशक्त बनाना जो डिजिटल क्रांति से अच्छुते रहे हैं और ग्यान अर्थ ववस्ताओं कि मुक्यधारा को सेयुक्त करने में सक्षम नहीं है यानि कि इसका सिर्फ यही मकसद नहीं है कि जो यह मतलब सिक्षा है वो सिर्फ सह douteर से अच्छुते हैं ठीक है और जिने प्रॉपरन नॉलिज नहीं है इस फिल्ट के बारे में तो मतलब हर किसी को मैं जो मुक्यधारा में जोड़ने से ठीक है तो इनका क्या मकसद है कि कोई भी ग् Vladimir ज़श्य अच्छुतन नहरा है सभी को प्रॉपर जो जो नॉलिज होनी चाहिए नेक्स्ट ए ई लेंडिंग के लिए उप्युक्त सिक्षन पर ध्यान केंद रित करने आभासी प्रियोग सालों के माध्यम से प्रदर्शन प्रियोगों को सुईधा प्रदान करने और ओनलाइन परिक्षन और स्पस्टिक करन देने शिक्षकों को माध्य दर्शन और सनरक्षक सीखने के लिए और शिक्षकों की ऑनलाइन उपलब उपलब्द शिक्षा उपगराया यानि एडवर्ड का उप्योग और शिक्षन आधी की नई पदिती का प्रभाविधंग से उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए होम य क्या का उनके शॉर्स होंगे grease कि मतलब किस प्रकार से वो बना जाए कि जो अच्छे से वो matarima जाए किस चरह से उनें प्रॉपरली सिखाया जाए कि लोगों को किस प्रेकार से उनूप करानों किस प्रेकार यूज किया जाए ठीक है तो इस प्रकार से मतलब सभी को एक प्लेटफर्म प्रदान करना जिससे कि प्रस्रिक्षन और ससक्तिक्राण का नर्देश उन्हें मिलता है ठीक है किस प्रकार से वो सिक्षा को अधिक प्रभाविधंग से दे सके और जो मतलब स्टुडेंट से वो इस प्रकार से सिख्षा को अच्छे से प्रदा ले सके ठीक है इसमें स्कूल प्रबंदन सुछना प्रणालिक एक रास्ट व्यापी नेटवर्क स्थापित किया जाएगा जिसमें स्कूल सिख्षक चाथर स्कूल प्रबंदक और समुदाय बड़े पैमान आभेर भाव लेंगे ठीक है मतलब इसकाम तरकार से इसकूल परबंदन सूस्टना प्रणालिक नतरगा तो इस प्रकार का नेटवर्क स्थापित किया जाएंगे जिसमें की जितने भी स्कूलस हैं सिक्षक हैं और च्छात्र हैं मतलब स्कूल का मैनेजमेंट है और समुदाय बड़े पैमारे पर इसमें पार्टिसिपेट कर पाई ठीक है सभी एक प्लेटफर्म पर आ जाए यह नहीं कि किसी स्कूल के बच्चों को ज्यादा च्छी एजुकेशन मिल रही है किसी को च्छी एजुकेशन नहीं मिल रही है तो सभी जढ़ी को एग प्लेटफर्म पर लेकिया आना इस कारियन वियन में इस महीं में स्कूल प्रबंधन सुछन प्रनाली यह नि स्कूल हाई है स्कूल मिल होंगी उपकारण सामंगरी और संसाथनों के डिजिटल रिपोर्ट जरी और व्यवसाइक विकास और सतत सिक्षा मंज और मार्ग दर्शन परामस और अन्य छात्र सहता सेवाई ठीक है इसे मतलब बहुत सारे उपकरण सामिल होंगे सामंगरी सामंगल होगी और डिजिटल वे में किस प्रकार से सिक्षा प्रदान की जाए इन सभी बारे में और छात्रों के किस प्रकार से सायता की जाएगी सभी चीज़े उसी में आ जाएंगी ठीक है उसी चीज में मतलब उन सभी को एक सोर्स में ले लिया जाएगा इसकूल M.I.S. माध्यमिक विध्यालय प्रणाली के से संबंदि सभी सूचना उपर एकल खिर की समाशोधन ग्रह के रूप में उबरेगा ठीक है यह जानकारी अनुसंधार और विसलेशन गतिविद्यों की स्विधा और सिक्षा प्रणाली में विभिन इस्तरों पर निर् इस बारे में और सिक्षा का मतलब विशलेशन किस प्रकार होगा जनक मतलब सिक्षा सही है या हमें सही नहीं मिल रही है तो इस सबी चीजों में निर्नले में मदद करेगी सिक्षा का दायरा म इस द्वारा व्श्तरत किया जाएगा थीचे करा सिक्षा को और भी जाद ब्राड किया जाएगा थीच आगर सिक्षा का मानके चलीम में यह बहुत जाद पहुच नहीं आई सीटी के तो उसे इस प्रकार से बढ़ाया जाएगा कि प्रतेक स्कुल को इससे जोड़ा जाए ठीक है इसमें छात्र और सिक्षक ट्रेनिंग सामिल होंगे विसे बिटेट ट्रेनिंग है ठीक है विसेस रूप से उनकी सेक्षने के आवशकता होके यह कै आवशकता है बच्चे किस प्रकार से सीख पाएंगे इन सभी चीज़ों को सामिल किया जाएगा मांदण तकनीकों के मानकों को भी परिभाशित करेंगे जिसमें भासा के फॉंट क्या है, फॉर्ट प्रॉसेसर क्या है ठीक है यह सभी उसमें सामिल होंगे, वो सभी इसमें शामिल होंगे सूचना सामंगरे और संसाधनों तक साहब हमें पहुचकी सुविधा प्रदान करने के लिए खुले मानत सुने स्चीत किये जाएंगे यानि कि किस प्रकार से सिख्षा को और विजदा ब्राड किया जाएगा इस पर काशना स्कुünde बैगं कुछ को अー सिक्षा को और दर्याद़ व्याद़ा ब्याया पक्ट किया जाए मुस्य है इस जुए इस इस में सामिल हुंग ठीकिए सभी30 मिस्तारिय ग मतलप सबस्क्राइब यह ब्लों सिक्षा है मातल। तो इसलिए जो गुणवत्ता सभी के लिए इकवल होंगी आभी तक क्या है कि जो बच्चे अच्छे स्कूल में पढ़ रहे हैं उनका तो ठीक है लेकिन जो बच्चे अच्छे स्कूल अफॉर्ड नहीं कर पाते हैं उनको इच्छी एजुकेशन नहीं मिल रही है आगे देखते बेटा सूचना प्रोध्योगी की अधिनियम क्या है सूचना प्रोध्योगी की अधिनियम अच्छा बेटा यह जो सूचना प्रोध्योगी की अधिनियम है इसको नौजुन दोहजार में इस अधिनियम को इसे पारित किया गया नौजुन दोहजार को ठीक है अ मतलब जो इसे पारित कब क्या गया था 9 जून ठीक है और 2000 को लेकिन जब यह प्रभावी हो गया था मतलब अपने कारे अन्पयान में लग गया था वो कब से 17 अक्टूबर 2000 से ठीक है इस साइबर विधान को अपनाने से भारत साइबर कानून विवस्था को अपनाने वाला द कि अभी देखते आई टी अधिनियम के उद्धेश क्या थी साइट नियम यानि सूचना प्रवध होगे कि अधिनियम को लाने के क्या उद्धेश था क्या एंप वह देखते हैं इलक्ट्रोनिक डेटा इंटरनेट जो एडिए और इलक्रोनिक संचार के अन्य साधनों के प्रदान करने के लिए आम तोर पर इलेक्ट्रोनिक कॉमर्स या इकॉमर्स के रूप में जाना जाता है ठीक है जो इलेक्ट्रोनिक यह संचार है इलेक्ट्रोनिक इंटरनेट डेटा इंट्रेश ठीक है इन सभी को क्या लेंदेन के रूप में आम तोर पर इकॉमर्स के सब्सक्रिक्ष्राइब करना 넣고 सूचना के भंडारण का या खटे करना यह सभी बेडियों के फुर्फयद सामिल बैंक करके साक्ष अधिनियम और क्या है 1891 में और भारती रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 में संसोधन करने के लिए और इससे जुड़े मामले मामलो या आस्मिक उपचार के लिए ठीक है क्या क्या बिटा फिर से देखते हैं यह जो सरकारी जैंसिटिक है उनकी जो दस्तावेज है उनको इलेक्ट्रोनिक बढ़ने यह नहीं कि जैसा बिजली का बिल आपको जमा करना ठीक है तो आपको महीं पर जाके जो मतलो उनका ऑफिस है ठीक है तो वहीं पर आपको लाइन में खड़ा होना पड़ेगा नहीं आज मतलब भारती दंट सहीता हो गई है साक्ष अधिनियम होंगे बैंक करके जो साक्ष अधिनियम हो गया है इवट एक साथ में ठीक है और जो भारती रिज़ब अधिनियम के सभी चीज़ों को क्या कर दिया गया है संसोधित करके इन से जो जुड़े मामले और इसके आस्मिक उपचार करें ठीक है कहीं कोई दिक्कत ना हो ठीक है लोगों को ज़्यादा परिशानी नहीं इस चीज़ के लिए इसका उप्योग किया जाने लगए आगे दिखते में साइ साइबर सुरक्षा कंप्यूटर नेटवर्क और डेटा को गयर कानूनी परवेश कमजोरी और साइबर डेलिक नेक्ट द्वारा इंटरनेट के माध्यम से परिवहन किये गए हम लों से सुरक्षित रखने के उद्देशे से प्रध्योगी को और प्रक्रियाओं को दर्शाती क्या है फिसे दिखते है जो यह साइबर सुरक्षा है नेटवर्क डेटा का जो डेटा को गयर कानूनी रूप से चुरा लिया जाता है इन सभी चीज़ों को रोकने के लिए यह अधिनियम बनाता साइबर सुरक्षित ठीक है और मतलब किस प्रकार से साइबर हमलों से जो किसी भी कंप्यूटर को रोका जाए ठीक है जो कंप्यूटर उनकी हैकिंग को किस प्रकार से रोका जाए इन सभी प्रक्रियाओं दर्साती है आई-ए-ए-स-ो यानी 27001 क्या वेटा यह वन सेकिंड है अच्छे चीजें आप नोट कर लेना वाटा यह काफी एक्जाम से पूछ ली जाती है और डारेक्टी पूछ ली जाती है इसी चीजें तो यह जाद आपको मुश्किल नहीं होंगे ठीक है अगर आपको याद नहीं होगा तो यह मुश्किल अबनान कि सुचना है सुरक्षक प्रभंधन प्रनाली को बनाने लागू करने और कारे करने निगद्र करने संरक्षन और सुधार करने किลी मॉडर्न करता अचम सूचन प्रिकार से सुरक्ष्शित की करा diva जाएगा मतला उसके मैंनेजमेंट करने के लिए उसकी किस प्रकार से इंप्लिमेंट character करते हैं ठीक है भारा सरकार के तहट संचार और सुचनہ प्रोध्यकि की मंत्राल साइबर सुरक्षा नीती नामक एक रण नीती रूप रेखा प्रदान करता है क्या है जो भारत सरकार के तहट संचार और सूचना प्रवध्योगी की मंत्राल वो क्या करते हैं रास्टिय साइबर सुरक्षा नीती नामक एक रण नीती रूप रेखा प्रदान करते ठीक है मनलों कि जो भारत की साइबर सुरक्षा किस प्रकार होगी इस पारे में रूप रेखा प्रस्तूत करते हैं बताते हैं ठीक है इस सरकारी निकाय को देशित सावजनिक और मिजी बुनियादी धाचे को साइबर हमलों से बचाना है यानि कि जितने भी गौर्रमेंटल न साइबर नीति ऐस हो आगे देखते़न आय। कि अभी देखते़ने साइबर ऌसर यह साइबर स्पेस घिक है साइबर स्पेस को जटिलवेतावरण की रूप में परिभाशित क्या जा सकता है । कि जिसमें लोगों गात सभाव कर पीछ सेहबा पस सामेला कि जिसमें लोग जो है सफ्ट्वेयर और सेवाओ के बीच में आपस में सभी चीजे तीनों आपस में इंटरेलेटेड होते हैं ठीक है किस प्रकार से एक दूसरे से उप्योग ले सकते हैं लोग जो है सफ्ट्वेयर का कम्प्यूटर का किस प्रकार से उप्योग करते हैं ठीक है उनसे सेवाओं को किस प्रकार से लोगों तक पहुचाते हैं ठीक है यह सभी चीज़ों में सामिल है यह सूचना और संचार प्रवध्योगे की और नेटवर्क के बीच विश्यापी वित्रण द्वारा बनाया रखा गया ठीक है ठीक है सूचना और संचार प्रवध्योगी की मैनेज किया जाता, ठीक है, साइबर-स्पेस आम लोगो, व्यापार, किस-किस में? अभी एक सटिन वीटा, -" बल्कि यहाम लोगों के लिए व्याप़र, मतलब जितने भी बिजनिस है, मेहतपून सूचना भुनियादी है, ठीक है, जो सूचना के छेतर है, और साइना के लिए, सरकार के लिए, सभी के लिए समान रूप से उप्योगी है ठीक है बेटा आये चलो अब इसके कुछ M.C.Q कर लेते हैं एन M.E. I.C.T का अर्थ है क्या है बेटा बताना ज़रा बताना ज़रा हाँ I.C.T के माध्यम से सिख्षा पर रास्टे मिशन है या फिर सेकिंड क्या है I.C.T के माध्यम से E-governance पर रास्टे मिशन है थर्ड क्या है I.C.T के माध्यम से E-Commerce पर रास्टे मिशन है या फिर फूर्थ क्या है I.C.T के माध्यम से E-Learning पर रास्टे मिशन है तो बेटा National Management for Education from किससे मतलब किससे एजूकेशन प्रप्त करना आई सीटी से तो यह किसके आई कि सिख्षा पर राष्टे में से ठीक है तो इसका करेक्ट आंसर होगा आंसर वन इसका बिटा करेक्ट आंसर अच्छा आप ज्यादा से ज्यादा करना ठीक है और आप इसके मुझे फुल फॉर्म बताओगे एन एम इए आई सीटी की फुल फॉर्म बताने आप लोगो कमेंट करके मैं देखना चाहरे हूं कितने लोग सीरियस हैं आगे देखते हैं सूचना और संचार प्रद्ध होगे की यानि आई सीटी की विसेश्थाओं के बारे में निमलिखित में से कौन सा कथन सही है बिटे वन सेकेंड अब बताने आप लोग नमबर एक है कम्प्यूटर नेटवर्क के निर्माण और उन पर आधारित एप्लिकेशन के लिए आई फिर सेकींड क्या है । सूचना और ज्ञान के प्रिसार का समर्थन करता है उस सामघरे को सिस्थान से अलग करता है जहां वैसा रिक रूप से यानि फिजकली वह वहां से रिलेटेड हो ठीक है या फिर ठर्क्या है अधिकान्स IIc उत्पादों की डिजिटल और आभवासी प्रकर्ति उनके लिए व्याको अधिक्तम करने की अनुमति देती है तो ये तीनों बता दिये मैंने ठीक है अब बताने इसमें से सही क्या है इसका कोड में बता देती हूं फर्स्ट वाला जो पर्स्ट और सेकेंड केवल ठीक है जो दूसरा वाल उसमें क्या है एक और तीन के या फिर फोर्द क्या है एक, दो, तीन, ठीक है, तीन हो यह मतलब, तो इसका सही आंसर क्या होगा, बताई ज़रा, इसका सही आंसर होगा, एक बार आप फिर सो कोस्चन को देख लीजिए, ठीक है, वीडियो को पाउस करका देख लीजिए, ठीक है, और इसका सही आंसर बताई नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट क्या? सॉरी बेटा कोशे नमबर थाड है निमली की जो दो खतन उनको पढ़ाई क्या क्या है? सूचना और संचार प्रोध धगी की यानि ICT को सूचना प्रोध धगी की IT का सबसिट माना जाता है सेकिंड क्या है? सॉफ्ट्वेयर के एक टूडे का उप्योग करने का अधिकार कॉपिराइट क्या लाता है बताईए ज़रा कोशेण को फिर से देख सकते हैं पढ़ सकते हैं आप लोग और मुझे इसका सही आंसर बताईए क्या बटे इसका सही आंसर? मतलब ना तो एक है और ना ही दो ठीक है? ना तो इसमें एक है ना ही दो इसका सेकिंड जो यह सही है ठीक है? मतलब कि जो सूचन प्रौधगे की है यह सिर्फ इसका सबसेट नहीं ठीक है? सूचन जो प्रौधगे की जिसमें पहले बताया आपको ICT, IT के मुकाबले में कहीं ब्रौड है? ठीक है? बहुत ज़ादा ब्रौड है और क्या है? कम्प्यूटर के मीनिंग के बारे में उसके टाइप्स के बारे में उसके यूजीज के बारे में तो बच्चो यह वीडियो को लास्ट तक देखना लाइक करना मद भूलना तो चलिए बच्चो स्टार्ट करते हमारा आज का टॉपिक कम्प्यूटर है क्या? संगनक कहते हैं, क्या कहते हैं बिटाई से, संगनक, ठीक है, इसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, संगनक, ठीक है, बच्चों जैसा कि आप लोगों को पता ही है, कि शायद ही ऐसा कोई फिल्ड हो, जहां पर कम्प्यूटर का कोई यूज ना हो, आप अगर बैंक जाते होंगे, त पोस्ट के दुआर आपको सेंड करनी है तो वहां पर आप कंप्यूटर का यूज देखो गए ठीक है और सबसे बड़ी चीज आगर आप ये वीडियो देख पा रहे हो तो ये भी किसकी वज़े से पॉसिबल है तो जादतार जगों उपर बिना कंप्यूटर के काम नहीं चल सकता तो यह कंप्यूटर है क्या आईए जानते हैं कंप्यूटर के बारे में क्या है कंप्यूटर का उप्योग लगभर है हर छेतर में तेज गती से अंगणीतिय गंणा करने के लिए क्या जाता है ठीक है पहले जो प्योग सिर्फ mathematical calculation के लिए इसको प्योग किया जाता था ठीक है लेकिन अब क्या इसका जो area है वो broad हो गया काम करने का इसका ब्रॉड हो गया सिर्फ calculation नहीं आज का time में बहुत सारी चीज़े ऐसी होगे जो बिना computer के हो ही नहीं सकती ठीक है आप drawing ले लिजिए music सुनना हो गया आपका games खेलना हो गया ठीक है तो इस तरह से computer शब्द की गणना computer से ली गए जिसका रते गणना करना ठीक है जो computer का क्या मतलब होता बटा गणना करना ठीक है computer शब्द लिए गया compute से और गंप्यूट का मतलब होता है गंड़ना करना जहां सुरू में कंप्यूटर एक प्रोग्राम करने योगे मशीन थे मशीन ठीक है को एक कंप्यूटर के दो प्रोमुक विशीस्ताइ होती है ऐसे निर्देशों के एक प्रिभासी तरीके सेन का जवाब देता है और ये सेनी दर्जे को निस्पादित कर सकता है यानि कि कि अगर हम से कोई वी inте दनुड़ते हैं उस परकार की Hasnда Conference मिलेगा धिक है अगर हमको कोस्ट्टे हैं लए प्रलरा कि अन्सर काने करसा रहा है गाइगा कंप्यूटर को क्या क्वा ब्राप्त हो सकता है अब देखते कंपयोटर के क्या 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 था हैं प्रलसों होते कंप्यूटर एक बन्हुंदट remaining tx यानि गरना कर सकता है जो computer है वो एक second में यानि कि एक दो ही वो calculation कर पाएगा loads of calculation वो कर सकता है ठीक है कुछ ही नहीं सिर्फ बहुत सारी मलोग कई million calculation कर सकता है ठीक है जैसे अब यह देखते क्या है M F L O P S ठीक है यानि इसका यह फुल फॉर्म है किसकी million floating point operations प्रतिसेकंड ठीक है यह फुल फॉर्म आप लोग यह note कर लेना इसे याद कर लेना के M I P यानि million नर्देश प्रतिसेकंड में नर्दिस्ट कम्प्यूटर की गति ठीक है यह कम्प्यूटर की गति को नापने की काई है अब देखते बिटरेश की सटीक्त क्या है là कंप्यूटर तकनीक अच्छी तरह से इस्थिर है ठीक है और कंप्यूटर के गलत परिमान देने की संभावना बहुत पर कम होती sadece कंप्यूटर हो तोब पूरी तरह से जो सकते हैं एक वैसा है ठीक है कभी-कभी ऐसा हो जाता कि हम कोई गलत आउटपुट डाल देते हैं फिर हमें इन्पुट जो गलत मिलता ठीक है तो ऐसा बहुत ही रेयर कैसिस में होता है तो यह बिल्कुल क्या है एकदम सटीकता रखता है ठीक है क्या बेटा एक सटीकता इसका सबसे प्रमुक बुन है सबस सब्सक्राइब के सब्सक्राइब कोटतें ऐसे सब्सक्राइब+. उसब्सक्राइब. बोटी डामेंंचलि कlane देखते बुट बहुत की प्रतिबाहिए लेन जा Soup सणी इंट पूर अपने मेमोरी में बड़ीosphere मान का चलिए आपको कुछ मूवीज इसमें इस्टोर करनी है म्यूजिक है कुछ बूकुमेंट्स जो आपको इस्टोर करनी है बुक्स वगारा पीडियाफ ओम में आप यह सभी उसमें क्या इस्टोर कर सकते हो जैसे कि कोई अक्षर हो गया ठीक है कोई मतलब image हो गई, photo हो गई, sounds हो गई, यह सभी क्या, आप उसमें store कर सकते हो ठीक है बेटा, तो आप computer के लेक्षन जाने काई, अब देखते हैं computer संगठन क्या है computer मुख्य रूप से, यह पांच कारे होते हैं computer के बेटा, जिनों यह computer करता है मुख्य रूप से, पांच कारे को न चालन करता, कौन-कौन से देखते हैं input के माद्य व्य Score data का स玩 करता ठीक है, मला हम जिस परकार का input डालेंगे हमacking 태ogetEas Fish RICHARD इस परकार से हाट का वो सवी कार करके जो output सही निकलता इनज़नां से आंसोर होह, वह भी अधर चेंज़ कर सकते हैं कोसे प्रकार के रूप में परणाम देता हैं प्रत के रूप में परणाम् साथ में करता है एक कहाओं को सारे चीज़ों को कंड्रोल किया जा सकता है और बहुत सारे चीज़ों पर यह मतलब इन्पूट क्या होता है यह कंप्यूटर सिस्टम में यह यह है computer system में data और program दर्ज करने की प्रिक्रिया है, ठीक है, हम किस प्रकार से किसी भी data को उसमें store कर सकते हैं, कोई program को किस प्रकार से store कर सकते हैं, दर्ज कर सकते हैं, यह उसके एक प्रिक्रिया है, ठीक है बचो, क्या है, फिर से देखते हैं, computer system में data और program दर्ज करने की प्रि सब्सक्राइब लेता है कि कभ डेटा प्राप्त करना शुरू हो जाए और कभी से रोका जाए ठीक है कभ डेटा को देना है और कभी से रोकना है कहां इस्टोर किया जाए आदी ठीक है इसे यह मतलब यही जो कंट्रोल यूनिट है यही इन सब चीजों पर अपना नियंत रण रण रखती है यह कंप्यूटर के सभी ऑपरेशनों के चर्ण द चर्ण परसंस करन पर ध्यान रखता है ठीक है किसी भी चीज़ को इस्टोर करने के लिए यूज यूज किया जाता है ठीक है अन्यूटर के जो उप्योग करने के लिए यूजिक यूणिट है द्वारा किये गए प्रमुक संचालान इसके अतरिक है क्या क्या है बेटा कॉन-कॉन से जो अर्थमेटिक जो काम होते हैं अर्थमेटिक वाले अंक करनित वाले एक तो गटाव गुर्णा भाग तरक और तुलना यह सबी चीज़ किसके द्वारत थे बाई कंप्यूटर आउटपुट क्या है यह है उपयोगी जानकारी प्राप्त क करने के लिए डेटा से परिणम तेयर करने की प्रिकिरिया है ठीक है अगर हमने कोई यूजफुल इन्फोर्मेशन वो प्राप्त करनी है तो डेटा से हम किस प्रकार का इन्पुट डालेंगा उसके बाद में कंप्यूटर हमें किस प्रकार का आंसर देगा ठीक है यही क्या हो गया बेटा आउटपूट ठीक है क्या हो गया आउटपूट कम्प्यूटर सिस्टम के एल यू और सी यू को सहीं तुरूप से सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के रूप में जाना जाता है क्या बेटा सबसे इंपर्टेंट चीज है यह हाँ अब देखें कम्प्यूटर सिस्टम के एल यानि अर्थमेटिकल लॉजिक यूनिट जो है और सी यू को ठीक है कंट्रोल यूनिट को सहीं तुरूप से क्या बोला जाता है सी पी यू यानि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट ठीक है बेटा सी प्यू बोला जाता है ठीक ह CPU क्या होता अब सभी स्टार्टिंग से बच्पन से पढ़ते आ रहे हो CPU क्या होता यह किसी भी computer का mind होता ठीक है सबसे important चीज क्या होते है हमारी body में हमारा mind माइन्ड अगर हमारा काम नहीं करेगा तो हमारी body सारी विकार है उसी तरह से अगर कम्प्यूटर में CPU डंग से काम नहीं कर रहा तो वो कम्प्यूटर एकदम विकार ठीक है तो इस तरह से CPU क्या है किसी भी कम्प्यूटर का माइंड होता है अभी देखते हैं वेटे कम्प्यूटर का वरगी करण किस प्रकार से क्या जाता है किस प्रकार के वर्णा कितने प्रकार के जो कंप्यूटर होते हैं कि कंप्यूटर को आम तोर पर आकार और शक्ति द्वारा निम्नानुसार वर्गिकरत क्या जाता है ठीक है हाला कि जो इसमें काफी ओवरलैप है आईए देखते हैं कंप्यूटर वर् जो उनमें काफी लागत लगती थी ठीक है लेकिन जैसे टाइम बीटता गया कम्प्यूटर का जो साइज वो इंक्रीज होता गया गटता गया ठीक है और उनमें उसके बाद में लागत वगेर उसमें कम लगने लगे आए देखते हैं कुछ जैसे निजी कम्प्यूटर यानि से से पीसी भी बोलते हुटा क्या है यह निजी कम्प्यूटर यानि पीसी है पीसी क्या होता देखते हैं मैक्रो प्रोसेसर प्राधारित एक छोटा नोत में एक क्विश्ऑ क्विश कर्चकर सकता है mycroprocessor के अलावा एक व्यक्तिगत computer में data दर्ज करने के लिए keyboard होता उसमें सूचन प्रदर्शित करने के लिए monitor होता और क्या होता data बचाने के लिए एक भंडार उपकरन होता ठीक है तो सबसे पहले हम देखते ये जो personal computer क्या होता निजी computer एक छोटा यानि सिंगल यूजी कंप्यूटर होता है यसमें काही है एक कंप्यूटर की त Albania कि तरह ही इसमें क्य Comm smarter होता उस में किस प्रकार से सूचना दिखाया जा夜 दर्षाई जा lower मॉनिटर होता उसके लिए और डेटा बचाने के लिए उसकी स्टोरेज छमता होती ठीक है डेटा को खटा करने के लिए जैसे सीडी डीवीडी रूम रैम ठीक ही सब चीज़े होती है नेक्स्ट चीज़ देखते मैं वर्क स्टेशन क्या है एक शक्ति-शाली एक अलुपयोग करता था ठीक है मतलब एक अलुपयोग करता तो PC भी है लेकिन ही क्या कहीं जादा पावरफूल है एक केंडर दुवारा क्या होता इसमें व्यक्तिकत कंप्यूटर की तिरह है लेकिन इसमें अधिक शक्ति-शाली इसमें अधिक साल इसका जो माइक्रो प्रोसेजर वो ज्यादा पावरफूल होता है और क्या इसकी जो गुणवत्ता क्वालिटी वो ज्यादा बैटर होती है ठीक है मॉनिटर की अब देखते मिनी कंप्यूटर क्या होता एक बहु उपयोग करता कंप्यूटर जो एक साथ समर्थन करने में सक्षम है ठीक है मुला मिनी कंप्यूटर ऐसी चीज होती है कि जैसे यह पीसी हो गई ठीक है इस पे कोई एक बंदा इस पर कारे कर सकते हैं अभी देखते हैं वीटा सूपर कंप्यूटर क्या होता है एक अत्यंति तेज कंप्यूटर जो पृतिस साथिंड का मतलब होता यह ऐसा computer होता कि जो कुछ एक सेगिंड में हम मतलब लॉट्स आफ अगर हम उसमें command दें तो उसे को follow कर सकता ठीक है तो इसे हम कुछ सूपर कंप्यूटर कहते हैं ठीक है तो आप सूपर कंप्यूटर कुछ सूपर कंप्यूटर सूपर कंप्यूटर उसके नाम बताओगे प्रिक्रिया करता है और निरंतर अखंड़ Chapelिया है जैसा आपने कभी रही होस्फीटल समें देखे होगे कि वह जो मशीन चलती रहती में शलती लिय로 है ठिक है mushrooms चलती रहती है ठीक है तो वह हमेशा जो ब सोचना है दे रहते हैं जो पेशनेट हो हमें क्या क्या कंदीशन है कुछ टाइम बाद उसके कंडिशन कैसी होगी ठीक है तो हमें लगातार उसके बारे में information मिलती रहती है कंप्यूटेशन को बहुत इक मात्रव जैसे लंबाई voltage करंट आदी के साथ भी क्या जाता ठीक है इस बारे में भी इन यह बताता है आप देखते हैं बेटा है डिजिटल कंप्यूटर क्या होता है एक डिजिटल कंप्यूटर स्विकार करता है प्रक्रियाओ ऐसतत यानि असतंत डेटा का उत्पादन प्रक्राइब करता है पैदा करता है संख्यात्मक अंकों के साथ संघनल कि जाती है फिर उन इकों के साथ में फिर उन डिजित के साथ में जिनकी गणना पॉसिबल नहीं कि सब्सक्राइव में फ्रीतर की जासकती है सामानय फेक्सी मश्वाचीन के शवंची मैं इलेक्ट्राहीट और इसी तो उधारने क्या क्या बैट डिजिटल कम्प्यूटर में क्या आता है सामाने फैक्स मसीन हो गया ठीक है electronic calculator यह सभी क्या आगए डिजिटल कम्प्यूटर ठीक है डिजिटल कम्प्यूटर इनका उपकरान का उधारन है बैटाई question अभी आप बताओगे इसका आंसर क्या होगा ALU का क्या मतलब है बताना बैटा जड़ा ALU का मतलब बताओँ दुझे मैंना आंसर छपा दिया ठीक है ALU का क्या मतलब है American Logic Unit ठीक है यह कई बार मतलब इस सिर्फ यह नहीं कि NET के एक्जाम में और भी बहुत सर्कॉम्टिशन एक्जाम में पूछा गया वेकलपिक स्थान्य इकाई यह फिर वेकलपिक तरक इकाई यह फिर अंक गनितिय तरक इकाई क्या है बेटा इसकांसर अंक गनितिय तरक इकाई ठीक है यानि कि अर्थमेटिकल लॉजिक यूनिट ठीक है यहलू मलत एफ और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट ठीक है अब देखो भीटा पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी के रूप में नामी था क्या है बताऊ जरा सुचना सोसाइटी या फिर प्राध्योगी की सोसाइटी है अध्यस्ता को सोसाइटी या फिर गेर किसी सोसाइटी तो इसमें क्या होगा उया सूचना सोसाइटीज आँ इन्फोमिशन सोसाइटी पोस्ट इंड़स्ट्रियल सोसाइटीज ठीक है अभीट हम कम्प्यूटर का थोड़ा सा इतिहास जानेंगे सिर्फ उतनी चीजों की बारे में बात करेंगे जो हमारे एक्जाम के point of view से ज्यादा important है ठीक है बहुत ज्यादा इसके deeply नहीं जाएंगे तो सिर्फ आपको उतनी चीजों के ध्यान देना ठीक है जितना की पूछा जाता एक्जाम में उसको ध्यान में रखते हैं इतना ही करेंगे सबसे देखते हैं बाता सबसे पहले Mark I Computer क्या है बाता है Mark I Computer Mark I Computer ठीक है क्या होता है इसका जो टाइमिंग था वो 1937 से 1944 तक है ठीक है बाता यह आप टाइमिंग इसका याद रखना अनुक्रम नियंत्रिक इल्कुलेटर भी कहा जाता ठीक है मतलब खुद से चलने वाला कि जो पहली पूरी तरह से स्वेचाली ते गढ़ना मशीन थी ठीक है यही पहली एक मशीन है जो मतलब सेल्फ ती ठीक है अपना चलने वाली मशीन थी इसे हावर्ड के प्रोफेसर हावर्ड एकेन द्वारा विक्सित क्या गया था अच्छा जो हावर्ड यूनिवस्टी उनके प्रोफेसर थे हावर्ड एकेन कुंतिविट है Harvard icon जिनके द्वारा इसे विक्सित क्या गया ठीक है मारकाई computer यह पांच बुनियादी अंक गनीती operation जैसे कि जोड घटाओ गुणा भाग और ताली का संदर्ब ठीक है डाटाओ अगे बारे में इन सब के बारे में इन चीजों को कर सकता था जोड सकता था घट सकता था ठीक है multiply add कर सकता था असब्ट्रेक्ट कर सकता था ठीक डिवाइड हो गया ताली का वगयरा यह मतलब चार्ट वगयरा इस इन सभी चीजों के गढ़ना कर सकता था आग देखते हैं बीटा कम्प्यूटर के अंतस यह टाइमिंग इसकी 1935 से 1942 तक ठीक है पहला इलेक्ट्रोनिक कम्प्यूटर बहुती के और गणित के प्रोफिसर डॉक्टर जॉन विंसेट अटानस द्वारा विक्सित क्या गया ठीक है यह अंतस है कम्प्यूटर का नाम है ठीक है जो की बहुती को और गणित के प्रोफिसर ते कॉन थे बीटा डॉक्टर जॉन विंसेट ठीक है इनके दुवारे से विक्सित क्या गया एक होता एनिक ठीक है इसका टाइमिंग देख लीजिए एक बार आप इसका टाइमिंग जो वर उसका टाइम एरिया जो है टाइम में रहा है इसका 1943 से 1946 तक थी कर थी एर्स के लिए Electronic, Numerical, Integrator and Calculator ठीक है Full form क्या है बेटा? Full form आज आती कही बार एक्जाम में? और mostly जो यहां से आती है वो फुल form से आती है ठीक है? तो आप इस चीज़ को थोड़ा से देख लेना क्या है? Electronical, Numerical, Electronic, Numerical, Integrator and Calculator फिर से देखें Electronic, Numerical, Integrator and Calculator ठीक है? पहले Electronic Computer था क्या था यह पहला Electronic Computer था? N1 ठीक है? क्या था बेटा यह पहला IAC ठीक है यह पहला Electronic Computer था E-N-I-A-C ने लगभग यहनी N1 भी बोल सकते हैं हम इसे इसे लगभग 19,000 vacuum tube का इस्तमाल किया गया ठीक है? जब इसका निर्मान किया गया था 19,000 vacuum tube का इसमें इस्तमाल किया गया और इसे लगभग 800 work foot के कमरे में रखा गया ठीक है? इतना बड़ा इसका साइज था कि लगभग 800 work foot की कमरे में इसे रखा गया अभी देखते बड़ा क्या है? EDSAC ठीक है? इसका टाइम पीरियर्ड है बड़ा 1947 से 1949 तक इसका full form क्या होगा? E4 electronics, D4 dairy, S4 storage यानि संगरहन और A4 automatic और C4 computer ठीक है? electronics, dairy, संगरहन, स्वयचालित computer ठीक है बड़ा? इसे किस ने बनाए था? Cambridge 20 विद्धाले में प्रॉफेसर मौरिस विलकस ठीक है? द्वारा विक्सित पहला संगरीत निर्देश कंप्यूटर है ठीक है? किसके द्वारा? मौरिस विलकस द्वारा पहला ठीक है? FDAC, AVDAC, ठीक है बड़ा अभी से देखते हैं क्या यह? बेटाई आप इनका टाइम पीरेड ज़रूर अच्छे से यह याद रखना और नोट कर लेना आप लोग इसे 1946 से 1952 तक ठीक है? EVDAC, इलेक्ट्रोनिक एससतत परिवर्तिनिया, सोचालित कंप्यूटर, ठीक है? इसका यह हिंदी में फुल्फरम हो गया है एक संग्रीत निर्देश कंप्यूटर है जो प्रॉफिसर जे प्रिस्पर एसकर्ट द्वारा विखसित किया गया ठीक है पटए? इसको किनुन ऊने बनाय था? यह automatic computer था जिसको जिसका निर्माण कहा था प्रोफेसर जे प्रिस्पर एसकर द्वारा ठीक है UNIVAC यानि UNIVAC इसका वेटा जो time period वो है 1951 ठीक है जणगर्ना ब्यूरो द्वारा विक्सित लगभग एक दशक के लिए जणगर्ना ब्यूरो में पहले UNIVAC यानि Universal Socialist Computer का उप्योग क्या गया है ठीक है इस प्रकार के computer first generation computer होते हैं अच्छा question बन सकता है कि first generation वाला computer कौन सा उसमें UNIVAC भी दे दिया जाएगा आपको AVDEC हो गया ठीक है और भी बहुत सारी चीज़े दे दी जाएगे तो आपका अंसर क्या होगा UNIVAC क्या बिटा UNIVAC फुल फर्म क्या इसकी Universal Automatic Computer ठीक है Universal Automatic Computer ठीक है इन्हें first generation वाले computer भी कहते हैं जो electronic signal के प्रभाह को नियंतरित करने के लिए वैक्यूम ट्यूब का उप्योग किया जाता है मतलब इसमें electricity को कितना control करके कितना उसमें flow दिया जाए उसका ये सभी चीज़े इसके लिए वैक्यूम ट्यूब का इसमें समाल किया जाता है आगे दिखते हैं दूसरी PD को 1959 के आसपास में पेस किया गए ठीक है कब किया गए वैटे से 1959 के आसपास में सेकिंड जो स्टेज आ जाती वह है ये transistor छोटे और आधिक विश्वसनी है ठीक है क्या होते ही इनसे जो first generation के computer थे इनसे थोड़े से छोटे हो जाते हैं दूसरी PD क के computer से जो तेज हैं वो तेज होते हैं छोटे और विश्वसनी होते हैं मलों उनसे fast हो गए और ज्यादा reliable हो गए ठीक है कि आगे क्या पिटा तीसरी PD का computer IC तकनीक पर आधारी था ठीक है बेटा अच्छा कोश्चन बन जाए कि तीसरी PD का जो ये था वो कौन से टेकनीक पर आधारी था कौन से टेकनीक पर बेज़ था वो तो आईसी पर 1964 में IBM द्वारा पेस किया गया सिस्टम कौन सा 360 तीसरी PD का computer था अच्छा बेटा ये चीज़ आप नोट कर लेना अच्छी से याद रखना ठीक है ज्यादा रिलाइबल यान ज्यादा विश्वास निया हो गए ठीक है और जो फोर्ट पीर्डी का यानि चौति पीर्डी का फोर्ट जेनरेशन का जो computer था बेटा वो 1975 के आसपास में पेस किया गए जो कि LSI chips large scale integrated circuit पर आधारी थे ठीक है फोर्ट जेनरेशन के computer था किस पर आधारी थे? LSI यानि large scale integrated circuit पर आधारी थे जो बहुत छोटे होते थे बहुत सक्तिशाली तेज और सस्ते होते थे ठीक है जैसे यह फोर्ट जेनरेशन के थे बहुत तेज हो गए थे छोटे भी हो गए थे और क्या है सक्तिशाली और पावरफुल थे उनके मुकाबले में और तेज हो गए और क्या हो गए सस्ते भी थे ठीक है नेक्स देखते बटा विज्ञानिक जो आज के टाइम में पांची पीडिके computer के विकास पर काम कर रहे हैं ठीक है आज के टाइम में क्या जो scientist है वो देख सकते हैं कि क्या होता operating system तो किसी भी computer के लिए operating system का होना बहुत जरूरी होता है ठीक है बिन operating system के हम किसी भी computer को संचालित नहीं कर सकते जैसे कि आपकी body ठीक है कोई भी human body है उसमें सब कुछ तो है लेकिन अगर उसके अंदर से उसके soul निकाल देमल उसके आत्मा को नि तो यह इतना ज़ादा जरूरी होता कि इसके बिना computer work ही नहीं कर सकता operating system एक system software होता है ठीक है जो किसी भी program को चलाने के लिए जरूरी होता है कोई भी program execution के लिए जिब चला जाता है तो सबसे पहले वो इसी के पास जाता है कि इसके पास operating system के संपर्क में आता है और उसके ब न्दा उसको सूचना में बदलता है यह पूरे system को चंट्रोल करता है और साथ ही साथ उससे व्यवस्तित करने का भी कार्य करता है मतलब जो कि operating system होता है यही जो पूरा यह system है computer काई इसको व्यवस्तित करता है Manuel इसको ationalई करता है ठीक Seth कि अभी देखते हैं operating system यानि OS यानि इसे short में बोल देते हैं OS program का एक संग्र है जो computer system में सभी hardware और अन्य संसादनों को नियंतरित करता है ठीक है पीटा क्या एक एक संग्र है ठीक है storage है जो जितने भी computer system है hardware और अन्य संसादन सभी को ये control करता है ये ऐसे वर्क करता है जिसा हमारे body में हमारा mind वर्क करता है बिना operating system जो computer कोई भी computer वो विकार है operating system, CPU, memory input और output device को संचालित और नियंतरित करता है मतलब operating system के द्वारा ही CPU को वर्क करेगा ठीक है memory BC के according वर्क करेगी input और output भी सिसे वर्क करेंगे तो कह सकते हैं कि हम जो operating system होता है इसकी soul और इसका मतलब mind दोनों ही होता है ठीक है कुछ लोग पर ये operating system में Linux ठीक है बिटा यह बहुत जादा पॉपुलर है Linux ठीक है उसके रावा Windows operating system VMS OS 400 ठीक है AIX आदी इसमें सामें ठीक है ठीक है कौन कौन से फिर से देखना है Linux Windows operating system VMS OS 400 या फिर AIX ठीक है यह आप लोग देख लेना question पूछा जाता है कि इन में से कौन सा operating system है या फिर कौन सा operating system नहीं है तो यह चीज़ें आप लोग ध्यान रखना है आगे देखते हैं इसमें अच्छा यह देखते हैं कि operating system के कुछ महत्पून कारे होते हो कौन कौन से हैं ठीक है वैसे तो operating system बहुत सारे कारे करता है लेकिन उनमें से कौन कौन से एक तो इसमिर्थी प्रबंधन यानि memory को manage करता है ठीक है जो उसकी storage छमता computer के उसको manage करता है प्रोसेसर प्रबंधन यानि कि जो कोई भी कमांड उसको कैसे सूचना में परिवर्तित किया जाएगा कैसे information में उससे change किया जाएगा इस बारे में भी operating system कारे करता है नेक्स्ट क्या होता है डिवाइस प्रबंधन ठीक है डिवाइस को कैसे manage किया जाएगा ठीक है ताकि वो सही धंग से work कर पाए तो यह भी किसका काम है operating system का और file प्रबंधन ठीक है किसी भी file को किस तरह से manage किया जाएगा कौन से माला किस format में उससे रखा जाएगा यह सभी चीजे माला folder कौन कौन से होंगे सभी चीजे कौन decide करेगा operating system और क्या है computer की सुरक्षा सबसे मैं क्या इसके computer की सुरक्षा करना भी operating system का ही कार्या है ठीक है इध्यान से देखना आप नोट्स भी बनाना साथ के साथ में ताकि आपको exam time में को problem ना आए आगे देखते हैं बचो सॉर्री जो अपरेटिंग शिस्टम के परकार देखते कितने परकार का हुथ ऊपरेटिंग सिस्टम और क्या क्या हुथ है batch operating system ठीक है एक batch operating system के उप्योग करता सीदे computer के साथ बाचीत नहीं करते ठीक है जो user होते batch operating system में वे सीधेंistant computer साथ नहीं जोड़ते बल्किप्ते करता है एक offline device जैसे कि पंच कार्ड अपनी संकिन बिटा ठीक है एक punchline के द्वारा offline device के द्वारा पंच कार्ड से computer को जोड़ते ठीक है जो कि computer वरकर आते हैं तो पंच कार्ड होता ठीक हो पर नवहाँ पर पंचिंग कर देते हो पनी और कंप्यूटर केदवारा उप्योग करने के लिए कई लोगों को विभीन टर्मिनलों पर इस्थित करने में सक्षम बनाते हैं टाइम शेरिंग या मल्टी टास्किंग मल्टी ग्राउंमिंग का तार्ग विस्तार रहा है ठीक है क्या है वह जब बहुत सारे जो यूजर है ठीक है कंप्यूटर को यूजर करने वाले लोग हैं वो बहुत सार एक ही समय में विसेस कंप्यूटर प्रणाली का उप्योग करने के लिए ठीक है किसी एक विसेस पर्टिकुलर कंप्यूटर प्रणाली को उप्योग करने के लिए बहुत सारे टर्मिनलों पर क्या वर्क करने के तीक है यही इसी का विष्तार ठीक है का अगर क्या ड़्य πα्र्ट ऑपरेटिंग शिस्टम क्या है विद्रीद ऑपरेटिंग शिस्टम है के जिसमें क्या होता है विद्रीड्प्रोच यानि जो है रियल टाइम librarian 독 w और कई उप्योग करता कि सीवा के लिए केंद्री प्रोसेसर का उप्योग करते हैं तो तो ट्रीक है। हो ठीक है उनको किस प्रकार से बाटा जाएगा आपस में किस प्रकार से इस पर जू नैटिवर्क आप्रेटिंग सिस्टम ऐन किस पर सुर्वर पर चलता है और सुर्वर को देटा उप्योग करता समूहों सुरक्षा एप्लिकेशन और अन्य नेटवर्क के कारियों को प्रबंदित करने की छमता प्रदान करता है जो नेटवर्किंग है ठीक है नेटवर्किंग कारिय को प्रबंदितिया ने मैंज करता है नेक्स्थ देखते हैं विटा अच्छा यह हो गया ठीक है नेटवर्क ऑप्रेटिंग सिस्टम के द्हार्णों में क्या क्या है देखते हैं इसके एक्जाम्पल क्या क्या है नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम के Microsoft Windows ठीक है Microsoft Windows Server 2003 ठीक है Microsoft Windows Server 2008 और Unix Linux Mac OS X और Novel Network और BSD सामिल ठीक है क्या क्या है Microsoft Windows Server 2003 Microsoft Windows Server 2008 Unix Linux Mac OS X और Novel Network और BSD सामिल ठीक है अभी आगे दिखते हैं रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता बिटा रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम का एक वास्त्मिंग समय प्रिणाली को एक डाटा प्रोसेसिंग सिस्टम के रूप में परिभासित किया गया है ठीक है मतलब जो एक वास्त्रिक समय प्रिणाली उसको डाटा प्रोसेसिंग सिस्टम के लिए मतलब जो अर्थ में उससे बात की जाती है कि किस प्रकार से एक ही समय में ठीक हैν एक रीयल टाइम में data का किस प्रकार से processing किया जाएगा ठीक है इस बारे में जिसमें आधानों गो संसाधित करने और प्रतिक्रिय करने के लिए समयंतराल इतना छोटा होता है कि यह पर्यावरान को नियंतरीद करता है ठीक है मला जो इसमें जो डाटा को भेजा जाता है एक साथ में बहुत सारी चीज़ें एक साथ में इन्पूट के द्वारा ठीक है इन्पूट की जाती है तो उस टाइम में टाइम इतना कम होता है इन स वारे में बारे में में ऑपरेटिम सिस्टम के इख और होते हैं हम Localी के बारे में पर पहले सबसे पहले some sound लमक्र प्रोसेजिन यह ऑन मैंज करना टिक है बेच प्रोसेज़िंग एक एसी प्रोग्राम और डेटा को एक साथ इकटा करता है ठीक है मनला कि कोई भी कार्य करने से पहले जो ऑपरेटिंग सिस्टम है यह कोई भी प्रोसेजिंग सुरू करने से पहले जो डेटा है ठीक है और प्रोग्राम उसको एक साथ में इकटा कर लेता है ताकि बाद में दिक्कत न रहे हो ठीक है आपको अपना डोकुमेंट्स वगराब उससे फिल कर रहे हो आप अपना कुछ भी मैंला कम्प्यूटर से गैम भी खेल रहे हो तो इस अभी क्या है एक समय में जो एक से जादा या दो से जादा ठीक है इसने कारे करना ही क्या होगे मल्टी टास्किंग का उप्योग कम्प्यूटर के सभी संसादनों को यथा संभाव समय पर काम पर रखने के लिए क्या जाता ठीक है कि जो सभी इसके जो सभी फोल्डर से सभी जो इसके पार्ट से वो डंग से काम करे उप्योग करता ऑपरेटिंग सिस्टम या सीधे किसी प् तत्काल प्रतिक्रिया प्राप्त करता है किसी बी ओपरेटिंग सिस्टम को डारेक्ट जो यूजर है वो कमाण्ड़ देता है और उसे ज़स्ट कर दो कि टाई में को इस तरह से हेंडल करता है कि यह है एक ही समय में कर सकते हैं प्रोग्राम को हैंडल कर सकते हैं नहीं है यह जो उसको time sharing system के नाम से भी जाना जाता क्या multitasking operating system यानि time sharing system दोनों एक हैं ध्यान रखना आप लोग आगी क्या बच्चो यह operating system एक उचित मुल्य पर एक computer system का interactive उप्योग प्रदान करने के लिए विक्सित के गए थे ठीक है क्या है सभी को उचित मुल्य पर कम्पीटर सिस्टम का जो इंटर इंटर अक्टिव उप्योग है वो सभी को प्राप्त हो जाए इसलिए विक्सित क्या गया था आगे क्या बच्चों एक समय साजा ऑपरेटिंग सिस्टम सीप्यू शेडलू की अवधार्ना का उप्यो है कि एक ही टाइम में बहुत सारी चीज़े एक साथ में करना है कि आगे क्या बच्चों प्रतेक उप्योग करता के पास इस मिर्थी में कम से कम एक अलग कारे करम ठीक है अलग जितने भी यूजर है सबकी जो मेमोरी में कुछ ना कुछ अलग-अलग फोल्डर से ठीक है अलग फाइले वो फॉर्मिट बना लेते हैं बहु करमादेशन ठीक है मल्टी ओडरिंग प्रोसेजर को साजा करते समय जब दो या दो से अधिक प्रोग्रम एक ही समय में मेमोरी में रहते हैं तो उसे मल्टी ग्रोमिंग भी कहा जाता है क्या कहा जाता है अलग बहु यानि कि जब दो या दो से अधिक प्रोग्रम एक ही समय में मेमोरी में भुछते तो से क्या जाता है मल्टी ग्रोमिंग ठीक है multi-gromming multi-programming एक एकल साजा प्रोसेजर मानता है ठीक है multi-programming नौकरियों को विवस्थित करके CPU उप्योग को बढ़ाता है ताकि CPU को निस्पादित करने के लिए हमेशा एक हो ठीक है जो यह है multi-programming ठीक है यह CPU को जो उसका users को फास्ट करता बढ़ाता ठीक है ताकि उसमें कोई error के कोई गुंचायश ना रहा जाए को गलती ना हो जाए हां कि क्या अपरेटिंग सिस्टम एक समय में कई नाउक्रियो को दो रही है और जो म क्या कह सकते हैं यह फाई हो गई ठीक है आपका music हो गए कई को आगी नाटियों का यह सेट जहन पूल नापरेटिंग सेटर्प में सबसेटर R aider को portfolio मेमोरी में किसी एक कारे को निस्पादित करना सुरू कर देता है ठीक है कि इस जिस चीज को हम आप सेलेक्ट करेंगे माउस के द्वारा तो उस से क्या है जो कारे वो शुरू हो जाएगा ठीक है मल्टी टास्क ये operating system के द्वारा मल्टि प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम मेमोरी प्रबंदन कारेकरमों का उप्योग करके सभी सक्रिय कारेकरम और सिस्टम संसाधनों की स्थिति की निगरानी करता है ठीक है जो मल्टि प्रोग्राम ऑप्रेटिंग सिस्टम है यह क्या मतला जो जासे आपकी सीडी वगएरा हो गई ठीक है इनके मैनेजिंग के लिए कारेकरमों का उप्योग करके सभी सक्रिये कारेकरम और सिस्टम संसादनों की स्थितिपर की निगरानी करता है कि ताकि सभी फंक्शन सभी सिस्टम सही से कारेकर रही है या फ्यान ये छीजें देखता है चार कि सुनिश्चीत हो सके की कि सीपी और निष्क्रिया नहीं कोई प्रिक्रिया हो ठीक है की तब तक न ठंक जाए या तब तक वो मतलब डिस्चार्जन हो जब तक कि कोई उसका काम रहना गाया हो ठीक है सब चीज़े कॉन मैनेज करता है यह मल्टी प्रोग्रामिंग जब कोई प्रक्रिय निस्पादित होता है यह अन्फर पर केवल एक बहुत ही कम समय के लिए निस्पादित होता है इससे पहले कि वन जीरो निस्पादित करने की आवशकत होती है ठीक है और मदरबोर्ड क्या विटा देखते हैं कि मदरबोर्ड कम्प्यूटर के सब हिस्तों को एक साथ जोडने के लिए एकल मंच के रूप में कारे करता ठीक है मदरबोर्ड आपको तब दिखाई देता जब आप कम्प्यूटर को खोल कर देखते हो ठीक है तो उसमें बहुत सारे हिस्से होते हैं बहुत सारे उसके सिंद्धी kail के जोड़ता इसे कंप्उटर के रीड माना जाता है घ्टाइए यह कंप्यूटर की रेड मदर बोर्ट के अब जैसे आप लोगों की मदर हो इस इस तरह से ठीक है मदर बोर्ड आगे क्या बटा मदर बोर्ड के मामले को मामले के अंदर रखा गया है कि और मतलब पूर ड्रेल किये गए छेद के माध्यम से छोटा सी कंजा के साथ में सुरक्षित रूप से जुड़ हुआ ठीक है इसका अंदर कुछ फंक्शन होता जिसके द्वारा यह आपस में connected रहते हैं और सेफ रहते हैं मदर बोर्ड में सभी आंतरी घटकों को जोडने के लिए पोर्ट होते हैं जितने भी पार्ट्स होते हैं सबको जोडने के लिए कुछ न कुछ इस पेस होता है या CPU के लिए एकल सॉकेट प्रदान करता है जबकि मेमोरी के लिए सामयने रूप से एक अधिक स्लॉट उपलब देखा होगा मेमोरी के लिए दो से ज्यादा भी स्लॉट उपलब दो देखा है कुछ कंप्यूटर में कुछ में दो ही होते हैं मदर बोर्ड रिबन के वल्गे माध्यम से फ्लॉपी ड्राइब हाट ड्राइब और ऑप रवास्थित जगह प्रदान करते हैं कर आगे क्या पीटा यूपी हमन चकिन है है आप है कि मदर बोर्ड के सामने एक परिदिय कोड स्लॉट है जिसमें वीडियो कार्ड मतला इसके सामने बिल्कुल क्या होता है कार्ड और या जोड़ जाते हैं जैसे वीडियो कार्ड हो आपका साउंड कार्ड हो गया और वी बहुत सारा कार्ड जिसको हम मजडर्बोर्ड से जोड सकते हैं दूसरी तर बाइंचर में क्या होता है इसमें मजडर्बोर्ड कई पार्ट को मॉनिटर, प्रिंटर, माउस, कीबूरड, स्पीकर और नेटरक केबल से जोड़ता है बाई तरफ क्या होता है इसमें मदर बोर्ड जो कई पार्ट को जैसे कि मॉनिटर हो गए प्रिंटर माउस और की बोर्ड इसको सबको नेटर केवल से जोड़ता है ठीक है मदर बोर्ड यूएस्बी पोर्ड भी प्रदान करते हैं ठीक है कोस्चन बन सकता यूएस्बी पोर्ड क्या प्रदान करते को क्या मदर बोर्ड ठीक बटा जो संगत उपकरणों को प्लग-इन या प्लग-आउट फैशन से कनेक्ट करने की अनुमति देते हैं ठीक है इसके द्वारा हम इसमें प्लग-इन भी कर सकते प्लग-आउट भी कर सकते उधारन के लिए पैंट्राइव डिजिटल कैमरा आ दे ठीक है अच्छे कोस्टन है यह बताई ज़रा एक परसनल कंप्यूटर एक सरकीट बोर्ड पर लगाएगे क्या चिप्स का उप्योग करता ठीक है किस कौन सी जगह हो जहां पर किसी भी पीसी में एक सरकीट पर वह सरे चिप्स का उप्योग किया जाता क्या है बेट वह आंसर आप अगर हम बात करें सबसे पहले इंपूट डिवाइस के बारे में तो इंपूट डिवाइस वह होते हैं जिनके दोवारा हम कोई भी डाटा कंप्यूटर में बेजते हैं जैसे कि की बोर्ड जब हम की बोर्ड पर कुछ भी टाइप करते तो फिर वह डाटा कंप्यूटर में जाता है और पिर हमें output के रूप में monitor पर दिखाई देता है यानि वो monitor के ऊपर display पर होता है हमने keyboard पर कुछ टाइब किया computer को बताया फिर computer ने process करके वो device से हमें computer को बताना होता है बाहर से वो चीज input device होती है ठीकि है जिससे हमने कोई भी data information के के रूप में कम्प्यूटर के इंदर डाला बेजा तो वह क्या होती इंपूट डिवाइसे जैसे कि आपका की बॉर्ड हो गया माउस जॉयस्टिक माइक्रोफॉन बार्ड और की बार्ड और कोड रीडर ग्राफिक्स टैबलेट पैंड्राइव सीडी डिजिटल कैमरा यह सब और इंपूट डिवाइस के किसके यह हैं इंपूट डिवाइसे तो फ्रेंड्स आप इनको याद रखना क्योंकि एक्जाम में यहां से कई बार कोश्चन पूछे जाते हैं पीपर फरस्ट में कई बार आ गया यहां पर आपको कुछ दे देंगे कुछ एक्जामपल दे दे अभी देखते हैं डिवाइस कैसे वर्ख करती हैं अगर इस स्क्रीन पर किसी ऑबजेक्ट को चुनने के लिए पिक डिवाइस को उप्योग किया जाता है किसका पिक डिवाइस का किसी ऑबजेक्ट को चुनने के लिए पिक डिवाइस का यूज किया जाता है चैनित ऑबजे text या graphics हो सकते हैं pick device के उधार हलके pen और touchscreen है, अगर बात करें pick device कौन कोई है, इसके except गौन कौन से तो हलके pen और touchscreen अगे light pen, light क्या है pen एक pen होता है अबकॉस एक pen ही होता है जैसे light sensitive device क्या है? light sensitive device, यह screen के लिए ingit होने पर CRTV का पता लगाने के लिए computer terminal के एक तार से जुड़ा होता है किसे computer terminal के एक तार से जुड़ा होता और एक संकीन विधुत नाड़ी उत्पन करता है जिससे computer को input signal के रूप में मिल सकता है यानि जो input है अगर हम बाहर से कोई भी information डालेंगे तो वो हमें computer के रूप में हमें signal मिलने लगेगा next क्या touch screen touch screen monitor electronics visual display screen है क्या है यह जो monitor electronics visual display screen है जो यह पता लगाती है कि उन्हें कहां छुआ जा रहा है touch करने पर इक पता चल जाता है बस इतना सा दिहान रखना आप लोगों को उप्योग करता सीधे screen को छू कर चैन करता है ATM मशीनों को उप्योग करता का नुकुल बनाने के लिए और जो उप्योग करता उनका यात्यों को उनकी यात्रा योजनाओं के बारे में मार्क दर्शन करने के लिए क्या जाता है किसलिए इनका प्रयोग इनको सिर्फ जो यूजर्स होते हैं उनको छू कर इनके ATM मशीनों में इस तरह के टूल्स होते हैं जिनने सिर्फ टच करके ही इनके बारे में हमें इन्फोर्मिशन मिल सकती है और मतलब अगर कोई किसी को ट्रेवल करना तो हो भी वो अपनी इन्फोर्मिशन इसके द्वारा निकाल सकता है आधोनिक सेल्फ फोन में टच स्क्रीन का भी उप्यक किया जा रहा है आज कल आप देख रहे हैं आप लोगों पे फोन क्या हो गए हैं टच स्क्रीन हो गए हैं तो यह सबसे बड़ा एक्जाम्पल है नेक्स्ट क्या है इसवर डेटा प्रविस्ट डिवाइस बिना किसी ट्रांस्क्रिप्शन के सीधे कम्प्यूटर सिस्टम में डेटा के एंट्री सोर्स डेटा एंट्री कहला दे क्या है फिससे देखते हैं बिना किसी ट्रांस्क्रिप्शन के अगर हमें किसी जो डेटा वो computer system में अंदर entry करानी है तो उसकी उसे हम कहते हैं data entry source data entry कहलाते क्या है source data entry इस वर data previous device में मानक keyboard previousty की तुलना में input data में 30 जो इसमें mistake होने की संभावना वो बहुत जादा कम हो जाती है इसमें गलतिया की संभावना यानि possibility बहुत जादा कम होती है कुछ सामाने स्वर data privacy उपकराण के बारे में नीचे चर्चा की गई है देखते कौन-कौन से है सबसे पहले आता digital camera digital camera एक electronic उपकरान है क्या है यह electronic उपकरान जो electronic image sensor के माध्यम से चवियों को record करके चवियों मतलब यहां पर photo है पिक्स वगेरा इनको record करके digital रूप में वीडियो या still photo या दोनों लेता है digital camera सामाने camera की तरह देखते है लेकिन photographic film का उप्योग करने के बजाए हजार चवियों को संग रित्यानी इखटा करने के लिए chips के रूप में प्रयाप मेमोरी में हो जाते है जो इसकी storage होता memory तो उसमें चले जाते है next है scanner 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 को देखते है scanner एक input device है scanner एक input device है इसको प्योग चित्रों के रूप में computer system में input data के लिए किया जाता है किसके रूप में images के रूप में photos के रूप में computer system में input data के लिए किया जाता है यह वेकलपिक रूप से चवियो मुद्रित पार्ट लिखावट या किसी object को scan करता है और इसे एक digital चवियो में परिवर्थित कर देता है यानि scan करके किसी भी कोई भी document है फोटो अगयरा उसको scan करके हमें output प्रदान करता है next है optical mark yes एक second recognition optical mark recognition OMR आई देखते क्या है उमर OMR एक पूरु निर्धारत इस्थिति में निशान की उपस्थितिया अनुपस्थिति का पता लगाने के लिए कागज की scanning है किसी भी कोई भी marker उसको देखने के लिए क्या वो है या नहीं तो उसके लिए कागज की scanning है OMR 2000 प्रतियो यानि 2000 copy नेक्स्ट आपका चुम्बक की साई चरित्र मानेत यानि MICR इसे हम बोलते हैं magnetic ink character recognition एक character recognition system है जो किसी भी says ink और characters का उप्योग करता है यह किसी भी ink वगएरा का उप्योग करके पता करता है कि किसी भी data है कोई भी documents है उसका recognition करता है उसका review करता है अगर हम किसी भी documents हो उनको किसी भी machine में डाल कर पता करते हैं क्या वो सही है या फिर वो fraud है इस तरह कि जो इसका MICR का उप्योग मुस्ट लिए बैंकों में होता है किसलिए जो check होते हैं उनको review करने के लिए recognition करने के लिए इसका उप्योग होता है next देखते क्या है barcode reader एक बार code reader एक electronic उप्करन है यह भी एक electronic device उप्करन है जिसका उप्योग मुद्रित बार कोड को पढ़ने के लिए क्या जाता जो भी documents होता उसको पढ़ने के लिए क्या जाता barcode alphanumeric data का प्रतिनेधित करते हैं जो उर्धुहाधर लाइन बार का एक सही हो जन है जो चोड़ाई और लंबाई में अलग-अलग हो सकती है ठीक है बार कोड तेर अंकों का है और इसके चार मुख्या विभाजन है कितने अंकों का होता बार कोड तेर अंकों का याद रखना आप लो बार कोड के पहले दो अंक देश का प्रतिनिधित करते हैं किसी भी कंट्री का वो उसको रिप्रेजेंट करते हैं पहले जो दो कोड होते हैं दूसरा भाग निर्माता के कोड यानि पाच अंक का प्रतिनिधित करता है और तीसरा उत्पाद पाच अंक का प्रतिनिधित उत्पात कोड का प्रितिनिद्द करता है और अंतिमंक एक चैकंग होता है आई समझ में अब देखते इसका एक एमसी को कर रहेते इसका निमलिथ में इसे कौन इंपुट डिवाइस नहीं है अच्छा बताना मुझे एक सेकंड के लिए अब बताना आप लोग क्या है इन्फुट डिवाइस नहीं है माइक्रीपोन है कीबोड जोइस्टिक या फिर मॉनिटर बताईए अच्छे आप वीडियो को पॉज करके भी बता सकते हैं तो इसमें क्या है मॉनिटर इन्पूट डिवाइस नहीं है मॉनिटर इन्पूट डिवाइस नहीं है बाकी ये तीनों है माइक्रोफ़न भी होगा कीबोर्ड भी जोयस्टिक भी और इसमें क्या है आंसर होगा इसका मॉनिटर नेक्स दिखते हैं अभी हम देखेंगे output devices जब आप computer पर कुछ भी काम करते हैं तो उसके लिए आप keyboard, mouse, monitor आदि का इस्तमाल करते हैं यह क्या थे? input device computer के अंदर आप जिन उपकरणों का इस्तमाल करते हैं वो input device होती है जैसे keyboard, mouse अगर आपको computer पर data को देखना हो या फिर computer से निकाल कर print out लेना हो तो आप जिन डिवाइस का इस्तमाल करते हैं वो output device होती हैं जैसे monitor, printer इस प्रकार output device वो hardware device होती हैं जिससे हम computer से data या कोई दूसरा output लेते हैं जैसे कि voice के लिए उप्योग करते हैं output device यानि किसी भी जो हमने input के दौरा कोई भी सूचना computer के अंदर भेजी उसको बाहर देखने के लिए हम इसका उप्योग करते हैं यानि डेटा को बाहर भेजने के लिए output device का उप्योग किया जाता है जो users होते हैं output उप्करणो के माध्यम से computer द्वारा data के प्रसंस करण के बाद परिणाम देखते हैं यानि उसको प्रसेस करके computer उसे output में चेंज कर देता और फिर हो हमें दिखते हैं नजर आते देखते कौन-कौन से होते output device जैसे ही monitor हो गया मुद्र क्या नि प्रेंटर हो गया plotter वक्ता देखते हैं थोड़ा सा monitor के बादे में जान लेते हैं monitor क्या है cathode किरन tube monitor CRT एक CRT monitor के मुख्य घटक electron gun electronic magnetic field और fast work codet display screen द्वारा नियंतरित electron bean है ये पुराने monitor भारी है ये कैसे होते हैं CRT ये थोड़े पुराने होते हैं पहले थे ये बहुत जाद भारी होते थे और इस थापना के बाद बहुत अधिक जागा के इनने की आशकता होते थे ये बहुत बड़े बड़े होते थे जब इनकी starting होई थे थे पूरे एक कमरे में आते थे एक graphics display dots की एक स्रंखला से बना होता है जिसे pixel का जाता है जो graphic display होता हो dots की स्रंखला से बना होता चीन से बना होता जिसे के हम pixel कहते हैं चबी को computer screen पर electronic beam को निर्देशित करके screen पर paste किया जाता है कोई भी photo है पिक्स वगएरा होते है उसे electronic beam के द्वारा ही screen पर paste किया जाता है next क्या liquid crystal display यानी LCD 1970 में पहली बार गड़ियों और गड़ियों में इसे पेश किया गया गड़ियों करूप में इसे पेश किया गया LCD का उपयोगप monitor में चित्र प्रदशित करने के लिए क्या जाता है कोई भी photo है कोई भी documents है उसे प्रदशित करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है computer screen में एक नई तकनीक TFT LCD monitor है क्या है एक नई तकनीक TFT LCD monitor यह हलके वजन के monitor है और laptop computer में उपयोग किया जाता है यह जो monitor होते हैं यह बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं और इन्हें हम laptop computer group में यूज करते हैं नेक्स्ट क्या है पतली film transistor liquid crystal display यहने TFT LCD यह क्या है यह monitor का प्रकार है जो LCD monitor की छवी गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए पतली film transistor तकनीक का उपयोग करता है यह इनसे भी हलके होते हैं LCD से भी इन्हें television set, desktop, computer, laptop, computer और mobile phone आदी में monitor के रूप में उपयोग किया जाता है अच्छा question बन सकता है जो आपका यह television set है desktop, computer, laptop, computer, mobile phone में किस प्रकार का जो monitor होने उपयोग किया जाता हो क्या होगा TFT LCD यानि transistor liquid crystal display तो प्लीज यह याद रखना next time LED LED lightweight monitor है LED क्या light weight बहुत हलके होते हैं और इनका उपयोग laptop, computer और TV में किया जाता है किनमे laptop, computer और TV में अब तो इनका बहुत जाद उपयोग किया जाने लगा LCD monitor की तुनना में LED monitor का जीवन तीन गुना जादा होता यानि जो LCD होती है उससे तीन गुना जादा यह जादा चलते हैं और CRT और LCD monitor की तुनना में उनके पास में कम गर्म समय है इन monitor उको DEX पर कम जगह कम बिजली की खपत और फ्लिकर फ्री स्किन की आवशक्त होते हैं यानि यह मतलब जो पहले वाले monitors थे उनकी अपेक्षा काफी हलके हैं कम बिजली की खपत करते हैं और बहुत जादा हमारे लिए useful होते हैं यह projection प्रदशित करता है यह आम तोर पर बड़े समुह प्रस्तुति के लिए उप्योग किया जाता है अगर आपको कोई बड़ी सी presentation बनानी है यह होते हैं project प्रोजेक्ट सोते हैं ठीक हैं तो अगर आपको कहीं पर बड़ी सी presentation देनी है बहुत सारे लोगों पर इखटे हो गए तो उनमें काम आते हैं इन प्रणालियों को computer से जोड़ा जाता है और computer terminal पर जो भी कुछ भी दिखाई देता है बड़े स्क्रीन पर हमें भी दिखाई देने लगता है जब वीडियो प्रोजेक्टर वीडियो सिगनल प्राप्त करता है जो भी फोतो जो हमें दिखा नहीं है प्रोजेक्ट के रूप में तो वो उस adapting करता है यह इस प्रक्षेपन के लिए एक लेंस प्रनाली का उप्योग करता है इसमें जो एक लेंस प्रनाली का यूज किया जाता है किसी भी फोटो को दिखाने के लिए नेक्स्ट है आपका प्रिंटर प्रिंटर का उप्योग कागज पर उत्पादन के लिए क्या जाता है मुद्रन उप्करणों को मुद्रन गुर्ण वत्ता और मुद्रन की गती के अनुसार वरगिकरत किया जाता है इसने से छोटी चोटे पिंट पर कुछ प्रिंटर च итоге यह पार्ट मुद्रिट करने के लिए एक रिबन और कागज के को पूराब तर्यग किया जाता है मतलब इसमें से छोटे-छोटे पिंस होते हैं जो की कागज पर कुछ भी प्रेंट करते हैं इस तंतर को लेक्ट्रो मेकेनिकल तंतर के रूप में जाना जाता है किसकी रूप में? इलेक्ट्रो मेकेनिकल तंतर के रूप में यह भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो चरितर प्रिंटर होता है, और करेक्टर प्रिंटर होता है, दूसरा लाइन प्रिंटर होता है, करेक्टर और लाइन प्रिंटर, यह एक समय में केवाल एक चरितर को प्रिंट करता है, सिर्फ एक ही करेक्टर को या एक ही लेटर को यह प मैक्ट्रिस प्रिंटर प्लीज यह याज रखना परो नेक्स्ट है अच्छ थोड़ा से इसके डॉट मैक्ट्रिक्स प्रिंटर के बारे में देख लेते हैं यह है डॉट्स के सईयों जनके रूप में पात्रों को प्रिंट करता है छोटे-छोटे अलग-अलग करके उन्हें प करक्टर को उस पर राइट करते हैं लिखते हैं पिंस और पीपर के बीच में कार्बन होता है इनके बीच में कार्बन होता है पिंस कार्बन पर प्रहार करने पर अनि उस पर कार्बन पर लगता और कार्बन की जो इंक होते हैं वो कागज पर छप जाती है उस पर मुद्रित हो नेक्स देखते लाइन प्रिंटर क्या है क्या है वह कम्प्यूटर प्रिंटर है जो एक बार में टेक्स्ट की एक पूरी लाइन प्रिंट करता है अच्छे जो dot matrix printer था ये क्या था dot के रूप में ये dot के चोटे-चोटे dots होते थे जिससे के किसी भी character को print करता था लेकिन बिलकुल इसके विप्रिज जो light printer होता ये एक बार में एक line को पूरी line को भी print करता यह ज़्यादा तर unit record रूप करन और digital computing की शुरुवाति दूरों से ज प्रिंटर नेक्स्ट आपका लेजर प्रिंटर यह एक ड्रम पर एक छवी बनाने के लिए लेजर बीम का उप्योग करता है इसका लेजर बीम का लेजर पर प्रिकास ड्रम पर विधुत आविश को बदल देता जहां भी वैट टकराता है और उस पर इलेक्ट्रोनिक लाइट्स बढ़ती है जिससे की वो उस पर प्रिंट हो जाता है ड्रम को फिर ट्रोनर के एक जलाश्य के माध्यम से लुड़काय जाता है जो ड्रम के चा लेजर प्रिंटर की गति लगबग 4 से 20 प्रती मिनट यानि एक मिनट में 4 से 20 जो पेजिस है वो भी प्रिंट कर सकते हैं अच्छा आप इसका देख लेते हैं एक एमसी की वे वह देख लेते हैं निमलिख्त में से कौन आउटपुट डिवाइस नहीं है क्या नहीं है प्रि नहीं क्या दे रखा यह अध्यक्स दे रखा तो क्या नहीं हो सकता पेटा अच्छे इससे नेगलेट कर देते हैं क्या नहीं है कीवोड कीवोड कैसी डिवाइस है इन्पुट डिवाइस नेक्स्ट है हमारा प्लोटर प्लोटर देखती क्या है plotter कागज़ पर उच गुणवत्त वाले आरेक का उतपादन करते हैं उसमा मतलब जो भी डिजाइन वगेरा बनाना होता ये कौन बनाते हैं plotter उनकी उतपादन गुणवत्त अच्छी होते हैं उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी होते हैं जोडीनेयर्स वागेरा होते हैं, इनका उप्योग करते हैं, प्लॉटर के उप्योग करते हैं. कई डिजाइन अनुप्योग के लिए जैसे CAT, एक विमान कार और ले आउट का डिजाइन और एक कमारत का वास्तो सिल्फ डिजाइन और अन्य कम्प्यूटर आहे डिजाइन अनुप्योग में प्लॉटर बहुती ज़ादा उप्योगी है। डिजाइन वगेरा छापने के लिए उन चीजों को ये प्लॉटर होते हैं। आपको पत्र भेजने के लिए उसे कागज पर लिखना होता था फिर पोस्ट ओफिस में उसे जाकर डालना होता था। इसके बाद में पोस्ट मैं कुछ दिन बाद उसे सही पते पर पहुझाता था। इसमें बढ़ना रहता था। इसके विप्रीत, इमेल में ना तो टिकट का खर्चा होता है, ना ही इसे पोस्ट ओफिस में समय की बरबादी होते हैं, ना ही इसे खोने का डर होता है, और आप कुछी छण में दुनिया में कहीं भी इमेल भेज सकते हैं, और अगर किसी न आपको इमेल भेजा तो आप कुछ से पार्ट जिनको email header बोला जाता है तो email संदेश की पहली 6 पंक्तियों को email header कहा जाता है यानि जो पहली 6 lines होती है उनको 6 lines होती है उनको हम email header कहते हैं सीर्स लेक भागन में निमलकित फिल्ट्रा मिला इसमें यहीं चीज़े कौन-कौन सी है देखते हैं पस्ट हो गया आपका दिनाग यानि डेट क्या है दिनाग में आती है डेट उसके बाद में सेवा में लग किसी को address करने के लिए इसे यूज किया जाता है सेवा में नेक्स्ट है विशे कि आप किस विशे से संबंदित जो बात हो से email के माध्यम से भेज रहे हैं नेक्स्ट आता सीसी यानि इसे हम बोलते कारवन कॉपी और नेक्स्ट हैं बी सीसी और सबसे लास्ट में आता फ्रॉम यानि की फिल्ड से प्रेशक का पता इंगित करता है यानि जिसने email भेजा प्रॉम का मतलब है कि किस ने हमें इमेल भेजा आया है किसके दवारा भेज गया वहें वहें उसका पता होता उसमें पहलब हम इसके बारे हम फोड़ आं लेते हैं दिनांग यानि डेट इमेल बह 실टकर इन पर दिनांग एंगत करता यानि किस दिन इमेल हमें भेज गया है यह चीज है बताता है हमें यह सेवा में तूल प्राफ्ट करता के पते को इंगित करता है यानी जिसे इमेज बहुत करता है जिसे इमेल भीजा जारहा ठीकिक उसका पता होता है है नेक्स्ट आपका विश्च यानि क्या सब्जेक्ट है किसलिए आपने को भीज चाहिं है और उसके बार में पार्डम गते हैं मिलनाईW bikes और इसीजनी काते हैं एक हम कड़ें मेle जो अलग अलग करके भी नों भीज सकते हैं और नेक्स्ट क्याता है यानि बी सीसी का मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी इसका उप्यूग तब क्या जाता है जब हम प्राप्त करता में से एक या एक सधिक लोगों को यह नहीं जानना चाहते कि संदेश पर किसी और को कॉपी किया गया यानि कि अगर जो सेंडर होता है यह नहीं दिखाना चाहता है कि यह जो मैसीज है यह आपके लावा यानि यह जो इमेल है यह आपके लावा किसी और को भी सेंड किया गया और इससे पहले था यह सीसी यानि सीसी का अर्थ होता है कार्बन कॉपी इसमें जो सेंडर होता है या उससे पता वह इस तरह से कॉपी करता है यानि जो रिसीवर होता है उसको पता चल जाता है कि यह कॉपी मेरे पास में तो आई है बाकी लोगों के पास में यह गई है इस तरह से लेकिन BCC इसके बिल्कुल उलट है नेक्स्ट होता greeting यानि यह तो आपको हो गए header यह six points थे जो कि BCC तक थे यह हो गए header next होता greeting greeting वास्तु एक संदेश का उद्गाटन है यानि उधारन के लिए हाई सर या हाई दोस्तो आदी अगर हम किसी को greeting करते हेलो हाई करके नमस्ते करके तो यह उसका next part हो जाएगा उसके बाद में आता part यानि हमारा क्या टेक्स्ट है पार्ट का मतलब होता करता है यह बताता कि एक्चुली में जो मैसेज है वो क्या है जो इमेल है उसमें क्या मलब कौन सी बाते हैं यह सभी उस चीज़ का प्रतिनिद्द करता है next आता हस्ताक्षर यानि signature यह एक एमेल संदेश का अंतिम भाग क्या है हस्ताक्षर यानि जो signature होता यह बिलकुर उसका last part होता इसमें प्रेशक का नाम पता और संपर्क नंबर शामिल है इसमें क्या है जो sender होता जिसने message भेजा है उसका नाम होता उसका पता और उसका संप वार्स वगेर उसमें होते हैं next ज्ञक क्या है Junk E-mail एम अनुचित वहर है क्या यह इल्लेकलinent चीजह ने कि किसी पर्डीन करने लिए मैसीज होते सो यह वियर्स वगेर होता है रहा है तो यह फिसे गयार कानून होते है और अनुचित होते हैं, जंक इमेल को कभी-कभी स्पैम के रूप में भी संदर्वित किया जाता है, तो यह तो हो गए आपका इमेल और उसके parts, अभी देखते हैं, हम इसका एक mcqs देख लेते हैं, इसके कुछ, सबसे पहले होता, P.O.P. 3 और I.M.A.P. इमेल खाते हैं, क्या है इसका, option A है, हर रोज एक व्यक्ति को एक मेल मिलता, या फिर option B, किसी एक के मेल को पढ़ने या लिखने के लिए सर्वर से जुड़ा होना चाहिए, या फिर option C, केवल एक को मेल भेजने और प्राप्त करने के लिए सर्वर से जुड़ा होना चाहिए, या फिर option D, किस Tc वह, टेलीफोन लाइनों के आवशक्ता नहीं है, तो इसका क्या है? इसका अंसर है, केवल एक को ई-mail भेजने और प्राप्त करने के लिए सर्वर से जूडा होना चाहिए, जब तक आप सर्वर से नहीं जूड़ो गया, आप ई-mail को सेंड नहीं कर सकते, तो इसका आंसर हो गया C, next question है, email के संदर्व में, sorry, email के संबंद में, BCC का मतलब क्या है, अभी बताएब आपको, option A है, blind computer communication, या फिर, BCC, हाँ, ये बता दिया आपको, एक सकीड, option B है, blind carbon copy, या फिर, option C, blind computer communication, या फिर, option C, blind carbon copy, तो इसका सही आंसर क्या होगा, बदाएब, इसका सही आंसर होगा, BCC की full form होती है, blind carbon copy, क्या है, blind carbon copy, full form of the BCC, blind carbon copy, okay, next question देखते है, एक word processing, software के संबंद में, एक मर्ज किये गए, प्रकाशन को, बनाने के लिए, डेटा, स्रोत में, परिवर्तन सील, जानकारी के साथ, एक, प्रकाशन में, इस्थिर, जानकारी के सहींजन के प्रक्रिया को, क्या कहा जाता है, option A है, electronic mail, option B, data sourcing, option C, mail merge, या फिर, option D, spam mail, तो यह क्या है, mail merge, क्या है, mail merge, तो इस तरह से, आप कुछ और भी इसकी, MCQs बनाएए, और उन्हें, solve करने की, कोशिश कीजिए, तो इसका अंसर होगा है, mail merge, तो इसका अंसर होगा है, mail merge, क्या होता E governance, E governance कर्थ है, किसी भी देश के नागरिकों को, सरकारी सूचना है, और सेवा प्रदान करने के लिए, संचार और सूचना प्रद्धोगी का समनवित, प्रियोग करना, यानि ICT के माध्यम से, किसी भी द इसके जो नागरिक है, उनको सरकारी सूचना है, और सेवा प्रदान करना, E governance में E कर्थ होता है, electronic, क्या होता है, E का मतलब होता है, electronic, कहने का मतलब है, कि सभी सरकारी कारियों को, online service के माध्यम से, जनता तक आसानी से, पहुचाना, यानि online service के द्वारा, जो भी कार्या है, या फिर जो भी सुचना है, वो जनता तक पहुचाना, यही क्या कहलाता, E governance, सरकार की आम नागरिकों के लिए उपलब्ध सुईधाओं को, internet के माध्यम से उपलब्ध कराना, यानि सरकार जो भी आम अपने नागरिकों के लिए जो भी सुईधाय दे रही है, उनको internet के माध परदाता साधन, सूचना, प्रवध्योगी के रूप में जाने जाते हैं, किस रूप में जाने जाते हैं? साधन, सूचना, प्रवध्योगी के रूप में जाने जाते हैं, सूचना, प्रवध्योगी के प्रियोग से सरकार को जनता एवं अन्या अभिकर्णों को सूचनाओ के प्रसार हेत्तु प्रक्रिया को दक्ष तो एवं पारदर्शी बनाने तथा प्रसासनिक गतिविद्यों के निस्पाधन में सुईधा रहती है जो सरकार होती है वो के माध्यम से जब अपनी जो भी नीतिया हैं उनको जनता तक पहुचा देती है तो उनके जो पारदर्शी बनाने में उन्हें अच्छी क्वाल्टी देने में काफी मदद मिलती है सरकार वो इसके अंतरगत सास के शेवाई और सूचनाय उपलब्द होती है इससे क्या होता जो सूचना विज्यान के छेतर में विक्सित हुई युक्तियों का प्रिशासन में प्रियोकरना ही इगवन्नेंस है क्या है अगर इसे हम थोड़ा सा संकीन अर्थ में देखे तो क्या है electronic computer और सूचना विज्ञान के छेतर में विक्सित हुई जो भी युक्तिया हैं जो भी माध्यम है उनका प्रसासन में प्रियोकरना ही इगवननेंस है टीक है ICT का सरकार में प्रियोकरना ही इगवननेंस है जबकि इसके विप्रीत विस्तरत दस्टिकॉर्ण में इसका शंकिरण अर्थ में और विस्तरत मर्थ में क्या है इसका किसी भी कोई भी संगठन है संवाज है या तंतर है उसके विविनफ़क्षों को नियंत्रीत करना उनको विक्सित करना और उनको publishit और समनवित करना ही क्या कहलाता है E governance कहलाता है या E शाषन कहलाता है यह E नागरिक व्यवस्था का व्यापक प्रसार है इससे क्या होता है जो सरकारों नागरिक व्यापस में जुड़ जाते हैं हो पाते हैं तो यह क्या होगे ई-governance व्यवस्था का व्यापक प्रसार होता आता है प्रसाशन में सूचन प्रवध्योगी का समन्वित प्रयोग करना ही ई-governance का प्रया है यानि हम जब प्रसाशन में यानि में हम जब भी सूचन ICT का यूज करते तो वही क्या हो जाएगा E-Governance ICT का यूज करना ही क्या हो जाएगा E-Governance लोग प्रसाशन में इस प्रकार का प्रियोग सवपर्थम सन 1960 में अमेरिकी रक्षा विभाग द्वारा कुछ कम्प्यूटरों को लोकल एर्या नैट्वरक से जोड कर किया गया था सबसे पहले इसका यूज कब किया गया था लोग प्रसाशन में इसका सबसे पहले प्रियोग क्या गया था पब्लिक एड्मिनिस्टेशन में 1960 में किनके दुआरा अमेरिका रक्षा विभाग दुआरा तो इन्होंने क्या किया था कुछ कंप्यूटरों को यानि लैन के साथ में जोड दिया था लोकल एरिया नेटवक के यही जो परियोजना यह बाद में विस्तारित होकर बड़ी होकर यही डबलु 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 यानि वर्ल्ड वाइड वेब बन जाती हैं अमेरिका में दिसंबर 2002 में कब दिसंबर 2002 में पारित इशाशन अधिनियम 2002 के माध्यम से सूचन प्रध्योग की एवं जनता से लो इसी के अंतरगत आता है सूचन प्रध्योग की अधिनियम 2000 यह क्या है इसके बारे में जानते हैं वर्स 1990 के दसक में कब वर्स 1990 के दसक के उत्रार्ध से रास्ट्य एवं राज्य सरकारे उत्साहपूर्वक सूचन और संचार प्रध्योग की प्रणाली को अपनाती चली आ रही यानि 1910 के बाद से ही जो सरकारे हैं और विभिन देश इन चीजों को पनाते आ रहे हैं किसको आई सीटी को अपने गवर्नेंस में यूज करते आ रहे हैं जिसमें खास तोरपा इंटरनेट सहीत वैब आधारित तकनिकी भी है इंटरनेट के साथ साथ में क्या है वैब आधारित जो भी टेकनोलोजी वह भी इसमें यूज होती है भारत सरकार के प्रमुक्त विकास इस्तंभों में सुचना प्रवध्धोगी की अधिनेव 2000 कौन सा है सुचना प्रवध्धोगी की अधिनेव 2000 जिसके द्वारा इलेक्ट्रोनिक समवाद की वैदता प्रदान की गई है, टाकि जो जनता है वो इलेक्ट्रónिक यानि समवाद कर सके और इलेक्ट्रोनिक तरीके से शुचना के आधान प्रदान के लिए कारय प्रृधाओं का नियमन किया गया, और सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 इसके द्वारा जन संस्थानों की सूचना की मांग करने वाले नागरिकों को जानकारी देने के लिए तरदाई ठेराया गया यह सभी इसमें क्या है सामिल है कि सभी को सूचना के अधिकार के तहट जानकारी देना अनिवार्य है यानि किसी को भी बिना जानकारी के जो हम नहीं रख सकते किसी भी बारे में हमें जानकारी होना यह हमारा सुतंतरता है है यही हमारी स्वतंत्रता है हमारा अधिकार है नेक्सट is electronic सेवा प्रदायन विदेःक 2011 इसके अंत्रगत क्या होता है e-governance की धिसा में मजबूत पहल करते हुए सरकार न किसके रुमें e-governance की दिशा में ज़्यादा से जादा चीजों को e-governance से जोडने के लिए सरकार ने 27 दिसंबर 2011 को लोग सभा में electronic सेवा प्रदायन विद्धेग 2011 पेस किया कब किया था सरकार ने 27 दिसंबर 2011 को ये question बन सकता और कहां पर कौन से सदन में क्या गया थे लोग सभा में तो इसने उनके लिए आसा बढ़ाई जो लंबे समय से सासन विवस्थाओं को तकनी की सकती से उन्नत करने और ऐसे तंतर की मांग कर रहे थे जिससे लोग सेवाओं का प्रदायन हो सके यह उनके लिए काफी अच्छी खबर हो गई थी कि जो चाहते थे कि जो सरकार है वो प्रदान करने की ववस्था विदहिक में की गई कि जो भी नागरिक है वो अपने घर से ही प्रितेक सरकारी जो सुविधाय हैं उनका लाब उठा सके वो किसी भी अधिकारी के ऑफिस के चक्कर काटने से अच्छा वो अपने घर पर ही ओनलाइन माध्यम से सुविधाओं का अलाब प्राप्ठ कर सके कि केंद्र एवं राज्यसरकारों को विभागों की सेवाओं की ऐसी सूची जारी करनी होगी जिनहेंاع इलक्टानिक रूप से 180 month के भीतर उप्लब्द कराया जाएगा तो इसमें क्या था इसमें जो केंद्र सरकारों राज्यसरकारों उनके विभी जो उसे उपलब्द कराया जाएगा और पांच वर्स के भीतर सेवाओं को सुरू कर दिया जाएगा इसकंतरगत क्या था कि जो पांच वर्स के बाद ही सेवाओं को स्टार्ट कर दिया जाएगा क्योंकि ऐसी सेवाओं के प्रदायन का समय सीमा निश्चित होती है कि एक निश्चित समय सीमा होते जिसके तहती ये सुईधाय दी जा सकती है जिम्मेदार अधिकारियों पर 20,000 तक का जुर्माना आरोपित किया जा सकेगा कि जो भी अधिकारे इन सेवाओं को देने से मना करता है कोई भी सूचना इनफर्मिशन देने से मना करता है उसके विरुद 20,000 रुपे तक का जुर्माना इसमें तै किया गया था अब यह हम देखते हैं इगवर्नेंस की स्रेणिया कौन कौन सी है भारत एयाम विशू के कई देशों में इगवर्नेंस कई रूप में परिवर्तित है इगवर्नेंस की परियोजनाओं को सेवा प्रदान करने की द्रस्टी से निमलिखित स्रेणिया में विभाजित किया गया जो इगवर्नेंस उसकी परियोजनाओं को अलग-अलग तरीके से विभाजित क्या गया क्या कहें देखते हैं G2G इसका क्या Government to Government G2G का मतलब होता ये आपके जो एक्जाम के Point of View से बहुत जाद इंपोर्टेंट है G2G तो इसका मतलब Government to Government सरकार से सरकार तक जब सरकार के किसी विभाग का दूसरे किसी विभाग से E-Governance के माध्यम से संपर्क होता फिर से देखिए जब सरकार का मतलब जो कोई भी एक विभाग है उसका किसी दूसरे विभाग से यानि जो माना विकासन साधन मंत्राल है इसका अगर वित्त मंत्राल से मंत्राल से इसका संपर्क होता है E-Governance के माध्यम से तो यह G2G यानि Government to Government स्रेणी में ही आता है कोई भी दो विभाग चाहे वो किरसी मंत्राल हो या फिर खाद्यान मंत्राल है इनका जब आपस में कोई भी कनेक्शन होता किसके माध्यम से E-Governance के माध्यम से तो इसे ही हम Government to Government कहते हैं जैसे कि खाद एवं नागरिक आपूर्ती मंत्राल है खाद्यानों संबंद्य आवश्च्रक्ताओं कि सूचना किरसी मंत्राल को भेज़े या वित्त मंत्राल है मंत्रालों को वित्या सूचना उपलब्द कराए चाहे वो खाद मंत्राल है और नागरिक आपूर्ती मंत्राला ये अन्य मंत्रालों को जो अपनी सूचना है और जो ब्यार है उनके बारे में अवगत कराए या फिर जैसे कि किरसी मंत्राल है ओपने जो data है अपनी जो सूचना है वो वित मंत्राल लेको या अनी किसी मंत्राल लेको सूचित करे तो यही किस के माध्यम से ए-governance के माध्यम से तो यही क्या कहलाएगा government to government यानि g to g g to g g to g government to government मतलब government का काम जो government के अंदर गलती हो रहा तक इसका क्या मतलब है सरकार एवं नागरिकों के बीच पारस पर इक व्यभार गवर्मेंट टू सिटीजन स्रेणी में आता है तो जो सरकार का नागरिकों से जो भी व्यभार है किसके माध्यम से इगवनेंस के माध्यम से सरकार का जो भी अपने नागरिकों से व्यभार है व बिजली का बिल हो गया, पानी से संबंदी जो भी शिकायते हैं, बिजली से संबंदी जो भी शिकायते हैं, जब वो E-Governance के माध्यम से सरकार को उन बारे में सूचित करेंगे, तो यही क्या कहलाएगा, जी टू सी, यानि Government to Citizen, क्या है Government to Citizen, ओके नेक्स्ट क्या है, G2B, इसके अंतरगत क्या है, सरकार से वेपसाय तक, यानि Government to Business, गौर्मेंट से लेके बिजनिस तक, तो इसमें क्या होता, Government to Business रेनिक अंतरगत, सरकार वेपार जगत से संपर कर लेंदेन करती है, सरकार क्या करती है, वेपार यानि जो बिजनिसमेन होते हैं, उनसे E-Governance के माध्यम से संपर करती हैं, और उनसे लेंदेन करती है, जैसे कि आनलाइन ट्रेडिंग होती है, यानि आनलाइन जो वेपार होता है, और सीमा एवं उत्पाद सुल्क, जो भी उनको उपर टेक्स वगरा लगा जाता है, इस बारे में अब जैसे GST वगरा हो गया है, तो इस बारे में ही, जो भी वो पे करते हैं, या कोई भी सूचना वो सर गौर्मेंट टू इंपलोई, इसमें क्या होता है, गौर्मेंट टू अपलाई, इंपलोई सरी, इसमें क्या होता है, सरकार से करमचारी तक, कि इसमें सरकार अपने करमचारी हो, यानि जो भी करमचारी है, उनसे किस तरह से संप्रेशन करते हैं, किस तरह से बातचीत करते ह और अपनी कौन कौन सी सुविधाय एंप्लोई इसको दे रही है इसे ही हम क्या कहेंगे सरकार से करमचारी तक यानि गौर्मेंट टू एंप्लोई तो उनका जो आपस का कम्यूनिकेशन है उनका जो आपस के जो भी बातचीत है उनके जो एक दूसरे को सूचना प्रदान कर र तो इसको हम कहेंगे गौर्मेंट को एमप्लोई यानि जी टू ए क्या हो जाया G2E अग्यूस से टर। सी क्या सी टु सी इसमें नाघ्रिक से नाघ्रिक तक सिटीजन को सितिजन तो तो citizen to citizen स्रेणी में नागरिकों से पारसपरिक संपर्ख होता, इसमें क्या होता, जो भी नागरिक होते हैं, देश के जो भी नागरिक होते हैं, उनका आपस में कैसा connection है, किसके माध्यम से, इक governance के माध्यम से, यानि ICT के माध्यम से, उनका कैसा एक दूसरे सा connection है, यही क्या हो इन उप्रोक्त स्रोणियां का विकास कर पुर्शाशन का उपसर्ग यानि इलेक्ट्रोनिक माध्यम से इन सभी का जो यूज होगा वो किस प्रकार से इलेक्ट्रोनिक माध्यम से इनका आपस में कम्यूनिकेशन होगा आपस में इनकी बातचीत होगी और यहाँ पर e का मतलब होता electronic, क्या है e का मतलब electronic, तो इसमें कौन-कौन से है, जैसे एक तो होगे दक्षता, कि लोग या सरकार अपना काम कितने अच्छे दक्षता से निपुनता के साथ में कर रही है next है, ससक्तिकरण, कि जो सरकार अपने नागरिकों को कितना ससक्तिकरण करने के लिए उन्हें ससक्त बनाने के लिए क्या कार्य कर रही है और कितनी कमी रह गए इस सब के बारे में उन्हें पता होना चाहिए और सरकार भी से अवेर रहती है next है, प्रभावशीलता कि जो सरकार की नीतिया है उनसे जनता कितनी फेक्टिव हो रही है उनसे जनता पर क्या प्रुभाव पढ़ रहा है या फिर जो जनता की प्रॉब्लम से उनसे सरकार कितनी फेक्टिव हो रही है जो सरकार पर उनका क्या प्रुभाव पढ़ रहा है यही सब ही क्या है प्रुभावसीलता और इन सब के बारे में कैसे पता चलेगा इगवननेंस के माद्धियम से ICT के माद्धियम से की इसके माद्धियम से आर्थिक जो हमारा अर्थसंबंदिय Lehr और समाझ विकास सामाजिक व्युकास को किस कितना हो पा रहा है यह सुनिशित करने के लिए इन चीजों का यूज किया जाता है और इससे क्या होता है सरकार के अंदर दक्षता आती है जो नागरिक उनके अंदर ससक्तिकरण की भावन आती है और जो प्रुभासिलता वो बढ़ती है आर्थिक पर समजिक व्युकास विभडता है और नेक्स्ट क्या होता समवर्धित सेवां जैसे तत्वों को ठीक है जो सेवा है उनके बारे में नागरिकों को पता रहता है इन सबी को यह प्रियास करता है आभि देखते हम इगवनेंस की विश्ष्षता क्या-क्या है कि इसमें प्रशासनिक नेतरत्व है यानि प्रशासनिक लीडरशीप है और जो प्रध्योगी की यानि टेक्नॉलोजी का एक ही करण वो दोनों एक ही हो जाते हैं उसी एक दूसरे कमाध्य हम से वो कारे करते हैं सरकारी विभागों या अभीकरणों से संबंधित सुचनाएं एवं सेवाए इंट्राइनेट या इंटरनेट पर उपलब्ध होना इससे क्या होता जो सरकार पर अभिकराना उनकी सभी सूचनाएं और सेवाई कहां पर इंट्रनेट या इंट्रनेट हो जाती है आधूनिक तक्नैक को प्रषासनिक कारियों में प्रियोग करना कि जो भी इनका जो है एडमिनिस्टेशन में किस प्रकार से यूज किया जाए यही इगवनेर्स का व्यभारी के स्वरूप है इस शाषन के कारण नौकरसाही का आकार छोटा होता है इसके कारण क्या होता कि जादतर जो वर्क है वो लोग अपने घर से ही कर लेते हैं ठीक है तो उन्हें जो बार-बार किसी भी ऑफिस का नौकरसाहों का जो चक्कर काटना नहीं पड़ता अधिकारियों के जो ऑफिस का चक्कर नहीं काटना पड़ता और कामकाज में पारदर्शिता और विश्वस्नियता आ जाती है उससे क्योंकि उन्हें कोई पैसा वगेरा घुस वगेरा फिर देनी नहीं पड़ती और उनके समय की भी बचत होती है तो यह इसकी विशेस्ता है यही इस विशेस्था से अनावश्यक कागजी कारवाय में कमी आती है यहां से सिगनीचर करायी यहांपे करायी थो इस अभी में कमी आती नहीं पार जाने कोच कर की गई डेरी जो पर रोक लगती है कई बार क्या होते हैं कुछ अधिकारी, कुछ अलग भूस अगेरा या फिर रिश्वत के वजह से उनके कारियों में देरी करते हैं तो इस चीजों में भी कमी आती है, E-Governance द्वारा टेली कॉन्फरेंसिंग संभव हुई है E-Governance के माध्यम से क्या हुआ है, जो टेली कॉन्फरेंसिंग है, वो संभव हुई है अब मिंटों में अधिकारी एक दूसरे से या काम से संबंधित व्यक्ति से संपर्क स्थापित कर काम के संबंध में उचित निर्ने ले सकते हैं इसके माध्यम से क्या है, कुछी समय में जिसको कोई भी वर्क दिया गया है, अधिकारी, बड़े अधिकारी, अपने निम्न अधिकारियों से उसके बारे में सूचना मांग सकते हैं इस सुविधा से प्रशाशन में दक्षता आई है इसमें एक ही कारे के पुन्रावरति नहीं होती, यानि एक कारे ऐसा नहीं ही, बार-बार वही करना पड़े और निर्धारित इलेक्ट्रोनिक कारे करोमों के रूप में प्रोग्राम विक्सित कर दिया जाता है कि इस काम के लिए यह वाला पोर्टल है इस काम के लिए आप इसका यूज करोगे तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही चीज के लिए विभिन कामों के लिए एक ही पोर्टल का यूज किया जाएगा अलग-अलग चीजे होते हैं अलग-अलग पोर्टल होते हैं उनका यूज करके आपका इ-governance लोग प्रसाशन में स्वयचालन की अवधारना तथा प्रियासों की परिश्क्रत एवं विस्तरत सवरूप है यानि जो इ-governance लोग प्रसाशन में स्वयचालन की अवधारना तथा प्रियासों का बहुत बड़ा रूप है इसी के माध्याम से जो लोग प्रसाश वो विस्तरत हो गया है, बदल भी गया काफी, अब देखते हैं हम E-Governance के क्या क्या लाब है, E-Governance नागरिको एवं व्यवसाय के लिए सुगम एवं कम खर्चिला, इसके माध्यम से क्या होता, जो नागरिक हैं और व्यवसाय हैं, उनको कम खर्चा करना पड़ता, उनके लिए यह बहुत जादा कम खर्चिला होता, कोई भी सूचना हम चंद मिंटों में अपने फॉन से लेप्टॉप के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं, कि सरकार की कौन-कौन सी नीतिया हैं, या फिर हमें कहां-कहां पर टेक्स वगएरा देना पड़ेगा, कहां-कहां पर हमें जो व्यवसाय हैं, उनके बारे में क्या-क्या सूचना मिल सकती हैं, तो इन सभी की जो आराम से आप घर बेठे सूचनाए प्राप्त कर सकते तो इससे क्या हो जाता है यह काफी कम क функPhone कर्प्राप्त हो जाते हैं यानि हम बिना मिष्डशा गवाई ने सूचसर्थ क्या हैं क्या क्या नए-नएड स्कीम आई है गॉर्मेंट की और अभी वो कितना का रही है कितना अमल्भ कितनी प्रॉसेज में है नेक्स्ट आपका इशाषन के लाभू में शामिल है एक क्या हो जाता है इक सबसे बड़ी चीज है इसमें पारदर्शीता आजाते जो भी शाष करेंगे हम वो अच्छे से करेंगे और नेक्स्ट कया जवाब देही औजंता कर उसे जनता के प्रति जवाब देए होना पड़ेगा जनता को जवाब देना पड़ेगा तो यह इसके प्रमुक्लाब है अब देखते हैं इगोवनेंस से कौन-कौन सी सुईधाय मिलती हैं सबसे पहले क्या होता सरकारी भागों की संगठनात्मक कार्यात्मक एवं प्रक्रियात्मक सूचना है इसके माध्याम से जो भी सरकारी भाग है उनकी संगठनात्मक और कौन-कौन सी कार्यात्मक और प्रक्र चलता है वेफसायों को पता चलता है बिजनिसमेंस को पता चलता है नेक्स्ट है विकास परक एवं सामाजिक कल्यान से संबंदित योजनाओं का विवरण पता चलता कि कौन-कौन से विकास से संबंदित से उगे तो इग वन्नेंस के माध्यम से पता चल सकता है कि कौन-कौन सी सरकार की विकासपर की योजनाए हैं समाज कल्यान से समधिन कौन सी योजनाए हैं नेक्स्ट है आदेश पत्रों की उपलबता एवं भरे हुए पत्रों की स्वाय करता यानि जो भी आप अपने घर से ही कोई भी एप्लिकेशन ये लेटस वगेरा घर से ही टाइप करके वो इमेल के थुरू सेंड कर सकते हो और वो भी क्या हो जाएंगे वो माननेया ऐसा नहीं कि उन्हें माना नहीं जाएगा सिपका जो कागज पैंसिल है उन्हीं को माना जाएगा ऐसा नहीं कागज तो इसके लावा भी जो इमेल है ये भी मानने होते हैं आसान पंजी करन सुईधा इसके माध्यम से क्या हो जा जब आपको कहीं पर पंजी करन कराना होता है तो आपक registration करा सकते हैं पंजी करा सकते हैं नेक्स्ट क्या है दस्तावेजों की प्रतिलिप्या इसके माद्यम से जो भी documents है उनकी copy मिल जाएगी जिससे की जो सरकार में पारदर्शीता रहेगी जनता में पारदर्शीता सरकार के परती रहेगी नेक्स्ट क्या है अपरादिय ब्रस्ट प्रिशासनिक अधिकारियों तता करदाता उसे संबंदित विवर्ण की जो भी अपरादी है जो भी ब्रस्ट अधिकारी है और जो भी टेक्स वगरा नहीं देते इन सभी के बारे में सरकार को इन सभी के बारे में सरकार तथा निस्तारण कि जो भी शिकायते होगी कंप्लेंट्स होंगी उनको एक तो पंजी कर लिया जाएगा ठीक है और उनका किस प्रकार से निस्तारण किया जाएगा उनका किस प्रकार से समाधान किया जाएगा ये सभी इसके माध्यम से आसानी से की जा सकते हैं आप घर बैटे ही किसी भी चीज की जो कंप्लेंड कर सकते हो और उसका समाधान पास सकते हो नेक्स्ट है प्रबोधन नियंतरन तथा मुल्यांकन की नियमित एवं निर्धारित प्रिक्रियाए तो किस प्रकार से प्रबोधन होगा नियंतरन होगा किसी भी चीज़ पर और उनका कितना इफेक्ट पढ़ेगा समाज पर ये सबी आप अपने घरवेटे देख सकते हो अब देखते हैं इगवर्नेंस की कौन-कौन सी समस्या अभी हमने लाभो के बारे में देखा अब इसकी स में गानी इसमें क्या है अलगी बहुत जाद सरकार से जुड़ जाएंगे तो उनकी जो निज़ता आगी प्राइवेसी वह खत्रे में पढ़ जाएगी लोगों की किया प्राइवेसी प्राइवेसी को खत्रा होगा तो लोगों की प्राइवेसी को खत्रा होगा नेक्स्ट है लोगों की जो निज्टा उसमें उनको खत्रा होगा वो भंग हो सकती है सरकारों से किसी भी टॉपिक के उपर कोई भी सूचना मांग सकती है नेक्स्ट क्या है लागत इसमें क्या होता है कि जब बहुत सारी चीज़े एक ही प्लेटफर्म पर उपलब्द करानी होती है, सरकार को एक ही प्लेटफर्म पर उपलब्द करानी होती है, तो इससे क्या होता है, अत्तधिक धन क्या होता है, धन का ज्यादा खर्चा होता है, नेक्स्ट क्या है, सभी की के पहुच में ना होना इए गवर्नेंस से तात प्रया लगा जाता है कि सरकार की सूचना एवं सेवाओं तक सभी नागरिकों की पहुच हो सकती है और यह एक लोक तंद्र के लिए अच्छा लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि कि सभी नाजरिक सोट हैं सूचना एवं सिवाओं को प्राप्त करने की स्थितrí में कई बाए क्या होता जो गमों के गरमी नेरिया के लोग ंहें ज्यादा इन बारे में नॉलेज नहीं होती डिजीटल इंडिया के बारे में उन्हें ज्यादा नाउलिज नहीं होती इगवर्नेंस के बारे उन्हें ज्यादा पता नहीं है तो क्या है तो वो लोग सरकार के कारियों से नहीं जुड़ सकते सरकार में अपनी सहभागिता नहीं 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 भा सकते तो इसलिए यह सभी के पहुच में नहीं होता है नेक्स्ट क्या है तकनीकी उपकरणों की मुश्किल प्राप्ति कि जो भी इगावनेंस में जो भी उपकरण लगते हैं जैसे चाहे वो कंप्यूटर हो संजाल, CCTV, ट्रैकिंग तंत्र, TV, रेडियो और जो उपकरण है इनका प्रियोग होता है विकासिल देशों में इस प्रका इतना जादा कंप्यूटर और ये कैमरा वगएरा इन पर इतना जादा कहां से विया करें सरकार तो ये बड़ी समस्या है सरकार के लिए नेक्स्ट है तकनीकी उपकरणों का रख रखाओ कि भारत में सबसे बड़ी समस्या है इन तकनीकी जो भी ये तकनीकी कंप्यूटर हो इसका मतलब है online सरकार कितना पारदर्शी होगा यह पूरी तरह से सरकार के उपर निर्भर करता यानि सरकार जो कितनी जानकारी लोगों को देगी क्या क्या चीजों के बारे में लोगों को अवगत कराएगी नागरिकों को क्या क्या सुविधाय देगी तो कितनी information देना चाहत सरकार के उपर depend करता क्योंकि इसे सरकार नियंत्रीत करते यह पुरी तरह से सरकार के नियंत्रण में होता नागरिकों को इस पर कोई सितंबर 2001 को वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पा आतंकवादी हमले के बाद अमेरिका ने अपनी सरकारी वेबसाइट से रास्टे सुरक्षा के नाम पर अधिकतर सूचना हटा दी थी तो जब यह हमला हुआ था तो अमेरिकी सरकार ने क्या किया था बहुत सारी सुचनाओं को रास्टे सुरक्षा के नाम से रास्टे सुरक्षा को खतरा इस नाम से बहुत सारी सुचनाओं को हटा दिया था तो इस से भी जो सरकार की जबाब दे हिये उस पर भी बहुत जादा गलत प्रुभाव पड़ा Next कि इगवर्नेंस नीती निर्माण एवं सार्वजनिक तंत्र सरकार द्वारा नीती निर्माण नागरिक सहभागिता एवं लोगकारे काफी समय से जटिल प्रक्रिया है क्या होता जो सरकार की नीती निर्माण प्रक्रिया होती है नागरिकों की सहभागिता होती है किसी विशा वह संभव नहीं होता तो कुछ लोग सभीद लोग जब इसमें अपनी सहभागिता निभाएंगे तो यह बड़ी डिफिकल्ट चीजें हो जाएंगे बड़ी खराब हो जाएंगी चीजें तो काफी सोच समझ कर की जानी चाहिए नेक्स्ट है सिक्षा का इस्तर केवल हस्ताक्षर कर साक्षर कहलने वालों के लिए ई-गर्नेंस एक जटिल प्रेंणा लिये हैं सिर्फ जिंको बहुत सिग्नेचरी करना आगया है उनको हम साक्षर नहीं कह सकते हैं यह उनके लिए बड़ी मुस्किल चीज है क्योंकि कुछ भी करना यही कुछ भी करना उनके जो और से उनको निर्दोषय को मानना यही बड़ा मुश्किल होता उन लोगों के लिए तो इसके लिए सिक्षित होना लोगों को बड़ा आवश्यक है लेकिन भारत जैसे देश में अभी भी बहुत बड़ी जो जन संक्या वो ऐसा क् अच्छी तरह से अभी हमारे यहां पर वर्क नहीं कर पाई है लेकिन फिर भी हम कह सकते कि इगवर्नेंस आने से सरकार में बहुत ज़्यादा पारदर्शित आ गई है लोगों की सहभागीत बढ़ गई है और जो सरकार की जवाब देही और जो उत्तरदायत्व है वो परियावरन क्या है परियावरन का मतलब एक सब्द से है और इसका मतलब होता है चारो ओर से घेरना और उस घेरे की बितर सभी तरह के जैविक और आजैविक तत्वों को सामिल किया जाता है चुकि कोसे में पहले तक देखे तो परियावरन का मतलब सिर्फ परिवेश से दिया जाता था और इसमें बताया जाता था कि इसका मतलब है हमारे आसपास की भौतिक दुनिया का वर्णन करने के लिए जो भी चीजे इसमें सामिल किया जाता था जैसे कि मित्ती, चटाने, पानी और हवाएं इन सभी को सामिल किया था लेकन परियावरन संरक्छन अधिनियम 1986 के इनुसर उसमें क्या बताया गया है कि सभी सारीडीक और जैविक और उनके साथ जो भी बातचीत होते रहती हैं इन सभी को परिया वरन के अंदर परिभासित किया जा सकता है जैसे कि जल, वायू, भूमी इन सब का कुल योग और इसके बाद इनके बीच जो भी आपसी रिलेशन है जो भी आपसी संबंध होते हैं वो रिलेशन का मानव के साथ और अन्य जीवित, जीव और सामंगरी के साथ क्या-क्या संबंध हैं इन सभी को हम परियावरन के अंदर देखते हैं बोरिंग के अनुसार देखे तो किसी व्यक्ति के व्यातावरन में कुल उतेजना का योग होता है और वह अपनी गर्वादान से मिर्वतियू तक प्राप्त करता है यानि कि इनकी माने तो जब कोई व्यक्ति गर्वधान जल्म से लेकर मिर्थियू तक उसके साथ जो भी घटनाए घटती हैं और जिन जिन चीजों से उनका संबंध रहता है उन सभी को परियावरन के साथ जोर कर देखते हैं या उप्रोग परिभासा से निसकर्स निकाला जा सकता है कि परियावरन में विभिन परकार के चेहरे सामिल होते हैं जैसे कि सारिरिक, बौधिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, सामाजिक, नैतिक और भावनातमक ये सारी चीज़े आपस में एक दूसरे के साथ परियावरन जो कि सभी बाहरी सकतियों, प्रभावों और इस्तितियों का खुल योग हैं जो जीवन, प्रकृति, व्यभार और जीवे जीवों की वृधि और विकास में परिपक्वता को जड़दर साता है इसका मतलब है इनके जो प्रभाव हैं जो बाहरी सकतियां हमारे पर काम कर रही हैं तो उन से जीवन, प्रकृति, हमारा आपसी वेवार कैसा है और उन सब से परिपक्वता, मैच्योरिटी जो मिलती है उन सब को इन्वेरेमेंट के अंदर परियावरन के अंदर परिभासित किया जा सकता है डगलस और हॉलेंड, डगलस और हॉलेंड के अनुसार कहा गया है कि परियावरन सब का उप्योग समुच में, समुच मतलब सभी को इकठा करके, सभी बाहरी सकतियों, प्रभावों और इस्थितियों का वर्णन करने के लिए किया जाता है मतलब कि परियावरन को अगर दर्म परिभासित करें तो उसके अंदर उससे जूरी हुई सारी बाहरी सकतियां, उन सकतियों का हमारे जीवन पर प्रभाव और इस्थितियां किसी स्थिति में कौन से सकति ने अपना कौन सा प्रभाव छोरा है इन सभी को सम्मलित रूप से सामिल किया जाता है जो कि जीवन, प्रकृति, व्यभार और जीवित जीवों के दिकास और परिपकवता को भी प्रभावित करते हैं अब है परियावरन के तत्व, इसमें कौन कौन से तत्वों को सामिल किया जाता है परियावरन का गठन भौतिक, जैविक और सांस्कृतिक तीन तत्वों की अंतर क्रियात्मक प्रनालियों के द्वारा किया जाता है मतलब परियावरन को अगर देखे तो इसमें किस तरह के इलेमेंट को हम सामिल कर सकते हैं मिलनी क्या है? तीन तरह के element को सामिल कर सकते हैं. एक भोतिक, फिर जैविक और सांस्कृितिक. तीन तरह के चीजों को सामिल किया जा सकते हैं. जो विभीन तरीकों से संबंधित हैं, ये तिनोही तरीके एक दूसरे से correlation रखती हैं. व्यक्तिगत रूप से और सामोहिक रूप से इन तत्वों को निम्ने नुसार समझा जा सकता है जैसे कि पहला है भौतिक तत्व भौतिक तत्व क्या है भौतिक तत्व में हम देखने को मिलते हैं अंत्रिक्ष, लैंड फॉर्म्स, जलनिकाई, जलवायू, मिट्टी, चट्टान, खनीज और आदी इन सभी चीजों को भौतिक तत्व के रूप में रखा गया है ये मानव आवास के चर चरित्र और उसके आवास सिमाओं का निर्धारन भी करते है भौतिक, चुकि इस सब्द से ही पता चला है कि भौतिक वादी चीजें जिनकों कि हम सामने में देख सकते हैं और जिनका उप्योग कर सकते हैं उन सारी चीजों को भौतिक तत्व के अंतरगत रखा गया है दूसरा है जैविक तत्व, जैविक तत्व बहुत ही महतपुर्ण है, जैविक का मतलब क्या है, जैविक तत्व जैसे कि पौधा, जानवर, सुक्षमजीव, पुरुस जीव मंडल का निरमान करते हैं, इस जैविक तत्व के अंदर रहते हैं, पौधे, जीव, जानवर, सुक दूसरी तरफ पौधे, पौधों को कर देखे तो पौधे एक और्टोटोफ या निर्माता के रूप में इसे देख सकते हैं, यह और्टोटोफ एक ऐसे जीव होते हैं, जो कि अपने आसपस जो भी चोटे से चोटे साधारन साधारन मैटेरियल्स पदार्थ रहते हैं, उन में बहुत ही ज्यादा जटिल रहता है, और वह आम तोर पर यह सब कैसे होता है, यह और्टोटोफ का में रूप से कारी होता है, प्रकास या कार्वनिक रसाइनिक पट्टी क्रियाओं से उर्जया को उप्योग करने के बाद, यानि कि इन्हें एनर्जी कहां से मिलती है, ज जैसे कि अगर देख ले तो भूमी पर जो पौधे होते हैं या फिर पानी में जो सैवाल होते हैं, अल्गीज, उन सब पर, दूसरी तरफ देखे तो जानवर, जानवर क्या है, जानवर एक हैट्रोटोफ है, एक हैट्रोटोफ एक ऐसा जीव होता है, जो कि अपने भोजन क उत्पादन खुद नहीं कर सकता है, बलकि ये जैविक कारवन के अनिस रोतों से पोशन का सेवन करता है, इसका मतलब ये हो गया कि पौधी जो है, मुखी रूप से अपने एनर्जी का सोर्स के लिए और्टोफ पर निभर रखते हैं, खात सिंख्रा में हैट्रोटोफ को प सांस्क्रितिक तत्व, सांस्क्रितिक तत्व के अंदर क्या क्या रखा जा सकता है, इसके अंतर होता है आर्थिक, हमारा आर्थिक परिवेस कैसा है, समाजिक और राजनितिक तत्व का अनिवारी रूप से माडव निर्मित विसेस्ता है, जो कि सांस्क्रितिक मिल का पत्थर मानते हैं मतलब कि वो सारी चीज़े जो हमारे समाज में रहती है जो हम से जूरी हुई है और जिनसे के हमारी संस्कृति बनती है उन सभी तत्वों को संस्कृतिक तत्व के अंदर रखा गया है अब है परियावरन का दाइरा परियावरन को हम लोग कहां से कहां तक ले सकते है परियावरन में चुकि यहां चार गलत है यहां तीन होगा परियावरन में तीन खंड सामिल होते हैं यानि कि परियावरन को तीन जगासे बार्ट दिया जा सकता है पहला है वायू मंडल, स्थल मंडल और जल मंडल सबसे पहले वायू मंडल वायो मंडल गैसों की सुरच्छात्मक कंबल का अर्थ है प्रिथवी के आसपास सबसे पहले तो इसके उत्पत्ति के बारे में जानते हैं वायो मंडल की उत्पत्ति कैसे हुई इसके उत्पत्ति हुई है ग्रीक सब्द एटमोस से और इसका मतलब होता है वास्प जहां की दूसरी तरफ इसफेर का मतलब होता है गोला इस तरह से देखे तो वायो मंडल एक प्रत है या फिर ग्रह है या फिर अन्य भौतिक सरीर के आसपास गैसो को एक सरसेट है एक सेट है पातवरन को भी वायो मंडल को भी हम लोग पांच इस तरों में बाढ़ सकते हैं टौपोस्फेर इस्ट्वेटोस्फेर मेजोस्फेर थर्मोस्फेर और एक्सफेर वायो मंडल के बारे में कहा जाता है कि यह प्रिथवी पर जीवन का निर्वाह करता है यानि कि अगर वायो मंडल हमारे पास ना हो तो प्रिथवी पर जीवन नहीं होगा और हमारे जो प्लैनेट से हैं उनमें सिर्फ एक हमारी प्रिथवी ही एक ऐसा प्लैनेट है जिसमें अंतरिक्स जो भी अल्टिवायर तरे जाती है उन सबसे हमाइव मंडल की परते ही बचाती है यह लोग परते हैं ठोप्र सेस्ट्रेप वी स्टप मेजो इसफेर ठर्म इसफेर और एक्सस से एक्ससर अग्स सबसे बाहरी परत होता है जहां कि ट्रोपोस्फेर हमारे सबसे निशली परत होता है जो कि भूमंडल की और से देखे तो यह ब्रह्मा अंत्रिक्स से अधिकांस ब्रह्मंडनी किर्णो सुरी से विद्धु चुमकी वीकरन के एक प्रमुख हिस्से को अफसोसित करता है मतलब कि यह उसे हमारे जमीन तक पहुँचने नहीं देता है वायो मंडल नाइट्रोजन और ऑक्सिजन से बना है इसके अलावा औरगन कार्बन डायोकसाइड और वेपार गैस बहुत सारी गैसे हैं इसमें जिन से मिलकर कि वायो मंडल बना है दूसरा है जल मंडल जल मंडल में सभी प्रकार के जल संसादन जैसे कि महासागर, समूंदरी जल, जील, नदी, नाले, जलासे, ध्रुवी हिमकन, ग्लेसियर और भूजल सामिल है इसके वारे में कुछ तथे जल मंडल जो है जल मंडल प्रिथवी का 97% जल महासागरों में है और करीब करीब 2% का जो जल है वो धुरूवी आईपैड और ग्लेसियरों में बंद है वहाँ पे इती ठंड होती है कि ये सभी चीजे वहाँ लॉक हो गई है जल वहाँ पर 2% जल वहाँ लॉक्ट है और सिर्फ 1% जल ही ताजे सतह पर पानी की रूप में उपलबद है जिनका कि हम इस्तिमाल कहते हैं और इनका इस्तिमाल किया जाते है मानव उप्भोग और अनउप्योगों के लिए जैसे कि नदियों जील की धराओ भोजल आदी तीसरा है इस थर्मंडल यानि कि लिथोस्फेर लिथोस्फेर ठोस प्रिथवी का बाहरी मेटल है इसमें प्रिथवी की पप्री और मिट्टी में होने वाली खनीच पदार्थ होते हैं जैसे कि खनीच, कार्बनिक पदार्थ, हवा और पानी लिथोस्फेर की बात करें तो इसकी उत्पत्ती हुई है रोकी के सब्द से रोकी के लिए प्राचीन ग्रीक सब्द है उसका मतलब होता है लिथोस और इस्फेर का मतलब होता है इस्पाइरा इससे यह इस्तली प्रकार के ग्रह का सबसे कठोर बाहरी और गोला होता है जिसमें कि यह मूल रूप से प्रिथ्वी का बाहरी कठोर हिस्सा है जिसमें क्रस्ट और उपरी मेटल होता है उपरी मेटल होता है साथ इसलिए इस पे खनीज पदार्थ पाए जाते हैं फिर है बायोस्फेर बायोस्फेर जीवित जीवों के दाइरे और परियावरन क्या काम है और यह आपस में किस तरह से संबंध कायम करते हैं तो इन सब को हम बायो इस फेर के अंतरगत रख सकते हैं कुछ महत्पुर्ण टर्म्स जंगलों की कटाई वनों की कटाई वनों की अधिक कटने के करण पेरों का तो नुकसान होता ही है साथी साथ मिट्टी का छरन भी हो रहा है और इसके परिनाम सरुप क्या होता है सुरच्छात्मक मिट्टी के आवरन और मिट्टी के जल धारन छमता का बहुत ही जादा नुकस हो रहा है मिटी धीरे-धी खिसक रही है और क्या हो रहा है कि जमीन जमीन का जो परत है वह भी कमजोर होके खिसक रहा है दूसरा है मरुष थली करन खराब भूमी प्रबंधन के करन मुख्य रूफ से वनों की कटाई अतिव रिस्टी कटाव के परिनाम सरुफ घास के मैदानों को रेगिस्तान में परिवर्तित किया जा रहा है मतलब खराब भूमी प्रबंधन मतलब कि जिस भूमी को हम लोग बहुत चारा केरिंग नहीं कर पाए हैं हमाई उसका ध्यान देने के बजाए वहां पर इंडूस्ट्री खोल दिया गया है क्रिसिकारी की जगह वहां पर कुछ और हो रहे हैं जिसके करन की भूमी बंजर होती जा रही है और इसके अलावा और क्या देखने को मिलता है वनों की कटाई भी हो रही है अतिव जो मिटी रहती है वो मिटी आपस में एक दूसरी को बांद के रखती है पेर लगे रहने से मिटी वहां से खिसकती नहीं और नदियों का बहा होता है वो एक सीरे से दूसरी सीरे तक सामानी रूप से बहता रहता है लेकिन अगर पेरों की कटाई होती है और मिटी को कटा ज जाती हैं उनका जल्वी इधर उधर हो जाता है खाद असुरक्षा एक ऐसी सिती है जब लोगों के पस पर्यात्न मात्रा में सुरक्षित और पॉस्टिक भोजन के लिए समान व्रीधी और विकास एक सक्री और स्वस्त जीवन के लिए सुरक्षित पहुंच का अभाव होता है ठीक है जब जान की उनकी कटाई रहे गी पानी की कमी हो जाएगी विल्वेड़ नहतव हो सकती हैं अब है जिवास्वी इंधन, जिवास्वी इंधन क्या है, जिवास्वी इंधन मिरित कार्वनिक पदार्थों के अपुरूर, जैरिक अपगटन से निर्मित प्राथमिक उर्जा सुरोतों का एक समों है, ये एक ग्रूप है, जिवास्वी इंधन में तेल, कोईला, प्राकृत गैस सामिल है और दुनिया में खपत होने वाली उर्जया का लगवग 90% हिस्सा यही है जिवास में इंधन ही है जिसमें की 90% हिस्सा हमारा यूज कर रहा है अब है सिचाई पाइप यह धाराओं के माधियम से क्रितिम रूप से पानी के साथ भूमी की आपूर्ति करने का अभ्यास सिचाई हम अक्रिसी को ज़्यादा उपजाव बराने के लिए सिचाई करते हैं पहले सिचाई का कार नदियो जीलो जलासा यह उसे होता था लेकिन अभी के समय में क्या होता है काफी ज़्यादा मात्रा में भूमी के अंदर से पानी का निस्कासन किया जा रहा है हर जगा पे भूमी के अंदर से ही निस्कासन किया जा रहा है इससे जो परियात मात्रा में भूमी का जल है वो वेस्ट हो जा रहा है बरबाद हो जा र मिलनेसय, माइक्रोनेसय, पोलिनेसय चेतर सامिल हैं यह सभी कम विकशित देश हैं। और अधिक विक्सि DF में बात करें तो, यूडोप के उतरी अमेरिका, अस्रीलिया, न्यूजी लाइन और जपान ये सभी देश सामील है। कम विक्सित देश और अधिक विक्सित देश इन में अंतर होता है कम विक्सित देश जो होते हैं वहां पर इंडस्ट्री कम होती हैं कॉंक्रिट एरिया कम होता है जिसे कि वे परियावरन के साथ छेड़ चार कम क्या करते हैं और वहां का परियावरन पूरे दुरस तरीके से चलता रहता है वहीं दूसरी तरफ अगर देखे तो जो अधिक विक्सित छेत्र होते हैं वहां पर आईटी सेक्टर की मात्रा जादा रहती है कॉंक्रिट कॉर्पोरेट कॉर्पोरेशन जादा रहते हैं उन्होंने प्रकृति के साथ इतना जादा छेड़ चार कर दिया होता है कि वहां की धरते अब उनका साथ नहीं दे रहे होती हैं बहुत सारे तकलिफों से उन्हें गुजरना पड़ता है अब है अक्षे जल इस्थानी वर्षा से सत्य ही जल अप वहां अन्य छेत्रों से आने वाली बाड़ और भूजर पुनर भरन जो जल भृत की भरपाई करता है अक्षे जल क्या है अक्षे जल की माने तो पहले क्या होता था जो वर्षा होती थी मिट्टी जमीन पर मिट्ट होने के करन वर्षा का जल मिट्टी के अंदर अफसोसित हो जाता था इधर उधर बैता नीता वेस्ट नहीं होता था लेकिन अब क्या हो रहा है हर जगह टाइल्स और संगमर्मर लगने की वज़े से वह जल प्रिथवी के अंदर सते ही जल से नीचे वापस नहीं जा पा रहा है और बलकि उपर ही वह इस्टीम बनके चला जाता है बरबाद हो जाता है और इससे जो है बार्ड भूजल और पुनर भरत जो कि जल भृत की भरपाई करता था वह खत्म हो गया है सबसीरी क्रिसी, एक इस तरपर क्रिसी या फिर खेती जिसमें ततकाल इस्थानी जरूरतों का पूरा करने के लिए केवल परियात भोजन का उतपादन किया जाता है यानि कि जैसे उत्पाधन किया जा रहा है लेकिन उसे भरपाई नहीं हो रही वहां की जनसंख्या है उसे सब कुछ पूरा पूरा नहीं मिल रहा है तो उन लोगों के लिए क्या किया जाता है सबस्टिक किसी का विकास किया जाता है और इसमें सिर्फ ततकाल इस्तानी जरूर महत्पूर निस्थान रखते हैं और किन-किन चीजों की जरूरत हमें महसूस होती है सबसे पहले एक संसाधन को किसी भी प्रकृतिक या क्रित्रिम प्रदार्थ उर्जा या जीव के रूपे परिभासित किया जा सकता है जिसका उप्योग मानव अपने कल्यान के लिए करता है यानि कि जिन संसाधनों का उप्योग मानव अपने कल्यान के लिए करता है उन सभी को जो चाहे वो प्रकृतिक रूप से हो या फिर क्रित्रिम प्रदार्थ हो वे संसाधन कहलाते हैं सबसे पहला है प्राकृतिक साधन, प्राकृतिक साधन वह है जिनका कि निर्मान इंसानों के दोगारा नहीं किया गया है, यह सब प्राकृतिक की तेन हैं, और इसमें सामेल किया जाता है, मिठी, हवा, पानी, खनीज, कोईला, धूप, धूप मतलब सुरज की रोस्नी से हैं, जानवर पौधे आदी ये सभी प्रकृतिक संसाधन ये संसाधन की रूप में गिने जाते हैं क्योंकि ये एक दूसरे को हर चीज में मदद करते हैं हमारा जो प्रकृतिक का चेन है उसमें इन सभी की एक महत्पुन भूमिका रहती है सबका अपना अपना कारी रहता है जिसकी करन की हमारा ये जो चक्र है वो अच्छी तरीके से चलता रहे दूसरा है प्यापक नवी करन और नवी करनी और अप्छे क्रित्रिम संसाधन दूसरा संसाधन में है क्रित्रिम संसाधन प्राकृतिक संसाधन के विप्रीद कृत्रिम संसाधन वो संसाधन है जिनका की उप्योग प्रतक्ष या अप्रतक्ष रूप से अस्तित्व और कल्यान के लिए किया जाता है यानि कि इनका निर्मान मानवोत के द्वारा किया गया है लेकिन इनका यूज वही किया जा रहा है प्रतेक्ष रूप में करें या अब प्रतेक्ष रूप से करें इन्हीं ये कल्यान के लिए ही यूज किया जा रहे हैं सब्यता की विकास के दौरान मानव दौराव विक्सित किये गए संसाथनों को क्रित्रिम संसाधन कहा जाता है प्रचली संसाधन दूसरी और कुछ संसाधन है जो सीमित मातरा में उपलबद है और निरनतर उप्योव होने की कारण, यह सब खत्म होने के कगार पे हैं इन्हीं क्या करते हैं एक्जोस्ट रिसोर्स इसमें एक्जामपल देखे तो पृत्री पर कोईले का भंडार सीमी थे जो कि अब पुरी तरह से खत्म होता जा रहा है एक दिन हमारे उप्योग के लिए अधिक कोईला उपलब नहीं होगा सही है और दूसरा है पेट्रोलियम पेट्रोलियम आधुनिक समय में पोट्रोलियम का बहुत ही जादा डिमांड है कोई भी एक ऐसा सक्स नहीं है जो कि अभी पेट्रोलियम का इस्तमाल ना कर रहा हो इसमें देखें तो नवी करनी संसाधन नवी करनी संसाधन कुछ निकास योगी संसाधन सो अभावी रूप से खपत के बाद पुरनर जीवित हो जाते हैं मतलब ये वो संसाधन है जो कि अगर खत्म हो गए तो ये प्रित्वी पर दुबारा फिर से बनाये जा सकते हैं वो अपने आप बन जाते हैं और अक्षे की रूप में जाने जाते हैं जिसे कि एक्जामपल देतो जीवित प्रानी प्रजनन करते हैं और इस परकार मरने वाले या मरने वाले व्यक्तियों की जगह ले सकते हैं नवी करने संसाधन वो संसाधन होते हैं जैसे कि बताएगे हैं वहीं संसाधन होते हैं जिने के नस्ट नहीं पुरी तरह से खत्म नहीं किया जा सकता है नश्र तो हो सकता है वो उसका उसकी काफी जाता हा नहीं हो सकती है उसे एक तरीके से खत्म करने की कोशिस किया जा सकता है लेकिन उसका अस्तित्व खत्म नहीं होगा जैसे कि यहाँ पर जीवित प्रानी कभी खत्म नहीं होंगे यहाँ पर उनका उनका जगह उनका नेक्स ज माप्त हो सकते हैं कुछ उधारंग जैसे कि पुनर्जनन की दर का मतलब है जैसे ताजा पानी जो की बहुत ही ज़्यादा जरूरी है उपजाओ आत्मा जंगल उपस देने वाली लक्री और अन्योत पाद अगर ये सब खत्म हो गए तब उन्हें खत्म नवी करनी संसाधन जो थे उन्हें खत्म किया जा सकता था अब है गैर नवी करनी संसाधन वह संसाधन होता है जिनको के उप्यों करने के बाद हम लोग दुबारा नहीं ला सकते जिन्मल नहीं किया जा सकता है उनका परतिस पेल में जाना जाता है मिह खनील जैसे कि थांबा लो हा जिवास्विंधन जिवास्विंधन में आते हैं कोईला और तेल आदी सामिले यहां अगर यहां से खत्म हो गई तो यह दुबारा नहीं बनाया जा सकता है यहां तक कि वन्य जीव प्रजातियां जिसमें कि दुरलब पौधे और जानवर भी मौजूद हैं इसके बाद है आप परियाप्त संसाधन आप परियाप्त संसाधन वे संसाधन होते हैं जिन्हें कि मानव उभोग और आने उप्योगों से समाप्त नहीं कर सकता है उन्हें अपवरी वर्तनी संसाधन कहा गया है इसमें क्या होता है उर्जा की जो स्रोथ है जैसे कि सौर वीकरन, पवन, उर्जा, जल सक्ती, जौर की सक्ती और पदार्थ जैसे रेत, मिट्टी, महासागर में वायो जल आदी सामिल है यह पुरी तरह से हमारे लिए परियाक्त साधन नहीं है इन्हें हमेसा ही यूज नहीं कर सकते हैं जैसे कि महासागर में जो वायो में जो जल होता है उसे हम हमेसा यूज नहीं कर सकते हैं वो हमारे लिए बहुत ज़दा उप्योगी नहीं हो पाएगा प्रदूसन को क्या कहेंगे प्रदूसन को वायू जल और भूमी की भौतिक रसाइनिक और या फिर जैविक विसेस्ताओं में अवांचनी परिवर्तन की रूप में परिभासित किया जा सकता है जो कि मानव जीवन और अन्य जानवरों के रहने की इस्थिति और दोवी प्रक्रियाओं सांस्क्रितिक संपत्ति के लिए हानिकारक हो सकता है मतलब क्या हुआ कि प्रदूसन अभी के समय में हम लोग सभी लोग समझे हैं कि हुमन की जो आक्टिविटीज है वो क्या करते हैं बहुत सारी सब्स्टैंसिस को हवा में छोड़ रिलीज कर रहे हैं और उनमें से क्या है उनमें से कुछ ऐसी जहरीली चीज़े भी हवा में छोड़ी जा रही है जो कि इनसानों के लिए ही नहीं बलकि जानवरों और प्लांट्स पॉधों के लिए भी बहुत ज़्यादा नुक्सान दे है और इसमें सबसे कॉमन टाइप का जो एर पॉलिशन होता है उसमें होता है पार्टिकुलेट मैटर पार्टिकुलेट मैटर वो निकलते हैं जो जिवास पूरी तरह से जल नहीं जाते हैं उन्हें फॉसिल अन बर्निंग फॉसिल्स अन बर्न फॉसिल्स कहता है उसमें से निकलते हैं पार्टिकुलेट मैटर जिसमें की जैसे की पेट्रोलियम ट्रोडक्ट्स और कोईला जो कि एनर्जी के लिए यूज किया जाता है नेच्रियल जो एर पॉलिटेंट्स होते हैं वे पॉलन पार्टिकल्स होते हैं एस पार्टिकल्स होते हैं या फिर डॉस्ट होते हैं वो उतना ज्यादा नुकसान दें नहीं है लेकिन पर्टिकुलिट मैटर जो रहते हैं वो काफी ज़्यादा नुकसान पैदा करते हैं प्रदूसर रसाइनी पुदार्थो गर्मी प्रकार, सोर, उर्जा, भेद करना आसान बनाने के लिए प्रदूसर को वेग्यानिक समुदाय दोरा आर्ट स्रेनियों में विभाजित किया गया है प्रदूसर के आर्ट प्रकार प्रदूसन के आठ तरह के होते हैं सब्से प्रदूसन के प्रकारों के बारे में एक फंडामेंटल चीज बता दूँ कि अगर कटेक्रवाइस किया जाए तो सबसे पहले प्रात्मिक वायू पॉलिटेंट्स यानि की primary air pollutants दूसरा है secondary दूतियक air pollutants और किसरा outdoor या फिर indoor इनकी भी संदर्व में आप pollutants को प्रदूसन की प्रकारों को जा सकते हैं लेकिन अगर मुखी रूप से देखें तो प्रदूसन के आठ प्रकार होते हैं सबसे पहला उसमें वायू प्रदूसन वायू प्रदूसन क्या है वायू प्रदूसन प्राकृतिक वायू के प्रदूसन को हानिकारिक धूए और रसाइन जिसे विभिन प्रदूसकों के साथ मिला कर होता है यह प्रदूसर वहनों द्वारा उत्सर्जित गैसो उद्योगों के उत्पाद की रूप में उत्सर्जित सामंगरी या हानिकारक धुए के कारण से हो सकता है अधिक एकागरता से जीवित चीज के लिए सांस लेने में समस्या होती है जो कि वायू प्रदूसर वो प्रदूसर है जो कि प्रक्रितिक वायू के अंदर में हानिकारक प्रदूसित गैसो को गैसो का बहाव है एक तरह से उर्च का बहाव ही कहले और इन से हमें काफी ज़्यादा परिसानियों का भी सामना करना पड़ता है जैसे कि सांस लेने में समस्या अस्तमा वेगरा कम और गंदे पॉलिटेट वायू को लेने से होती है कुछ प्रभावों में इस मौग में व्रीधी होती है उच वर्षा में अमलता का बहाव होता है परियाप अपरियाप अक्सीजन भी मिलती है और उससे फसल की कमी हो जाती है अस्तमा के उच दर सामिल है इन समी में विसी सक्यू का माने वेखे वायू वायू प्रधी शनके कि सबसे बड़े दुस्पहाव़्ों में से एक है ग्लोबल वायू नहीं पहुंचनेते दयता है बलकि वो उपर ही रहता है लेकिर वनोग की कटाई की कारण और जो लेया है उसमें कहीं कहीं छेद देखने के और चेद होने से क्या होता है जो बाहर अंद्रिक्ष की हानिकार्यक सौर उर जाए हैं वो प्रिथवी तक पहुंच रही है और यह प्रदूसर्ण का सबसे बड़ा कारण माना जाता है सुत्रो का कहना क्या है इस बारे में सुत्रो का कहना है कि वायू प्रदूसन की जो विभीनिस रोत है जैसे कि जिवास में इंधन, दियोग, क्रिसी गतिवीधी, युद्ध, प्राक्रितिक कार्नों से वानों से जो उच्छ सरजन होते हैं वे सभी production को बढ़ाने में बहुत बड़ा important role रगते हैं जलने वाले जिवास में इंधन जलने वाले जिवास में इंधनों में रखा जाता है लक्री, लक्री का कोईला कोईला और अन्य जिवास में इंधन इन सब के जलने से क्या होता है कार्बन डायोकसाइड पैदा होता है और इन सब के उच्छ सर्जन से वायू प्रदूसित हो जाती है पेट्रोलियम में तो मुखी रूप से हाइडो कार्वन सलफर और नाइट्रोजन ही होते है दूसरा है आटो मॉबाइल से राहत aye कहां तक अपना योगदान दिया है वायू प्रदूसन को बढ़ाने में वहार में मुखी रूप से 80% से अधिक टोनल वायू प्रदूसन केलिए उतर दाई है यानि कि 80% से अधिक टोर्नल वायू प्रदूसन जो होता है वो अटोमोबाइल के कारे नहीं होता है अटोमोबाइल से लोको मोटीव एरक्राफ्ट आदी से निकलने वाले प्रमुख प्रदूसक तत्व सह इसके साथ सहयूक्त रस्ट ने हैड्रो कार्बन और नैट्रोजन ऑक्साइड को जलाया इन सबसे हमारे वातावरन में काफी जैदा प्रदूसन फैल गया उद्यो कारखाने अब उद्यो कारखाने जो कि हमारे डेवलप्मेंट की बहुत बरी बहुत बरा स्रोथ है हमारे डेवलप्मेंट को जो दर्द बिखाता है उसके बारे में जानते हैं कारखानों पेट्रोलियम रिफाइनरियो उलवरक सही अद्र और इसपात उद्योगो तर्मल पावर प्लांट वाईव प्रोदीर के मुझ स्रोत की रूप में जाने जाते हैं और यह विवीन और कार्बन मॉनो ऑक्साइड सल्फर डै उकसाइड सुल्फर डै अगसाइड नेट्रोजन ऑकसाइड है डिवनल में जोड हो और देते हैं कि अफल इन सभी का नाच्वास नहीं सबाते न हो पाता और पॉस्टिक तत्वे नहीं मिल पाते बल्कि उल्टा नास युद्णाक होता है तो उसार है और रयोह में घुणे के बाद हवा को प्रदूसित करते हैं यानि कि युद्ध में जिस तरह जिस भी आर्म्स का प्रयोग किया जाता है उसे एक जहरेली गैस बाहर निकलती है और ये वायू को बहुत ज़्यादा प्रदूसित करते है या छेत पारिस्तितिक की को बहुत परिसान करता है एकोसिस्टम इससे बहुत ज़्याद हो जाता है परमानुवीस फोर्ट से रेडियो धर्मी किर्णों दौरा वायू को प्रदूसन मिलता है परमानुवीस फोर्ट को है अटमिक जो भी इस फोर्ट होते हैं उसमें से रेडियो एक्टिव रेज निकलते हैं रेडियो एक्टिव रेज बहुत ही ज्यादा हमफुल होते हैं सभी के लिए हिरोश्यमा और नागासाकी पर प्रमानुवी स्वोट के प्रभाव प्रसिद उदाहरन है हिरोश्यमा और नागासाकी जो कि जपान की दो छोटी-छोटे सहर है जिन पर अमेरिका ने प्रमानुव गया और लोग जो है अभी वे अपग ही पैका हो रहें किक च्छता यह प्रक्रितिक कारण सक्रिच जुआ लुखँ कि बल डली गैस कवक परांग सी निकलने वाला गैस उद सर्जन वाईउ-प्रदूसन की प्राक्रितिक कारण है प्राक्रितिक कारणों में इन सभी को सामि कार्क सिब्ध होते हैं वायू प्रदूसक दो प्रदूसर के हैं गैसी पहलेido के isnам加े तो कार्वन की जो औकसाइड और नाइट्रोजन और सल्फर के गैसे बहुत-बरे उत्पाप प्र की रूप में कारी करते हैं पर्टिकुलेट दूसरा पर्टिकुलेट प्रदूसन रास्ता ठोंस या तरलकन होते हैं बरेकल जल्दी से अर्थात रेत और पानी की बुंदों को जमा देते हैं जबकि छोटे धूल कर लंबे समय तक हावा में निलंबित रहते हैं इन्हें ब्ला जो कहां रहते हैं हमारे हवाओं में ऐसी वीचरन कर रहे होते हैं कर रहे होते हैं दूसरी तरफ चोंआ है ृपी 10 ट्यूम एम्चे ऑ आयमितर होता बैठ जाते हैं जिसके करण कि हमें सारा काफी सारी बीमारी का सामना करना पड़ता है सबसे बड़ी चीज है कि इसमें असनमा और सांस और फेक्रू से संबन्धिती बीमारिया हैं वह पर्टिकुलिट दुएयर और रसाइनिक धुएय के साथ जमा होने वाला कोहरा एक घहरा और घाना आवरन बनाता है इसमोग त्यूनदमें फॉग वनता है वह कोहरा जो है अटिफिसिल उसमें हमारा जो भुएया है इसे क्या होता है एक घना आपरंग जैसा बन जाता है इस इस मौग लवक सभी औधुविक छेत्रों में बहुत आम है इसका स्मौग बने का सबसे बड़ा कारण होता है औधुविक छेत्र क्योंकि इनकी कंपनियों में इनकी जो कारिसाला होते हो वहां पर चिम्निया बहुत आसमान के बहुत है बहुत लगाए जाता है उसTे क्या होता है कि दूग नीचे नांगे का कि ओपर के लियर में डिलाकर ki जैता और वहांं मंटली सत्या है वहां पर जाकर के यह जाके लॉक जाते हैं और जिसमें से कि धुअं और कोहरा यह दोने आपस में मिल करके वहां की चीज़ों को ब्लॉक कर देते हैं यानि कि जमीन से जो चीज़े निकलती है जो विकरन निकलता है जिने के अंत्रिक्ष में जाना चाहिए वो वापस जा नहीं पाता है वापस लॉट के जमीन पे आ जाता है और इसे अभी के समय में गर्मी जो बढ़ती जा रही है इसका सबसे बड़ा कारण स्मॉग ही है क्योंकि जमीन से जो भी निकल रहा है जो रेज निकल रही है वे सीधे अंत्रिक्ष में जाती है लेकिन अगर बीच का कोई लेयर है जो इसमें की ये लॉक्ट हो जाए तो क्या होगा ये किरने वापस जमीन पे आ जाएंगे और इसी को करते ग्रीन हाउस एफेक्ट क्योंकि स्मॉग इस तीर हवा के कारण कई दिनों तक फसा रहता है या जनवरों और पौदों दोनों के लिए हानिकारक होता है अब है गैसी प्रदूसर गैसी प्रदूसर के रूप में किनकिन चीजों ने अपने अपना महत्पूर ने योगदान दिया है सबसे पहले है कारबन डायोकसाइड हवा की जो CO2 सामंगरी पिछली सताबदी के दोरान 20% तक बढ़ गई थी CO2 मतली और सीर दर्द का कारण बनता है CO2 क्या है कारबन और ऑक्सीजन इन दोलों के जो कंपोनेंट्स मिलते हैं कारबन के एक और ऑक्सीजन के दो तुम जाकर यह एक कंपाउंड का निर्मान करते हैं एक गैस का निर्मान करते हैं CO2 जिनके कारबन डायोकसाइड कहते हैं हमारे लिए करबन डायोकसाइड बहुत ही नुकसान दे है जबकि प्लांट्स के लिए यह उल्टा काम करता है यह कर्बंडर उकसाइट को ले लेते हैं और उनको अच्छी हवा में बदलके वापस देदे यह हवा में वृधी से ग्रीन हाउस प्रभाव हो सकता है क्योंकि वायुमंडली तापमान में वृधी हो सकती है क्योंकि सतही इस तर पर जो भी सौर अरजाएं जो भी हामफूल अरजाएं बन रही है वो अंत्रिक्ष में जा नहीं पा रहा है वो वापस लोटके जमीन पर आ जा रहा है और जमीन पर आने के बाद क्या होता है कि जमीन जाता गर्म हो जा रही है इससे ध्रूवी बर्फ पिघल रहा है और महासागरों का इस्तर बढ़ रहा है ध्रूवी बर्फ पिघलने का मतलब क्या हुआ दुरुए बर्फ पिघल के पानी बनेंगे और वहीं से तो महासागरों का सुरुवात होता है इससे क्या होता है महासागरों का इस्तर बढ़ जाता है और उनकी जो आसपास के चेतरे रहते हैं जो तटी चेतरे हैं बीच एरिया उसमें बाढ़ा साथ जाती है और बहुत ही जादा जन जीवन तरस्त हो जाता है दूसरे गैस है कारबन मोनो अकसाइड कारबन मोनो अकसाइड एक रंग हीन गंध हीन जलन रहित लेकिन बहुत ही जहरीली गैस होती है यह प्राक्रितिक गैस कोईला या लक्री जैसे इंधनों के अधुरी जलने के कारण होता है वाहन निकास कार्बन मोनो अक्साइड का एक प्रमुह कारण है कार्बन मोनो अक्साइड का सबसे प्रमुह कारण क्या है हमारा जो वाहन है जो ट्रांसपोर्ट हम लोग यूज करते हैं वो सबसे बड़ा कारण है इसका इसके रिलिजिंग का नाइट्रोजन के ऑक्साइड अब देखते हैं नाइट्रोजन से जुरे कौन-कौन से ऑक्साइड है नाइट्रोजन की जो ऑक्साइड है वो यातायात के प्रमुख कारण होते है सबसे पहली बात और अन्य कारणों में क्या है कि जिवास में इंधन के जो दहन होता है उसके बात nitrogen oxide gas release होती है यह क्रीसी की जो गतिवीधियां है उसके कारण भी जारी किया जाता है चुकि ग्रामीन घरों में हम देखते हैं कि nitrogen oxide gas का release कफी जादा है क्यों है क्योंकि वहाँ पर gas के चुले नहीं होकर लकरी के चुले या फिर केरोसिन के चुले यूज किया जाते है तो इन सही चीजों के जलने से क्या होगा nitrogen oxide ज्यादा मात्रा में बाहर निकलेंगे हवा में घुलेंगे हवा में इसकी जो प्रेजेंटेंस जो इसकी उपस्तिती है वो अन्य वायू प्रेदुसकों के निर्मान और संसोधन में योगदान करती है मतलब कि nitrogen oxide को हम लोग एक जो है न primary gas की रूप में भी मान सकते है जो कि अन्य गैसों के साथ मिलके दूसरी gas दूसरी खतरना gas बना सकते है जैसे कि ozone और कन पदार्थ ये दोनों मिलके क्या करते हैं हमने वर्षा करते है nitrogen dioxide क्या है एक भूरे गैस की रूप में जाना जाता है automobiles automobiles जो कि हमारे याद के साथ में रहता है और रसाइनिक उद्धियोगो द्वारा अफसिस्ट जो रहते हैं वहां अफसिस्ट गैसों के रूप में nitrogen oxide भी निकलता है अब है sulfur dioxide sulfur dioxide SO2 और SO3 कोले और पेट्रॉलियम के जलने से उत्पन होता है सबसे पहले तो sulfur dioxide के बारे में जान लेते हैं यह एक अद्रिस ऐसी गैसे इसमें बहुत ही गंदा और तेज गंद होता है और यह क्या करती तीस के अलावा औध होगी जो गतिवीधियां है और बिजली सेंद्रे जो के sulfur युक्ति जवास में को जलाने से होता है sulfur dioxide का महत भी महत पूर्ण सोर्स के रूप में जाना जाता है इंधन के जलने के बाद उसके बाद क्या होता है कि मोटर वाहन उस सरजन में sulfur dioxide मौजूद आ जाता है इसके बारे में सबसे बड़ी खास बात यह है कि जब sulfur dioxide पानी और हवा के साथ इसके आनों मिलते हैं तो यह sulfuric acid बनाता है और sulfuric acid क्या है बारिस का मुख्यी गटक है बारिस जो acid बारिस जो होती है एसीडesomeyan जो होती हैato does are die oxide होता है और ऐसा होने से क्या ओते है वनोख को नास हो H2SO4 बनाता है और एसीड बारिस यही कहलाता है H2SO4 यह सक्ति स्रोतों के रूप में इंधन का उप्योग करके परियावर्नी प्रभाव का एक बहुत ही बड़ा चिंता का कारण बन गया है अब है फोतोकेमिकल अक्सिडेंट क्या है नाइट्रोजन और है का है क deberम क्रेंट के अनके बीच में फोकेमिकल प्रतिक्रिया के द्वारा इसका निरमान होता कि प्रकास की उपस्तिथी में नाइट्रोज galaxy जलिए हैडरोकबन के सादwood प्रतिक्रिया करता है और हवा में क्या बनाता है ओक्सिवाइड नाइट्रेट यानि PAN ओक्सोन, इल्डी हाइड और कुछ अन्य जटिल कार्मिक योगों को योगी को कमपाउंड्स को बनाता है अब है हाइड्रो कार्बन हैड्रो कार्बन आटो मोबाइल में इंधन के अधूरे दहन से जले हुए डिस्चार्ज होते हैं मतलब ये डिस्चार्ज हैं जो इंधन के आटो मोबाइल में जो इंधन पूरी तरह से नहीं जल पाते हैं थोरे बच जाते तो ये उन्हीं से निकलते हैं ये nitrogen oxide के साथ pan बनाते हैं जो अतिधिक विसैला होता है और ये अतिधिक विसैली गैस जब हवा में जाती है तो ये हमें नुकसान करती है सात्मा है पर्टिकुलिट मैटर इंडस्ट्रीज और आटो मोबाईल हवा में बारिक ठोस और तरल कनों को छोड़ते हैं कोईले के जलने से ओरने वाली राख, कालिक, धातु की धूल, युक्त सीशा, क्द्रोमियम निकल, कैडमियम जस्ता और पारा धातु कर्ण परिकरियाऊं से लेकर कप्रा मिलों से कपास की धूल और फसल परकेट नासकों की छिरकाव से हवा में कन प्रदूसर के उदाहरन है यह हानिकारक स्वास है स्वास के लिए पर्टिकुलेट मैटर बहुत ही हानिकारक है अभी कुछ दिर पहले बताया था यह दो तरह के होते हैं और दोनों का डायमीटर अलग अलग है एक छोटे वाली जो है उनका डायमीटर होता है उसे कहते हैं 2.5 उनका डायमीटर होता है 2.5 mm और यह बहुत ही हलकी होते हैं जो कि हावा में धूल में मिले होते हैं और दूसरा है पर्टिकुलेट मैटर जिसका की डायमीटर होता है 10 पी 10 के नाम से जानते हैं यह थोरी भारी होते हैं यह जब हमारी बोड़ी के अंदर जाते हैं तो हम इनमें जेट एरप्लेन किसे उत्सरजन में मौझूद फ्लोरो कार्बंस जो कि कार्बिनिक यॉगिक फ्लोरिन में सामिल है एरोस्फेल ने क्या क्या ओजून पुरत को खराब कर दिया है क्योंकि जेट एरप्लेन चलते हैं वो काफी उचाई नुकसान होता है और ओजुन पुरत के हिलने से प्रिथवी तक पहुंचने वाले अधिक हानिकारक पैरा बैगने किरने निकलती है जो कि तवचा के लिए हानिकारक होती है और इसे तवचा का कैंसर हो सकता है अभी कुछ दिनों पहले इसके बारे में एक खबर आई थी खबर कैंसर वी जब इसका रिसर्च किया गया कि आखिर एक पर्टिकुलर एरिया में ही ऐसा बिमारी देखने को क्यों मिल रहा है तो सैंटिस्ट ने जब जाना तो पता चला कि वहां के जो ओजोन ले है उसमें छे छेदे पाई गई है जिसके कारण की पारा बैगने रेज प्रि के द्वारा छोड़े जाते हैं और सेहत के लिए बहुत ही ज्यादा हानिकारक होते हैं दस्वा नमर में है फ्लॉराइड फ्लॉराइड से युक चट्टाने मित्टी और खनीज गर्म करने पर हाइड्रोजन फ्लॉराइड नामा के एक अतिमत विसाली गैस चोड़ते हैं य इसकी सुर्वात हो रही है चट्टानों से मित्टी से और खनीज को गर्म करने से यह लोग नैच्रल रिसोर्से से चट्टाने क्या है नैच्रल है इन्हें कितना भी तोरा जाएगा तो इनके चो छोटे चोटे कन है वह भी हावा में जाकर के जब हमारे सरीर के अंदर जाए आपे जाएट मिल रहा है चुक्त को प्यूरिफाइट करना पड़ा प्रित्वी के अंदर तो वह प्यूरिफायड इस्तिति में उन्हें इरक्ली यूज नहीं किया जा सकता है इसलिए लोग क्या करते ही इनको प्यूरिफाय करने के लिए गर्म करते हैं और फिर अलग-अल क्लोरो फ्लोर कार्बंस का अभी घर में भी देखा जा सकता हैं, सबसे nhादा इसका सोर्स थे फ्रेज और एर कंडिसंस फ्रिज्टा ख़िश को कि आज घर जचा सकता है कि इन दोनों से हास क्लोरो फ्लोरो कार्बंस सबसे ज़्यादा मात्ना निकल रहा है इसके बाद आते हैं गंध गंध जैसे के कच्रा सीवेज और और अधोगिक परिक्रिया इन सब के परिनाम सुरूप क्या होता है एक विशिस प्रकार की गंध निकलती है जो की प्रदूसर प्रदूसर फैलाने में बहुत बड़ा रोल निभाती है दूसरा नमर में है जल प्रदूसर अभी वायू प्रदूसर हो गया अब है जल प्रदूसर जल प्रदूसर प्रिथी का जल का प्रदूसर है इसमें रसाइनिक जिवानो या कन जैसे प्रदूस को द्वारा संदूसर सामिल है जो पानी की सुधता को कम करता है तेल रिसने के साथ साथ कूरी के प्रदूसन के सबसे सामानी रूपों में से एक है मतलब क्या हुआ जैसे कि जील मास अगर नदी और यहां पर यहां तकी भूमी का जो जल होते हैं अगर उनके आसपास कहीं तेल हो पेट्रोल हो या इस तरह की चीजे हो जो कि डिरेक्टली उन में मिल जाए तो इसे एक बहुत बड़ा मात्रा में प्रदूसन फैलता है यह उस वाटर को उस पानी के बाड़ी को पूरी तरह से क्या करते हैं गंदा कर देते हैं उन्हें प्यूरिफाइट करना बहुत ही मुस्किल होता है काफ़ी कोस्टली होता है तो उससे अच्छा क्या ख्यार लखा जाए कि यह प्रदूसन पानी में मिले ही न जब हम जैसे जल संसाद मोसाद ही ही जल गाहा जाता है जल प्र dawn सिपस्ट प्रकार्स है कि पानी को प्रभावित करता है दो अध्यारन के लीए देखे लेकी मंदल की जंप्रदूसर क्यों सबसे उपश तरीके से कैसे प्रभावित हो रहा है एक टेल टैंकर अडिया io पर तीन जो ह को भी प्रदूसित कर सकता है पाने का एक ब्रस ओदा भूमिकत रौक सनरचनाओं में आयुजित किया जाता है जिसे एक्वीफायर्स के रूप में इसे जाना जाता है जिसे हम देख नहीं सकते हैं और सायद कभी इसके बारे में सुचते भी नहीं है एक्वीफायर्स में भूमिकत जल को भूजल की रूप में जाना जाता है एक्वीफायर्स हमारे नदियों को खिलाते हैं और हमारे पीने के पानी को अधिक आपूर्ती करते हैं एक्वीफायर्स जिस तरह से आज हमारे घर में प्यूरीफायर्स लगा हुआ है उसी तरह से नै अलग तरीके भी हैं जिनसे कि प्रदूसन हो सकता है जैसे कि पहला है प्रदूसन के प्रमुख बिंदु में जब प्रदूसन के सुरोत को आसानी से पहचाना जा सकता है क्योंकि इसका निश्चित सुरोत और स्थान है जहां यह पानी में प्रवेस करता है और यह कहा जाता है कि यह एक बिंदू स्रोथ से आता है उदारन के लिए क्या है इसे समझते है नगर निगम और ओधोगिक निर्वहन पाइप यह कहां पे होते हैं यह एक ही जगा है जिससे कि पूरे सहर में पाइप्लाइन बिछाय जाता है एक ही जगह का पानी पूरी सहर में सप्लाई किया जाता है दूसरा है गयर यात्रा स्रोथ प्रदूसन जब प्रदूसन की जो स्रोथ होते हैं उन्हें प्रदूसन की जो स्रोथ जिनकों की आसानी से नहीं पहचान सकते जिनकी की कोई गारंटे नहीं है कि उनका उद्गम कहां हुआ है और उनकी समाप्ती कहां पे होगी जैसे कि क्रिसी अफवा, अमली वर्साइग, इन सभी के बारे में हलों नहीं जानते कि ये कब आएगा और कौन इनको सप्लाई करेगा और कब इसे बंद करेगा तो उस प्रदूसर्ण को हम लोग कहते हैं गैर बिंदूसरोत बिंदूसरोत और गैर बिंदूसरोत दो हो गया बिंदूसरोत वो हो गया जिनकी बारे में कि हमें जानकारी है कि उस सरोत का उद्गम इस्थान कहां है और उसे कौन चला रहा है दूसरी तरफ गैर बिंदु सुरोथ वो हो गए जिसकी आसानी से पहचान नहीं सकते हैं जब बिंदु सुरोथ प्रदूसन पर्यावरन में प्रविस करता है तो सबसे अधिक प्रभावित जगा आम तोर पर सुरोथ के आसपास का छेतर होता है उदारेन के लिए जब एक टैंकर दूरघ अधना गरस्त होती है तो टेल स्लिक खुड टैंकर के चारों केंधरित होता है और सही संमूद की स्थिती में सही स्थिती में क्या होता है प्रदूसन आपके दौरा जाने वाले टैंकर से और दूर हो जाता है या non-pointed road production के साथ होने के संभावना कम करता है जो परिभासा में एक ही बार में कई अलग लग इस्थानों से environment में प्रवेस करता है मतलब क्या है कि इसका एक उदारन है उदारन की रूप में अगर देखे अगर कोई तेल से बाटा टैंकर पेट्रोल से बाटांकर कहीं जा रहा है किसी जलाय से भगल से गुजर रहा है और वहां उसका एक्सिडेंट हो जाता है तो क्या होगा वह तेल का रिषाव पूरे पानी में फैल जाएगा इसका कोई एक विंदू नहीं है मतलब एक विंदू से तात पर यह हुआ कि इसको आप कही एक जगह जाके रोकने से यह पूरी जगह इसका फैला हो रहा है वह रूखिने वाला नहीं है तो इसको यह क्या होता है कि खुले तोर पर सारे इंवेरिमेंट में पहुंच जाता है इसे नन पॉइंट स्रोत के रूप में मानते हैं मतलब कि इसका कोई पॉइंट एक पॉइंट नहीं होता है जिसके उपर की हम अपना कंट्रोल कर सके हैं दूसरी तरफ सैक्रों यह हजारों मिल दूर तक का जो प्रभाव है वह उससे एफैक्ट हो जाता है वह तेल काफी त है काफी तैजी से फैलता है इसे ट्रांस सीमा प्रदूसर की रूप में जना जाता है डעל का एक उदार प्रदूसन के मामले में सबसे नमबर वन पे आता है इसमें क्या होता है कि घरेलो अफसिस्ट जो है जैसे कि घा खाद अफसिस्ट कप्रेद होने के लिए इस्तमाल किये जाने वाले सिंथेटिक डिटरजेंट बातरूम और सोचाले और पानी पर आधारिक पेंट यह सारी ची जाता है वो सब धिरी धिरी क्या होता है वो पानी के अंदर जाते हैं और उसे जल प्रदूसन बढ़ता है इसके बाद है और अधोगिक अफसिस्ट को आसपास की नदियों और नदियों कार खानों की फ्रस लाइनों के माध्यम से डिस्चार्ज किया जाता है अभी जितने फैक्टरीज लगे हुए जाहे हो कपरा हो चीनी हो और वरक कार खाने हो तेल सोदक या दवा निर्मान यह सभी क्या करते हैं उनसे जो भी वेस्ट मेटेरियल निकलता है जो भी अफसिस्ट पदार्थ निकलता है उनको यह बरी बरी मोटी मोटी पाइप लाइनी बिचा के आसपास के जो जलासा हैं जो नदिया हैं उनमें डार्यक्ली फ्लो कर देती हैं उससे क्या होता है कि जितनी भी प्रदूसक पदार्थ है जो अफसिस्ट पदार्थ है वो नदियां में चला जाता है और नदी का पानी प्रदूसित हो जाता है वो ऐसा हो जाता है कि वह यहा क्रिसी स्रोथ permit, कृसी में क्या क्या स्रोथ हैं हैं में उच अंच पैदावार देने के लिए फसными पौधों के रुझ अर्वरक कि इस्तमाल किया जाता है और यह और्वरक क्या करते हैं उर्वरक को में इस्साइक इस चीज़ की जाती है नेट्रेटरस की अधिक्दा, नेट्रेटरस की जो अधिक्ता होती है, उनमें काफी ज्यादा मात्रा में, इसका जो percentage होता है, भू जल में रिस्टने से जीलो और तालाबो तक पहुंच जाती है, जब लोग कितना सक छीटते हैं प्लांट की ऊपर तो वो क्या होता है बाद प्लांटिंग जब बाद भू जल में चला जाता है जील और तालाबों में भी पहुंच जाता है और पे जल के आप उर्ती के लिए एक हमारा पीने का पानी कहां से आता है तालाब, जील, नदी से आता है और जब भूजल ही गंदा हो जाएगा उसमें कीट नासक चले जाएंगे तो यह पूरी तर से खत्म नहीं होते बलकि स्वास्त में बहुत सारी समस्याइं पैदा करते हैं कीट नासक कवक नास नेमा-टाइट कृतंक सामिल है कीट नासक और उर्वरक दोनों में बहुत जादा अंतर नहीं है अंतर बस यह है कि कीट नासक किटानवो को खत्म करने के लिए किया जाता है और उर्वरकों की उपादता बढ़ाने के लिए किया जाता है लेकिन दोनों का जो यह कंपोनेंट्स होते हैं उसके अनुसारं अगर देखें, तो दोनों से जो हमें समस्चाएं होती है, वो सीम समस्चाएं होती है। बहुत जाद अंतर नहीं है दोनों में जैसे के जरी बूटी और मिट्टी के फ्यूगमेंट्स इसमें क्या होता है क्लोरीन यूद्ध हैड्रोकार्बन होता है और गेनों फॉस्फेर्स होते हैं धातू लवन कॉर्बोनेट एसिटिक एसिड डेरिवेटिव आदि होते हैं कित कीटनासक में जो भी चीजे इस्तमाल हो रहे हैं जिसमें कि क्लोरीन यूद्ध हैड्रोकार्बन और गेनो फॉस्फेर्स धातू लवन कार्बोनेट एक्सक्टा एक्सक्टा चीजे हैं यह क्या करते हैं यह नस्ट नहीं होती बल्कि जो हम खाना काते जो खाद में इनको डा रहा है इसका सबसे बड़ा कारण माना जा रहा है अब है थर्मल प्रदूसन थर्मल प्रदूसन क्या है पावर प्लांट और नुकलियर पावर स्टेशन यहां से पानी की थर्मल प्रदूसन की महत्पूर्न श्रोत हैं वहां पानी को ठंडा करने के लिए इस्तिमाल किया ज जल वे पर स Sage के मोद्द प्रुदे करने पर गर्म पानी अपना टापमाद बढ़ा देता है जो मछलि को और जले जीवा मारता है और जले पधा हो में सुसन की दर्द को क्या करता है बढ़ा देता आइज क क्या होगा तो फिर उनकी मिर्यूतियों होने लगती है इसके अलावे हैं रोग जनक जीव घरों से निकलने वाला मल और घरिलू कच्रा रोग जनक जीव हो जैसे कि प्रोटो जोगा कीरे के अंडे बैक्ठीरिया को पानी में डाल देता है और इसे कौन-कन से बिमारिया होती ह पिलिया टायफाई पेच्छिस हैजा तपेदित आदी य decía कि पिलिया टायफाई पेच्छिस हैजा तपेदित ये घरों से निकलने वाली कच्रा इन से प्रे रितमत हुए है आगे हैं खनीज तेल तेल-स तेल और अटो-मोबायिल के धुलाई से शीवर के माध्यम से नदी क पानी में मिल जाता है भूमिगत जल प्रदूसन विशिएस कर सहरों और और अधोगीक छेतरों में भूमिगत जल अब बहुत तदिक सुध्य नहीं रहे गया है भूमिगत जल का जो स्रोत है वो सिवरेज, सिपेज, गड़े, और दोगीक अपसिस्ट, सैप्टिक टैंक, उलवरक कित ना सक और कच्रा आधी इन सब की जो चीजे हैं जो भी हनिकारक तत्व हैं वो सभी भूमिगत जल में मिले हुए रहते हैं तो वो जल पीने लाइक नहीं होता है उसके बाद है समुदरी जल का प्रदूसन समुदर में जो इतने ज्यादा मात्रा में जल हैं उनमें प्रदूसन कैसे फैलता है तो जो भी फैक्टरी से जो भी सिवरेज से नदियों में गंदगी फैलाए जाती है वो लास्टली जाकर कहां चला जाता है समुदर में चला जाता है इस परकार ये सभी प्रकृतिक और मानव निर्मित पानी आधारिक प्रदूसकों के सिंग के रूप में कारी करते हैं मतलब क्या हुआ कि नदी जो पूरी तरह से इंसानों के दोरा गंदा हो चुका है वो आके मिलती है समुद्र में तो समुद्र का जो प्रदूसर ने उसे कहा जाएगा कि ये मानव निर्मित है ना कि प्रकृतिक निर्मित समुद्री प्रदूसर का मुख्य स्रोत के रूप में जाना जाता है तेल, ग्रिस, पेट्रोलियो मुतपाद, डिटॉर्जेंट, सीविज और कच्रा इसमें रीडियो धर में कच्रे नया सामिल हो चुका है इसके बाद है प्लास्टिक प्लास्टिक सबसे आम समंग्रियों में से एक है, हम लोग हर दिनी से यूज करते हैं जिसका उप्यों कप्रों से आटो मॉबाइल भागों तक लगभग हर किसी की निर्मित वस्तुएं बनाने के लिए किया जाता है सही है, प्लास्टिक का जो इस्तिमाल किया जाता है वो आज हम छोटे से छोटी चीज़ों से लेकर के बरे से बरे चीज़ों को बनाने में इस्तिमाल करते आ रहे हैं प्लास्टिक बहुत ही हलका होता है बहुत यह आसानी से तैरता है इसलिए यह क्या होता है महासागर में बहुत दूर दूर तक चला जाता है अभिधिकानस रूप में देखे तो प्लास्टिक बाइयो डिग्रेडिवल नहीं है मतलब अभी Nh상이 बताया गया था नहीं किler नस्ज होने के बाद इनकर प्रारंभिक रूप में इस्तेमाल किया सकता है प्लास्टिक नहीं किया जा-क यह पर्यावरन में स्वभाविक रूप से ब्रेड नहीं करते हैं इसका मतलब क्या होता है कि प्लास्टिक की जो बोतल टॉप जैसी चीजे लंबे समय तक समूंद्र के वातावरन में जीवित रह सकती है एक प्लास्टिक की बोतल समूंद्र में अनुमानित चार सो पचास वर्सों तक जीवित रह सकती है मतलब कि एक बोतल चला क्या है तो वह चार सो पचास वर्स तक उसो कुछ भी नहीं होगा वह खुले रूप में समूंद्र में तैड़ती रहेगी प्लास्टिक मचली पकरने क रेखा 600 साल तक रह सकती है ग्लोबल वार्मिंग इसके बाद आते हैं ग्लोबल वार्मिंग ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण प्रित्वी के तपमान में व्रीधी से ग्लोबल वार्मिंग का परिनाम सामने आता है यह क्या होता है कि पानी के तापमान को बढ़ा देता है और इ वे भी भिलत Benny करनफे मर्मध को और क्या होता है उनकी मिरतियों हो जाती जिसके बाद ग्रितियों होता है कि प्रिभी के सद्स जेल जुजन में ही हो जाती है तो वह तो बाहर निकल नहीं पाया और चीजे हैं उनके मांग बढ़ती ही जा रही है परिनामसरुप क्या होता है इसके फलसुरुप खादान का अधिक उपयोग किया जा रहा है निर्मित गतिवीधियों में वनों की कटाई के लिए मिट्टी का छरन अपरयाप सिवर संग्रा उपचार कच्रा उत्पन होने के पर लैंड फिल उद्योगों में उद्योगों से रसाइनों में व्रिधि अधिक समंगरी में उत्पाद मुता इसके बारे में समझे तो जैसे कि जनसंख्या व्रिधि होती है तो उन्हें रहने के लिए आवास भी तो चाहिए और उतनी बड़ी जनसंख्यां को जीवित रखने बनाते हैं उसके लिए नदियों की किनारे से मिट्टी को काटा जाता है जिसे की नदियों का पानी का बहाव खराब हो जाता है मिट्टी के छरन के करण क्या होता है मिट्टी के छरन के करण पानी का बहाव बिगर जाता है जहां उसे पहुँचना चाहिए आगे के अबादि को उसका परियाप्त मात्रा में संग्रा नहीं मिल पाता है सिवर जुकी जिसका कि सारी गंदगी नदियों में ही झाता है इन सभी विकास के कारण जो है नदियों में प्रदोसन जैयता मात्रा में बढ़ रहे हैं आगे है पसु अफसिस्ट पस्व अफसिस्ट क्या है बारी सोने पर पस्व दुआरा उत्पातित अफसिस्टों को नदियों में बहाद दिया जाता है या अन्य हानिकारक रसाइनों के साथ मिस्ष्रित हो जाता है और फिर विभिन जल जनित रोग जैसे कि हैजा, दस्त, पिलिया, पेचिस और टाइफाइट का कारण बनता है यह important है क्योंकि इसमें पूछा जाता है कि जल जनित रोग कौन-कौन से होते हैं जैसे कि हैजा, दस्त, पिलिया, पेचिस और टाइफाइट यह सभी जल जनित रो बाद के प्रदूसन की रूप में यह जाना जाता है मिती मतलब भूमी प्रदूसन और मिटी प्रदूसन एक हुआ यह प्राकृतिक जीवन के विकास को रोपता है इसमें क्या होता है कि खेती के लिए उप्योग की जाने वाली जो मिटी होती है वन जीवों के साथ साथ बस्ती भी सामिल है यानि कि बस्तियों का निर्मान होता है वनों के कटाई के बाद भुम्मी को साफ करने से मृदा प्रदूसन के सामानी कार्णों में ग्याय टिकाओ खेती के एक तरीके भी हैं खतरनाक अफ्य और मिटी का रिसना खरन के सासत कूरे डालना मृदा प्रदूसन से क्रिसी के विकास में कमी के सासत भुमी और आसपास के पानी को भी जहर हो सकता है मुरीदा प्रदूसन का मतलब हो गया मुरीदा प्रदूसन का तो सबसे पहले मतलब हो गया मुरीदा में यानि की भूमी जो की जमीन है जमीन में किसी भी पॉलियोटेर्स का सामिल हो जाना सो से पहले हमें इसका थोड़ा सा बेसिंग मीनिंग जान लेते तो ग्रीन हाउस एक प्रकार के विक्रण जमाव है जिसके कारण पिर्थवी के वायू मंडल के नीचले स्तर में तापमान में लगातर व्रद्धी हो रही है पिर्थवी पर जीवन को बनाई रखने के लिए नैचुरल ग्रीन हाउस गैसों की मौझूदगी जरूरी है जो की प्रकरतिक रूप से वायू मंडल में उत्पन होती है मानद्वारा हानिकारक गैसों पर उत्प सर्जन से ग्रीन हाउस गैसों का प्रभाव मायू मंडल में तेजी से बढ़ता जा रहा है जिसके कारण प्रित्वी के तापमान में व्रद्धी होती जा रही है और क्या हो रहा है इसे ग्लोबल वामिंग का भी खत्रा बढ़ रहा है प्रित्वी का जो उसक तापमान होता है वो होता लगबग 15 smack और अगर ये ग्रीन हाउस गैस नहीं होती तो इसको तापमान होथा बढ़ रहा है और उसके बाद में क्या हो रहा है ये ग्लोबल वामिंग का भी खत्रा इसे बढ़ गाया है तो आईए जानते तो वायू मंडल में गर्मी को फैलाने वाली गैसों को ग्रीन हाउस गैसे कहा जाता है क्या है गर्मी को फैला रही है कौन सी गैस है ग्रीन हाउस गैस तापमान आज पाए जाने वाले आरामदा है कि यह आज का ओसत तापमान है वो कितना है 15 degree Celsius तो इसका एवरेज एक कोस्चिन बन सकता है कि प्रित्फफी का एवरेज तापमान लगभा कितना है तो वो है 15 degree Celsius बट अगर यह ग्रीन हाउस गयास नहीं होती तो इसका होता माइनस माइनस 18 degree Celsius तो इसका जो तापमान होता वो होता माइनस 18 degree Celsius जो कि बहुत कम होता और उस पर क्या होता कि जो प्रित्फवी पर जीवन संभव नहीं हो पाता ना पेड़ पौधे उपाते ना जीव जन्तू रह पाते ना मनुश्य रह पाते तो इसलिए तापमान में अंतर ग् संतूलीद को प्रभावित करते हैं यानि कि जो green house gases है ये प्रित्फवी के तापमान को संतूलीद करती है जो भी किरने हैं उनको अवस्योज़ अपने अंदर खीच कर पिर्थवी पर जो वायू मंडल उसको संतूलीद करती हैं और उसका तापमान सही बनाए रखने में हेल करता है जिसके परिणांस रूँप पृत्वी वाई मंडल पृणाली और सतह के तापमान का सुध्वामिंग होता है तो इस से क्या होता है कि जो ये ग्रीन हाउस wen ढसाद कर लिए नियुक्त परिकार आए जानते हैं तो यहाँ से बहुत ज़्यादा कोष्टन बनते बनते हैं यहाँ से किन निमली कित में से कौनशी घ्रिंश से हैं या पिर कौनशाइ नहीं है तो आपको यहाँ अप्षिन दे दिये जाते यह थोड़ा साफ याद रखना यहाँ पर तो सबसे पहले हैं कारवन डाई आकसाइड क्या है कारवन डाई आकसाइड है यानि सी ओ टू याद रखना यह जो कारवन डाई आकसाइड है जीवास्म इंधन जैसे कि कोईला प्राकर्तिक गैस और तेल ठोस अपसिस्ट पेड़ो और लकड़ी के उतपादों के माध्यम से वायू मंडल में प्रवेश करते है किससे यह जीवास्म इंधन है और ठोस अपसिस्ट है इनसे वायू मंडल के अंदर आती है और इसके अलावा कुछ राशायनिक प्रतिक्रिया हो जैसे कि सीमेंट के निर्माण के परिणाम सरूप भी है तो जैसे सीमेंट वगरा का निर्माण होता तो भी यह उतपन होती है कारवन डायाकसाइड को वायू मंडल से हटा दिया जाता जब इसे जैविक कारवन चक्र के भाग के रूप में पौधा दुआरा अवसोशित कर लिया जाता तो पौधा क्या होते हैं यह जो फोटोसिंथेसिस के दुआरा कारवन डायकसाइड को अवसोशित कर लेते हैं और जितनी आवश्यक होते हैं उतनी ही वातावरण में रह पाते हैं तो पहली आग हो गई आपकी कारवन डायकसाइड और इसका जो रासाइनिक नाम है वह होता CO2 तो आप यह याद रखना नेक्स्ट आपकी मीथेन क्या है? मीथेन तो यह रासाइनिक नाम होता वह होता CH4 मीथेन का उत्पादन कोईला, प्राकरतिक गैस और तेल के उत्पादन और परिवहन के दोरान किया जाता है किस-किस में कोईला में और जब यह प्राकरतिक गैस है और तेल के उत्पादन में और इसके लावा परिवयन में यानि यातयात में भी ये जो मीथिन गेस उस टाइम निकलते उत्पादित होती है तो मीथिन उत्सर्जन भी पशुधन और अन्य किर्सी प्रताव और नगरपाली का ठोस अपसिस्ट लेंट्फिल में कार्बनिक कच्रे के च्छे के पर नाम सब रूप होता है यानि जैसे पसुओं के द्वारा भी मीथिन का बहुत जाद उत्पादन होता है और अन्य किर्सी कारेकलापों द्वारा भी पसुओं के द्वारा भी और किर्सी कारेकलापों के द्वारा भी मीथिन जो है वो उत्पादित होती है नेक्स्ट है, नाइट्रस आउकसाइड और इसका जो रासानिक नाम है, आप इनके रासानिक जो नाम है ये जरूर रियाद रखना, N2O तो नाइट्रस, आकसाइड, किर्सी और अध्योगिक गतिविदियों के साथ-साथ जीवाश में इंधन और ठोस अपसिस्ट के दहन के दोरान उत्सरजित होती है कब-कब होती है? किर्सी और अध्योगिक गतिविदियों के बाद में इनके बाद में जो ये gas उत्सरजित होती है, उसके साथ साथ में और कब? जीवाश्म, इंधन और ठोस अपसिस्ट के देहन के दोरान, तो ये gas उस टाइम पर उत्सरजित होती है, ओके तो ये तो हो गई, नाइट्रेस आकसाइड, नेक्स्ट है आपके ओजोन, ओजोन का जो असाइनिक ने, ये है, O2, ओके, तो ओजोन खुद को दो रूपे में प्रस्तुत करते हैं, एक होता समताप मंडल और दूसरा छोब मंडल, ये काफी हमारे लिए काफी अच्छी होती है, ये समताप मंडल में स्वाभाविक रूप से तो होती है, इसके लावा, ये जो प्रित्वी पर आने से रोकती है। प्रित्वी पर आने से रोकती है। पानी में घुलनसील नहीं है। लेकिन कार्बनिक सॉल्वेंट्स में घुलता है। इसमें कार्बन आकसाइड की तुलना में 32 साल का वाई मंडलिये जीवन और वैश्विक तापन चमता तेस जार नौसो गुणा अधिक मजबूत है। ये कार्बन डायकसेड से बहुत जादा मतलब आप देख सकते हो। बहुत जादा खतरनाक है। तो SF6 सबसे खतरनाक ग्रीन हाउस गैसों में से एक माना जाता है। तो में यसी के वज़ए से जो ग्लोबल वार्मिंग में महत्पुन यूगदान देती है तो यह सभासर ज्यादा इसीक Wonderful Warming से जो ग्लोबल वाजिग हो रही जोन ओध्यू इसके उप्योग से जुड़े खतरों के बावजूद CHCIF2 का उप्योग कभी-कभी अन्य गैसों के स्थान पर उच ओजोन चरण छमता के साथ में किया जाता है नेक्स्ट है आपके नाइट्रोजन ट्राइट फ्लोराइड यानि NF3 तो क्या है नाइट्रोजन ट्राइट फ्लोराइड एनेफ 3 तो नाइट्रोजन ट्राइट का निर्मान औध्योगिक गैस और रासायनी कंपनियों द्वारा किया जाता है किनके द्वारा औध्योगिक गैस और रासायनी कंपनियों द्वारा किया जाता है इसे क्योटो प्रोटोकल द्वारा ग्रीन हाउस गैस के रूप में मानने था प्राप्त है, यानि जो जापान के शहर क्योटो में प्रोटोकल हुआ था, उसमें इसे बता दिया गया था कि ग्रीन हाउस गैस है, जो की वैस्विक जलवाई परिवर्तन में योगदान करती है, यानि जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, इसमें बहुत जादा रोल अपना यो रोल निभाती है, इसका 570 वर्स के बीच का वैमंडल जीवन है, तो इतने टाइम तक ही रहती है, इस परियावरणी संधी के तहत, सदस्य देशों ने इस गैस के उत्सरजन को कम करने के लिए प् आए, कि वो जो इस गैस को इसका जो उत्पादन है, वो कम से कम करें, नेक्स्ट है, ट्रेटा, फ्लोर, मिथेन, तो आप इन गैसों का जो नाम अच्छे से याद रखना, कोस्चन बनते हैं कि कौन सी गैस है इन में से, और कौन सी नहीं है, ये ग्रीन हाउस गैस कौन सी है तो इसका जो रासानिक नाम होता है, वो होता, C F 4, तो ट्रेटा, फ्लोरो, मिथेन, एक गैर, जो एलनशील गैस है, जो फ्लोरो, कार्बन, परिवार से संबंद दित है, यानि इसी केटेग्री के है, ये भी, फ्लोरो, कार्बन, केटेग्री की, इस गैस में, अलुमीनियम, उत्पादन में हॉल हर्ट प्रिक्रिया का उपयोग होता है कौन सी प्रिक्रिया का हॉल हर्ट प्रिक्रिया का इसके अतिरिक्त यह एक सर्द के रूप में प्रियोग किया जाता यानि एक शीतलक के रूप में ठंड के इसमें थोड़ा सा ठंड बढ़ाने के लिए इसके साजार वर्सों तक होता है वायू मंडल में इसकी कम सांदरता के इस तर के कारण वायू वर्तमान में यह नहीं माना जाता कि इसमें एक महत्पूर्ण विक्रियन संबंदी प्रभाव होता है जिससे वेस्विक तापमान बढ़ता है यानि कि अभी तक यह प्रूफ नहीं हुआ कि यह जो क्लाइमिट चेंज हो रहा है तापमान बढ़ रहा है यह इसकी वज़े से होता है हलाक इसकी उपस्थिती लगातार बढ़ रही है जिससे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है यह ओजोन को नहीं गिराता है तो यह जो ओजोन में छेदो रहा है यह उसका उसके लिए यह रिस्पंजिबल नहीं है आप हम इसके कुछ MCQ solve करते हैं तो प्रदूशन के कारण होता है क्या है ओप्शन A है सल्फर डियाकसाइड ओप्शन B ओजोन ओप्शन C है पेन यह ओप्शन D नाइट्रेस आकसाइड तो इसको सही अंसर होगा ओप्शन C पेन next question आपका chloro-fluorocarbons का इसरोत कौन सा यानी CFC CFC का कौन सा इसरोत है सोर्स क्या है option A है आपका thermal power plant option B है automobile option C है परशीतलन और air conditioning और D है option D उर्वरक तो इसका सही आंसर क्या होगा परशीतलन और air conditioning तो इसका सही आंसर यह है यानी यह AC वगएरा में से यूज किया जाता CFC को okay AC में फ्रिज वगएरा में next है आपका निमलिखित में से कौन सा parameter वाई पानी में प्रदूशन संकेत तक के रूप में उप्योग नहीं किया जाता option A है आपका कुल भंग ठोस option B कॉलिफाम गणना option C next question है निमलिखित में से कौन मिथिन का इस रूप है तो मिथिन कहां से निकलती है option A है wetlands option B foam उद्ध्योग option C thermal power plants option D cement उद्ध्योग तो इसका सही आंसर होगा wetlands option A next question है प्रुद्धुशक के रूप में सत्य ओजोन के अंतिम गठन के लिए सर्जन का इस रूत निमलिखित में से कौन सा है तो option A है आपका परिवहन छेत्र option B प्रशीतन और air conditioning option C है wetlands option D है उर्वरक तो इसका सही आंसर होगा option A परिवहन छेत्र next question क्या है भारत के सहरों में मुख्य रूप से स्मोग होता क्या होता sulfur के आक्साइड है या फिर option B है nitrogen और बिना जले hydrocarbon के आक्साइड या option C carbon monoxide और SPM या option D है sulfur और ozone के आक्साइड तो इसका सही आंसर होगा option B क्या है nitrogen और बिना जले तो next question आपका कौन सी गतिविधी दुनिया भर में जल परदूशन में किसी अन्य के तुलना में अधिक योगदान देती है तो जल परदूशन में सबसे जादा योगदान किसका है option A है आपका किर्शी option B पन विजली उत्पादन option C option D शहरी करण तो इसका सही अन्सर होगा क्रशी क्या है क्रशी खिती और ये आपका next question है निमली खित में से किस देश में कारवन डायाक्साइड गा प्रिति व्यक्ति उत्सर्जन अधिक्तम है यानि कहां पर सबसे जो एक कारवन डायाक्साइड है कारवन डायक्साइड उत्सर्जित होती है second number पर चाइना है next सहरी खेतरों में प्रदूशक गैस कारवन मोनो आक्साइड यानि CO का प्रमुक इस रोत है या ये जो कारवन मोनो अक्साइड है इसका प्रमुक सोर्स हो क्या है option A है थर्मल पावर सेक्टर option D घरेलू छेतर तो इसका सही आंसर होगा option B परिवहन छेतर यानि यातायाद next question आपका इंधन सेल चालित वाहन में उर्जा को देहन से प्रप्त किया जाता है option A मीथेल option B हाइडरोजन option C LPG और option D है CNG तो उसे आपका सही आंसर क्या होगा option B हाइडरोजन next आप वीडियो को पॉस्ट भी करके देख सकते हैं हाल ही के दिनों में सहरी स्मोग से निम्निकित में से कौन से सहर सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ है तो आपने नियूस पेपर वगएरा में भी देखा होगा तो इसका option में बोलती हूँ option A है पैरिस option B लंदन option C लोस अंजल्स और option D बीजिंग तो यह जो इस मोग से सबसे ज़्यादा प्रभावित शहर था वो था बीजिंग क्या है बीजिंग नेक्स्ट कोश्चन आपका ताजे जल निकायों में कार्बनिक प्रदूशन का प्रात्मिक इस रोत है तो इसका option है option A शहरी छेत्रों को बंद करना option B किरसी रूपों से रन ओफ option C मल अप्सिस्ट और option D है और ध्योगिक अप्सिस्ट तो इसका सही अंसर होगा मल अप्सिस्ट यानि जो मल वगएरा होते हैं इनमें सबसे ज़्यादा कार्बनिक प्रदूशन होते हैं और यह इसके प्रात्मिक स्रोथ है next है निमलिकित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैसों के वायू मंडल में सबसे कम निवास समय है यानि जो कौन सी कैसे जो सबसे कम समय तक रहती है तो इसका जो ऑप्षन है वो देखी ज़रा ऑप्षन A है क्लोरो फ्लोरो कार्बन ऑप्षन B कारवन डेयाकसाइड ऑप्षन C मिथेन या औप्षन D नाइ्ट्रस आकसाइड तो इसका सही आंसर क्या है? मीथिन क्या है? मीथिन सबसे कम टाइम तक रहती है परियावराण में नेक्स्ट कोस्चन आपका निमलिखित कतनों पर विचार करे और नीचे दिये गए कोड से सही उत्तर का चयन करे तो देखते हैं आपका पहला कथन है राजिस्थान देश में सबसे अधिक सोर विकिरन प्राप्त करता है दूसरा कथन आपका भारत में दुनियागी पांचवी सबसे बड़ी इस्थापित पवन उरजा है पवन उरजागी अधिक्तम राश्ची का तमिलनाडु द्वारा योगदान है और कथन चार है आपका भारत में यूरेनियम का प्राथ में किस रोध जाद गुड़ा है तो इसका सही आंसर क्या होगा? कौन-कौन से दो कथन जो सही है? एक तो आपका पहला बिल्गुल सही है पहला कथन जो राजिस्थान देश में सबसे अधिक सौर विक्रन प्राप्त करता है और दूसरा कौन से सही है? भारत में यूरेनियम का प्राथ में किस रोध जाद गुड़ा है? तो यह आपके दो कथने सही होगे और इसी साबसे ही ऑप्षन डी करेक्ट है नेक्स्ट कोस्चन है ग्रामीन घरों के अंतर नाइट्रोजन आउकसाइड प्रदूशन के इस रोध हो सकते है? क्या हो सकते है? ओप्षन ए है आपका अन्विक्रत गैस स्टो ओप्षन भी लपड़ी के स्टो ओप्षन सी है केरोसीन हीटर तो इस तीनों में से आपको बताना कौन-कौन से है? अब मैं ओप्षन बोलती हूँ A और B केवल या फिर B और C केवल या फिर B केवल और नेक्स्ट है A, B, C यानि तीनों तो इसका सही अंसर क्या होगा? तीनों है ना A, B, C यानि ये जो तीनों है ये तीनों ही गरामन छेतरों जो प्रदूशन उसको बढ़ाते हैं नेक्स्ट है आपका कुश्चन, बांगलादेश और भारत के कुछ हिस्सों में भूजल में आर्सेनिक प्रदूशन के कारण होता है, क्या है? अप्शन A है अध्योगी कप्सिस्ट के कारण या अप्शन B、 थर्मल पावर प्लांट, अप्शन C है प्राकरतिक प्रूशन इस्षरोत an D, क्रशी पद्धितिया उसको सही आंसर क्या होगा? नेक्स्ट करते हैं निमलिकित वायू प्रदूशकों में जो मानव स्वास्थे के साथ जलवायू को सीधे प्रभावित करता क्या है आप्शन है सूथ, आप्शन B सल्फर डाय आक्साइड आप्शन C, नाइट्रोजन के आक्साइड या आप्शन D, क्लोरो फ्लोरो कार्बन इसका जो सही आंसर होगा होगा All सभी यानि सभी तो इसका सही आंसर होगा All तो इसमें आंसर की गलत दे रखा Next है सहरी छेत्रों में वायू प्रदूशक की पहचान करे जो आखों को परेशान करता और मनुस्या के स्वास्थन तंत्र को भी नुकसान पहुचाता है क्या है Option है Particulate Matter Option B Nitrogen के Oxide Option C Surface Ozone Option D Carbon Monoxide तो क्या है वो Surface Ozone क्या है Surface Ozone सही आंसर है Next है भारत की प्रमुख नदियों में जल पूर्दूशन निमले खित में से किसका सबसे बड़ा इस्रूत है Option है अनुक्चारिक सीवेज Option B किरसी रन ओफ Option C एनिमित लगूध ध्योग और Option D धार्मिक पृत्थाए तो इसका सही आंसर होगा अनुक्चारिक सीवेज यह बेकार के मतलब जो सीवेज खराब हो चुके गलत तरीके से सीवेज बनाए गया यह सबसे ज़्यादा प्रमूग कारण है किसका नदियों में जलबरदूशन का Next है आपका question निमलिखित में से कौन सा एक पानी के द्वारा हुआ रोग नहीं है तो यह द्वारा हो गया याँपर option A आपका type fight, option B hepatitis, option C है cure option D is dango तो इसमें से कौन सा रोग जो पानी के द्वारा नहीं होता पानी के कारण नहीं हो तो वो क्या है ? डैंगू यह मच्छर के कारणी जो रोग है यह पानी के द्वारा होते है अंतर रास्टे परियावरानी समस्याओं के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले हमारी परियावरानी समस्याओं वो है ओजोन पुरत रिक्तिकरन जो कि ओजोन में छेद होगा उसके बारे में क्या-क्या परेशानियां आ रही है यार क्यों हुआ है तो चलिए इसके बारे में बात करतें, तो ओजोन लेयर, डिपलेशन, पिर्थवी के वायु मंडल को तीन छेतरों में विभाजित किया गा, जिसका नाम है, एक तो हो गए छोब मंडल, दूसरा हो गए स्टेटो स्फियर, और तीसरा हो गए मैसो स्फियर, तो स्टेटो स्फि हल्के नीले रंग की औरजून गेस का केंदरित होता, यानि इसमें क्या होती है, तीकि हल्के हल्की हल्के स्फि जो कि ओजोन गेस का केंद्री थे ओजोन गेस ऑक्सीजन के तीन प्रमाणूओ ओथ्री वाले अणूओं से बनी हैं। किर्णों से हमारी पृत्वी की रक्षा करता समताप मंडल पाने से रोकती है। और वहां पर जो आवस्टक जो किर्णे हैं उनको हमारी पृत्वी पर बेज देते और बाकी को उपर ही रोक लेती है। ओजोन वातावर्ण में स्वाभाविक रूप से उत्पनवा नस्ट हो जाती है। और हाली में जब यह एक अच्छी तरह से संतुलित प्रिणत हुआ है। ओजोन का गठन तब होता है जब ऑक्सिजन अनू 240 नैनोमीटर से कम तरंग देरगे के साथ में पराबैंगनी विकरण को अफसोसित करते। इसका जो ओजोन को निर्मान कब होता है। जबकि ऑक्सिजन के अनू 240 नैनोमीटर से कम तरंग देरगे के साथ में विकरण को अपने अंदर में अफसोशित कर लेते और वो नस्ट हो जाते हैं। तब यह दो सो नमबे नैनोमीटर से अधिक तरंग देरगे के साथ में पराबैंगनी विक्रण को अशोशित करता है और जो हानी कारक किरने हैं उनको आने से रोपती हैं और जोशोशन परतकी अधिकांस कमी के लिए सबसे अधिक जम्मेदार पाया गया है मतलब ओजोन की जो छेद हुआ उसके लिए सबसे जम्मेदार क्या है क्लोरिन और ग्रोमीनी होगी ओजोन रिखती करन प्रिक्रियत तब सुरू होते हैं जब CFC और अन्य ओजोन घटाने वाले पदार्थ वायू मंडल में उतसरजित होते हैं यानि कि जो ओजोन में छेद होता वो कब होता है जब CFC यानि फ्लोरो फ्लोरो कार्बन CFC का फुल फ्लोरो कार्बन जो कहां पे यूज होती है रेफिजरेटर और एर कंडिशनर में प्रिजम और इसी में ये कैस यूज होती है और क्या है जो दूसरे ओजोन घटाने वाले पदार्थ है ओडियस ये वायू मंडल में बहुत जादा उतसरजित होते हैं बढ़ते हैं हवाय कुसलता से मिश्रन करते हैं समान रूप से ओडियस को छोब मंडल में वित्रित कर द देती है ये ओडियस योगिक बारिस में नहीं घुलते क्या है बारिस के साथ में नहीं घुलते और क्या कर देते हैं बहुत इस्थिर होते और इनका जीवन का लंबा होता और यह क्या धीरे ओजोन में छेद करने लगते ओजोन को तोड़ने लगते हैं इसलिए ओजोन परत पृत्वी पर पौध और पसु जीवन के लिए तदी के फायदे मंद है. क्यों है फायदे मंद हौज़ों कैसा हमारे लिए? क्योंकि यह जो अल्टा वाइलेट के लिए कीड़ने हैं उनको हमारे पास आने से रोकती हैं. जिससे के भूसारी बीमारी उस iodo में बच जाते हैं इस इंग पॉत्धहू के लिए पूसु जीवन के लिए बहुत जाधा फायदा है जो सूरज के विकरण के खतरनाख हिसे को चान देती है और केवल लाब दायक भाग को ही पिर्थवी तक पहुचने देते हैं जितना जरूर यह उतना ही हमारी पिर्थवी तक आप पहुचता है अगर सारी किरने आ जाएंगे तो क्या होगा इतनी जाता गर्मी बढ़ जाएगी कि जो पेड़ पौदे ना तो वो हो पर अब देखते हैं और जोण परत की कमी के प्रभाव क्या क्या हो रहे है सबसे पहले मानवा पस्सास्ते पर प्रभाव पड़ रहा है Saur UV यानि सूरिय की जो Ultra Violet किरने हैं वो बढ़ते प्रवेसे आंखों के रोग हो उनसे क्या क्या हो रहा है सबसे ज़्यादा आंखों के रोग हो रहे हैं तोचयक एंसर और संक्रामक रोग ये सबसे ज़्यादा इसके संभावित खत्रे हैं इसके अलावा माना स्वास्ते पर भी ये उच्छ प्रभाव पढ़ने की संभावना बनी रहती है नेच्ट है इस्थले पौधव पर क्या प्रभाव है यह पौधव के सुमदाई के लिए अप्रतेक्स रूप से प्रभावित कर सकता है जिसके प्रणाम सबुप पौधव के रूप द्वित्यक चपापचय आदी में परिवर्तन होते है यानि कि जो पौधव अगरा होते है वो सूर्य की रोसनी में तो अपना भूजन बनाते है प्रकास अंसलेशन दुआरा तो अगर बहुत जादा मात्रा में प्रकास रहेगा और जो खराब अल्ट वालेट करने वो आएंगी तो क्या है पेड़ पौधे पे जीवित नहीं रह सकते जलिय पासित्यकी तंतर पर प्रभाव तो इसका जलिय पासित्यकी तंतर पर क्या प्रभाव पढ़ेगा उचन कटी बंदिया और उपगरहों में विकरण के उचिस तर से जो टन के वितरण को प्रभावित हो सकता है जो जलिये खाद जालों की नीवे बनाते हैं यह किस-किस के लिए बहुत जादा दिक्कत कर सकता है मचली हो गई, जींगा मचली, केकडे, उभैचर और अन्य जानुरों के सुनवाती विकास चरणों को भी नुक्सान पहुचा सकता है सबसे गंभीर प्रभाव प्रजनन चमता और बिगड़ा हुआ लारवा विकास कम हो रहा है नेक्स है, जैव भू रासायन चक्रों के प्रभाववरा ऑएम के यह जर्वछ परद्क कम के तो है, हैं तो किसको सब जो ग्रिन हाउस गया से जैसे कारवन डाय एक्साइड हो गई कारवन मोनो एक्साइड हो गई तो यह सबसे जदर इसको प्रभावित कर रही है कि भाईयो कि गनवत्ताप स्टाहसूरा इस स्टेटोश फैरिक ओजोन की कमी और UV विकरण की बढ़ती पैट के परिणाम सरूप ट्रेसोस्फियर की रासाइनिक पृति किरिय सीलता को नियंतरित करने वाले प्रमुख ट्रेस गेसों की उच्छ फोटो पृत्थकरण दर होती है जो की इसके द्वारा सबसे ज़्यादा गंबीर खत्रे में है तो ये तो हो गया है ओजोन से संब्दें समझ से नेक्स्ट है हमारे ग्लोबल वार्मिंग तो ग्लोबल वार्मिंग क्या है Global warming पिछली 1 से 2 सताब्दियों में पिर्थवी के सतह के पास ओसत वायु तापमान बढ़ने की घटना क्या है जो पिर्थवी का तापमान लगातर बढ़ रहा है पिछली 2 सताब्दियों से तो ये उसकी ओसत बढ़ने की घटना को ही हम Global warming कहते है यानि पिर्थवी का जो तापमाना है वो जितना लगातर बढ़ रहा है यही घटना क्या कही जाएगी ग्लोबल वर्मिंग 20 वी सतापदी के बाद जलवाई वैज्यानिकों ने विभिन मौसम संबंदी घटना हो जैसे कि तापमान वर्सा और तूफान और जलवाई उपर संबंदीत प्रभाव के विस्तरत अवलोकन एकत्रित के थे ग्लोबल वर्मिंग पैदा करने वाली प्रमुक ग्रीन हाउस गैसे हैं उनमें सबसे प्रमुक कौन के कारवंडाई आकसाइड क्या है जो ग्लोबल वर्मिंग पैदा कर रहे हैं सबसे प्रमुक गैस कौन से हैं उनमें कारवंडाई आकसाइड भले ही बहुत कम मात्रा में निकलते हो इसके लाव CFC का Global Warming में महत्पून कर्वन योगदान है, क्रवन डायकसाइड के लावा भी CFC भी गैस है, जो कि क्लोो फ्रोरो कार्वन है जो कि यह Global Warming में बहुत जादा महत्पून है, क्रवन डायकसाइड वायू मंडल में सबसे अधिक रोकने वाले ग्रीन हाउ प्रिथ्वी के वातावरान में कारवन डे-स involved, मीथे, नाइट्रस अक्साइड और फ्लोराइड युक्त गैसों जैसे ग्रीन हाउस गैसों के साथ सूरे की उट जागे संपक के कारण होता है यज गैसे होती है सूरे की उट जागे साथ में किरिया करती है और क्या है सूर्य प्रित्वी का तापमानों उसको बढ़ाने में बहुँ जादा भूमी का निभाती हैं अब देखते हैं ग्लोबा वामिंग के क्या क्या प्रभाव पढ़ते हैं सबसे पहले तो समुंदर के इस तर में सामाने तोर पर जलवाई परिवर्तन तेजी से होता है और नेक्स ने भूजन की कमी और भूग जल संसादन दुनिया भर में वर्सा और वास्पिकरन पैटर्न के परिवर्तन के रूप में परिभावित होंगे इस से किर्सि उत्पादन परिभावित हो गया जो प्रिषि से सबसे ज़ाद परिभावित होगा भूजन की कमी आ जाएगी क्योंकि जो फसल है उनको जो उचित से जाद ताप मान मिलेगा तो क्या है फसले जलकर राख हो जाएँगी खाद सुरक्षा को खतरा होने की संभावना है और कुछ चेतरों में भोजन की कम्य और भूख का अनुभा होने की संभावना है जैव विविद्धता का नुकसान पृत्वी पर जीवन की विविद्धता और इसकी जैविक विविद्धता को संदर्वित करता है यानि जो पृत्वी पर जैविविद्धता है उसको भी यह ग्लोबल वामिंग काफी हद तक नुकसान पहुचा सकता है पौधो जैसे की पौधो जानवरा सुक्षम जीमों की परजातियों इनकी संख्या इनकी परजातियों में जीन की भारी विविद्धता ग्रह पर विबिन पारिस्थिती की तंतर जैसे की रेगिस्तान वर्सवन और प्रवाल वित्या सभी एक है जैविविद्धता वाले पृत्वी का हिस्सा है तो क्या है ग्लोबल वामिंग के दोरान इने भी बहुँ जादा नुकसान उठाना पड़ता है और फ्यूचर में हो भी सकता है कि पूरी तरह से समप्त हो जाए जैविविद्धता वास्ता में पारस्थिती की तंतर की उत्पादक्ता को बढ़ाती है जहां प्रतेक प्रजाती चाहे कितनी भी छोटी हो सभी की महत्पुन भूमिका होती है जो पारस्थिती की तंतर की उत्पादक्ता को बढ करने की छमता रखने में सक्षन बनाती है तो नेक्स्ट है हमारा परियावर्ण और स्वास्थे के लिए इंतरास्थे दिवस इसमें क्या है अब यह कुछ प्रमुख डेट्स हैं तो आपने अच्छे से याद रखना कब कौन सा दिवस मनाए जाता है तो सबसे पहले जन्वरी में जन्वरी में क्यों दिवस है प्रमुख राष्ट्य विज्ञान एवं कथा दिवस क्या है मतला नेस्मेल साइन्स डे कम मनाए जाता है सम्तु राष्ट्य अमेरिका में हो 26 जन्वरी ठीक है कम मनाए जाता है 26 जन्वरी को यह मतले नाप नेक्स्ट है विश्व हसी दिव 10-12 बारजंवरी को और ये किनकी याद में मनांए जाता है यह है १िवेकनन्द की याद में मनाया जाता है। नेस्ट टहिक फरर्वरी में कौन सा आता है फर्वरी में माता विश्व कैंसर दिवस तो ll Germona जाता चाहस quella तर समांदमीन चोरर घाप मार्च से संबंधित कौन-कौन से दिवस है तो सबसे पहला विशु वन्य जीव दिवस ये कम मना जाता Wild Life Day ये कम मना जाता 3 मार्च को और अंतराष्टे महिला दिवस Woman Day वो मना जाता 8 मार्च को विशु नींद दिवास ये 17 मार्च को नेक्स्ट है अंतराष्टे खुसी का दिन यानि खुसी दिवास का मना जाता है happiness day वो है 20 मार्च को नेक्स्ट है अंतराष्टे वन दिवास ये 21 मार्च को नेक्स्ट है मानवा दिखार दिवास दक्षिन अफ्रीका का ये भी किस मार्च को मना जाता है और विश्व जल दिवस वाटर डे का मना जाता है ये 22 मार्च को अब अपरेल से सम्बंदित कौन कौन से दिवस है सबसे पहले विश्व स्वास्त दिवस ये का मना जाता है साथ अप्रेल को कब साथ अप्रेल को क्या है वर्ल्ड हेल्थ डेग नेक्स्ट है विश्वे हेमुफीलिय दिवास ये कम मना जाता 17 अप्रेल को नेक्स्ट है इस मार्कोर इस्थलों के लिए इंतरास्थी दिवास ये कम मना जाता 18 अप्रेल को नेच्स्ट है प्रिथ्वी दिवस यानि अर्थर डे कम मनाये जाता वो 22 अपरेल को याद रखना बहुत ज़ाद इंपोटेंट है मलेरिय दिवस 25 अप्रेल माई मैं कौन कॉन से विशो हसी दिवस कम मना जाता माई का पहला रविवार अंतरास्टे शर्मिक दिवस वो कम मना जाता एक माई को अंतरास्टे आहर दिवस एक छह माई को परिवारों का अंतरास्टी दिवस 15 माई, पौधा सनरक्षन दिवस 18 माई, जैविक विधता का अंतरास्टी दिवस 22 माई, नेक्स्ट विशु ओरियन्टेरिंग दिवस 24 माई, और विशु थाइराट दिवस ये 25 माई, विशु तंबाकु निशेत दिवस ये 21 माई, और नेक रएटे जून में कौण कौन शाटते से निए शनक का चैनल केंसर सर्वाइवर्स states रास्ट्य के परियावरण प्तूस्बी से यह बहुत जहादे ऑन्या विशु महासागरी दिवस ये 8 जून को, विशु रक्तदाता दिवस ये कम मना जाता है, जून 14 को, और युवा दिवस दक्षन अफरीका का 16 जून को, विशु मानवतवादी दिवस 21 जून, विशु हाइडरोग्राफी दिवस 21 जून, अंतरास्टे योग दिवस ये भी 21 ज जाते तो आप इन तीनों का असानी से याद कर सकते अंतरास्टे भेट दिवास वह 25 जून को नसीली दवाओं के दुरुपयोग और अवेद तर्सकरई के खिलाफ अंतरास्टे दिवस कम मना जाता है 26 जून को अब जुलाई के देखते हम कौन कौन से स्पेसल दिना इसमें है सबसे पहले राष्टे चिकित सक्ध दिवस भारत मेए यानि डॉक्तर स्के लिए स्पेसल डेकॉन से राष्टे चिकित सक्ध दिवस और एक कम मना जाता है एक जुलाई को विस जंग संख्य दिवस ये 11 जुलाई को विशल हेपिताइटीन दिवस ही беспomina voter 25 जुलाइग िवस को और 17 बाग दिवस 29 जुलाइगative को नेक्स्त है अगस्त के कॉन कौशी मेहितोई पोन दिवस है कि राष्ट महीले दिवस या दक्षिना अफ्रिका में एन पालाइगा मिना जाता है नऊ अगस्त को वैसे जो वल्ड का वल्ड वुमन्स डे है वो होता आठ मार्च को तो दक्षिन अफ्रीका का इतना थोड़ा संतर याद रखना आप इसका अंतरास्टे युव दिवस 12 अगस्त को और जो हमारे भारत का वो होता 12 जन्वरी को वल्ड के लिए तो ये 12 अगस्त हो गया और जो हम आप देखते सितमबर के कौन से महत्पून दिवस है गगन्चुंभी दिवस 13 सितमबर को अंतरास्टे धर्मार्थ दिवस जब अक्टूबर का दूसरा गुरू वार ऎनी व्रस्पतिवार आता है थस्डे तब वीषो द्रस्टी द्वास मनाय जाता है प्रितेयक अक्टूबर में व्रद व्यक्तियों अंतराष्टे दिवस एक अक्टूबर अंतराष्टे कॉफी दिवस एक अक्टूबर और विशु साकारी दिवस ये भी एक अक्टूबर तो ये तीनों एक दिन मनाए जाते हैं नेक्स्ट अंतराष्टे पसु दिवस ये चार अक्टूबर विष्रु मांसिक श्वास्थे दिवस 10, अक्टूबर, अंतरास्टे बालिका दिवस 11, ग्लोबल हैंड वाशूंग डें ये हैं 15, अक्टूबर, और विष्रु खाथ दिवस 16, गरीबी उनमल्यम के लिए अंतरास्टे दिवस 17, विष्रुपोलिय दिवस 24, इंटरसेक्स तोलेटलो धोरेड दिम्दाblind रुकता दिवास 26 अक्टूबर और नवंबर में कौन कौन से आते लिविशु मदू मे दिवास 14 नवंबर बाल मतला हमारा देस .चुणेस वि यॉता आये ेंडिया में होता बाल दिवास जो उता चिल्द्रन्सillar भारत में होता और विशु सोचाले दिवस 19 नवंबर कम मना जाता वर्ड टॉलेट डे 19 नवंबर और रास्ट्य दुख्ध दिवस भारत में कम मना जाता रास्ट्य दुख्ध दिवस ये 26 नवंबर आप देखते हैं दिशंबर के कौन से महत्पून दिवस हैं सबसे पहले है विशु एड दिवस क्या है विशु एड दिवस ये है एक दिशंबर को बहुत जादा इंपर्टेंट है सेकेंड है विशु मृदा दिवस ये है पांच दिशंबर थर्ड है अंतरास्टी नागरिक उड्डियम दिवस साथ दिशंबर नेक्स्ट है मानवधिका दिसम्बर नेक्स्ट बहरीन राष्टी दिवस 16 दिसम्बर और नेक्स्ट अंतरास्टे चाय दिवस हो है 15 दिसम्बर ओके तो यह आपके महत्पुन दिन होगे अब हम इसके कुछ एंजी क्यू सॉल कर लेते हैं नागया प्रोटोकल किस से संबंदीत है बताय था मैंने किस से ऑप्शन है जलवायू परिवर्तन से ऑप्शन भी ओजोन की कमी से या फिर ऑप्शन सी खतनाक अपसिस्ट से या ऑप्शन दी जैव विविदता यानि बायो डाइवसिटी से तो अंसर क्या होगा जैव विविदता से तो ये नागया प्रोटोकल किस से संबंदीत है जैव विविदता से नेक्स्ट है निमलिकित में से कौन मानविकास सुचकांक का मापक नहीं है यानि जो मानविकास सुचकांक होता है उसका मापक क्या नहीं है ऑप्शन है ये भी, option B, सकल ना मंकन, option C, लिंग अनुपाद, और option D, जीवन प्रित्याशा, बनला ये तीन होता है, बस ये option C नहीं है, लिंग अनुपाद, इसके आधार पर मानविकास को नहीं ना पा जा सकता, नेक्स्ट कोस्चन है, क्योटो प्रोटकल की से संभन दीत है? तो option इसेshore होते है, आप्शन भी, खतरनाक अप्सिस्ट, आप्शन C, जलवाईव, परिवरतन ये option D, प्रवान उर्जा, तो ही किस से संभन दीत है, option C, जलवाईव, परिवरतन से? किस से जलवायू परिवर्दन से नेक्स्ट कोश्चन है भारत में हाली में लंच किये गए वायू गुणवत्त सुन्च कांक में कौन सा प्रदूशक सामिल नहीं है क्या है option A है कार्बन मोन अक्साइड यह option B ठीक कन पदार्थ यह ठोस हो गए यहाँ पर क्लोरो फ्लोरो कार्बन नेक्स्ट कोश्चन है प्रति व्यक्ति पानी का उप्योग इन देशों में अधिक्तम है कौन सा देश है जो हम पर सबसे ज़्याद़ पानी का यूज किया जाता है option A USA, option B यूरोपिय संग, option C चीन, option B भारत तो सबसे ज़्याद़ पानी का यूज कहां पर किया जाता है प्रति व्यक्ति जो अधिक्तम है वो यूरोपिय संग में है next question है रास्तिय जलवाई परिवर्तन नीती के भाग के रूप में भारत सरकार वर्स 2030 तक नवी करनिय उर्जा की इस्थापिच चमत बढ़ाने के लिए यूजन बना रही कितनी चमत बढ़ाने के लिए option A है 175 GW option B 200 GW option C 250 GW option D 350 GW तो वो कितनी यूजन बना रही है भारत सरकार जो वो 350 GW यानि option D is correct answer next है सतत विकास लक्षो को प्राप्त करने के लिए विशिष्ट लक्षे है कब तक ये प्राप्त करने सतत विकास लक्षे है कब तक इनके जो टाइम है वो कितना है option A है 2022 तक option B 2030 तक option C 2040 तक या option D 2050 तक तो इसका सही answer होगा कई बार question में पूछा जा चुका है 2030 तक जो हमाई सतत विकास लक्षे है 2030 तक हमें प्राप्त करने होगे next है भारत सरकार ने वर्स 2022 तक बायो मास में बिजली उत्पादन का कितना लक्षे रखा है 5 MW 25 MW 15 MW ये 10 MW तो इसका सही answer होगा 10 MW तो यानि भारत सरकार ने बायो मास से 2022 तक 10 MW बिजली उत्पादन का लक्षे रखा है next question है विशू मौसम विज्ञान संगठन WMO का उत्देशे वर्स 2010 से 19 के दोरान वर्स 2009 में 19 में 5 बिजली मौसम संबंधी आपदाउ से होने वाली मौतों की संख्या को कम करना कितने प्रतिशत मौतों की संख्या कम करना वो है option A है 25 प्रतिशत option B 50 प्रतिशत option C 75 प्रतिशत option D 80 प्रतिशत तो कितने कम कर सकता हूँ option B 50 प्रतिशत तक next question है किस देश में हाली में hydro-fluorocarbons HFC को चरणबद करने पर अंतरास्टे समझाते पर हस्ताक्षर किये गए थे कहां पर किये गए थे option है Ravanda option B मोरक को option C दक्षिन अफ्रीका और option D है Algeria तो इसमें सही आंसर क्या है Ravanda यहां पर ही HFC को चरणबद करने के लिए अंतरास्टे समझाते पर हस्ताक्षर होई थे कहां पर Ravanda next question आपका वर्स 2022 तक लगू जल्विदूत परियोजनाव से बिजलिवत पादन के लिए भारस सरकार का लक्ष क्या है option A 1 GW option B 5 GW option C 10 GW option D 15 GW तो इसका सही आंसर होगा option B यानि 5 GW लगू जल्विदूत परियोजनाव से भारसरकार विजली उत्पादन करेंगी कितनी 5 GW रास्टे परियावरान अपीलिय प्राधिकरण और इंग्लिश में बोलते हैं National Environment Appellate Authority यानि NEEA तो इह हो गया अब हम जानते इसके बारे में क्या होता है रास्टे परियावरान अपीलिय प्राधिकरण तो परियावरान और वनमंत्राल द्वारा रास्टे परियावरान प्राधिकरण की स्थापना की गई थी जो की कुछ पृतिबन छेत्रों में परियावरान मंजूरी से संबंधित मामलों को देखता है तो इसकी जो स्थापना की गई थी वो परियावरण और वनमंत्राले द्वारा की गई थी तो ये question बन सकता है इसलिए आप ये बात याद रखना छिसे किसके द्वारा की गई थी इसकी स्थापना वो की गई थी परियावरण और वनमंत्राले द्वारा तो राष्ट्या परियावरण अपीले प्राधिकरण या प्रियावरण मंत्राले ने मिलकर इसकी स्थापना की थी रास्टे इस्तर पर कुछ हद तक परियावरण न्याले स्थापित करने में भारत का पहला प्रियास रहा है तो ये भारत का पहला प्रियास है यानि भारत का पहला रास्टे इस्तर पर परियावरणी संबंदी न्याले है विभिन देशों में परियावरण न्याले कारयात्मक रही है विभिन नेर्णों में भारत के सर्वोच न्याले ने पर्यावरणी मुद्दे के संबंद में अब तक पर्यावरण न्यालों और विशेज न्यालों के गठन के आवशकता पर प्रकास डाला यानि सरवोच न्याले के दौरा यह बताया गया है कि हमारे देश में भी एक ऐसा न्याला होना चाहिए जहां पर परयावण से सम्बंदित अपीले की जा सके वहां पर उन से परयावण से सम्बंदित शिकाइतों का निप्टारा किया जाए इसका जो मुख्य उद्देश से था वो था कि लोगों की शिकायतों को ध्यान में रखते हुए अपनी पेक्षा से संबंदित था और इस पर ध्यान केंदरित किया जा यानि परियावरण से संबंदित लोगों की क्या क्या शिकायते हैं परियावरण को नुक्सान हो रहा है तो उस बारे में अपनी राय व्यक्त करना और उन पर कुछ परियावरण संबंधी जो पृतिबंध लगाना हाला कि NEEA अब राष्टे हरित अधिकरण विद्धेग 2009 के पारित होने के मद्दे नजर रस्त कर दिया गया है अब नेक्स्ट है नेशनल ग्रीन ट्रीबिनल यानि हम इसे शौट में NGTV बोलते हैं आप लोग कई बार न्यूज में इसका नाम सुने चुके होंगे तो नेशनल ग्रीन ट्रीबिनल क्या है NGTV की स्थापना 8 अक्टूबर 2010 को केंद सरकार दुआरा इसमें केंद सरकार ने की गई थी इसकी स्थापना जो कब 8 अक्टूबर 2010 को पारित राष्ट्य हरित अधिकरण अधिनियम 2010 के तहत की गई थी केंद सरकार का गोसित उद्देश है परियावरन, सनरक्षन, वनो के सनरक्षन और परियावरन कानून के उलंगन के कारण लोगोया संपत्ति के हुए नुकसान ये चटिपूरती के लिए मौावजय की मांग के लिए एक विस्शेश मैंच प्रदान करना था क्या था इसका जो मुख्य उद्दे से था एक तो ये था कि जो परियवरान को सनलक्षन देना यानि परियवरान को किस प्रकास से हम सनलक्षित कर सकते ये सरकार के द्वारा ये उसके लिए कानून बनाये गया था इसके लाव बनों को सनलक्षन और जो की परियवरानी कानून लंगन के कारण जो लोगों का नुक्सान हुआ है संपंति का नुक्सान हुआ है उनकी छतिपूर्थी के लिए उनको मुआवजा प्रदान करना इसके लिए एक विसेज मंज प्रदान बन गया था और उनको अनुमुतिया देना NGT की चेयर परसन सुप्रीम कोट की एक रिटायर्ड जज है जो इस टाइम पर चेयर परसन है वो NGT की वो अभी सुप्रीम कोट की रिटायर्ड जज है जिनका हेड़ कार्टर दिल्ली में है तो इसका जो चेयर परसन होते हैं हमेशा NGT की चेयर परसन होते हैं वो हमेशा हो सकता और जो headquarter होता है इसका वो होता दिल्ली में कहां पर दिल्ली में question बन सकता है कि इसका headquarter कहां पर है तो वो है दिल्ली में और NGT का chair person कौन होता तो वो होता supreme court का retired judge अन्य न्याइक सदस्य यानि कि जो इसके अलावा chair person के अलावा जो अन्य सदस्य होंगे वो उच न्याइक यानि हाई court के retired judge होंगे वो भी हाई court के retired सेना न्य वर्त न्याइदीस होंगे अजुआ हैं Do next एो एंजी टी कि प्रमुख पीठ रास्टे राजगानी नहीं दिल्ली में पुने प्रोणे पिष्ट से संबंदित मामलों को पुने वाली बेंच देखती इसके लावा भुपाल है भुपाल में कौन से मध्ध्य छेत्र पीठ यानि जो मध्ध्य के मामले है वह भुपाल वाली पीठ देखती इसके लावा चिन नहीं की है पीठ जो की दक्षणी है जो इसकी दक्षणी ब्रांच है और इसके से लावा जो कोलकतव वाली है वो पूर्वी ब्रांच इसकी पूर्वी भीठ है इन में छेते पीठों के साथ स्थापित की गई है पृतियक बेंच के पास में एक छेतर के कई राज्यों को सामिल करने वाले एक निर्दिष्ट भोगोलिक छेत्रा अधिकार होता तो यह पीठ है यह अलग-अलग छेत्रों को अलग-अलग राज्यों को भी इसमें सामिल कर सकता है है तो यह तो हो गया एंजीटी और एन एए एक बारे में अब हम देखते क्यों टो प्रोटकॉल क्या है जलवाई परिवर्तन पर संयुक्त रास्टे ढाचे के यानि जो संयुक्त रास्टे संग है उसके सम्मेलन से जुड़ा एक अंतरास्टे समझाता है यानि कि वो अपने देश के अंदर कुछ गैसों पर बाध्यकारे उत्सरजन को कम करने के लिए लक्ष निर्धारित करता है तो Kyoto Protocol Greenhouse Gas उत्सरजन में देशदर देश कटोती के बीच पहला समझवता था यानि जो Kyoto Protocol था ये Greenhouse Gases थी उनमें कटवती करने से संबंदी था Question बन सकता है कि Kyoto Protocol किस से संबंदी था तो वो था Greenhouse Gases से संबंदी था यानि कि जो उनका उत्सर्जन बढ़ता जा रहा है उसमें किस प्रकार से कटवती की जाए क्योंकि जो ग्रीन हाउस गैसे हैं यह environment climate change में सबसे ज़्यादा नुकसान देते हैं इन ग्रीन हाउस गैसों से ही जो environment है वो हमारा change हो रहा है global warming बढ़ रही है तो विभिन देशों के मद्दे ऐसा समझाता क्या गया क्योटो में जो कि उन देशों पर वाद्ध्यकारी उत्सर्जन की कमी करता है जिससे कि वो लोग वो देश अपने यहाँ पर ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन में कमी करें और जो यह environment है यह ज़्यादा खराब ना हो क्योटो UN Framework अविसकार Convention on Climate Change यानि UNFCCC से उबरा यानि कि जो इसका जो यह बना ही यहां से बना किसके दुआरा बनाए गए है UNFCCC जिसे 1992 के मेगा मिटिंग के लगभग सभी राष्टे दुआरा हस्ताक्ष्रित क्या गया मतलब इसका एक सम्मेलन हुआ था किसमें हुआ था यह 1992 में United Nations Framework Convention on Climate Change क्या है United Nations Framework Convention on Climate Change पर 1992 में एक जो समझाता हुआ था जिसमें इसका Kyoto Protocol का गठन हुआ था हम इसे पृत्वी के सिखर सम्मेलन के रूप में भी जानते हैं तो यह पृत्वी सिखर सम्मेलन भी हम इसे कहते हैं अगर हम इसके डेट के बारे में बात करें जहां से डारेक्ट कोस्चन पूछे जाते हैं तो 11 दिसम्बर 1977 में को यानी 11 दिसम्बर 1977 में को क्योटो जापान में क्योटो प्रोटे काल को अपना गया, जापान का शहर क्योटो वहाँ पर ही इस प्रोटे कॉटे को अपना गया और 16 फरवरी को यह लाग हुआ संपूर्ण विच्व के देशों के लिए लाग हुआ जिन जिनों ने इस पर signature किये थे उन सभी रास्टों के लिए वाध्यकारी हुआ प्रोटकॉल के कार्यान वेयन के लिए विस्तरत नियम 2001 में मौरक्यों के मारकेस में कॉप 7 पर अपनाए गए थे जो इसके लिए नियम थे वो कब अपनाए गए थे 2001 में कहाँ पर मौरक्यों के मारकेस में और इन्हे ही हम क्या कहते मारकेस रिकॉर्ड कहा जाता है इनको ही क्या मारकेस रिकॉर्ड कहा जाता है तो ये तो हो गया क्योटू प्रोटकॉल अब नेक्स्ट है हमारा नागोया प्रोटकॉल अगर हम इसके थोड़े background के बारे में बात करें तो सईंगतरास्टे महासभा द्वारा वर्स 2010 को जय विविधता के अंतरास्टे वर्स तथा 2011 से 2020 तक के दसक को सईंगतरास्टे जय विविधता दसक के रूप में घुसित किया गया कब यानि सन 2010 को तो हमने जो ये संयुक्त रास्टे महासाबा ने उसको जय विविदता के अंतरास्टे वर्स के रूप में घोसित किया गया और इसके अलावा जो सदी है वो 2011 से 2020 तक की जो सदी है न इसको संयुत रास्ट जय विविदता दसक के रूप में घोसित किया गया तो इस प्रोटोकॉल के सदस्यों को वर्स 2020 तक ABS के प्रावधानों के संदर में न्यूंतम मापदन्ट तै करना है तथा अपने जय विविदता अधिनियमों के अनुरूप बना लेना है यानि कि यह जो नगयो प्रोटोकॉल है जय विविदता से संबंदित है बायो डावरसिटी से यह संबंदित है आनुवनसिक संसादनों तक पहुचारों के उप्योग ABS से उत्पन होने वाले लाभों के निस्पक्ष और न्याय संगत साजाकरण पर नागया प्रोटोकॉल यह जय विविविदता पर समझाता किस पर यह जय विविविदता बायो डावरसिटी यह प्रभावे कार्यान वेयन के लिए एक पारदर्सिक कानुणी ढाचा प्रदान करता है इसका उद्दे से आनुवन्सिक संसादनों के उप्योग से उत्पन होने वाले लाभों को न्याय संगत तरीके से साजाकरण ना है और कहां पर नागया में नागया कहां पर है जापान में और अनुमेदन के पचासवे साधन के जमा होने के नब्भे दिन बाद जब यह मतला अपनाय गया उसके नब्भे दिन बाद बार अक्टूबर दोहजार स्वारी बार अक्टूबर दोहजार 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 को लागू हुआ था अपना तो ही पहले लिया गया था 29 सक्टूबर दोहजार दस को कब अपना लिया गया था 29 सक्टूबर दोहजार दस को लेकिन जब लागू हुआ वो हुआ था बार अक्टूबर सन 2004 में तो इसका उद्दे से आनुवनसिक सनसादनों के उपयोग से उत्पन होने वाले लाभू का उचित और न्याय संगत साजा करण है जिससे जैविविद्धता के सनलक्षन और इस्थाई उपयोग में योगदान होता है जिससे समबंदीत है जैविविविद्धता से उसके सनलक्षन से अब हम देखती नगया नागया प्रोटोकॉल के लक्ष क्या क्या है तो जैविविविद्धता को बचाने के लिए एक नई 10 साल की रणनीती योजना होती है ठीक है यह एक नई दस साल के एक रणनीती योजना को अपनाय गय थो उस टाइम पर एक संसाधन जुटाना रणनीती जो जैविविधता के समर्थन में आधिकारिक विकास सहता के वर्तमान इस्तरों में प्रयाप्त व्रद्धी के लिए रास्ता प्रदान करते हैं यानि किस प्रकार से हम जैविविधता को सन्रक्षित कर सकते उसके लिए हमें बहुँ ज़्यादा जो रास्ता प्रधान करते हैं ग्रह को हैं अनुवन्सिक संसाधनों के उपियोग से लाबों के उप्योग और साज्या करने पर एक नया अंतरास्टे प्रोटोकॉल है ये लाब साज्याकरन प्रोटोकॉल क्या है इसे नया ABS नियम कहा जाता किसको कहा जाता नया ABS नियम लाब साज्याकरन प्रोटोकॉल को तो इसे नया ABS नियम भी कहा जाता है genetic resources यानि ABS के access and benefit sharing पर अंतराष्टिय अशासन सामने आया तो इसकी जो full form होती है ABS की वो क्या है access and benefit sharing याद रखना यह संधी मुख्य सम्मेलन के लिए प्रोटोकॉल है जो बुनियादी आधा नियमों की व्याख्य करता है इसके लावा देश कानुनी रूप से बाध्यकारी प्रोटोकॉल तक पहुच नहीं सकते मतला यह जो प्रोटोकॉल है उनको बाध्यकारी तो नहीं है फिर भी है रेखांकित करता है कि कैसे लाब मिलता हुदारान के लिए जब एक पौधे के आनुवनसिक को एक वानिजिक उत्पाद जैसे की दवा में बदल दिया जाता है तो उन देसों और समुदाव के साथ साजा किया जाता है मतला अगर किसी देश में पार्टिकलर किसी कंट्री में कोई इस तरह के पेड़ है कोई इस तरह का जो व्रक्ष है जो इससे की कोई दवाई बन सकते तो ऐसा निया कि वो अपने पास ही वानिजक रूप में रखे बलकि उसे विभिन देशों के साथ में उसे शेयर करना होगा अब नेक्स्ट है हमारा पार्टियों का सम्मेलन यानि Conference of Parties तो ये क्या है पार्टियों का सम्मेलन जलवाई परिवर्तन सम्मेलन का सरवच निकाय है यानि कि विभिन बड़े देश आपस में विलकर सम्मेलन करते कि इसलिए जलवाई परिवर्तन से संबंदित मामलोकबाद तो दुनिया के अधिकांस देश इसके सदस्य है कि जो दुनिया के जादातर देश इसके सदस्य है और जुलाई 2011 में 185 कन्वेंशन किसी देश के लिए 90 दिलों के लिए लागू होता है कितने दिनों के लिए 90 दिनों के लिए जो लागू होता है उसके बाद में देश इसकी पुस्टी करता है COP ने अपना पहला सत्र 1995 में आयोजित किया गया तो पहले इसका जो सम्मेलन हुआ था वो कब हुआ था 1995 में और यह आगे भी चलता रहा वार्सिक रूप से मिलना अब तक अन्यत निस्तारण नहों हर साल इसका जो सम्मेलन होता रहा है हाला कि COP को सलहा देने और समर्थन करने वाला विभिन सहयक निकाय अधिक बार मिलते हैं ऐसा नहीं है किसी सम्मेलन के टाइम ही मिलते हैं वो लग-लग समय पर भी आपस में मीटिंग करते रहते हैं कन्वेंशन में कहा गया है कि COP समय समय पर कन्वेंशन के तहत पार्टी और संस्थागत वेवस्थाओं की दायतों की जाच करता है यानि कि कौन सा देश जलवायू परिवरतन से संब्दित कौन-कौन से कार अच्छे कारे कर रहा तो इन सब की यह जाच करता है और क्या-क्या करना चाहिए इन सब भी बारे में अपनी सुझाव प्रदान करता है कंवेंशन के उद्द की इसके कार अवयन में प्राप्त अनुभाव और व्यजानिक ज्यान की वर्तमान स्थिती के प्रकास में करना चाहिए यानि कि इसके कौन-कौन सद्धेस है वो विज्ञानिक scientific way में किस प्रकार से हम जलवाईयों परिवरतन से सम्मधित कारेों को कर सकते हैं तो इस बारे में प्रकास डालता है नेक्स्ट है हमारा मांट्रियल प्रोटोकल क्या है मांट्रियल प्रोटोकल तो 1987 में 27 अध्योगिक देश यानि कि जो सबसे बड़े अध्योगिक देश थे उन्होंने 27 देश और 1987 मेंКब 1987 में ओजोन रिक्टी करन जो ओजोन में छेद ओरा उसके संबंदित एक कौन्फरेंस किया उसका ये था कि जो ओजोन में, ओजोन गेस में जो छेद कर रहे हैं, उन पदार्थों को उप्योग को सीमित करना, यानि ओजोन क्या है जो सूर्य से आने वाली अल्टर वाविलेट किर्णों को हमारे पिर्थी पर आने से रोकती है, तो उसमें छेद हो गया था, ये उसी से स किस से समद्धी था, ओजोन रिक्ति करन से, वाईू मंडल की सुरक्षा के लिए समझहते पर हस्ताक्षर किये गए, यानि वाईू मंडल की सुरक्षा के लिए उसको संरक्षित करने के लिए इस समझहते पर हस्ताक्षर किये गए, विकल्प ढूंड़ा और विकासिल देश को समान होने में मदद की तो ये मुख्य रूप से किस से संबंदी था ओजोन रिक्तिकरण से और इसका जो स्थाप न हुई थे वो कब हुई थी 1987 में कितने देश थे इसके 27 देश होने अब देखते हैं वेश्वी सिखर सम्मेलन क्या है तो परियावरण और विकास पर सयुक्त रास्टे सम्मेलन किस पर परियावरण और विकास पर सयुक्त रास्टे सम्मेलन UNCED द्वारा किसके दोरा UNCED दोरा 1992 में रियोदी जैनेरो ब्राजील में आयोजित कहां पर हुई थी है रियोदी जैनेरो जो कि ब्राजील में इसमें आयोजित इस बैठक में ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के लिए कुछ सिधान्त बनाये गए थे इसके लिए एतिहासिक Global Greenhouse Gazette उत्सर्जन समझा था की गाली में हस्ताक्षीत हुआ था और जुन परत MOP 28 को चितरित करने वाले पदार्तों पर मॉंट्रियल प्रोटोकॉल में पार्टियों की बीसवी आठवी बैठक में किगाली रवांडा के एक एतिहासिक वैस्विक जलवाई सौधा हुआ था इसके लावा तथा कथित किगली संसोधन जो की 1987 में मंट्रियल प्रोटोकॉल में संसोधन करता है उसका उद्देश क्या था 2014 तक के दसक के अंतक सकती साली ग्रीन हाउस गैसों के एक परिवार जिसमें कि हाइड्रो हाइड्रोक्रावबन कार्बन जो है एच एफसी को बाहर निकालना था किगली संसोधन के तहट भारत सहित सभी 197 देशों में और भारत के साथ ही बाकी जितने भी 197 कंट्रीज उन्होंने 2045 अपनी आधार सला के 85 प्रतिशत को आधार भूत रूप में एच एफसी के उप्यों को कम करने के लिए एक समय सीमा पर सहमत हुए यानि कि समय सीमा थी इनकी 2045 तक इस पर यह सभी अंदेश जो वो सहमत हुए थे परियावरान अधिन्यम 1968 यह अधिन्यम वायू जल और मिट्टी के गुणवत्ता के नियमन और सोर सहीत परियावरान प्रदूशनों के नियंत्रान से समबंदित है अब कोस्चन बन सकता है कि जो परियावरान अधिन्यम 1968 यह किस से समबंदित है तो यह वायू जल और मिट की गुणवंत्ता के नियमन और क्या है सोर सहीत परियावरण जो प्रदूशक उनके नियंत्रण से संबंदित है तो आप यह याद रखना इसके लाबा कीट नाशक अधिनियम हो गया यह कीट नाशक अधिनियम 1968 है यह अधिनियम मानव स्वास्थे और अन्य जीवों के लिए जोखिम को रोकने के लिए व्यापार वी निर्मान और कीट नाशकों के उप्योग से संबंदित है यानि कि जो कीट नाशकों का अधिनियम है किस-किस से जो मानव की स्वास्थे पर कीट नाशकों का क्या प्रभाव पढ़ता है और अन्य जीवों पर इसके क्या-क्या खतर जोखिम को रोकने के लिए इनका जो कीट नाशकों का उप्योग उसके लिए नियमन से संबंदित है क्या के नियम होने चाहिए इनके उप्योग करने के लिए नेक्स्ट है वाईयू रोक्थाम और नियंत्रन अधिनियम यानि वाईयू का जो अधिनियम है वो कब बना था है 1974 में यह अधिनियम जल की गुणवत्ता के सन्रक्षन और जल पुर्दूशन के नियंत्राण से संबंदित है। अब हम देखते हैं कुछ अंतराष्टे समझाते हैं। इनका जो कन्वेंशन है, इनका स्थान भी याद रखना। नेक्स्ट है यूरोप में वायू प्रदूशकों की लंबी दूरी के पारेशन की निगरानी और मुल्ले अंकन के सहकारी कारेकरम के दीरकालिक वितपोशन पर 1984 में जिनेवा प्रोटोकॉल तो जो जिनेवा प्रोटोकॉल हुआ था, वो हुआ था 1984 में। इसलिए यूरोप में जो वायू प्रदूशक बढ़ रहते हैं उनकी निगरानी करने के लिए और उनका मुल्ले अंकन करने के लिए हुआ है इन्हें अपनाने की आवश्यक्ता पड़ी इन्हें कब और कहां पर अपनाया गया तो चलिए स्टार्ट करते सो फ्रेंड्स सन 2000 म कहां पर यूएसे के न्यू यूर्क सहर में यूएन नो की बैठक हुई थी जिसमें की विकास संबंदी आठ लक्षों को अपनाया गया और बाद में इन्हें ही मिलेनियम डेवलप्मेंट गोल्स या की या फिर सहस्त्राब्दी विकास लक्षे के रूप में जाना जाता है तो मिलेनियम डेवलप्मेंट गोल्स यानि MDGs स्वयुक्त राष्टे सहस्त्राब्दी गोशना से उत्पन हुए थे यानि कि स्वयुक्त राष्टे की गोशना के बाद में ये उत्पन हुए थे और इसकी गोशना कब हुई थी अभी बताए मैंने सन 2000 में कहां पर न्यू- स्वतंतरता का अधिकार, समानता, जीने का एक बुनियादि मानग, जिसमें की भूक और हिंसा से स्वतंतरता सामेगला है, और सहस्रुनुता और एक जुटता को प्रोथ साहित करती है, यानि कि इसमें ये कहा गया कि पृतियक व्यक्ति के अपने खुद की गरम अंगरिमा होत जिसमें की उन्हें भूक से और हिंसा से भी स्वतंतरता मिलनी चाहिए, इसके लावा वो सहस्रुनुता और एक जुटता के साथ में प्रित्तिक कार्या करें, तो इसमें ये कहा गया था, इसके बाद में आता है, घोषणा में अधिकारों को प्राप्त करने के लिए MDG ने गरीबी में कमी के लिए ठोस लक्षा और संकेत तक निर्धारित किये, यानि कि इस घोषणा के बाद में यह निर्धारित किया गया कि नियूंतम कितनी गरीबी होनी चाहिए, उस से जादा, उस सीमा से जादा कोई भी व्यक्ति गरीब नहीं होगा, और इसके लिए कुछ लक्षय और संकेत तक निर्धारित किये गए कुछ मापक तयार किये गए ताकि उनसे जादा कोई भी गरीब ना हो इसके लावा जो हां कि उस टाइम पर महासचीव थे उन्होंने कहा था अपनी रिपोर्ट में कहा था कि हम लोग 20 सताबदी में सहितरास्टे की भूमी का सहस् लक्षियों के लिए वर्स 2000 के मिलेनियम सम्मेलन की तेयारी वर्स के लिए आठ अंतरास्टे विकास केंद्र थे यानि 2000 में इसकी घोशना की गई थी और जिसके कितने केंद्र थे कितने इसके लक्षे थे वो थे आठ थे तो यह महासचीव की रिपोर्ट में कहा गया था संग 2011 से स्थापना की था, संग्त रास्टे के सभी 101 में सदस्य उस समय यानि जो सं 2000 में कितने सदस्य था उस टाइम Protect सन 1961 सदस्य था अब तो इसकी संख्या बढ़कर 193 हो गई है उस टाइम पे थे 191 कब 2000 में तो उस समय जब इतने सदसे थे तो सभी ने मिलकर और कम से कम इसके अलावा 22 अंतरास्टे संगठनों ने एक साथ में मिलकर इन Millennium Development Goals को पृतिवध किया था इनको स्वीकारा था उस टाइम पे किस प मिलेनियम विकास लक्षे हैं सो फ्रेंड्स यहां से डारेक्ट कोस्चन बनते तो आप थोड़ा ध्यान से देखना सबसे पहला लक्षे है अत्यदिक गरीबी और भूक को समाप्त करना यानि कि संपूर्ण विस्व में कोई इतना कोई भी व्यक्त इतना गरीब ना हो और भ लक्षे का उन्मूलन करना और क्या है सार्भौमिक प्रात्मिक हासिल करना सिक्षा लक्षे यानि कि जो दूसरा था वो था सिक्षा का एक प्रात्मिक इस्थर जो उनको प्राप्त करना यानि कि सार्जनिक सिक्षा का लक्षे होना चाहिए सभी को सार्जनिक रूप से प्र आतमिक सिक्षा यह दूसरा होगा अब तीसरा देखते हैं तीसरा लक्षे क्या था मिलेनियम गोल्स में तीसरा था लैंगिक समानता को बढ़ावा देना और महिलाओं को ससक्त बनाना यह इसका तीसरा लक्ष था काफी इंपोटेंट है पूछा जा सकता है एक्जाम में कि लेंगिक समानता को बढ़ावा देना मिलेनियम गोल्स के कौन से लक्षे में सामिल है तो यह थर्ड है तो इसमें बताये गया कि किस प्रकार से हम लेंगिक समानता को खत्म कर सकते हैं सभी चाहे वो कुईसी भी जेंडर कहो मतलब मैं हो वूमन हो बॉय हो गर्ल हो ठीक है तो हम सभी को समान रूप से एक मानेंगे और सबसे ज़ादे महिलाओ को ससक्त करने पर जो हमारा लक्षय होना चाहिए महिलाओ को ससक्त बनाना है महिलाओ को इंपावर करना है ताकि वो अपने हक के लिए खुद लड़ सके तो यह आपको हो गया है तीसरा लक्षय है अब हम देखते हैं चौथा लक्ष है कौन से, फोर्थ, तो बाल मिर्त्युदर में कमे करना, क्या था, बाल मिर्त्युदर में कमे करना, उस टाइम पर क्या हो रहा था, जो विकास सीलो और एविक्सित देशते, वहाँ पर बाल मिर्त्युदर बहुत जादा थी, तो इस तरह से, वहाँ पर इस त तो उनके स्वास्तहें किस प्रकार से सुधार किया जाए डिलिवरी के बाद में क्या-क्या मानक थे it's ताकि उनके स्वास्त h должно अच्छा किया जा सके उनके स्वास्त होगी तो इसकी अपना आप हमाफी स्वास्तह जो Mongी जो कि HIV AIDS malaria और अन्य बीमारियों का मुकाबला करे तो इसमें क्या दिया गया था यानि कि जो HIV AIDS फैल रहा था malaria और अन्य बीमारियों से किस प्रकार से विशु को छुटकारा दिलाया जा सके विशु कैसे इन बीमारियों से दूर हो जाए तो यह छटा था तो आपसे question बन सकता है कि HIV स संबंदित कौन सा millennium goal है तो वह छटा तो यह सीरियल वाइस आप लोग लर्ण खर लीजिए नेक्स्ट सात्वा यानिकि परियावरानी सुरक्षा सुनिश्चित करना जैसा कि आप लोग देख रहे हो आज के टाइम में ग्लोबल वामिंग और और भी बहुत सारी परियावर को थे बताता है और तोके नेक्सरिक साज्यादार ही विक्सित करना क्या है वैस्टी क्षा दार श्यृटी संबंध स्थापित करना यानि कि Side neutr歌 मतार किस प्रकार कर से आपसमें साज्यादारूरी हो और भी बहुत सारी चीज़ों के लिए किस प्रकार से वो साजहदारी विक्सित करें इस बारे में था ये तो ये कितना हो गया आठपा एक बार हम फिर सेने रिवाइस कर लेते हैं सबसे पहला था मिलेनियम गोल्स में अत्यधिक गरीवी और भोग को खत्म करना अत्यधिक भुकमरी और गरीवी को पूरी तरह से समाप्त कर देना दूसरा था लक्षय का उन्मूलन करना और सारजनिक प्रात्मिक सिक्षा प्रदान करना यानि प्रात्त करना और थर्था हमारा लेंगिक समानता को बढ़ावा देना और महिलाओ को ससत बनाना यानि लैंगिक समानता को दूर करके हम किस प्रकार से महिलाओं को ससत्व कर सकते हैं और फौर्थ है हमारा बाल मृत्युदर में कमी करना मलग जो बच्चों की जन्म के समय ही मृत्युदर हो जाती है उनकी मृत्युदर को कम करना इसके लावा पांचा गोल था हमारा मात्र स्वास्थे में सुधार करना यानि जो माता हैं उनके स्वास्थे में उनके हेल्थ में हम किस प्रकार से सुधार कर सके ताकि जो माता हैं जब वो एक बच्चे को जनम दे तो उनका बच्चा एकदम बहुत जादा स्वस्थ हो हमारा परियावरनी सुरक्षा सुनिश्चित करना क्या था यानि परियावरनी सतत्ता यानि परियावरन को हम किस प्रकार से सुरक्षित कर सकते इस बारे में सुनिश्चित करना चीजे को इसके लावा आठवा जो था आठवा गोल था हमारा वैस्विक साज़ेदारी को विक् जो कि हमारी भावी पीडियों को अपनी जरूरते पूरी करने की योगता को प्रभावित के बिना वर्तमान के आवश्रक्ता को पूरा करें यानि कि जो हमारी भावी पीडियों है वो बिना किसी बाधा के बिना किसी रोक्तों के अपनी बेसिक नीड्स को पूरी कर सकें तो य निर्दारित किया गया था सभी कंट्री जीन उने सभी नहीं से मिलकर स्वीकार किया था कब किया था था 2015 में ठीक है तो कोश्चन बन सकता है कि सतंत्विकास लक्षियों को कब अपनाया गया तो को 2015 में अपना आये गया और जो लागू किया गया 2015 में तो इन अपना लिया लेकिन जब लागू किया गया इने तो कब लागू किया गया इने एक जन्वरी 2016 को तो यह 15 में तो इने सुईकार कर लिया गया था लेकिन 16 में इनको लागू किया गया था एक जन्वरी 2016 सोले से इनको लागू किया गए था और इनकी कुल संख्या कितनी है कितने है सतत्विकास लक्ष है वह है 17 कितने है 17 तो टोटल 17 गोल्स है जो कि आपके सतत्विकास लक्ष के अंतरगत आते हैं कि तो गर हम बात करें इसके संकल्प की सबस्तने धी क्या है, शॉट में से एश्डी जी बोलते हैं इसका मतलब है सस्टेनेहवल डिवलप्मेंट गोल्स, कि संइखत्र राष्ट्र महासबा के संकल्प का हिस्सा है क्या है इसका मतला हमारी दुनिया को बदलना यानि इस समय जो हमारी दुनिया की स्थिति उसको हमें चेंज करना है कब तक 2030 तक तो इनका संकल्प लिया था संग्तरास्टे महासाबाने और उसके मेंबर कंट्रीज ने कि हमें 2030 तक संपूर्ण विशु को बदलना है अपनी दुनिया को बदलना है और इसके लिए एजेंड़ा बनाये गया था क्या था 2030 एजेंड़ा 4 Sustainable Development क्या था 2030 एजेंड़ा 4 Sustainable Development तो ये था हाला कि कोई भी देश इन लक्षों को प्राप्त करने के लिए बाध्या नहीं है लेकिन इसमें क्या अंतरास्टे दायतों और देशों के घरेलू व्याय प्रात्मिक्ताओं में बदलाव के काफी संभावना है मतलब विभिन देशों ने अपनी जो देश की घरेलू व्याय है उसमें काफी बदलाव किया है किसलिए इन लक्षों को प्राप्त करने के लिए तो कौन-कौन से सतत्विकास लक्षे हैं उनके बारे में करके जानते हैं आपने थोड़ा दिहान से देखना क्योंकि एक्जाम में कई बार कुछ दे दिये जाते हैं और आपको पूछा जाता कि इन में से कौन सा है और कौन सा नहीं है तो इस तरह के question काफी बनते हैं इसलिए थोड़ा अच्छे से करना आपको इए सबसे पहला है लक्षे one है क्या है कोई गरीबी नहीं यानि कि संपूर्भ विशु से गरीबी को पूरी तरह से समाप्त करना विशु भर से गरीबी को सभी रूपों से समाप्त करना यानि कि विश्व में कोई भी इंसान गरीब ना हो हर कोई अपनी basic जरूरतों को पूरा कर सके बेसिक नीड्स को वो पूरा कर सके तो सबसे पहला लक्षे है कोई भी गरीबी नहीं यानि गरीबी हटाना पूरी तरह से दूसरा लक्षे है सुन्य भूख यानि जीरो हंगर क्या है सुन्य भूख तो ये भी इसका दूसरा लक्षया यानि अंतिम भूख खाद्य सुरक्ष और भेतर पोशन प्राप्थ करना और स्थाय किर्सी को बढ़ावा देना यानि कि कोई भी पूरी दुनिया में कोई भी भूका ना हो भूक की समापती करना और खाद सुरक्षा यानि हर किसी को भोजन प्राप्थ हो सके और उन्हें बेतर सिर्फ भोजन ही प्राप्थ होने से काम नीचे लेगा उन्हें अच्छे से पोशन भी मिलना चाहिए इसके ल दूसरा लक्ष तीन वह सुनने भूक ज क ALEX अब देखें लक्षतिन क्या है लोगों के लिए अच्छा स्वास्थ है क्या है मरला जो लोग हो जितने भी वुश्वाल मैं सभी कह स्वास्त है अच्छा हो और उनका कल्यान हो और कया है स्वास्थ जीवन सुनिश्चित करें यां साथ में उनके कल्यान को भी काफी बढ़ावा दिया जाएगा तो आपका ये तीसरा लक्ष है क्या है अच्छा स्वास्था और कल्यान लक्ष चार क्या है गुणवत्तपून सिक्षा गुणवत्तपून सिक्षा समावेशी और न्याय संगत सिक्षा सुनिश्चित करना यानि विश्व में पृत्येक नागरिक को गुणवत्तपून सिक्षा मिलनी चाहिए और क्या है समावेशी और न्याय संगत सिक्षा सुनिश्चित होनी चाहिए मतलब बिना किसी भेदभाव के उन्हें हर किसी को सिक्षा मिलनी चाहिए उनका मौलिक अधिकार होता, प्राकर्तिक अधिकार है और सभी के लिए आजीवन सीखने के अफसरों को बढ़ावा देना कि कोई भी हमेशा कुछ भी सीख सकता है ऐसा नहीं है कि एक निश्चीत उमर होती है सीखने की कोई उमर नहीं होती ठीक है, तो उन्हें इस तरह के अफसर प्रदान करना ताकि वो आजीवन सीखना अपना ये जारी रखे तो ये होगा आपका फोर्थ क्या है गुणवत्तपुन सिक्षा प्रदान करना और लक्ष पांच क्या है, लक्ष पांच है लेंगिक समानता क्या है लेंगिक समानता यानि की महिलाओ लड़कियों को ससक्त करना साथी साथ बिना किसी भेदभाव के उन्हें हर प्रकार की सुईधाय प्रदान करना लड़कियों को महिलाओ को और इस तरह से जितना बेटों के लिए स्विधाय होती उतने ही बेटीयों को भी मिलनी चाहिए नेक्स्ट आपका लक्ष छे है स्वक्ष जल और स्वक्षिता तो इसमें क्या है सभी के लिए स्वक्षिता और पाने के सतत प्रबंदन की उपलब्दता सुनिश्चित करना यानि कि प्रतेक नागरिक को विश्व में प्रतेक नागरिक को स्वक्ष जल प्राप्थो और वो स्वक्षिता के साथ में अपना जीवन बिता पाए इस तरह के उनके प्रबंदन की उपलब्दता होनी चाहिए इस तरह का प्रबंदन होना चाहिए शाशन के द्वारा ताकि प्रितेख व्यक्ति को स्वक्ष जल मिल सके और उन्हें स्वकषटा मिल सके और लक्ष साथ क्या है यह सस्ती और शक्ष उर्जा यानि कि पृतेख नागरिक को सस्ती विश्वस्निय टिकाऊ और आधिनिक उर्जा तक उसकी पहुच होनी चाहिए ऐसा निया कि जो अमीर वर गया वही एनर्जी तक उनके जो पहुच हो बलकि पृतियक नागरिक को जो हर कोई जो भी स्विस्व में रह रहा है उसको सभी को उर्जा तक पहुच सस्ती और स्वक्ष उर्जा उर्जा लक्ष आठ क्या है निर्ने कारिय और आर्थिक विकास इसका मतलब है सभी के लिए निरंतर समावेशी और सतत आर्थिक विकास इसके लावर क्या है पूर्ण और उत्पादक, रोजगार और भैतर कारे को बढ़ावा देना यानि कि कोई भी मनुस्य अपनी इच्छा के नुसार कोई भी वेवसाई कर सकता है उसे पूरी तरह से आर्थिक स्वतंतरता होनी चाहिए और वह अपना कोई भी निर्ण है में जादी मिलनी चाहिए और इनको किस तरह से हम बढ़ावा दें किस तरह से ताकि जादा से जादा लोग झो है इसके दुआरा रोजगार प्राप्त कर सके और वह अपनी आय को जादा कर सके नेक्स्ट लक्ष आपका, अगला लक्षे, लक्षे 10 क्या है? एसमानताओं को कम करना यानि कि आप देखते होंगे कि देशों के भीतर, विभिन देशों के बीतर बहुत ज़ादा आय में और अन्य उनके जीवन इस तर में बहुत ज़ादा एसमानता है विख्सित देशों के नागरिक के वह अच्छ जीवन व्यतीत करते हैं, जब कि जो एविख्सित और विकासिल डेश है, उनके नागरिकों का जीवन उतना अच्छा नहीं होता, तो इस तरह से विभिन डेशों के मध्य उनके बीच में जो आय का स्थर है, उसको कम करना, थीक ह है इस्थाई सहर और समुदाय इसका मतलब है कि नागरिकों के लिए सुरक्षित लचीले और टिकाउ सहर और मानोबस्तियों का निर्मान हो जिससे कि वो अच्छे से अपना जीवन व्यतीत कर सके तो आपका लक्ष ग्यारक क्या है इस्थाई सहर और उनके लिए समुदाय होने चाहिए बस्तिया होनी चाहिए जो कि टिकाउ हो ऐसा नहीं है कि कभी वो कहां पर रह रहे तो इस तरह वो अगर जगा जगा बदल कर रहेंगे तो वो कैसे अपना विकास कर पाएंगे तो इसलिए क्या है लक्ष 11 क्या कहता है इस्थाई सहर और समुदाय और इसके लावा मानोबस्तिया होनी चाहिए लक्ष 12 क्या कहता है जिम्मेदार खपत और उत्पादन क्या है जिम्मेदार खपत और उत्पादन होना चाहिए किस तरह से स्थाई खपत और उतपादन पैटन सुनिस्चित होना चाहिए यानि कि जो भी नागरिक है उनके लिए एक निस्चित खपत होनी चाहिए कि आप इतना कर सकते हो ये तो होगे आपका लक्षे 12 क्या है जिम्मिदार खपत और उतपादन अब लक्षी 13 देखते हैं इसमें क्या है जलवाईव किरिया उत्सर्जन और प्रमोशन को वी नियमित करके जलवाईव परिवर्तन और इसके बचाव के लिए तत्काई कारवाई करना और इसके लावा क्या है नवी करनी और जामें विकास करना तो लक्षी 13 क्या कहता है कि जलवाईव परिवर्तन और उसके प्रुभावों से निपटने के लिए तत्काल कारवाई करना यानि कि आप देख रहे होगे कि आज के टाइम इतना ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है जो हमारी धर्ती का तापमाने वो लगातार बढ़ रहा है मौसम कभी कुछ हो ज़ाता है पता नहीं चल पा रहा हमारी जलवाईव परिवर्तित हो गई है तो इस तरह की कारवाईव करना जिससे कि हमारी जलवाईव फिर से पहले जैसी हो जाए यह गया आपका लक्षे 13 तो आपको question पूछा जा सकता है कि जलवाईयों से संबंदित कौन सा लक्षे है SDG का कौन से लक्षे तो वो क्या है लक्षे 13 यह है जलवाईयू से संबंदित यानि जलवाईयू को सही करने से संबंदित है लक्षे 14 क्या कहता है कि पानी के नीचे का जीवन सतत्विकास के लिए महासागरों समुंदरों और समुंदरी संसाधनों का सनलक्षन और निरंतर उप्योग करना यानि किसी एक पार्टिकुलर कंट्री का ही उनपर पूरितर से अधिकार हो बलकि संपूर्ण विष्व का एक मतलब निश्चीत अथी के लिए निश्चीत इस तर तक उनका अधिकार होना चाहिए ताकि सभी लोग अपना विकास कर पाए ये क्या है? समुंदर से संबंदित कौन सा लक्षय है? ये लक्षय 14 यानि लक्षय 14 नेक्स्ट है आपका भूमी पर जीवन इस्थलिय पारस्थिति की प्रणालियों के इस्थाई उप्यों को सनलक्षित करना उनको बहाल करना और बढ़ावा देना इसका मतलब है कि सतत उप्यों को बढ़ावा देने वाले इस्थलिय जो भी प्राणी इस्थलिय प्राणी है उनको लिए सुरक्षी जंगल भूमी छरण और जैवी विद्धता के बढ़ते नुकसान को रोकने का प्रियास करना चाहिए उनके लिए मतलब जो भी प्राणी है जीव जनते उनके लिए जंगलों का प्रबंदन होना चाहिए उनके लिए जंगलों का प्रबंदन होना चाहिए मरूस्थलिकरन को रोकना चाहिए और जो भूमी का छहरण हो रहा है उन चीजों को रोकना चाहिए इसके लावर क्या करना चाहिए जैव विद्धिता का जो नुकसान हो रहा है उस पर भी हमें ध्यान देना चाहिए तो यह हो गया आपका लक्ष बंदरे लक्ष सूला क्या कहता है यह कहता है कि सांति न्याय और समावे सी समाज को बढ़ावा देना सभी के लिए न्याय तक पहुच प्रदान करना और सभी स्तरों पर प्रभावी जबाव दे हैं और समावे सी संस्थाओं का निर्मान करना इसका क्या मतलब है लक्ष सोला का कि पृतियक नागरिक समाज में पूरी तरह से सुरक्षित हो अगर उसके उपर कोई उसे कोई परेशान या आती है तो वो उसे न्याय मिलना चाहिए सही स्थिती में सही समय पर और क्या है वैं सांती पून अपना जीवन व्यतीत कर सके, इस तरह की कुछ मजबूत संस्थाइ होनी चाहिए और क्या है समावे सी समाज को बढ़ावा मिलना चाहिए समावे सी समाज का क्या मतलब होता है जिसमें क्या होता समावे सी समाज का मतलब होता है जिसमें सभी लोग अपना बराबर से विकास कर पाए सभी को इतनी छूट होनी चाहिए ताकि वो अपना विकास कर पाए और न्याय तक सभी की पहुच होनी चाहिए इसके लावा और लास पर आपका लक्ष सत्रह ये क्या कहता है लक्षो के लिए साजहेदारी क्या है लक्षो के लिए साजहेदारी लक्ष सत्रह तो सतत्विकास के लिए वैस्विक भागिदारी को पुनरजीवित करने के लिए कार्यवयन के साधनों को सक्तिसाली बनाना यानि हमें जितने भी गोल सचीव करने उनके लिए एक सक्तिसाली संगठन बनाना इस तरह कारे करना ताकि हम आसानी से ने प्राप्त कर सके कारियन वियन के साधनों को मजबूत करना जिन के द्वारा भी हम अपने लक्ष को प्राप्त करना वो शाधन इतने मजबूत होने चाहिए इतने सक्तिसाली होने चाहिए ताकि सभी देश उनके साथ में मिलकर एक साथ में कारे कर सके और सतत्विकास के लिए वैस्विक शाज़ेदारी को कुनहर जीवित करना और सभी देश क्या है आपस में मिलकर एक दूसरे के साजहदारी करके इन सभी गोलों को जो गोल्स हैं इन लक्षों को प्राप्त कर सकें तो यह तो हो गए आपके सिक्षन और सिक्षन संस्थानों के स्थापना के बारे में बात करते तो जो लिए स्टार्ट करते तो विद्वानों की गति विदियों के लिए संस्थागत धाचप्रदान करने के लिए कई संस्किर्तियों में प्राचीन उच्च सिक्षन संस्थानों को विक्सित किया गया था यानि जो प्राचीन में संस्किर्टी थी उनमें उच्छ सिक्षा को आगे बढ़ाने के लिए उच्छ सिक्षा को विक्सित करने के लिए कुछ उच्छ सिक्षन संस्थानों को विक्सित किया गया कुछ मतला higher education को promote करने के लिए कुछ institution को जो विक्सित किया गया था ये प्राचीन के केंदर होते थे सिक्षा के प्राचिन केंदर यह उस टाइम पर न्यालो यानि कोर्ट्स के दूआरा प्रायजित होते थे और यही उनकी देखरे करने वाले होते थे इसके लावा कुछ धर्मिक संस्थानों के । द्वारा भी बनाए जाते थे यानि कुछी स्कूल जो है व ध धार्मिक संस्थानों के द्वारा भी स्थापित के जाते थे जैसे कि कैथिड्रल स्कूल हो गया मठवासी स्कूल हो गया और इसके लावा मदर से ठीक है तो ये क्या थे ये धार्मिक संस्थानों के द्वारा स्थापित स्कूल या संस्थान थे जिनके अंदर के संगरहले भी होता था लाइब्रेरी भी होती थी अस्पताल और वैदसाला या लैब्स वागरा भी होती थी और इनके अंदर जो है ये स्पेसिफिक टीचर भी मतलब इनके जो ग्याता है संग्राल अस्पताल वैदसाल और लाइब्रेरी के जो ग्याता है प्रुमुक विद्वान है वो भी के अंदर होते थे जो कि छात्रों को घ्यान प्रदान करते थे अब बात करते बौध ऐस्य मेजर के बारे में तो बौध आश्यमेजर बौध मठों यानि महा वीहारों विश्श रूप से पुष्प गरी ंललंदा और तक्सिला में उन स्कुलों में सामिल थे जो कि प्राचीन भारत में उच्छा के प्रात्मिक संस्थानों में से कूछ थे ठीक है तो यह प्रमू के बौधमट थे तो जैसे पुस्प गिरी हो गया नालंदा विश्विध्यालो और तक्शिला हो गया तो यह उन बौधमटों में हमें उच्छ सिक्षा हमारे देश में उच्छ सिक्षा प्रदान करते थे तो इस अवधी के दौरान प्रिवेनी भी प्रिवेना भी विक्सित किये गए थे ठीक है कुछ प्रिवेना होते थे प्रिवेना का मतलब होता है कि जैसे मतलब प्रारंबिक स्तर की और माध्मिक स्तर क होते थे उस टाइम पर जो कि इसको कवर करते थे और जो यह जादतर है यह कहां पर स्रिलंका तक यह फैल हुए होते थे हाला कि इसके मॉडल को पूरे दक्षिन पूर्वी एसिया में दोहराय गया था ठीक है तो इस तरह के जो मॉडल थे इस तरह के स्कूल है वो फिर बाद में दक्षिन पूर्वी एसिया में भी इनको फिर से दोहराय गया फिर से इनको बनाये गया ठीक है अब हमें एक करके इन शिक्षा का केंदर था ठीक है और यह उदागिरी ओडिसा में इस्थित था उस टाइम पे कहां पर उदागिरी ओडिसा में इस्थित था ठीक है तो पुस्पगिरी में स्कूल की स्थापना तीसरी सताब्दी इस्वी में वर्तमान ओडिसा भारत की रूप में हुई थी तो य 2007 तक इस महावियार के खंडर अभी तक पूरी तरह से खोदे नहीं गए थे तो क्या है 2007 के आकड़ों के बात करें तो इस महावियार के यानि इस मठ के खंडर अभी तक खोदे नहीं गए इसलिए हमें क्या इसके बारे में जादतर जानकारी यानि इसका जो धिकान सितियास व इसके बारे में अंजान है तो तीन महावियार परिसरों में कटक जिले में ललितगिरी सबसे पुराना है अगर बात करें सबसे पुराने जो महावियार के बारे में तो इसमें कटक जिले में ललितगिरी है यह सबसे पुराना कहा जाता है इसे सबसे पुराना महावियारी से म इसापूर कब हुई थी? एक सकी तो इसकी स्थापना इसापूर दूसरी सताब दी के सुंग काल के दौरान हुई थी तो कोस्चन बन सकता है यह जो ललितगिरी है ललितगिरी महाविद्यल है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी इसापूर दूसरी सताब दिमे और किसके साशनकाल के दोरान सुंगकाल के साशनकाल के दोरान इसकी स्थापना हुई थी जो इसे दुनिया के सबसे पुराने बौध पृतिस्ठानों में से एक बनाता है ठीक है तो ये क्या है दुनिया के सबसे पुराने जो बौध पृतिस्ठानों में से ये ए कॉन से हैं ललीट गी पृत्या स्थान ने agreeing कूंसे ललीट गीरी महभीयर अब आगे चीन यात्री ज्वाहन जैघ यह चीन यात्री ज्वां ज्वाहन जंग जिन को हम हुएन सांग के नाम से भी जानते हैं हुएन सांग के नाम से भी तो जिन्होंने 649 इस्वी में पुफगरी महाविहार के साथ-साथ मध्यकालिन तिबबति गरंथों में भी इसका दोरा किया था यानि इसके बारे में चर्चा की थी तो यह जो हुएन सांग है इन्होंने 469 EC में पुफगरी महावियार के साथ जो तिबबती गरन थे उसके बारे में भी इसके बारे में चर्चा की पुफगरी के बारे में हाला कि तक्षिला और नालंदा के विप्रीद पुफगरी के खंडर की खोज 1905 में तक नहीं की गई थी तो यह तक्षिला और नालंदा के विप्रीद जो पुफगरी महावियार था इसके खंडर की खोज 1905 में तक भी नहीं की गई थी ठीक है तो बाद में क्या होता है एक यहाँ पर एक असिस्टेंट प्रोफेसर थे एक प्रोफेसर थे जिन्नोंने क्या किया मतला अपनी साइट पर इसे पहली बार इसके बारे में सर्च किया और इसके बारे में जानकारी 71 की इसके लावा पुस्पगरी के खंडरों के खुदाई का काम इनका खुदाई का काम 58 हेक्टेर यानि 143 हेकट भूमी पर फैला जो इसके खुदाई का काम है वो 58 हेक्टेर भूमी पर फैला और ओडिसा इंस्टिटूट ओफ मैरी टाइम औफ साउथ इस्ट एशियन स्टडीज ने 1906 में से 2006 के बीच में इसका क्या मतलब इसकी जो खुदाई हुई थी वो किसके दुआरा हुई थी के बीच में किया गया था तो याद रखना आप टाइम Base की कब से कब तक किया गया था 1969 में से 2006 के बीच में अब इसे भारते पुरातातु सर्विक्षन ठीक है भारते पुरातातु सर्विक्षन के दौरा चला जा रहा जो इसके खुदाई का काम है वह इसके बारे में नागरजुन कॉंडलिस ने इसके बारे में बताया है अब बात करते हैं दूसरा हमारा है नालंदा विश्विध्यालई क्या है नालंदा क्या था ये बिहार में उच्छ सिक्षा का प्रात्मिक केंदर था ठीक है तो क्या था ये उच्छ सिक्षा का प्रात्मि केंद्र था कहां पर ये था नालंदा में ठीक है नालंदा बिहार में तो भारत 627 से 1177 में तक नालंदा की स्थापना पांची सताबदी इस्वी में बिहार भारत में हुई थी ठीक है तो इसकी स्थापन कब से कब तक मानी जाती है 427 से 1197 तक यह इस्थित रहा था ठीक है 427 में इसकी स्थापन रुए थी और यि बाद में 1197 तक यह चल्ता रहा था ठीक है बाद में कुछ बहार से जो आकरमान कारीयों ने हमला करके और इनको छत्विछत कर दिया और इन्हें पूरी तरह से नस्ट कर दिया और लगभग 1220 के जीवित रही ठीक है 1197 यानी 1220 के जीवित रही यह बौध अध्यानों के लिए समर्पित्था ठीक है तो इसमें मुख्य रूप से कौन-कौन सी स्टडीज कराई जाती थी बौध जो अध्यान है बौध इसके लावे इसमें क्या क्या सिखा जाता था चात्रों को ललित कला चिकित्सा गणित खगोल विज्यान राजनीती और युद्ध की कला के बारे में भी प्रिसिक्षन दिया जाता था ठीक है मतलब बौध जो इस्टडी थी उसके लिए तो ये पूरी तरह से समर्पित था ही इसके लावा इसमें ललित कला चिकित्सा गणित खगोल विज्यान राजनीती और युद्ध की कला को भी प्रमुक रूप से पढ़ा जाता था यहां इन चीजों के बारे में व्यध्यन करा जाता था अब आगे तो यह जो नालंदविश्वी धालय का केंद्र था इसमें आठ अलग-अलग परिसर थे ठीक है तो इसमें क्या थे आठ अलग-अलग परिसर थे इसके लावा दस मंदिर थे दिहान हॉल था कक्षाय जील और पार्ग थे ठीक है तो यह काफी जादा है विक्सित था अपने टाइम में अलग-अलग आठ परिसर थे दस मंदिर भी थे के अंदर ध्यान हॉल था यानि मतला योगा वगरा करने के लिए कुछ है इस फेस्वी के जगह थी इसके लावा कक्षाय होती थी जील और पार्क भी थे इसमें अंदर ठीक है तो इसमें एक नौमंजिला पुस्त का ले था ठीक है तो आप इसी संदाजा लगा सकते हो कि उस जादा उन्नत किस्म कि थी ठीक है जैसे कि आजकल यह हावड युनिवस्टिय यह बड़ी-बड़ी कैलिफोरिया यूनिवस्टिय तो उस टाइम पर हमारे नालंदा यूनिवस्टिय थी यानि जो नालंदा विषविध्यालत इतनी बड़ी वो मानने था रखता था पूरे लिखते थे और वो उनसे संबंदे जानकारियों को बुक्स में उतारते थे तक जो छात्र है वो इसमें पढ़ सके इसमें छात्रों के लिए छात्र आवास थे ठीक है यानि होस्टल वगयरा के उसमें सुईधा थी इसके लिए इसकूल के दिनों में 10,000 छात्रों का आवास द करने के लिए ठीक है तो ये भी इसी के अंदर रहते थे 2000 प्रोफेसर रहते थे कम से कम और इसके लावा 10,000 तक कि इसमें छात्र रह सकते थे इनके लिए होस्टल की सुईधाय थी नालंदा ने स्रिलंका कोरिया जापान चीन तिबबत इंडोनेशिय फारस और तुर्की के विद्ध्यार्ति और विद्वानों को आकर सित किया जो कि केंदर के प्रमु को खाते थे ठीक है तो उन्होंने क्या गया यहाँ पर स्रिलंका से कोरिया से जापान चीन तिबबत इंडोनेशिय फारस और तुर्की से भी विद्ध्यार्ति आते थे और विद्वान यहाँ प एक आधुनिक नालंदा विश्विध्याले शुरू किया गया था ठीक है तो इस टाइम पर क्या है 2014 में इसके पास में राजगीर में एक आधुनिक नालंदा विश्विध्याले शुरू किया गया था तो इसी की तर्जपर इसी के तरह का एक नालंदा विश्विध्याले भी शुरू किया गया था तो आपको यह याद रखना एफेक्ट अब हम बात करते तक्षिला वश्विध्याले की तो यह काफी जादा इंपोर्टेंट से संबंधित सिक्षाय दी जाती थी तक्षिला के अंदर तो कुछ संदर्बों के अनुसार जो केवल एक सहस्तराबदी के बाद में तै किया गए थी ठीक है तो ये कम से कम पाच्वी सताबदी इसापूर में वापिस आ गया हो सकता है ठीक है तो ऐसा बताते कुछ विद्वा इसापूर के रुप में बताया ठीक है कि इसका स्थित्व या इसकी स्थापना तब हुई थी पाच्ची सताबदी इसापूर या फिर छटी सताबदी इसापूर के असपास में तो इसमें से दो भी जो भी दोनों में से कोई भी आ जाये तो वो आप टिक कर देना ठीक है इ कभी-कभी व्यक्ति-गत आधर पर भी प्रिदान किये जाते थे। यानि जो विद्वान होते थे उनका ध्रहम के प्रति क्या चंतन, क्या वो सोचते वे उसके बारे में वो विध्यार्थियों को शिक्षात प्रिदान करते थे। टक्षिला का वर्णन कुछ विस्तार के बाद में हुअ ठीक है मतलब इसका जो वर्णन कुछ चातक कहथाओ में होता जो कि पांच्वी सताब्दी ईस्वी के आसपास में सिलनका में लिखी गई थी ठीक है तो कुछ हम जातक कथाऊ से तक्षिला के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते जो कि 25 सताब्दी इस्वी के आसपास में सिललंका में लिखी गई थी यह कम से कम कई सताब्दियों पूर सीखने का प्रमुग केंदर बन गया ठीक है तो काफी टाइम तक यह सिखने के लिए एक प्रमुग केंदर बन गया था तो ताइम पे और पांची सताब्दी इस्वी में सहर के विनास तक छातरों को आकर्सित करना इसने जारी रखा यानि जब तक जो सहर का इसका विनास नहीं हो गया तो पांची सताब्दी इस्वी तक भी चातरों को इस्टुडेंट्स को अपनी तरफ आकर्सित करना अपनी अच्छी क्वाल्टी की सिख्षा के लिए इसके लावा तक्षिला संभुवत चानक्य से जड़े होने के कारण जाने कर दिया ठीक है तो यह प्रमुख विद्वान थे और चानक्य तक्षिला से ही जुड़े होए थे तो कोस्चन बन सकता है कि जो चानक्य विश्णुगुप्त थे वो कौन सी यूनिवस्टी से कौन से विश्विध्याल से जुड़े होए थे तो वो थे तक्षिला से जुड ये तक्षिला में ही इसे लिखा गया तक्षिला के दौरानी जब उन्होंने अध्यापन किया उस टाइम पर इसे रचा गया था तो चानक क्या या कोटिल्य मौर्य समराच चंद्रगुप्त आयरवेदिक हीलर चरक तक्षिला में अध्याद किया ठीक है तो यह जो चानक क्या है इसके लाबा समराच चंद्रगुप्त और यह आरवेदिक हीलर है चरक ठीक है जो आरवेदिक थे चरक थे इने हमारे भारत के पहले माना जाता तो बहुत अच्छे माना जा था तो उस टेम पर प्राचिन भारत के डॉक्टर थे तो इन सभी ने तक्षिला के अंदर ही अध्यन किया वेदो और अठार कलाओ जिसमें कि इसमें क्या क्या था वेदो के वेदो पढ़ाय जाते थे और इसके अलावा अठार कलाय के बारे में सिक्षा दी जाती थी जिसमें कि तीरंदाजी, सिकार, हाति विद्या जैसे की कोसल सामिलते ठीक है वेद थे और 18 विद्याओं को इसमें पढ़ाय जाता था, जैसे कि 18 विद्याओं में कुछ प्रमुख है, जैसे कि तीरंदाजी, सिकार, हाति विद्या, युद्ध, गुड, सवारी इस तरह की, ठीक है, कोईनको कानून स्कूल, इसके लावा, ठीक है, मतलब लौक के बारे मे कानून से संबंदित सिक्षत दी जाती थी, मेडिकल के बारे में सिक्षत दी जाती थी, और सैन्ने विद्यान के लावा, स्कूल के लावा सिखा जाता, यानि कानून, मेडिकल और सैन्ने विद्यान के बारे में भी यहां पर सिखा जाता था, तो यह हो गए तक्षिला, उच्चि सिक्षा के लिए दो सबसे महत्पुन केंदर थे, एक तो था नालंदा और दूसरा विक्रमशला, तो नालंदा की तरह ही विक्रमशला की काफ़ी ख्या थी उस टाइम पे, यह वर्ल्ड फैमस था उस टाइम पे, ठीके, कौन से उसके सामराज्य के दारान, पाल सामर तो विक्रमशला की स्थापना किसके द्वारा हुई थी राजा धरमपाल के द्वारा, फूसे देखते हैं, यह गंगा नदी के तटपर, उत्री मगद में, आठवी सताब्दी में, पालवंस के समराट, धरमपाल द्वारा इस थापित क्या गया, कब क्या गया था, आठवी इनके द्वारा पालवंस के समराट थे, कौन समराट धरमपाल, राजा धरमपाल इनके द्वारा इसे क्या गया और कहां पर गंगा नदी के तट पर इसकी स्थापना की गई थी, अब आगे देखते इसमें, आतिशा, प्रुसिद, पंडिता, कभी-कभी एक उल्लखनी मठाद के रूप में सूचिवद्ध होती है, इसे बारसों के आसपास में मुहमद बिन बक्तियार खिलजी की सेना ने नस्ट कर दिया था, तो सन बारसों के आसपास में इसे जो उस टाइम पे मुहमद बिन बक्तियार खिलजी आये थे, उनकी सेना ने इसको नस्ट कर दिया था, कि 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 सहयनाने मुहमद बिन भक्तियार खिल जी। ठीक है? तो इनकी सहयनाने इसे नस्ट कर दिया था किसको? विक्रमशिला को। अब आगे देखनेगे विक्रमशिला हमें मुख्य रूप से तिबबती स्रोतों के माध्यम से जाना जाता है तिबबती भिख्षू इतिहासकार त्रानात के लेखन के बारे में तो उस टाइम पे एक इतिहासकार थे तिबबती भिख्षू इतिहासकार क्या नाथ उनका त्रानात इनके लेखन से पता चलता है किसके बारे में विक्रमसिला के बारे में ठीक है तो इन्होंने अपनी अगे देखतें क्या है विक्रमसिला सबसे बढ़े बढ़ विश्विध्यालों में से एक था जिसमें से अधिक सिक्षक और लगभग एक हजार चाँतर थे तो इसके सिक्षध में इसमें कम सुअ सब्सक्राइख न साइध थे सू तो यहां पर शाइब अर यहां से ज़िए इसने प्रियपम आधार की समें зовут इस से वहाट देश व्यून का प्रिय आध्यंधार करो निकले करने वो विद्वान बने ठीक है जिन्हें अक्सर विदेशी देशों द्वारा बौध सिक्षा संस्कृति और धर्म के प्रसार के लिए आमंत्रे तो क्या जाता था ठीक है तो बाद में इन विद्वानों ने अपने अपने ज्ञान के द्वारा विभिन देशों में बौध धर्म क सिक्षा संस्कृति और धरम को फैलाया उसका प्रसार किया ठीक है इसके अलावा सभी के बीच सबसे प्रतिस्ठित और प्रक्षात तिब्बती बहुत धरम के सर्मा थेड्स के संस्थापक आतिशा दिपांग कर थे तो उन सभी में सबसे जो फैमस थे वो थे उस टाइम पे जो यहां से पढ़ कर गए थे ठीक है जो यहां के स्टुडेंट रह चुके थे उनमें सबसे जादा मसूर जो हुए थे प्रक्षात हुए थे वो तिब्बती ब अब देखते हैं यहां पर कौन-कौन से विश्यों को पढ़ा जाता था तो यहां पर दर्शन व्याकरन तत्व मिमान सा भारतिय तर्क्षास्त्र आदि विश्यों को यहां पर पढ़ा जाता था ठीक है तो फिर से देखते हैं एक बार क्या-क्या विश्य थे एक तो दर्श फिलोस्फिया नी, व्याकरण, तत्व मिमानसा, भारते तर्ग सास्त्र, आदि विश्यो को यहाँ पर पढ़ा जाता था, लेकिन सीखने की सबसे महत्पुन साखा तंतरवाद थी, ठीक है, तो कोश्चन बन सकता है कि विक्रम सिला में सबसे महत्पुन जो साखा थी सीखने की वो क्या थी, तो वो थी तंतरवाद, ओके, अब आगे हैं हमारा अन्य, तो इन विश्विद्यालों के अलावा भी कुछ अन्य महत्पुन विश्विद्याल थी, ठीक है, तो उनके बारे में देखते हैं, आगे के केंद्रों में बिहार में तेलहारा था, ठीक है, बिहार मे तेलहरा था उसके अलावा नालंदा से ये अधिक पुराणा था तेलहरा जो था ये नालंदा से भी जादा पुराणा था और ओधन्दपुरी विहार में लगबग 580 से 1040 में और इसके लावा बंगला देश में सोमपुरा गुप्त काल से लेकर तूर्क मुस्लिम विजयतर इसके लावा सार्दापीट जो कि पाकिस्तान में है इसके लावा जगदला महा बिहार ये बंगाल में पालकाल से सामिल है फिर से देखते हैं इक बार बिहार में तेलहारा जो कि नालंदा से अधिक पुराना है ठीक है तो बिहार का तेलहारा हो गया इसके लावा रहा था ठीक है यह यूनिवर्स्टी उस तक रही थी इसके बाद में नेक्स्ट है बंगलादेश में सोमपुरा बंगलादेश में सोमपुरा विश्विध्या ले था जो कि गुप्त काल से लेकर तूर्क मुस्लिम विज़ता के उस ताइम पर रहा इस्थापित रहा तब तक नेक्स्ट है सार्दापीट जो की पाकिस्तान में था उस टाइम पर ठीक है बलाद उस टाइम पर तो भारत का हिस्सा था लेकिन फिर बाल में अब जो सार्दापीट है ये पाकिस्तान के हिस्से चला गया नेक्स्ट है जगदला महविहार ये बंगाल में है ठीक है और ये पालकाल से ही सामिल है बन्लब पाल समराट के दोरान लजु पाल वंस के समराट तो उनके सासन काल से ही सामिल है इसके इलावा तुर्किक मुस्लिम विज़य तक भी रहा था, ठीक है नेथे नागर्जुन कॉन्डा ये आंधे परदेश में, ठीक है लगभग और जैसका टाइम पीरियड था वो था 800-1420 तक उसके बाद में वल्लब गुजरात में है क्या है वल्लब गुजरात में ये मेतरक काल से लेकर अरब के छापे तक रहा था इसके लावा उत्तरक्रदेश में वरांसी और ये आधोनिक काल तक आठी सतावदी से रहा था ठीक है इसके लेवा कांचीपुरम तमिलनाडु में है और मान्याखेत कनाटक में महावियार अभगिरी विहार और ये क्या है जेट वन्रमेया ठीक है ये स्रीलंका में होगा सुतन तुता से पहले भारत में उच्च सिक्षा का विकास यानि की डवलप्मेंट ओफ हायर एजुकेशन इन इंडिया तो जैसा कि आप सभी जानते हो कि इस्ट इंडिया कंपनी वे ये उरोपियन ने भारत में लगबग 200 वरसों तक सासन किया तो अपने इस सासन काल के दौरान उनकी क्या-क्या रण नीतिया थी भारत में शिक्षा के विकास के बारे में और मुख्य रूप से उच्च सिक्षा के विकास के बारे में तो चलिए इसके बारे में थोड़ा से जान लेते तो प्रारंबी के 60 वरसों तक इस्ट इंडिया क की मक्सद था कि किस प्रकार से व्यापार से हम ज्यादा से ज्यादा लाब कमा सकें उसके बाद में आता 1781 में वारन हैस्टिंग्स ने कलकत्त मदर्सा ठीक है मतलब 1781 में वारन हैस्टिंग्स के द्वारा कलकत्ता मदर्सा की स्थापना की गए उसके बाद में 1791 में बनारस के बिर्टिस रेजिडेंट जोनाथन डंकन थे जिनके द्वारा बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना की एक बाद फिर से देख लीजे दो अलग-अलग फेक्ट है सबसे पहले 1781 में वारन हैस्टिंग्स थे उन्होंने की थी कलकत्ता मदर्सा की स्थापना कलकत्ता में उसके बाद में 1791 में बनारस के बिर्टिस रेजिडेंट थे जोनाथन डंगन ठीक है उन्होंने बनारस में संस्कित कॉलेज की स्थापना की तो आप ये नोट कर लोगे ठीक है एक फेक्ट है जो काफी जाद है इंपोर्टेंट आपके एक्जाम के पॉइंट फूसी नेक्स्ट है वर्स 1800 में लार्ड वैलेजली थे ठीक है उन्होंने कंपनियों के अधिकारियों की सिख्षा के लिए फोर्ट विलियम कॉलीज की स्थापना की तो सबसे पहले कोस्चन ये बन सकता है कि जो फोर्ट विलियम कॉलीज की स्थापना किस उद्देश चशकी गई तो वो थी जो कंपनी के अधिकारी थे उनकी सिख्षा के लिए और किस की द्वारा की गई ये 1800 में लार्ड वैलेजली के द्वारा लेकिन क्या है दो ही वर्षों के बाद में इसे बंद कर दिया जाता है कुछ परिस्थिति कोई कारण अब आगे इसमें 1917 में राजराम महनराय ने कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की ठीक ही काफी ज्यादा इंपोर्टेंट और कई एक्जांस में पूछा भी जा चुका कि हिंदू कॉलेज की स्थापना किन के द्वारा और कब की गई तो फिर से देखिए 1917 में राज इक लाक रुपए की रासी स्विकृत की गई 1813 में चार्टा रहेट आए था उसमें यह कहा गया था जिक्षा के लिए प्रतेक वर्स एक लाक रुपए की रासी दी जाएगी प्रदान की जाएगी लेकिन क्या होता बात में 1823 तक यह नहीं दी जाती ठीक है और यह थंदे वस्ते में चला जाता है जिसमें उन्होंने अंग्रेजी शिक्षा को प्रोथ साहित करने का प्रियास के इसमें बताया गया कि किस प्रकार से हम अंग्रेजी शिक्षा को प्रोथ साहित कर सकते हैं तो इसी विचार को अधोगामी प्रिवेशन सिध्धन्त कहा गया क्या कहा गया अधोगामी प्रिवेशन सिध्धन्त कहा गया ठीक है इसके बाद में आता है 854 में चालर्स रोड के डिस्पेच में, जिसे कि भारते शिक्षा का मैगना कार्टा कहा गया है, ठीक है काफी ज्यादा इंप्रोटेंट और आपको पता के बर पूछा भी जा चुका है, तो भारते शिक्षा का मैगना कार्टा किसे कहा जाता है, चालर्स रोड के डिस्पेच को, औ इसमें कुछ बातों को जिकर था, जैसे कि नंबर एक था कि लंदन विश्विध्याला की तर्ज पर तीनोप प्रेसिडेंसी, कौन-कौन से उस टाइम पर तीनोप प्रेसिडेंसी सहर, मुंबई, कौलकाता और चेननाई में विश्विध्याला स्थापित किये जाएं, किस की पर लंदन विश्विध्याला की तर्ज पर तो इसके और सुठ बाता है जिस तरह आसे लंदन संस्यो obs की तर्ज पर भारत में जो तीनों प्रेसिदेंसिस हो hy मुंबई कलकत्त और चेंद विश्विध्याला उनिवस्टीज खोली जाए इसके अलावे इसमें बताएगा कि जो उच्च शिख्षा का माध्यम में वो अंग्रेजी होना चाहिए कोई छेत्रे भासा नहीं कोई राश्टे भासा नहीं सिर्फ जो माध्यम में वो अंग्रेजी होना चाहिए 1857 में कॉलकाता, मुंबई और चेन्नाई में विश्विध्याले खोले गए तो यह आप नोट कर ले ना कब खोले गए यहाँ पर 1857 में और जब माध्यम था क्या था? सिख्षा का वो था अंग्रेजी उसके बाद में पंजाब विश्विध्याले की स्थापना 1882 में और इलाबाद विश्विध्याले की स्थापना 1887 में की गई उसके बाद में हैं सन 1902 में विश्विध्यालों की स्थिति का आकलन करने के लिए सर टॉमस रहले के अध्यक्सता में एक आयोग गठित किया गया यानि कि उसके बाद में 1902 में एक आयोग गठित किया गया यह देखने के लिए कि भारत में विश्विध्यालों की क्या इस्थिती है वो किस प्रकार से कारे कर रहे हैं क्या उनसे समाज में कोई प्रभाव पढ़ रहा है या नहीं? तो इस बारे में आकलन करने के लिए Sir Thomas Rayleigh की अध्यक्षता में एक आयोग बनाया गया किसके अध्यक्षता में? Sir Thomas Rayleigh की अध्यक्षता में और कब बनाये? 1902 में इसके बाद में इनकी सिफारिसों के आधारपा 1904 में भारतिय विश्विध्याल अधिनियम पारित किया गया ठीक है तो सारी टॉमस रेले के धक्सता में जो आयक हुआ था उन्होंने कुछ सिफारिसे की थी तो उन सिफारिसों के अधारपा 1904 में भारतिय विश्विध्याल अधिनियां पारित किया गया तो काफी जादा important question बन सकता है कि ये जो भारतिय विश्विध्याल अधिनियां में वो कपारित हुआ ये 1904 में पारित हुआ तो इसमें कुछ सिफारी से थी जो इस प्रकारा क्या क्या है हैं? एक तो है विश्विध्यालों को अध्धन तता सोध पर ध्यान देना चाहिए कि जो भी यूनिवस्टी जपी सब्विध्यालह हैं आगे इसमें ये बताया गया कि जो गवर्नर जर्नल है उनको विश्विध्यालों की छेत्रिय सीमाई निर्धारित करने का अधिकार होगा यानि कि जो उस टाइम पे गवर्नर जर्नल थे उनको ये अधिकार था कि वो विश्विध्यालों की क्या क्या छेत्रिय सीमाई है उनक तो सरकार के द्वारा लीड स्विश्विध्याला के जो उपकुलपती थे कौन थे डॉक्टर एम सेडलर इनकी अध्यक्स्ता में एक आयोग बनाया और यह आयोग बना था 1917 में ठीक है जिसका कार्य था जो कलकत्ता विश्विध्याला उसकी समस्याओं के बारे में जानने का ठीक है उसकी समस्याओं का अध्यन करने का और इसकी रिपोर्ट सरकार को प्रदान करना तो इसमें जो एमी सेडलर थे उनके आयोग ने कुछ सिफार से की थी कलकत्ता विश्विध्याला की समस्याओं के बारे में तो कौन-कौन सी थी वह देखते हैं इसमें यह ते वह हाई स्कूल के पस्चा थी एक चले जाते थे लेकिन उन्होंने बताया कि उत्तर माध्य में परिक्षा के बारे ठीक है यानि 10 प्लस 2 के बाद में ही वह तीन वर्स की अतिरिक्त जो उसलिए बस है तीन वर्स का अतिरिक्त पार्ठिक्रम है उसके लिए विश्विध् रहे हैं उन्हें होस्टल की सुईधा होनी चाहिए और वे स्वायत्ते संस्थान के रूपे कारे करें उन्हें अपने कुछ निर्न करने के अधिकार दिये जाए उसके बाद में इन्होंने बताया कि जो माध्यमेक सिक्षा है उसके पस्चात इसनातक की उपाधी के लिए त्री वर्स ये सिक्षा दी जाए यानि माध्यमेक सिक्षा के पश्चात इस नातक की उपाधी के लिए तीन वर्स की सिक्षा दी जाए और अनुप्रियुक्त विज्ञान एवं तकनी की सिक्षा को ज़्यादा प्रोथ साहित किया जाए इनों ने कि उस टाइम पे विज्ञान बहुँ ज़्यादा प्रोग्रेस कर रहा था, तकनी की बहुँ ज़्यादा प्रोथ साहित किया जाए तो यह तो हो गया सेडलर की जो सिफारिषित दी थी थी उनोंने कलकत्त विश्विध्या लेगी समस्याों के बारे में अब आगे हैं 1939 में गठित हार्टंग समीती ने अपनी सिफार्षों में कहा कि विश्विध्यालों में प्रुवेस सम्बंधी नियम अत्यंत कड़े होने चाहिए ठीक है उसके बाद में 1939 में एक समीती बनी कौन सी थी हार्टंग समीती उन्होंने बताय था कि जो भी विध्या में प्रुवेस ले रहे हैं उनके लिए बहुत ज्यादा इस्टिक नियम होने चाहिए बहुत ज्यादा नियम कड़े होने चाहिए तो भारत में शिक्षप्रणाली की व्यवस्था का अवलोकन करने के लिए सरकार के द्वारा 1948 में राधा कृष्णन आयोग के स्थापना की तो क्या था विश्विध्याल शिक्षा आयोग या फिर राधा कृष्णन आयोग तो इसके बारे हम थोड़ा से जान लेते हैं तो जब देश ने स्वतंदृता प्राप्त की थी उस समय हमारे सामने बहुत सारी चुनोतिया थी उनका सामना करने के लिए सुधर्ण सिक्षा अध्यान करना और उनमें सुधार और भविश्य के आवश्यक्ताव के अनुस्वार सुझाव देना था तो डाक्टर सवपली राधा किर्शनन जो की बनारास हिंदू विश्विध्याले के पूरु उपकुलपती रह चुके थे और बाद में भारत के दूसरे रास्टेपत पारत लूसरे आक दीवी बने तो वह इस आयोग के अध्यक्ष थे ठीकें तो आयोग ने न केवल सिक्षा के बारे में सुझाव दी पलकि यह भी टिप ने की कि माध्यमिक सिक्षा हमारी विवस्था की सबसे कम जोर नोगी हैए ह। और जो सुधार की आवश्यक्ता है वो म अधिमिक शिक्षा वो 12 साल की होनी चाहिए तो इसके लिए राधा कृष्णा नायोग की क्या क्या सिफारिस है थी तो सबसे पहले जो राधा कृष्णा नायोग निस फारीष दी थी वह दी थी कि उच्च शिक्षा के तीन मुख्य अप्देश रहे होने चाहिए उन्हें बत प्रितेक नागरिक को आसानी से मिल सके जो जिससे की प्रितेक नागरिक सिक्षित हो सके उसके बाद में उन्होंने बताए कि सरकारी शिक्षा किस जो सिक्षा उसका निजी करन नहीं होना चाहिए सिक्षा जो है वो सरकारी विश्य होना चाहिए तो सरकार अपने हिसाब से सभ चाहिए जो सेकंड इनकी सिफारिस्ति उसमें कहा गया था कि जो विश्विद्याले हैं उससे पहले की शिक्षे 12 वर्स की होनी चाहिए क्योंकि इन्हों ने बताया कि जो हमारी माध्यमिक शिक्षा है वो दस की बजाए 12 साल की होनी चाहिए यानि इंटर्मीडियर तक होनी चाहिए इसके लावा इन्हों ने बताया कि जो सांतिनीकतन और जाम्यमिलिया की तरह ग्रामिन विश्विध्यालों की स्थापना की जानी चाहिए जिससे कि ग्रामिन भी शिक्षा प्राप् नहीं होगा इई इसके बाद में नोने बताया कि परिसावाओ के लएं मिश्विध्यालों की सिनात्यक उपादी आवश्यक नहीं होनी चाहिए नेग्स इन्म्ने बताया जो इसमें बताया था इनोंने कि विश्विध्याल्य अनुदान आयोक का गठन किया जाए यानि UGC University Grant Commission का आयोक किया जाए जो कि सभी विश्विध्यालों पर सभी कॉलीजों पर अपना नियंतरन रखे तो सबसे पहले विश्विध्याल्य अनुदान आयोक की सिफारी से वो रा का अध्यान अनिवारे किया जाए यानि कि जो study है जो classes है यो वो कम से कम एक सोसी दिन अवस्चे ही चलनी चाहिए जो पढ़ाई वो तो सिदिन अवश्य चलनी चाहिए तो बाद में राधा कृष्णन आयोग यानि कि विश्विध्याल्य शिक्षा आयोग के सिफारिसों के आधार पारी 1953 में विश्विध्याल्य अनुदान आयोग गठन किया गया तो यह बहुत जाद में स्वायत्यसाशी निकाय का दर्जा दे दिया गया तो उसके बाद में जुलाई 1964 में डॉक्टर डियस को ठारी के अध्यक्षता में एक उचिस्तरी आयोग का गठन किया गया था ठीक है कब किया गया था इसका 1964 में और किसकी अध्यक्षता में डियस को ठारी की अध्यक्षता में एक उचिस्तरी आयोग का गठन किया गया था तो आयोकी सिफारिसों के आधार पर 1968 में राष्ट्य सिख्षनीती बनाई गई थी तो कोठारी आयोकी सिफारिस के उपरां थी जो हमारी राष्ट्य सिख्षनीती बनी थी 1968 वो इसी आयोकी जो सिफारिस के आधार पर बनी थी तो इसके बारे में थोड़ा से जान लेते हैं तो वर्स 1964 में भारत की केंदरी सरकार ने सिक्षर प्रणाली को नया आकार और नई दिशा देने के उद्धेश से विश्विधाल अनुदान आयोग के उस समय के अध्यक्से यानि UGC के उस टाइम पे अध्यक्स ते 1964 में कौन थे? डॉक्टर दॉलत सिंग को ठारी यानि DS को ठारी थे उनकी अध्यक्सता में एक आयोग का गठन किया गया था और इसमें कुल मेंबर जो थे? वो 17 मेंबर थे, 17 मेंबर थे उस टाइम पे इसमें ठीक है? जिसमें की 6 विदेशी थे और बाकी इंडियन थे इसके लिए एक कारेकारी दल भी बनाय गया था इस आयोग को भारत के सिक्षा इतिहास में आज तक भी सरवाधिक गहन अध्यन माना जाता ठीक है? तो ये भारत में शिक्षा के तिहास में आज तक का सबसे गहन अध्यन है तो शिक्षा को लेकर कुठारी आयोग की क्या के सिफारी से थी? उनमें प्रमुख है शिक्षा, विज्ञान और तकनीकी में सुधार होना चाहिए यानि शिक्षा इस प्रकार के होनी चाहिए जो विज्ञान और तकनीकी में भी सुधार कर सके इसके अलावा शिक्षा रास्ट या सिक्षा प्रणाली का विकास किया जा सके तो बाद में कुठारी आयोग की क्या गया? शिफारी से थी सिक्षा को लेकर तो सबसे पहले इसमें बताएगा की सिक्षा विज्ञान और तकनीक में सुधार होना चाहिए यानि जो हमारे यहां पर सिक्षा विवस्था है विज्ञान की विवस्था और तकनी की सिक्षा है उन सभी में सुधार होना चाहिए इसके अलावा सिक्षा धरम निरेपक्ष लोकतंत्र की होनी चाहिए किसी विशेस धर्म के पृति उसका लगाव नहीं होना चाहिए इसके लावा इसमें बताये ग09 काए कि जो सीक्षा है उसकी गुणवत्ता में सुधार किया जाए और सीक्षा इस्तिरों का विकास किया जाए यानि सीक्षा विभिन इस्तिरों पर की जानी चाहिए और इसके अलावा इन्हों ने बताया था कुठारी आयोग ने कि जो सिक्षा है उसे समवर्ति सूची में सामिल कर लिया जाए इनी सिफारिसों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने 1976 में सिक्षा को समवर्ति सूची आनि कॉन्कुरेंट लिस्ट में सामिल कर लिया था और बाद में 1968 में 1968 में नविन सिक्षा नीती की घोशन की गई किसकी सिफारिस पर? DS को ठारी की सिफारिस पर इसके लावा कुछ और भी सिफारिसे थी तो सबसे पहले इस सिफारिस में बताय गया था कि जो NCRT यानि रास्टे सिक्षा एवं अनुसंधन परिसद उसको भारते स्तर पर विद्धाले शिक्षा का भार सौपा जाए यानि जो विद्धाले शिक्षा है उसका पूरी तरह से जो नियंतरण होना चाहिए वो NCRT का होना चाहिए है नेक्स्ट इन्होंने बताय था कि एक केंद्री शिक्षा सलाकार बोड़ यानि केब के और अधिक अधिकार दिये जाए यानि जो केब है C A B E ठीक है जो सिक्षा है उसको राष्टे महतु का विशे माना जांग इसके लिए राष्टे सरकार नैशनल एजुकेशन नीती बनाई तथा जो राज्य सरकार है वो स्टेट एजुकेशनल एक्ट बनाई इसके लिए इन्होंने बताय था कि तीन वर्स का डिग्री कोर्स होना जो उच्छ सिक्षा है उसकी गुणवत्ता में सुधार के लिए भारते सिक्षा सेवा यानि Indian Education Service प्रारump करने का सुझयाव दिया गया था, तो ये काफी बड़ी बात थी, इसमें IEs यानि Indian Education सर्विस सुरू करने का सुझयाव दिया गया था, अपिक है सोटन्तरता प्राप्ती के बाद में भारत में उच्ष सिक्षा का विकास तो जैसा कि आप सभी जानते हो कि 1947 में आजाध होने के बाद भारत के सामने बहुत सारी चुनातिया थी बहुत सारी समस्याय थी जिसमें की सिक्षा का छेतर भी सामिल था विशेस रूप से उच्छा का छेतर तो इसके लिए हमारी सरकारों के दुआरा विभिन परकार की संस्थाओं की विभिन परकार के आयोगों की स्थापना की गई जो की उच्छा के छेतर में महत्पुन भूम का निभाती है तो आईए इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं तो सवतंतरता के पश्चात भारत की सिक्षपण्णाली का अवलोकन क्या गया है और यह देखा गया कि किस छेतर में क्या आवश्च रखता है कहां पर क्या कमिया है उन कमियों को कैसे पूरा करके हमारी जो जो है इस समय विश्व में ग्रो करने लगा था विश्व में अप्नी जगे बनाने लगा था तो इसमें ठीजटे सामील तो सवतंतरत के उपरांद भारत में इसकोलों कॉलीज और विश्विध्यालों की संख्या में तेजी होने लगी इसके बाद में सवतन्तिता प्राप्त होने के बाद में हमारी सरकारों ने इसके बाद में ने विश्विध्यालों की स्थापना होने लगी इसी के साथ जो विध्यार थी ते उनकी संख्या में भी अभूतपूर व्रद्धी होने लगी सवराजय प्राप्ती के पूर गांधी जी ने जो देश में रास्टेता की जोती जलाई थी जिस तरह का गांधी जी हमारा एक सपनों का भारत चाहते थे उसके लिए उसके विकास में पंडित मदन महुन वालविया सरदार पटेल नेता जी और राजराम महुन राए आदी स सबी अपने तन मंधन से जुट गए थे ठीक हां हालाकि राजराम महुन राय यह इन से पहले थे गांधी जी से पहले थे तो स्वतन्तिता प्राप्ती से पूर भारत की सिक्षविवस्ता कैसी थी जब हमारे देश आजाद नहीं हुआ था तो उससे पहले हमारे जो वेवस्ता थी वो पूरी तरह से घिसी पिटी हुई थी और वो पूरी तरह से पस्चमी सिक्षा की वेस्टन एजुकेशन की नकल थी तो गांधी जी यह चाहते थे कि जो हमारे सिक्षा वो इस थरह की हो जो हमारे सिक्षा के छेत्र में एक नूतन प्रियोग हो यानि एक न नकलना हो तो उत्न त Advisor के अप्रांत यहां स्माप्त हो गयी घृए-धीरे क्या जब हमें सुतंता मिल गए हमाजाध हो गए तो उसके बाद में इन्होंने सांतिनिकेतन की स्थापना की ठीक है तो इसमें ये बतायागा कि ये उनकी कभी की कलपना नहीं थी मतले कलपना के तौर पर उन्होंने सांतिनिकेतन की स्थापना नहीं की थी बलकि येस, सिक्षा के छेत्र में किया गया अभीनव प्रियोग है. बहुत UX। इसे प्रियोग बताया गया तक किसके छेत्र में? शिक्षा के छेत्र में. इसके अलभाए जो अरविंद घोस थे, उन्होंने भारते शिक्षा में अध्यात्मिकता का स्वर गुंजायमान किया ठीक है तो अरविंद गोस चाहते थे कि जो हमारी भारते शिक्षा है वो अध्यात्मिकता से जुड़ जाए हमारी शिक्षा में अध्यात्मिक भी बहुँजाद महत्पुन भूमी का निभाता है तो यह चाहते थे कि जो हमारी शिक्षा वो अध्यात्म हो जाए इसके अलावा महामना मालविया ने काशी में विश्विध्याले शिक्षा को भारतेता पर आधारित करने का सफल प्रियोग किया तो काशी में यह मदन मोहन मालविय थे इन्होंने इस तरह का प्रियोग किया कि जो हमारी शिक्षा है, भारती शिक्षा है, उसको किस प्रकार से भारत के आवशक्ताओं के अनुकूल बनाए जा सके, तो ये उनका एक सखल प्रियोग रहा था, तो आगे देखते हैं विश्विध्यालय शिक्षा क्या है, तो विश्विध्यालय शिक्षा से हमारा अभी प् बखी हैं जो कि विश्विद्यालों से संबंद महामिद्यालों ये कॉलिज दवारा प्रदान की जाती है तो विश्विद्यालों एक स्वायत्य संस्था होती है तो संगठन के अनुसार देश के विश्विध्यालों को निम्न तीन स्रेणियों में वर्गिकरत किया जा सकता है यानि जो हमारे देश में विश्विध्याला है उनको तीन भागों में बाटा जा सकता है कौन-कौन से भाग है? सबसे पहले संबंदक विश्विध्याला क्या संबंदक विश्विध्याला सेकिंड है संघात्मक विश्विध्याला और थाड़ा एक आत्मक विश्विध्याले तो एक एक करके इनके बारे में जानते हैं सबसे पहले हम देखते हैं संबंदग विश्विध्याले क्या है तो संबंदग विश्विध्याले का मतलब है कि ये विश्विध्याल अपने अधिकार छेतर में आने वाले महाविध्यालों को माननेता प्रदान करते हैं यानि कि जो भी कॉलीज, जो भी इंस्टिटुशन से जुड़ जाता है वो इनको माननेता प्रदान करते हैं और उन पर अपना नियंत्रण रखते हैं और उनके लिए पाठ्य करम यानि स्लेवस भी वो खुद ही डिसाइड करते हैं तथा उनमें अध्यानरत छात्रों के लिए परिक्षाओं का आयोजन करते हैं यानि यह संबंदक विश्विध्याले होते हैं इनसे बहुत सारे कॉलिज बहुत सारे महाविध्याले जुड़े होते हैं तो वहां पर क्या स्लेवस होगा किस प्रकार से नियंत्रण रखा जाएगा और वहां पर कब का परिक्षाओं का आयोजन होगा और किस प्रकार होगा तो इस सब के बारे में नियंत्रण ये संबंदक विश्विध्याले ही रखते हैं। नेक्स्ट है संगात्मक विश्विध्याले तो क्या होते हैं इन विश्विध्यालों के इंतरगत उन संविधाई महाविध्याले स्थर के सिक्षा प्रदान करता हैं। तो भारत में इस प्रकार के कई विश्विध्याल हैं, तो यह क्या होते हैं, संगात्मक विश्विध्याले केंद्र सरकार के द्वारा नियंदरिध होते हैं, तो इन पर जो पूरा नियंदरन होता हैं, वो केंद्र सरकार का होता हैं, और इसमें सम्विधाई महाविध्याले स स्तर की शिक्षा प्रदान की जाती है और इस प्रकार के हमारे देश में कई जो है महाविध्याले हैं कई विश्विध्याले हैं अब नेक्स्ट है हमारा एकात्मक विश्विध्याले तो इस प्रकार के विश्विध्यालों का अपने अंतरगत आने वाले महाविध्यालों पर पूर नियंतरन होता है तथा इन महाविध्यालों के लिए अभी अध्यापकों की नियुक्तिवे स्वयम करते हैं यानि यह जो एकात्मक विश्विध्याले होते हैं इनसे जो भी जुड़े हुए विश्विध्याले होते हैं जो भी जुड़े हुए कॉलीज होते हैं उनका पूरी तरह से इन पर नियंतरन होता ठीक हैं तो एकात्मक विध्याले जो विश्विध्याले हैं वो अपने कॉली अगर हम बात करें किसी भी विश्विध्याले के आंतरिक विवस्था यानि वहां के इंटर्नल स्ट्रेक्चर के बारे में तो इंडिया में जितनी भी यूनिवस्टी जितने भी विश्विध्याले हैं सभी के आंतरिक विवस्था थोड़े बहुत चेंजिस के साथ में चांसलर राजय का राजयपाल होता है जिस भी स्टेट की उनिवस्टी है तो वहां के जो चांसलर होंगे वहां के गवर्नर होंगे अगर बात करें हम दिल्ली विश्विद्याले की क्योंकि यहां पे जो राज्यपाल का पद नहीं है तो इसलिए यहां पे जो यहां के कुलाधी पती यानि यहां के जो चांसलर होंगे वो उपराज्यपाल यानि डिप्टी गवर्नर होंगे तो दिल्ली विश्विध्याले के चांसलर कौन होंगे? वो वहां के उपर राज्यपाल होंगे इसके लावा ये जो पद है हमारे देश में चांसलर के तो ये क्या है? परंपराव के अकॉर्डिंग या फिर इनको सम्मान के तौर पर इने ये पद प्रदान होते हैं जबकि जो वास्त्विक मुख्या होता, जो वास्त्विक दायुत्व होता विश्विध्याले का कुलपति होता कौन कुलपति यानि वाईस चांसलर होता है तो ये जो जैसे उपराजयपाल हो गए, राजयपाल हो गए, प्रेसिडेंट हो गए, तो इन्हें ये सम्मान के तोर पर या फिर परमपराओ के आधार पर इनको बद प्राप्त हो जाते हैं, जबकि किसी भी यूनिवस्टी का जो वास्तुविक मुख्या होता है, था सबते हैं, खुलपति का ही नियंत्रन होता है, तथा इससे संबंदी जो भी रिपोर्ट है वो राज्यपाल, यानि कुलादीपती यानि चांसलर को दे दी जाती है किसके दौारा कुलपती के दौारा तो क्या है ये कुलपती क्या करते हैं राज्य का किस प्रकार से प्रशाशन चल रहा है किस प्रकार से प्रबंधन चल रहा है तो इस सब के बारे में रिपोर्ट जो है वो राज्य के राज्य यानि कुल अधिपती चांसलर को दे देते हैं अब बात करें हमें विश्विध्याले में कितने प्रकार की संस्थाय होते हैं तो यहां पे मुख्य रूप से दो प्रकार की संस्थाय होते हैं विश्विध्याले के अंतरगत कौन-कौन सी होती है सबसे पहले होती सीनेट या को तो इसमें क्या होता हुट है इसके बारे में जानलीजिए तो इसमें विश्विध्याले से संबंदित सभी लोगों का प्रत्रशार्या होता है इसके अलावा अभी भावक और पंजीकरत इसना तक तो यह सवी क्या है? इनका सीन्येट या कौट में पृतिनिधित्व होता है इसके अलावा कुछ सरकारी विभागों के सदस्य इसके प्रधिन सदस्य होते हैं तो एक को siion बन सकता है कि जो यहां के पधिन सदस्य होते हैं तो वो होते हैं कुछ सरकारी विभागों के सदस्य हैं इसके अलावा जो राज्य सरकार हैं और जो चांसलर है उनके द्वारा भी कुछ ही सदस्यों को यहाँ पर मनोनीद किया जाता है तो जो इस्टेट गोवर्मेंट है और जो चांसलर यानी कुलादीपती होते हैं वो भी यहां पर कुछ सदस्यों को अपने according उन्हें मनोनित कर सकते हैं यहां पर उनिवस्टी के अंदर गत्थ तो इसमें क्या होता यह संस्था विश्विध्याले संबंदित सभी नीतियों का निर्धारन करते कि विश्विध्याले में किस प्रकार से कारेकलाप होंगे किस प्रकार से पाठे करम होगा और मतलब जो अध्यान सामंगरे वो क्या क्या होगी तो इस सभी के बारे में नीतियों का निर्धारन इसी संस्था के अंतरगत किया जाता किसके अंतर सीनेट या कोट के अंतरगत और इसके लावे बजट आदि की विवस्था करती है ठीक है तो आपको नोट करने वाल चीज ये कि यहाँ पर जितनी भी नीतियों का निर्धारन होता वो कोट या सीनेट में होता और इसके लेवा बजट संबंदिक कारेओं की विवस्था भी सीनेट या कोट में ही होती है नेक्स वे यहाँ पर कारेकारनी परिशद तो किसी भी यूनिवस्टी के प्रशासन में यह संस्था नियामक या धुरी की भूमिका का निर्वहन करती है यानि किसी भी यूनिवस्थी में संस्था बहुत जादा इंपोटेंट होती है महाँ पे एकदम धुरी की तरह कारे करती है यह संस्था संपून प्रशासनी कारेओं को संचालित करती है जि फिर से देखिये लाईन विश्विध्याला की संपत्य कोस और उसके प्रतिदिन के प्रसासन का संचालन करते कारे-कार्णी परिसद तो यह क्या है यह एक लगुनिकाय है नोट कीजिए गई क्या है एक लगुनिकाय है जिसमें की सामानेत निम लोगों को प्रतिनीदित प्राप्त होता है किन गिन को होता है इसमें प्रतिनीदित प्राप्त सबसे पहले जो कुलपती होता है यानि वाइस चांसलर जो ह होते हैं किसी भी उनिवस्टि के तो उनको सब्सेज़ाद इसमें प्रतिनीधी प्राप्त होता इसके लावह जो राज्य का शिक्षा शंचालग हैalta उसको और ह pater इसमें ईयद सिनिट हो गया साइनस वेगर और ठीक तो इतने जितने भी संकाय होते हैं के सदस्य होते हैं और इसके लावळ Queer आढ़े महाविद्याला उनके दर्म प्रिब्धानचारी ऑखू Source जितने भी कॉलीज हूँते सीनिय या कोड और दूसरी कारेकार्णी परिशव अब आगे कि विश्विध्यालों की स्वायत्ता क्या है तो इसके लिए जो सुझावदिया था सबसे पहले सिफारिस दी थी वह अंकोठारी आयोग के द्वारा दी गई ती कि इनके द्वारा दी गई थी विश्विध्यालो कुछ तरो में स्वायत्ता प्राप्त होनी चाहिए तो और और जोन नहीं बारे में, उनकी न्यूकतिं विश्वीध्याले अपने अकॉर्डिंग कर सकता है, इसके इसके लावा फुठार यायोग ने बताय था कि जितने भी विश्विध्याला हैं जितनी भी उनिवस्टीच है वो अपने यहां पर चात्रों का चैन कर सकते हैं उनका entrance exam लेकर वाई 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 वगरा लेकर वो चैन कर सकते कि कि चात्रों को हम अपने यहां पर education प्रदान करेंगे आगे इसमें कोठारी आयोग के अनुसार यहां बताया गया है कि जो अध्यापन के विश्य हैं कौन-कौन से विश्य यहां पर पढ़ाये जाएंगे शिक्षण विधी क्या होगी और इसके अलावा अनुसंधन के विभिन विश्यों के चैन में भी विश्विध्याले को सवत्तर अंतरता होनी चाहिए एक बार फिर से देखते ही क्या क्या है एक तो कोठारी आयोग ने सिफारिश दी थी एक तो यहां पर क्या है जो सिक्षकों की नियुक्ति है और पदोननति यानि प्रमोशन है वो विश्विध्याले के नियंतरन के अंतरगति होगा यानि विश्विध्याले जिसको उसको शिक्षक न्यूक्त कर सकता और उसका प्रमोशन भी कर सकता इसके लावा वो च्छात्रों के चयन में भी पूरी तरह से स्वायत्त है यानि स्वतंत्र है और नेक्स्ट है वो अपने यहाँ पर कोई भी विश्य पढ़ा सकता अध्यापन के लिए और कोई सी भी शिक्ष कैसे एक दूसरे से संबंदित होते हैं और राज्य सरकार किस प्रकार से विश्विध्याले यानि उनियंत्रन रखती है इसके बारे में जानते हैं तो वास्तव में देखा जाये तो जो विश्विध्याले होते यूनिवस्टी होती है वो पूरी तरह से स्वायत्ता सरकार के लिए स्वम जिम्मेदार होती है लेकिन क्या होता सरकार इन पर प्रित्यक शुरूप से अपना नियंतरन बनाए हो रखती है तो सरकार इन पर जो अपना नियंतरन रखती है वह प्रित्यक शुरूप से होता है और वह किस प्रकार से होता है आए देखते हैं तो सबसे स 민주 स्टेट यूंवस्टी होते हैं कि सिस स्टेट की उनका जो चांसलर होता है ठीक जुर्जस 본 का राज्या के के समस्त विश्विध्यालों के संचालन एवं प्रबंदन संबंदी प्रतिवेदन को प्राप्त करता है तो वो क्या करते हैं कि उस विश्विद्याले में किस प्रकार से सेक्षिक प्रकिर्याओं को संचालन किया जा रहा है और वहां पर किस प्रकार से प्रबंदन किया जा रहा है प्रशाशन किस प्रकार से कारी कर रहा है इन सभी के बारे में जो उनको रिपोर्ट मिलती है प्रितेख वर्ष ठीक है तो उनको प्रितेख वर्ष रिपोर्ट मिलती रहते हैं कि हमारे यहां पर इस तरह से कारे क्या जा रहा है यह यह जो पाठे क्राम हम यह चला रहे हैं तो इस प्रकार से सरकार राज राजय के सभी विश्विध्यलों के कुलपती की न्यूठती राजय पाल के द्वारा ही यान recurrence मैं Canadian वहां पर प्रमुक यानद के रांद ही कुलपति होते, वहां तो नी निक तो उनकी न्यूक्ति के द्वारा होती है राज्यपाल के द्वारा तो इस तरह से जो कुल्पति उसकी न्यूक्ति करके भी राज्यसरकार किसी भी यूनिवस्टी पर अपना नियंतरन बनाई रखती हैं अब आगे इसमें सीनेट के द्वारा पारित नियम तब तक अधीनियम करूप धारा नहीं कर सकते जब तक उन्हें राजयपाल से स्विकर्थी प्राप्त नहीं हो जाए ठीक है तो सीनेट जो भी किसी भी यूनिवरस्टी की जो सीनेट होती है या वहाँ पर जो कोर्ट होता वो कोई भी नियम तब तक नहीं बना सकता या फिर कोई भी नियम तब पारित नहीं हो सकता जब तक कि राजयपाल अपनी सहमती प्रदान न कर दे इसलिए कोई भी नियम पारित करने के लिए राजयपाल की सहमती आवश्यक है तो इस तरह से भी राजयवसरकार किसी भी उनियंवर्स्टी पर अपना जोए नियंत्रन बनाए रखती है तो यह किस यूनिवस्टीज होती हैं उनके आर्थिक कोस का आवंटन क्या सरकार के दुवारा या आज्य सरकार के दुवारा ही क्या जाता है इसलिए सरकार क्या कर सकती है उनके आई विया का अखलन कर सकते हैं कि आप किस जगह पर कितना खर्जा करोगे और आपका बजट क्या होगा तो तो जो कारेकार नी कारेकार नी सीनेट होती है उसमें राज्यसरकार के द्वारा मनुनित प्रतिनीधी होते हैं ठीक है तो राज्यसरकार उसमें से कुछ है प्रतिनीधियों को मनुनित करते हैं जो कि वहां पर अपना नियंत्रन बनाए रखते हैं जो कि विश्विद्ध्याल अनुदान समीति के माध्यम से राज्य के विश्विध्यालों को अनुदान प्रदान करती है तो राज्य सरकारे किस के माध्यम से अनुदान प्रदान करती है विश्विध्याल अनुदान समीति के माध्यम से ठीक है तो जब राज्य सरकारे किसी भी यूनिवर्स्टी को और पननियंद्रन्ट स्थाफितर करती है अब आगे इसमें विश्विध्य विवस्था तह इसका मतलब है जो भी र्ट्रों होती है वहाँ पर शिक्षा तो किस प्रकार से होती है याने कि कोई भी उनिवस्टिया और उससे संबंध महाविद्याल है उनमें आये के साधन क्या क्या होते हैं तो निम्न प्रकार होते हैं क्या क्या है एक तो केंद्र सरकार के अनुदान तो हर उनिवस्टि को केंद्र सरकार कुछ अनुदान प्रदान करते हैं जिसके माध्यम से जो उनिवस तो उनमें राजर्श सरकार यानि सेट गौर्मेंट क्या है कुछ अनुदान परदान करती है उन्यंवर्श्टी पर तो क्या इसके माध्यम से वह अपने विवस्था करते हैं यानि यह भी उनके आये का साधन होते हैं नेक्स्ट शिक्षन सुल्क यानि फीस उस प्रकार से अपने आए के साधन के रूप में इसे उपयोग करते हैं आगे हैं व्रत्यदान इत्यादी तो इस तरह से जो भी यूनिवर्स्टीज होती हैं वो सिख्षा की वित्यविवस्था करती है यानि अपने यहां पर आए के साधन जुटाती है तो फ्रेंट्स आज का हमारा टॉपिक होगा संस्थाय एमं उनकी अंता किरिया तो इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ संस्थाओं के बारे में और उनके अंता किरिया के बारे में जो कि हमारे उच्छ सिक्षा के छेतर को महत्पुन रूप से प्रभावित करती है तो चलिए शुरू करते हैं तो विश्विध्याले शिक्षा में विभिन संस्थाओं की महत्पुन भूमी का होती है ये जो हमारा higher education का field है इसमें बहुत सारी ऐसी संस्थाओं जो कि अपनी महत्पुन भूमी का निभाती है तो ये संस्थाओं जो होती हैं वो केवल सिक्षा को प्रोथ साहीत ही नहीं करती है अपितु जो शोध करता होते हैं विध्यारती होते हैं उनको नहींने विश्यों से अवगत कराती हैं और नहींने जानकारियों से अवगत कराती हैं तो इस तरह से ये उच्षा को और भी जादा विक्सित करने में महत्पुन भूमी का निभाती हैं तो भारत की वे संस्था है जो की उच्चितर सेक्षिक अनुसंधान छेतर में कार्यत हैं वो कौन-कौन सी उनके बारे में थोड़ा से जान लेते हैं तो इसी तरह की पहली संस्था है भारतिया सामाजिक विज्ञान अनुसंधान परिशद अगर बात करे हमें इसकी स्थापना की तो इसकी स्थापना वर्स 1969 में हुई थी प्रमुख उद्धेश था यानि इस संस्थान का मुख्य उद्धेश था जो इस थापना का मुख्य उद्धेश था वो था देश में सामाजिक विज्ञान सोध को प्रोनत वै समनवित करना क्या था देश में सामाजिक विज्ञान सोध को प्रोनत वै समनवित करना यानि सामाजिक विज्ञान के सोध को जादा से जादा विक्सित करना और उसे प्रोनत करना यह परिशत सामाजिक विज्ञान क सामाचिक विज्ञान का घ्ञान कुबर्वा रश्र, इसके अलावा अंतर विश्यवक परिप्रेक्ष को प्रोणत करके अनुसंधान की कोटी में सुधार भी करती है यानि कि अगर लगता है कि कुछ संस्थान गलत तरीके से कोई भी फेक्ट को जो चाप रही है उसको बता रही है तो इस तरह से वो उनकी जो क्वाल्टी उसको भी सुधार सकती है अब ने भारती आतिहास एक अनुसंधान परिशाथ जिसका कार्याल है नई दिल्ली में इस्थित है अगर बात करें हम इसकी स्थापना वर्ष की तो इ भी तर से स्वतंत्र है और कोई भी बाहरी संस्थान इसके उपर कोई भी दवाब नहीं बना सकता तो इसका जो उद्देश था वो देश में इतिहास के छेत्र में तथ्थ परक अनुसंधान तथा लेखन को बढ़हावा देना था इसके अतरिक यह अनुसंधान परियोजन को प्रायोजित करती है तथा देश के लोगों में देश की रास्टिया एवं सांस्कृतिक विरासत को आत्मसाथ करने की भावना को जागरित करती है जिससे की देश के लोग अपनी जो रास्टिया संस्कृतिया सांस्कृतिक विरासत है उनको आत्मसाथ करे और उनके अंद इस तरह की अपने पन की भावना आजा इन सभी चीजों के पृति तो इस तरह से यह जो संस्थान हो देश के लोगों में देश की राष्ट आवयों सांस्कृतिक विरासत को आत्मसाथ करने की भावना को जागरित करती है तो यह काफी जाद महत्पुन भूमी का निभाती है इसकी बी जो स्थापना हुई थी वो एक स्वायततसासि संस्थान के रूप में हुई थी यानि यह भी अपने कार्य करने के लिए पूरी तर से स्वतंत्र है और जो इसका उद्देशे था, इसका मुख्य उद्देशे क्या था? वो था सामाजिक विज्ञान मानवी की एवं संबंदित छेतरों में उच्च अनुसंधान को बढ़ावा देना सबसे पहले चीज तो ये जो सामाजिक विज्ञान का छेतर है, मानवी की का छेतर है और संबंदित छेतर हैं उनमें उच्च अनुसंधान को बढ़ावा देना और उसके लिए वरिष्ट विद्वानों की सहायता करना इसके लिए बढ़ावा देने के लिए जो भी वरिष्ट विद्वाना उनकी सहायता करना इसके लिए यह नई छेतर में अनुसंधान, नए महत्पुन विचारों के सुरजन एवं संकल्पना आत्मक विकास को प्रोथ सही करने की दिसा में कार्या करती है और इसका कार्या आत्मक विकास में प्रोथ सही करते हैं तो इसतरह से यह काफि जादा ये महत्पुन हो जाती है सनस्थान नेक्स्ट इसी में भारति दर्शनी का अनुसंधान परिसाद और इसका कार्या लेख है नई दिल्ली में तो यह है परिशत देश के दार्षनिक अनुसंधान के छेतर में शोध एवं अध्यन को प्रोथ साहित करते हैं एवं संबंध विश्यों में सोध करने वाले विध्यार्तियों एवं अनुसंधान करताओं को विध्य सहता भी प्रदान करते हैं जो भी लोग इसमें रिसर्च करते हैं किसमें दर्शन शास्त्र में और उससे संबंधित विश्यों में जो भी रिसर्च करते हैं सोद करते हैं उन विध्यार्तियों को या फिर उन सर्चर को ये कुछ विक्त्य सहता भी प्रदान करते है। कुछ फाइनसर जो हैल्प उनको प्रदान की जाती इसके द्वारत भारती दार्षनिक अनुसंधन परिसत नहीं दिल्ली के द्वारत इसके अलावा कुछ और भी महत्कुन सेक्षिक संगठन या फिर परियोजना है जिनके बारे में जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है जो कि कई बार एक्जाम में पूछे भी जा चुके हैं तो चलिए इनके बारे में जानते हैं सबसे पहले है रास्टे बाल भवन और इसकी स्थापना हुई थी वो 1956 में हुई थी तो रास्टे बाल भवन की स्थापना कब हुई थी 1956 में तो यह फैक्ट आप याद रखोगे ज्यादा कुछ नहीं पूछा जाता है इनके बारे में बस इनका स्थापना वर्स पूछ लिए जाता है ज्यादा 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 नेक्स्ट है विश्विध्याल अनुदान आयोग इसके बारे में आप डिटेल में पढ़ चुके हो ठीक है और उसका जो स्थापना वर्स ह इसके बाद है रास्तिया, सैक्षिक अनुसंधन और विकास परिसद तो इसका जो क्या है इसका स्थापना वर्स वो 1961 है याद रखना आगे है केंद्री विद्याले संगठन का जो स्थापना वर्स है 1966 है 1966 है नेक्स्ट है रास्तिय जनसंख्या सिक्षा परियोजना और इसका स्थापना वर्स 1980 है क्या है इसकी स्थापना वर्स 1980 है रास्तिय जनसंख्या सिक्षा परियोजना काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है और और भी बाके एक्जाम्स में पूछी जा चुकी है तो आप य हैं इंद्रा गांधी रास्टे मुक्त विश्विध्याल है और इसके बारे माँ थोड़ा रिटेल में भी पढ़ चुके हो और जो इसका इस्थापन वर्स है वो 1985 में ठीक है और ये देश का पहला उपन यूनिवर्स की इंद्रा गांधी रास्टे मुक्त विश्विध्याल है और इसका इस्थापन वर्स है 1989 महिला समाख्या कारे करम 1989 इसके बाद में है जिला प्रात्मिक सिक्षा परिसद इस्थापन वर्स है इसका 1994 में 1994 इसके बाद में रास्टे अध्यापक सिक्षा परिसद रास्टे अध्यापक सिक्षा परिसद का इस्थापन वर्स कब है 1995 यानि 1995 इसके बाद में है रास्टे उर्दु भासा विकास परिसद जिसका इस्थापन वर्स है 1996 में यानि 1996 में तो इसे देखते हैं रास्तिय उर्दु भासा विकास परिशद 1996 तो एक बार हम फिर से रिवाइस कर लेते हैं सबसे पहले परिशद है भारत्य सामाजिक विज्ञान अनुसंधन परिशद और इसका कार्याल है नई दिल्ली में और जो इसका स्थापना वर्स है वो है 1969 में, और परिशत कहाँ पर इसका नई दिल्ली में स्थित है Next है, भारतिय ऐतिहासिक अनुसंधन परिशत, इसका अभी कार्याल है नई दिल्ली में स्थित है और जो इसके स्थापन वरसा है 1972 है आगे हैं, भारतिय उच्चितर अनुसंधन परिशत और इसका जो कार्याला है वो शिमला में स्थित है और इस थापना वर्स है इसका 1965 आगे है भारतिय दार्षनिक अनुसंधन परिशाद इसका कार्याला कहां पर है नई दिल्ली में स्थित है और इसके बाद में कुछ अन्य महत्कुन संगठन है सेक्षिक संगठन है जिनके बा इसके बारे में पड़ भी चुके हो फिर भी आपको यहां पर दे दिया है और इसका जो है इस्थापना वर्सा वो 1956 इसके बाद में नैशनल बुक ट्रस्ट ये कब स्थापित हुआ था ये 1957 में हुआ था इसके बाद है रास्टे सैक्षि कनू संधान और विकास परिशद ये इसके बाद में है रास्टे जनसंख्या सिक्षय परियोजना तो ये देश में जो रास्टे जनसंख्या है ग्रामिल जनसंख्या उसको सिक्षित करने एक द्रस्टी से योजना बनाए गई थी और इसका जो इस्थापना वर्स है वो है 1980 में इसके बाद में इंद्रा गांध में हैं महिला समाख्या कारेकरम जो की 1989 में इस्थापित हुआ था महिला समाख्या कारेकरम 1989 में इस्थापित हुआ था नेक्स्ट जिला प्रात्मिक शिक्षा परिशत जो की 1994 में इस्थापित हुआ तो 1994 में इसके बाद में रास्ट्य अध्यापक शिक्षा परिशत जो की 1995 मे इस्थापित क्या गया था और आगे हैं रास्टिय उर्दू भासा विकास परिसद्जों की 1906 यानि यूनिवेस्टि ग्रांट कमीशन हिंदी में कहते विश्विध्याल अनुदान आयो तो UGC अधिनियम 1956 ये क्या था अधिनियम लेखते हैं इसे विश्विध्याल सिक्षा क उसके किस प्रकार से मानकों में समनवे किया जाए और उनका किस प्रकार से निधारान किया जाए यानि कौन-कौन से नियम बना जाए उच्षिक्षा के लिए और उनका किस प्रकार से रखराका किया जा इसके लिए संसद में एक अधिनियम आया जो कि UGC 1956 है इस अधिनियम और जिंद्री अधिनियम एक राज्ज अधिनियम के तहित एनर द्वारा इस्थापित या निगमित है और इससे विष्विध्याले के प्रामर्स में कोई विष्विध्याले हाँ, यानि हमारे यहाँ पर जो भी संस्थान होते हैं, उन्हें UGC के द्वारा माननेतप्राप्ठ होना जरूरी है, वह तभी वर्क कर पाएगा, तभी बहें आगे चल पाएगा, तो विश्विध्याले अनुदान आयो गयानी UGC का गठन पहली बार 1945 में अलिगड बनारस और दिल्ली के तीन केंद्रे विश्विध्यालों के काम की देखरेक के लिए क्या गया तो पहले इसका गठन वो किसलिए क्या गया था कि तीन विश्विध्याले थे कौन-कौन से अलिगड बनारस और दिल्ली इनके रख रखाओ को इनके काम की देखरेक के लिए UGC का गठन 1945 में क्या गया था इसकी जिम्मेदारी 1947 के सभी भारते विश्विध्यालों को कवर करने के लिए बढ़ाई गय थी यानि जब बाद में 1947 में इसकी जिम्मेदारी को बढ़ा करें सभी भारते विश्विध्यालों को उनके कारियों को देखरेक करने लगा 1948 में विश्विध्यालों सिक्षा आयोग के द्वारा सिफारिस की गई जो कि भारतिया विश्विध्यालों सिक्षा पर पुनरविचार पर सुझाव देने के लिए ठीक है? तो 1989-1996 में क्या किया गया इस पर आयोग की कौन सा आयोग था? विश्विध्ध्ध काल दूज dónde Cameda पर पुनल आर विचार किया गया तो इसमें और किस प्रकार से हमारे उचे क्षा में सुधार किया जा सकता और उसे कैसे विश्थारित किया जा सकता उसे किस प्रकार से बढ़ाय जा सकता तो इसे जाव देने के लिए डॉक्टर S. राधा कृष्णन के अध्यक्षता में ये समीती स्थापित की गई किसकी अध्यक्षता में S. राधा कृष्णन के जो अध्यक्षता में इस्थापित की गई इसके लावा 1952 में सरकार ने फैसला किया कि सभी विश्विध्याले और उच्छ सिक्षन संस्थानों को अनुदान UGC द्वारा संभाला जाना चाहिए यानि 1952 में सरकार ने फैसला किया कि जितने भी विश्विध्याले हैं जितने वी उच्छ सिक्षन संस्थान है सभी को UGC द्वारा ही संभाला जाना चाहिए सभी की देखरे कौन करेगा UGC तो ये फैसला किया सरकारण 1952 में इसके बाद में 28 दिसंबर 1953 को मौलाना अजाद जो कि हमारे उस टाइम पर सिक्षमंतरी थे इसका उद्गाटन किया कि इन्होंने किया मौलाना अजादने जो कि हमारे शिक्षमंतरी थे इन्होंने इसका उद्गाटन किया कब किया 28 दिसंबर 1953 को आगे इसमें तो ये जो हमारे UGC यानि विश्विध्यल अनुदान आयोग या मानव संसादन विकास मंतराला यानि MHRD इसके तहत 1956 में संसद के एक अधिनियम द्वारा स्थापित सरकार के अकादमिक मानग अनुदान की रिहायादी के समन्वेव रख रखाओं के लिए जिम्मेदार है यानि जो ये हमारे UGC है एक तो सबसे पहले ये चीज़ याद रखना आपको ये हमारे मानव संसादन विकास मंतराले के तहत कारे करता है इसके तहती से बनाए गया तो फिर से बोल देती है किसके तहत बनाए गया मानव संसादन विकास मंतराले के द्वारा ठीक है तो इसके तहती है 1956 में संसद के एक अधिनियम द्वारा स्थापित हुआ था और किसली के आर्था सरकारने से स्थापित यह अकादमिक मानक यानि जो सिख्षा से संबंदित नियम है उनके उनको बनाने के लिए इसके लावा अनुदान की रिहाई के लिए किसको कितना जो ग्रांट दिया जाए किस उनिवस्टिय को कितना ग्रांट दिया जाए इसके बारे में क्यों कौन से नियम तै किये जाए तो इस सब के बारे में इसका और किस प्रकार से उनमें आपस में समन्वय और उनका रख रखाव किया जाए इस बारे में इसकी स्थापना की गई और यह सभी के लिए जिम्मेदारी से बनाए गया अब बात करते हैं इसका मुख्याले की तो इसका जो मुख्याले है वह है नई दिल्ली में है जो इसका मुख्याले है वह नई दिल्ली में इसके लावा वो है पुणे, भवपाल, कॉलकाता, हैदराबाद, गौहाटी और बैंगलोर में ठीक है इसके छेन्य छेतरी केंद्र है अब देखते हैं UGC की क्या के विशेश्थाई देखते हैं तो विश्विध्याले और कॉलेजे को अपने स्वयम के धन को और उनके विकास या अन्य सामान युद्धिश्यों के लिए अनुदान आवंटित करता है यानि जो UGC है वो विध्याले को और कॉलीजों को क्या करता है अनुदान आवंटित करता है ग्रांट जो ये बाढ़ता है इसके अलावा विश्विध्याले को अनुदान देने में केंद्र और राज्यसरकार को सलहा देता है यानि किस विध्याले को कितना अनुदान दिया जाए किस विध्याले को कौन-कौन से चीजों के लिए जो एक्स्ट अनुदान दिया जाए या फिर कम किया जाए उनका जो अनुदान को, तो इस बारे में केंद्रो और राज्य सरकार को सलहा देता है, इसके अलाबर विश्वी धहलों में मानक या अनुसंधान, शिक्षन और परिक्षा को बनाई रखना, कि कब परिक्षा ही की जाएगी, कब उनका स्क्षन किया जाएगा और कब अनुसंधान से संबंती चीजें की जाएंगे तो इस सब के बारे में यह जो मानक या नियम बनाता है आगे हैं राष्ट्य पात्रता परिक्षा यानी नेट और जूनियर रिसर्च फैलोशिप का आयोजन करता है तो हमारे यह जो यू कौन करता था यूजी सी करता था जो सिक्षन पेसे और उनुसंधान में प्रवेश करने के लिए भारति नागरुप के लिए नियून्त मानकों के रूप में निर्धारिक किया गया इसके लावा नए विश्विध्धालों के स्थापना या किसी विश्विध्धाले के विस सलहा देता है कि क्या यह किया जाना चाहिए या कोई नय विश्विध्याले ओपन किया जाना चाहिए फिर किसी विश्विध्याले को बढ़ाया जाना चाहिए तो इस तरह से यह भी जो अथर्टियों से सलहा देता है इसके अलावाई है समय समय पर विश्विध्यालों से जानकारी मांगता है कि आपके यहां पर जो सिख्षा के स्थर वो कैसा है और किस प्रकार बंदित भी हो सकती है या फिर किसी विशेश विश्विध्याले में अगर कोई विशेश तरह के नियम लगा दे गए तो उनके बारे में भी विश्विध्याले जो जानकारी मांग सकता है और किस प्रकार से जो उनके विश्विध्याले से जानकारी मांग सकता है और किस प्र क्वालिटी को कैसे बढ़ाया जाए कैसे उसकी क्वालिटी को इंक्रीज किया जाए और कौन-कौन सी आवश्यक नीतियां है कौन-कौन से आवश्यक कारे करें में उनको तेयर करना ठीक है तो यह UGC का काम ही है इसके अलावा नेपाल के भीतरिया बाहर विश्विध्यालों और शिक्षन संस्थानों के बीच में चात्रवरत्ती फैलोशिप आदी के लिए आदान प्रदान पर आवश्यक वेवस्था करना कि कौन-कौन से विश्विध्यालों को फैलोशिप या चात्रवरत्ती जो प्रदान की जाएगी तो इसकी वेवस्था भी UGC ही करता है इसक इसके लावा क्या है विश्विध्यालों और उच्च शिक्षा संस्थानों को सरकार्य नुदान के आवंटन के लिए नीती तयार करना यह जो हमारे देश में जितने भी विश्विध्यालों है या फिर उच्च शिक्षा संस्थानों सभी को जो गौर्मेंट की तरफ से कितना अनुदान के दिया जाएगा कितना अनुदान आवन टित किया जाएगा इसके लिए नीतिया भी यूजी सी ही तयार करता है नीतिया यूजी सी ही बनाता है इसके लावत दूरस्त सिक्षा परिशद और एगनु के बारे में भी यूजी सी ही नीतिया बनाता और इनके बारे मे अब हम इस संगठन की सन्रचना के बारे में बात करते हैं तो आयोग में एक अध्यक्ष होता है किस प्रकार से होती है इसकी सन्रचना एक तो अध्यक्ष होता है एक उपाध्यक्ष और केंद सरकार द्वारा न्यूक्त दस अन्य सदस्य होते हैं इसमें 12 होते हैं, टूटल कितने होते हैं, 12 सदस्य होते हैं, इसमें अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और उसके लावा केंद सरकार की नीवी 10 सदस्यों को इसमें न्यूक्त कर सकते हैं, जो हध्यक्ष की न्यूक्ती होते हैं, जो इसमें अध्यक्ष होता है, उसकी न्यूक्त क्या जाता या तो 5 वर्स के लिए या फिर अगर उसकी आईउ जो 65 वर्स हो जाए तो वो तब तक अध्यक्ष के पद पर बना रहेगा और वह कोई भी केंद सरकार का अधिकारी नहीं हो सकता ना ही किसी राज्यसरकार का तो यह याद रखने वाली चीज़ है जो यह अध्यक्ष का यूजीसी का ना तो वो केंद सरकार का अधिकारी होगा ना ही राज्यसरकार का इसके अलावे जोवाइश चेयर पर्सन होते है यानि उपाध्धाख्ष होते हैं उनकी न्यूगती तीन साल के अवधि के लिए 65 वर्स के आई Yू, जो भी पहले हो, पीर हो लेह дост को के लिए जो यह सरकार के द्वारा दस अन्ने सदस ते तिनिकन को बढ़ा जा सकता हैं, VIDUK थे हैं, यानि उच्छ शिख्षा में कौन-कौन से नीतिय बनेंगे, इसके लिए बहुत-बड़ी हद्ट तक जिम्मेदर हमारी केंद सरकार भी है, और इसके लेवाद UGC केंद्र विश्विध्यालों को अनुदान प्रदान करता है, तो यह बता दिया गया है कि यह जो UGC इसका प्रमुकारे क्या है, वो केंद्र विश्विध्यालों को अनुदान प्रदान करना होता है, ठीक है, तो यह UGC केंद्र सरकार को सला देता है, दू भी यूनिवस्टी के रूप में सेक्शनिक संस्थान की सिक्षा की घुचना के लिए भी जिम्मेदार है. आप देखते हैं राज्य सरकार तो राज्य सरकार राज्य विश्विध्याल और कॉलीजों के स्थापने के लिए जिम्मेदार है और उनके विकास के लिए योजना अनुदान और उनके रखरखाओ के लिए गैरी योजना अनुदान प्राप्त करते हैं रहे के अनुदान प्रदान करते हैं तो योजना अनुदान और दूसरा गैर योजना अनुदान आप दिखते हैं संग और राज्यों के बीच में समनवय और निगम को केंद्रिय सलहकार बोर्ड सिक्षा यानि CBST के माध्यम से सिक्षा के छेतर में लाया जाता है यानि संग और राज्यों सरकार के बीच में समनवय के लिए कि इंद्रिय सलहकार बोर्ड सिक्षा के माध्यम से इसे सिक्षा में लाया जाता है अला इसके माध्यम से इन दोनक बीच में जो कॉर्डिनेशन इस्थापित किया जाता है तो अब इसके हम कुछ MSQS solve कर लेते हैं 1906 में संसद के एक अधीनियम दोरा इस्थापित किया गया था तो यह तो सही है कि हां इसे किया गया था 1956 में संसद के एक अधीनियम के त ह participants इसके लावाद दूसरा है यह उच्छ सिक्षा को बढ़ावा देने और समनवय के साथ में इसे काम सौपा गया यह भी बिल्कुल सही है क्योंकि जो UGC का काम उसे उच्छ सिक्षा को बढ़ावा देने और आपस में समन्वे बठाने के लिए से काम दिया गया काम सौपा गया यह भी सही है इसके लावा तीसरा है यह केंद सरकार से योजना और गैर योजना निधी प्राप्त करता है बिल्कुल केंद सरकार से यो विध्यालों का सम्मान है तो यह पूरी तरह से गलत है यह राज्य सरकारों से ने बलके केंद सरकार से धन प्राप्त करता है ठीक है तो यह गलत है तो आपका अंसर होगा इसमें D UGC अधिनियम 1956 के तहत निमन में से कौन सी संस्था को डिगरी प्रदान करने या अनुदान देने का अधिकार है ठीक है तो इसमें ऑप्शन A है आपका संसद के द्वारा अधिनियम द्वारा स्थापी तेक विश्विध्याले को या फिर B विधान मंडल द्वारा स्थाप सब्सक्रां एक होसा या चार परकार के विश्विध्याले हैं सबसे पहले केंद्रे विश्विध्याले राज्य विश्विध्याले थर्ड है संसद में कदीनियम में लाता गर्ारेत हो जैता हैं तो किसी भी नएने केंद्रिय विश्विध्याले की स्थापना स्थापना की जाता हैं और मानस संसाधनविकास·मंत्राइले में अश्षविभाग के नासे किबार केंद्रान रहे के欢ना हुए इसके लावा जो केंद्रिये विश्विध्याले हैं उनको केंद्रे विश्विध्याल अधिनियम 2009 के द्वारा कवर किया जाता है ये एक अधिनियम है केंद्र विश्विध्याल अधिनियम 2009 इसके तहत ही इन्हें जो नए विश्विध्याल बनाए जाते हैं इनको कवर किया जाता है जो उनके उद्देश सक्ति शाषन आधी को नियंतरित करता है यानि यह अधिनियम बताता है कि किसी भी विश्विध्याल के सथापना की गई है अब आगे इसमें केंद्रे विश्विध्यालों में एक ही परिसर होता है और मोटे तौर पर जो इसनाथ कोतर यानी पीजी के लेवल पर जो इस्टड़ी होती है और अनुसन धान पर ध्यान केंद्रित किया जाता किस-किस पर पीजी पर और जो रिसेट से संबंदित इस्ट्रडियोति उस पर कुछ के माध्यम से कुछ ऐसी उनिवस्टीज भी हैं जिनमें कि इस नाता की स्तर पर भी यानि ग्रेजुशन लेवल पर भी कुछ प्रोग्राम के प्रावधान किये गए जैसे की उधारन के तोड़ पर अलिगर्ड मुस्लिम विश्विध्याल है बनारस हिंदु विश्विध्याल है जवारलाल नहरू विश्विध्याल है ठीक है तो यह यह उनिवस्टी जहां पर ग्रेजुशन लेवल पर भी कुछ प्रावधान किये गए मतलब ग्रेजुशन के भी कुछ प्रोग्राम है यहां पर तो आपको कोश्चन में जो पूछा जा सकता है कि कौन-कौन से केंद्रे विश्विध्याल है जहां पर जो ग्रेजुशन लेवल के लिए भी प्रोग्राम है तो वो है अलिगर्ड मुस्लिम विश्विध्याल है बनारस हिंदु विश विश्विध्याला, 2017 में UGC की नवींतम युवा सूची के अनुसार MBA, BTEC, MTEC और PhD कारेकरमों की पेसकस करने वाले भारत में 44 दीम्ड केंद्रिय विश्विध्याला, ठीक हैं? इन कारेकरमों को इन प्रोग्राम को ये चलाते हैं, अब आगे देखते हैं, राधा किर्ष्णन आयोक की रिपोर्ट, ये क्या कहती है? ये कहती है कि बनारस, अलिगड और दिल्ली केंद्रिय विश्विध्यालों की निम्ना नुसार है, क्योंकि उनकी नियो और उनकी परमपराओं की सर्तों के कारण जो उन्होंने बनाई है, बनारस और अलिगड दो संस्थानों ने देश भर से एकत्र किये गए दान और इस विध्याले बनारस और अलिगड ये बताते हैं कि जो इन्होंने अपना इस्थापना के लिए खुदी जिम्मेदारा है, इन्होंने दान के दुवारा और अन्य साधनों से अपनी इस्थापना की है, हिंदू या मुस्लिम इस विध्याले के रूप में उन्होंने इसंटों में उन्हें आकर्सित किया जाएगा यानी इन्होंने बताये कि हम छात्रों को हर लेविल पर आकर्सित करेंगो उन्हें अच्छी से अच्छी सिक्षा प्रदान करने की कोशिस की जाएगी तुब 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 6 झाल सेट ऐसेंव केन रेखियों के भोगली रुप से किसी भी पूण्परांथ से बाहर दिली क्या है जो दिली विश्वी द्याल से एंसे अरोग्षा प्रांच रहीं ह। यसर नहीं आती तो केंद्र सरकार नहीं दिल्ली विश्विध्याले के लिए किया है जो प्रांतिय सरकार अपने प्रांत विश्विध्यालों के लिए करती है तो केंद्र सरकार इस पेसली दिल्ली विश्विध्याले के वह वह स्विध्याय दे रही है जो कि जो राज्य सरकार है अपने चांसलर होते हैं तो यहां पर बात जो पूरी तरस आप याद रखना अच्छे से पूछा जा सकता है कि जो रास्टेपती होते वो कौन से विश्विध्या लोगे चांसलर होते हैं या फिर केंद्री विश्विध्या लोगे चांसलर कौन होते हैं तो वो होते हमारे यानि जो हमारा रास्ट्यपति होते हैं वो क्या करते हैं विश्विद्याला दिन्यम के लिए कुछ इस तरह है के जो कारे-कारी समीत्य के जाग गठन भी कर सकते हैं यानि उन्हों जो सदस्यों को नामित भी कर सकते इसके लवा कौन-कौन से विच्विद्याला में बॉर्ड ऑफ मैनेजमेंट होगा उसके बार में देख सकते कोट क्या होगा और इसके लावा विश्विध्याले के लिए चैन किये गे नामित सदस्य भी यही जो हमारे जो प्रेसिडेंट है वही इनको नामित करता है आगे इसमें मंत्राले रास्टेपति के लिए खुलपति कारेकारी समीतियों के नामितियों और न्याले के उम्मीदवारों चैन समीति के नामंकन के लिए सचिवाले सेवा प्रदान करता है ठीक है तो मंत्राले ही रास्टेपति के लिए जो कौन-कौन से कुलपतियों के बारे में और जो सदस्य होते और कौन-कौन से उम्मीदवा सब के बारे में चैन समित्ति के नमंकन के लिए सची वाले को सयवा प्रदान करता है कि साथ विष्विध्या ले करम से साथ केंद्री विष्विध्यां के बाद और यूजी सी और गयरयोजन अनुदान के दाइरे को जा रही नहीं होने दे रहांक् Parram एक तो हिन में है केंद्री या किर्सी विश्विध्याल ये है इमफाल मनिपूर में कौन सा है केंद्री या किर्सी विश्विध्याल इमफाल यानी मनिपूर में है ये सेकिंड है हमारा इंद्रा गांधी रास्टे मुक्त विश्विध्याला यानि इगनु भी बोल देते ये नई दिल्ली में स्थिता ठीक है और थरड हमारा भारती समुंदरी विश्विध्याला ये है चेन नई में इसके लावा नालंदा विश्विध्याला यानि राजगीर्जला नालंदा बिहार में स्थिता है इसके लावा पांचवा है हमारा दक्षिन ACI विश्विध्याला चानक के पुरी नई दिल्ली में आई लावा है इसके बाद में है केंद्रे विश्विध्याले ये तो यह साथ ऐसे विश्विध्याला जो की UGC के गेरियोजन अनुदान के दाइरे में नहीं आते हैं ठीक है अब आगे कुछ केंदरे विश्विध्यालों के नाम देख लेते हैं कौन कौन से क्योंकि exam में direct question बनते हैं कि निमली खित में से कौन से केंदरे विश्विध्याला है या फिर कौन से नहीं है तो उसमें से इस तरह का option दे दी जाते हैं, आप बहुत जादा confused हो सकते हो उसमें, ठीक है तो एक बार देख लेते हैं, दो तिन बार कर लेंगे न हो जाएगा, सबसे पहले है अलिगड मुस्लिम विश्विध्याला, ये अलिगड में और ये 1920 में स्थापित हुआ था, कौन स और ये 1969 में, यानि 1969 में संसद के एक अधिनियम द्वारा स्थापित हुआ था, नेक्स्ट जो आपका विश्विध्याले बो है, बनारस हिंदू विश्विध्याले यानि बियच्ची और ये वाराणसी में स्थित है, नेक्स्ट तेजपूर विश्विध्याले, ये है और ये 1921 में, गुरुदेव रविंदर नाठ टेगोर द्वारा स्थापित किया गया था, और इसे 1951 में संसद के एक अधिनियम द्वारा गोसित किया गया था, जो इसका अधिकार छेतर है, वो वीरभूमी जिले के सांतिनिकेतन के रूप में जाना जाता, पहले इसे ही व विश्विध्याले सहर है, विश्व भारती विश्विध्याले, इसके लावा नेक्स्ट है मारा बाबा साहब भीमराव अंबेड कर विश्विध्याले और ये लखनव में इस्थीत है, और ये 1994 में इस्थापित हुआ था, और 10 जनवर निस से चानमय को केंद्रे विश्व इस्थापित हुआ था, शेकिनड है, जवार लाल नेहरू विश्विध्याले यानि जियन्यों ये नई दिल्ली में इस्थीत है, और ये 1979 संसद के गधिनियम द्वारा इस्थापित हुआ था, नेक्स्ट है, बनारस हिंदु विश्विध्याले यानि बियाच्यों और ये पस्चिमी बंगाल में और यह पहले सांति निकेतन के रूप में जाना जाता था और यह गुरु नानक देख द्वारा इस्थापित था ठीक है और इसके लावा नेक्स्ट हमारा बाबा साहब भीम्राव अग् чистमी देखें लिखाहं बेडर कर लिग्द्वा कर स्थापित बाद में इसे जनवर इस्चांव में केंद्री मिश्विध्याल्य तौन केंद्री मिश्विध्याल्य है ठीक है अब आपको देखना कौन सा है कौन सा इह हैं आप्चन ए हे हो कपांडी-चेरी विश्विद्या बिरम एफ है विश्विद्या या फिर । अप्षन ऐन्डी है तो है कुरू छेटर भीष्विद्याल है तो आपको सही आसा God में जौन ग्यांकर ओर आप आच्छ एनबी गडवाल भी यह, केंद्रे विश्विध्याला, इसके लाव जोए, कुरुचेतर विश्विध्याला यह, स्टेट लेवल का विश्विध्याला, ठीक है, तो इसमें जो सही आंसर वो हो आपका, 1, 2, और 3, ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या होगा, एक दो और तीन तो आपये फिर से भी देख लीजे आगे हैं केंद्रे विश्विध्याले के बारे में हम निमलिखित में से कौन सा कथन सही है देखेaint सबसे पहले है कथन 1 केंद्रे विश्विध्याले संसद के एक अधिनियम के तहट स्थापित किया गया था ठीक है ए यह भी ठीक है आगे भारत के राश्टेपति विश्विध्या लगे आगुन तक के रूप में कारे करते हैं अब दीखते हैं ठीड़े राश्टेhao एक आगे देखते हैं रास्टे पती कभी कभी कारेकारी समीतिया न्यालम की बैठकी अध्यक्ष्टा करता है अब आपको जो जो सही है वो सलेक्ट करने जो जो ऑप्शन इसमें सही है जो कफन सही है तो कौन-कौन से सही है, option A, B भी ठीक है, और इसके लावा 4 ठीक है, ठीक है, तो इसमें से क्या गलत है, कि जो हमारे राष्टे पती होते हैं, उनके पास में कारे-कारी समीती, यानि विश्विध्यालक जो पुरबंदन बोड़ा, उसको नामित कनने की शक्ती नहीं होती है, इसके लावा वो क्या क्या कर सकते हैं, केंद्रे विश्विध्यालक जो हो कभी-कभी करमचारी समीती है, नियाले की बैठके अधक्ष्रा करते हैं, ठीक है, तो इसका जो आपका सही आंसर है, वो है, option A, A, 1, 2 और 4, इस्टेट यूनिवेस्टी, तो राज्य विश्विध् और इनपर कंट्रोल सरकार के द्वारा ही, राज्य सरकार के द्वारा ही रखा जाता है, संबंदित राज्य के लिए, और वे UGC द्वारा सेकिंड के तहत, विध्य और अन्य संसाधनों के वित्रण की विवस्था करने, उन्हें आवंटित करने के लिए जिम्मेदार है, ठ तो यह UGC ही इनको सलाह देती है UGC अधिनियम 1956 की बारवी जो आमतवर पर एक इस्थानी विधानसभा अधिनियम द्वारा इस्थापित की जाती है यानि जो UGC अधिनियम है 1956 इसकी ये साखा है बारेवी जोकी आमदवर पर रहे कि स्थानी विधानसभा द्वारा तिके इस्थानी विधानसभा यानि राज्य की लेजिसलेटिय। सेंबली के द्वारा अधिनियम द्वारा इस्थापित की जाती है 17 जून 1972 के बाद में इस्थापित राज्य विश्विध्याला केंद सरकार UGC या सरकार से धन प्राप्त करने वाले किसी अन्य संगठन से कोई अनुदान प्राप्त करने के पातर नहीं होंगे यानि इसमें ये बताए गया कि जो भी विश्विध्याला जो 17 जून 1972 के बाद में इस्थापित हैं जो भी राज्य विश्विध्याला इस्थापित किये गए हैं वे केंद सरकार UGC या सरकार से धन प्राप्त करने या फिर किसी अन्य संगठन के लिए कोई भी अनुदान प वू किस प। परकार से विकास करेंगे। किस परकार का उनका इसटरक्चिर होगा तो यह सब क्या है ? यह राज्य सरकार की जिम्मेदारी है ठीक है। विशेस योजनाओं के तहत अनुदान सहीत विकास अनुदान सभी आरक्षित विश्विध्यक उजदा马लों को प्रदान जाएंगे जो भी आरक्षित विश्विध्याय रिजर्व विश्विध्याय ठीक उनको यह प्रदान किया विश्विध्याल है ठीक है क्या है किर्सी और प्रोध्योगी की विभाग इसके लावा किर्सी विश्विध्याल यूजी सी होमपेज पर मिल जाएगी आपको बर्माव देखना चाहिए तो अब हम देखते हैं कि जो राज्य विश्विध्याल नंकी क्या-क्या विशेस्ताय होती हैं एक तो इसमें यह चीज़ होती हैं कि जो संबंदित राज्य हैं उनके राज्यपाल सभी विश्विध्य के रूप में कारे करते हैं किसी भी स्टेट यूनिवर्स्टी के जो चांसलर होते हो वहां के गवर्नर होते हैं तो एक कोस्चन बन सकता है ठीक है इसे कोस्चन फॉर्म में आप जरूर याद रखना तो इस स्टेट जो जितनी भी स्टेट यूनिवर्स्टी उनके चांसलर ह होते हैं राजजयपार और जितनी भी केंद सेंटर्ल यूनिवस्टीज होती है केंद सरकार की ठीक है तो उनके जो चैनसलर होते हैं हमारे देश के मानेदिया राश्टेपती जी तो आगे इसमें राज्य सरकार राज्य पाल को कुलपती, कोट नौमिनी और चेहन समिती की नौमिनी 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 विभिन स्थीति के मामले में कुछ सदस्यों को कारेकारी समीति यानि जैसे प्रवंधन बोर्ड यानि BOM Board of Management न्यायले और विश्विध्याले की चेहन समीति को नामित करने की शक्ति आ तो इसमें बताया गया कि जो राज्येपाल है उसकी इस्टेट यूनिवस्टी में कौन-कौन जी सकती है तो इसमें राज्येपाल विभिन स्थीति में कुछ मामलों में कुछ सदस्यों को कारेकारी समीति के रूप में या फिर प्रवंधन बोर्ड के रूप में और विध्याला की चेहन समीति के रूप में नामित कर सकते हैं यह निर्मान करना और इसके लाव उनकी रख रखाव यानि उनकी देख भाल करना उनकी निगरानी करना यह UGC की करती है कौन करती है UGC का ही कारिया है इनियम के नुसार UGC अधिनियम के नुसार नीजी विश्विध्यालेक इस्थानी विधान सभा के अधिनियम द्वारा इस् और सूचीबद विश्विध्याल यूजीसी अधिनियम की धारा 22 के तहद यूजीसी द्वारा निर्दिस्ट वैधानिक परिसदों के अनुमोधन के साथ डिगरी प्रदान करने के लिए सक्षम है। यानि जो ये निजी विश्विध्याले हैं इनके अपना मतला यूजीसी ने इनको ये हक दे रखा कि अपने आपसे डिगरी प्रदान कर सकते हैं। ठीक है वे डिगरी स्थापित कर सकते हैं लेकिन आफ कैमपस कॉलेजे संबंद और संस्थान कॉलेज नहीं हो सकते हैं। वे पांच साल के लिए अपने अस्तितु के बाद संबंद राज्य के भीतर आफ कैमपस सेंटर की स्थापना कर सकते हैं। पांच साल कंप्लीट हो जाते हैं तो उसके बाद में राज्य के भीत में जहां पर है ये उस राज्य के अंदर ही आफ कैमपस सेंटर यानि ओकिस्थापना कर सकते हैं। और विश्विध्याला अनुदान आयोग यानि UGC की पूर स्विकर्ति के साथ UGC के वेबसाइट पर बताता है। UGC इसको भी अपनी वेबसाइट पर फिर दरसाता है। कुछ विश्विध्याला अएस हैं कि जोकि इन केंटरों को फ्रेंचाइंजिंग के अधार पर चला रहे हैं। जिनकी अनुमती नहीं है। मतलब कि जो UGC के नियम के अनुसार इन विश्विध्याला को ये जो निजी विश्विध्याला इने फ्रेंचाइजिंग के आधार पर नहीं चला सकते जबकि ऐसा चल रहा है जो कि मतलब गैर कानूनी है ठीक है जिसकी अनुमती नहीं है उधारन के लिए जो ये राजिस्थ का hill का समुके ट्रष्ट द्वारा विद्पोसित और चला जाता ते तूर आसे उनिवस्टि के सी किसी Purpain में की द्ежд गरें और माननेता का कौन देता है विश्विद्यालों विश्विद्य रूर्टा है। एक UGC समेकित सूची के अनुसार 2017 में 233 में निजी विश्विध्याला ठीक है यानि 2017 के रिपोर्ट के अनुसार इस ताइम जो है हमारे देश में 233 में निजी विश्विध्याला प्राइवेट यूनिवर्स्टीज है अब हम इनकी कुछ विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्विश्वि यूजी सी या अन्यस्थानों के द्वारा होते बलकि जो यह जो नीजी यानि क nellिवर्श जो इंब फ्यूश्टी होती हैं यह अपनी प्रिवेश परिक्रेत स्वन ही संचालित करते हैं और इसके लावा पत करते कि हमारी उनिवरस GB क्या क्या पढ़ा जायगा और और क्या नहीं, तो ये भी ये खुद ही decide करते हैं, इसके लावा ये अपनी खुद की परिक्षा भी आयोजित कराते हैं, मतलब अपनी परिक्षा भी खुद कराते हैं, और छात्रों को डिगरी भी प्रदान कर सकते हैं, क्या क्या कर सकते हैं, जो इनके यहां पर entrance exam है, उसे ख खुद कराते हैं स्लेवस भी खुद बनाते हैं और जो परिक्षा उसको खुद आयोजित करते हैं और इसके लावा छातरों को डिग्री भी प्रदान करते हैं तो यह तो हो गया हमारा निजी विश्विध्याला यानि प्राइवेट यूनिवरस्टी अब आगे हमारे डिम्ड विश्विध्याला यह क्या होते हैं आई देखते हैं इनका सबसे पहले काम यह कि वे उच्चितर सिक्षा संस्थान जो की सिक्षा के सेतर में विशिस्ट और उचेस्तर पर कारे कर रहे हैं उन्हें विश्विध्याला अनुदान आयोग यानि UGC की सलहा पर केंद सरकार द उच्चेसादिकार का उपयोग करते हैं यानि कि यह ऐसे विश्विध्याले होते हैं कि जो शिक्षा के छेतर में बहुत उच्चतर कारे करते हैं इसलिए UGC सिफारिस करके इने केंद सरकार के दुवारा डेम्ड यूनिवस्टी घोसित करा सकती है तो यह जो डेम्ड अब यूनिवस्टी होती है UGC अधिनियम 1956 की धारत 3 के तहत UGC की सलहा पर उच्च शिक्षर विभाग द्वारा दे गए स्वायत्ता के इस्थिती है ठीक है और कौन सी धारत तहत UGC अधिनियम 1956 की धारत 3 के तहत अगे इसमें डिम्ड विश्विद्यालाग पून स्वायत्ताया स्वतंत्रता का आनंद लेते ठीक है इनके पास में क्या इनकी खुद की वल्ला ये स्वतंत्र होते है अपने हिसाब से कुछ भी कारे करने के लिए अपने पाठ्थे करम के लिए अपनी फीस वगेरा के पूरी त्यक्राइक के कैंगे यू जीजी सी या फिर केंद सरकार इनके बीचमें इनके कारियो में हस्थ क्örtषै नहीं करते हैं कुछ दीम्ड होने के लिए भी विश्विद्यालागे आपनी दमपर धिग्री प्रदान कर सकते हैं वो क्या अपने दमपर भी डिग्री दर्शन करें कि बहुत अच्छी पर्फरमेंस देगा जो भी विश्विध्याला है उसे एक बाद में पूर्ण विश्विध्याला का दर्जा भी दिया जा सकता है एक यूजी सी समयकित सूची 2017 के अनुसार देश में 130 डीम्ड टू भी विश्विध्याला ठीक है तो अगर बात करें कोश्चन आजा कि कि इतने यूनिवर्स्टी इस टाइम पर हो 123 प्लस है ठीक है तो 123 प्लस यूनिवर्स्टीज आगे इसमें डीम्ड विश्विध्याला रास् प्रध्योगी की संस्थान है यानि पहले छेत्रे इंजीनिरिंग कॉलीज के रूप में जाने जाते थे ठीक है पहले इन्जीनिरिंग यानि छेत्रे इंजीनिरिंग कॉलीज के रूप में जाने जाते थे तो उच्च सिक्षा की मनिपाल अकैडमी ठीक है और है ये सिंबाय इसके लावा पुणे में कम्प्यूटर अध्यान और अनुसंधान के सिंबायोसिस संस्थान इसके लावा नेक्स्ट है व्यवसाय प्रवंधन और सिंबायोसिस सोसाइटी लॉकॉलेज नार्सी के सिंबायोसिस संस्थान सामिल है फिर से देखते हैं इसमें कौन-कौन से एक तो मनिपाल अकेडमी ठीक आपने काफी नाम भी सुना होगा इसके लावा सिंबायोसिस अंतरास्ट शिक्षकेंद्र और कुणे में कम्प्यूटर अध्यन और अनुसंधान के सिंबायोसिस संस्थान इसके लावा व्यवसाय जाब रखना जाया एक्जाम में और पूछें कि प्रवारतिय सूचन प्रवाद्योगी की संस्थान और प्रवंधन भारतिय विज्यान संस्थान बैंगलोर को भी डीम्ड यूनिवस्टी माना जाता है किसको यह जब भारती सूचना प्रध्योगिक संस्थान और प्रबंधन और भारती विज्यान संस्थान इन बैंगलोर को भी विश्विध्याला कैसा डीम्ड यानि समविश्विध्याला माना जाता है अब इनके हम कुछ विश्यस्ताओं के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले क्या यह जो दीमडी उनिवर्स्टी होती है इने कुछ है सो तंदरताय मिली होती है ठीक है एक तो क्या यह अपने यहाँ पर जो प्रवेश्पिर किरिया उसको संचालन भी खुद ही करते हैं जैसे प्रवेट उनिवर्स्टी करते हैं ऐसे यह भी अपने यहाँ पर प्रवेश्पिर किरिया का संचालन खुद करते हैं अलावा इनका जो स्लेव से खुदी तया करते कि हमें अपने यहां पर क्या के पढ़ाना क्या के नहीं और जो परिशा यह खुदी आयुजित कराते हैं लेकिन एक चीज है हाँ पर प्राइवेट जो यूणिवस्टी और इसमें जो यह दिम्ड यूणिवस्टी में एक डिफ तो हमकुछ MC cuda solve कर लें थे हैं देखते हैं तो सबसे पहले Question है… deemed विषविध्यालों के बारे में निम्लिखित में से कौन सकथन सही है? अब देखते हैं कौन सा deemed यानिंस सम्हिविध्यालों के बारे में सही है? ए राज्य का राज्य पाल डीम्ड विश्विध्याले का चांसलर होता या भी वे अपना सलेबस और कोर्स वर्क खुद डिजाइन कर सकते हैं ओप्शन सी है वे प्रवेस और सुल के बारे में अपने स्वयम के दिसानिर्देशों को लागो कर सकते हैं और डी है वे डिगरी प्रदान कर सकते हैं तो इसमें कौन-कौन से सही है वो बताना आप कोड के माध्यम से बताना तो इसका सही आंसर जो है वो है बी सी इसमें डी नहीं है ठीक है वो अपनी डिगरी खुद प्रदान नहीं कर सकते तो इसका जो सही आंसर होगा वो B और C होगा, ठीक है, क्या होगा, B और C, D नहीं होगा इसमें, तो B और C is the correct answer, So friends, हमारा next topic है, योजना आयोग, यानि Planning Commission, तो चली जानते इसके बारे में क्या है, Planning Commission या योजना आयोग, तो योजना आयोग, नीति आयोग का पूरवर्ती निकाय है, ठीक है, योजना आयोग, Hello and Welcome, so friends, आज का हमारा topic है, योजना आयोग, यानि Planning Commission, तो क्या है Planning Commission या योजना आयोग, आईए जानते इसके बारे में, तो योजना आयोग, नीति आयोग का पूरवर्ती निकाय है, ठीक है, नीति आयोग से पहले योजना आयोग ही था, जो कि योजना उसे सम्मदित कार्य करता था, अगर हम बात करें इसकी स्थापना की, तो योजना आयोग की स्थापना मार्च 1950 में हुई थी, कब हुई थी, मार्च 1950 में इसकी स्थापना हुई थी, 1950 में इसकी स्थापना हुई थी, कब मार्च महीने में, ठीक है, जो की भारत सरकार के एक कारे पाली के संकल्प निकाला आपके द्वारा की गई थी बिना किसी एट के बस ऐसे ही इसकी एक कारेपाली की संकल्प निकाला गया है जिसके द्वारह्जिस्थापना कर दी गई थी जो की 1946 में गठित सलहकार योजना बोर्ड की सिफारिस के अनुरूप थी किसकी सिफारिस के अनुरूप थी सलाकारों योजना बोर्ड की सिफारिस के अनुरूप ठीक है तो इस बोर्ड के जो ध्यक्सते वोते केसी नहीं होगी इस बोर्ड के ध्यक्सते केसी नहीं होगी इस प्रकार से योजनायोग ना तो सम्मेधानिक निकाय है और ना ही वैधानिक निकाय है ये केवल कारेकारणी निकाय है ठीक है तो भारत में यह सामाजी कार्थिक विकास के लिए नियोजन का सीर्स अंग था तो 28 फरवरी 1950 को भारत के वित्मंतरी जौन मथाई ने वित्यवर्स उन्निस सो पचास एक्यावन के लिए बजट पेस करते हुए घोशन की की भारत सरकार ने एक योजना आयो की गठन करने की योजना बनाई है ठीक है कब की थी ये 28 फरवरी 1950 को उस टाइम पे जो भारत के व वित्मंतरी थे कौन थे जौन मथाई उन्होंने घोशना की थी कब की थी वित्यवर्स का जो बजट है 1950 और 51 का बजट पेस करते हुए घोशना की कि भारत एक इस प्रकार की योजना आयोग बनाएगा जो की योजना उसे संबधनित कारे प्रणाली को देखेंगे ठीक है त इसका कारे पहला था कि जो देश के लिए पंचवर्स योजना शुरू करना तो इसी को ध्यान में रखते हुए सबसे पहली पंचवर्स योजना शुरू की गई 1951 में ठीक है तो जो हमारे देश की पहली पंचवर्स योजना शुरू हुई थी वो कब हुई थी 1951 में शुर गया था तो उस टाइम पे दो किर्मिक पंच वर्षी योजनाय तेयार की गई 1965 से 1979 तक आयोग नेक योजनावकास को बुलाया यानि 1965 से 1969 का जो टाइम है ये योजनायोग के लिए एक अवकास का समय था ठीक है इसे अवकास समय भी बोला जाता योजनावकास समय भी से बोला जाता अब हम बात करते हैं योजनाय के कारियों के बारे में तो सबसे पहला कारिया था योजनायोग का वो था तकनी की कम्यों सहीत देश की सामंगरी पूंजी और मानव संसाधनों का आकलन करें यह देखे कि हमारे देश में कौन-कौन सी कमिया है कौन-कौन सी तकनी और इनहीं सभी संसादनों को बढ़ाने की संभावनां की जाचिक रए ऐं, कि अगर किसी छेत्र में कुई कमी रह गई है, तो उनको कैसे बढ़ाया जा सकें, उनका कैसे विकास किया जा सकें, तो ये सभी कारी थे, योजना आयक के, क्योंकि यह देश की आवश्क्ता के संभन लिए कौछ योजनाओं की आवश्यक्तव होती है इस तरह से योजना आयोग अपनी रिपोर्ट प्रस्तूत करता था कि दूसरा है देश के संसादनों के सबसे प्रभावे और संतुली तुप्योग के लिए कि योजना तयार करना की किस तरह से कौण से संसादन होंगे जिससे कि हमारा देश सबसे ज़्यादर प्रभावी जो विकास कर पाएगा और किस तरह से उसका संतुली तुप्योग किया जाए इस सभी के लिए योजना बनाना भी योजनाय का ही कार्य था आगे प्रात्मिक्ताओं के निर्धारन पर उन चर्णों को परिभासित करते जिसमें योजनाओं को पूरा क्या जाना है और प्रितिक चर्ण के पूरा होने के लिए संसादनों के आवंटन का प्रस्ताव करना चाहिए यानि कि इस टाइम पे हमारी सरकार की क्या प्रात्मिक् जो संसाधन है उनका आवंटन होना चाहिए उनके आवंटन का प्रस्ताव करना चाहिए ये भी योजनायों के प्रमुक का रहे था इसके लावा उन कारकों को इंगित करें जो की मद आर्थिक विकास के लिए चल रहे ठीक है ये देखना की कौन-कौन से काराक है जो की हमारे म बंद आर्थिक विकास के लिए उत्तरदाई है तो उन कारकों को सांकेति करके उनको ढूंड करके उनको दूर करना और उन पर स्थितियों को निर्धारित करना जो कि योजना की सफलता के लिए वर्तमन सामाजिक और राजनेतिक स्थिति को देखते हुए इस्थापित की जान और हमारे देश के विखास के लिए कौन-कौन से योजना जादा अच्छी रहेंगे तो उन सभी को जमीनी स्तर पर लागू करना आगे इसमें मसीनरी की प्रकर्तिका निर्धारन करे और उन सभी पहलों में योजना के प्रितेक चरण के सफल कार्यान वेन को सुरक्षित करने क के लिए आवश्यक होगा यानि की जो देश की बहुत तिक पूंजी और मानुससाधन का आगलन है उनकी समवर्धी की संभावना तलास करना और यह देखना की कौन-कौन से प्रकर्तिक संसाधन कौन-कौन-कौन से प्रकर्तिक द्वारा दिए गए हमारे लिए साधन में जि की सिफारीष करना और मापना की इस तरह का मूल्यंगन आवस्यक हो सकता है इसके लारा योजनाय को प्रमुख दावित्व यह भी था कि वे समय समय पर जो योजनाय सरकार ने लागू की हैं उनकी निग्रानी करते रहें ठीक है जाचना यह भी मापना कि सभी लोग जो उन्हों योजनाओं का लाब ले भी पा रहे या नहीं तो इस तरह से इन सब का मुल्यांकल आवशक हो सकता है अब इसमें आगे हैं इसके अलावा यह केंद्र वे राज्य सरकारों को सलाभी दे सकता था कि आज की क्या स्थितिया आद में क्या आर्थिक स्थितिया हैं उन्हों सभी को ध्यान में रखते हुए इस तरह की नीतियों का निर्मान करें जिससे की वो जन्ता के लिए जादा से जादा करके जो वो केंद्र और राज्य सरकार को सला भी दे सकते थे जिससे कि जो केंद्र सरकार है या राज्य सरकार है वो इस तरह की नीतियों का निर्मान करें जो की जनता के लिए जो वो लाबदायक हो जनता के लिए कारे कर सके जिससे कि जो आम जनता वो भी अपना विकास कर सक तो यह था योजनग आयोग हब तो सबस्फपहल अगर इसके बात कर इसकी फल फॉर्म की तो इसकी फॉल फॉर्म होती है ने सटि ऌल इंस्टीटूशन फोर ट्रांस्फॉर्मिंग हिंडिया तो कई बार इसकी फुल फॉर्म से भी question आ चुका है ठीक है तो आप यह धियान रखना फिर से देखिए National Institution for Transforming India तो नीति आयोग को 65 वर्स पुराने योजन आयोग को भंकर करके इसकी स्थान पर स्थापित किया गये था ठीक है तो नीति आयोग पूरवर्ति योजन आयोग का ही भाग है National Institution for Transforming India तो कई बर question आ चुका है इसकी full form से और भी कई एक्जांस में तो क्या है इसकी full form National Institution for Transforming India तो नीति आयोग को पूरवर्ति योजन आयोग की जगह स्थापित क्या गये था ठीक है मोधि सरकार ने 65 वर्ष पुराने योजन आयोग को भंग करके उसकी जगह पर नीति आयोग की स्थापना की तो नीति आयोग को योजन आयोग के उत्रादिकारी के रूप में भी जाना जाता है ठीक है यानि पूछा जा सकता है कि योजनायोग के उत्तरा दिकारी किसको का जाता तो वो है नीती आयोग तो केंद सरकार ने एक जनवरी सन 2015 को NITI फिर से देखिए क्या है NITI नीती आयोग ठीक है यानि इसकी फुल फॉर्म होती National Institution for Transforming India या National Institution for Transforming India के गठन की घोषना की कब की गई इसके गठन की घोषना एक जनवरी 2015 को ठीक है और योजनायोग को बदलने के लिए आठ फरवरी 2015 को पहली बैठक हुई योजनायोग को बदलने के लिए कब हुई पहली बैठक आठ फरवरी 2015 को ठीक है जिसमें Top Down Model का पालन किया गया यानि Top To Down जो Model है उसका पालन किया गया योजनायोग में क्या था? जो Model था वो Top To Down था यानि उपर से नीचे तक उसमें देखा जाता था जबकि जो इसकी जगए पर नीती आयोग आया गया इसमें Down To Top ओडर है इसमें जो Order होगा वो होगा Model होगा वो होगा Down To Top यानि जो विकास होगा वो जमीनी स्तर से लेकर उपर होगा तो इस तरह से इस प्रकार से नीत्यायोग योजनायोग से भिन है तो योजनायोग की तरह ही यह भी एक कारेकालिक संकल्प के द्वारा सर्जित निकाए है ठीक है तो इस प्रकार से ना तो यह सम्मेधानिक है और ना ही वैधानिक ठीक है ना ही यह सम्मेधानिक निकाए है और ना ही वैधानिक दूसरे शब्दों में यह है एक गैर सम्मेधानिक है सम्मेधान उत्तर निकाए है साथ ही एक ग नीतिगत दोन प्रकार के इंपुट प्रिदान करता है भार सरकार के लिए नीतिगत एवं दिरकालिक नीतियों एवं कारेकरमों का प्रकल्प तैयर करते हुए नीति आयोग केंद्रवे राज्य को प्रासंगिक तकनीकी सलावी देता है तो बात कर अगर नीतियायों के गठन की तो इसमें जो प्रमुक होते हैं वो होते हैं इनके अध्यक्ष और नीतियायों के अध्यक्ष कौन होते हैं वो हमारे होते हैं देश के प्रधान मंत्री ठीक है तो देश के प्रधान मंत्री ही नीतियायों के अध्यक्ष होंगे इसके दिल्ली और पुदुचेरी के मुख्य मंत्री होंगे इसके अलावा अंडमान और निकोबार के लेप्टिनेंट गवर्नर होंगे ठीक है कौन कौन होंगे सभी राज्यों के मुख्य मंत्री होंगे दिल्ली और पुदुचेरी के मुख्य मंत्री होंगे इसके अलावा अंडमा और निकोबार के लेटिनंट गवर्नर होंगे और प्रधान मंतरी के द्वारा नामित कोई बी एक उपध्यक्स होते हैं तो इस तरह से जो निति-ायोग उसमें देश के प्रतेकभाग का पृतिनिदित्व होता है निति-ायोग की गवर्निंग काउंसिल जिसमें की सभी राज्यों की मुख्य मंत्री केंद सासित पर देशों के लेटिनेंट गवर्णा रादी सामिल है इसने स्वाभभविक रूपसे प्रायोजित योजनाउ कौसल विकास और श्वक्ष भारत मिसन के विषय पर केंद सरकार को सलह देने के लिए मुख्य मंत्रियों के तीन उ किये हैं ठीक है तो मुख्य मंत्रियों के क्या तीन उपसम्हूं नियुक्त किये गए थे उससे में इसके अलावा नीती आयोग के द्वारा राज्यों और केंदसासित प्रदेशों में गठित पिर्टेक विश्य पर समानंतर कारे बलों के साथ किर्शी विकास और गरीबी उन ज्यादा से ज्यादा किर्शी में विकास करने के लिए और गरीबी को उन्मूलन करने के लिए गरीबी को हटाने के लिए दो विसेस कारे बलों की स्थापना की गई है तो अब हम देखते हैं नीती आयोग के कारे क्या है तो नीतियव के तीन प्रमुक कारे होते हैं जो की अलग-अलग होने के बजाए एक दूसरे के पूरक है ठीक है? तीनों अलग-अलग है लेकिन क्या है? तीनों इस दूसरे के पूरक भी है सबसे पहला कारिया है सहकारी परतिसपर्धी संगवाद को बढ़ावा देना उनका लोगों को ज्यादा से ज्यादा लाब मिल सके नीती निर्माण में केंद सरकार की सहयता करना यानि हमारे देश की क्या आवश्यक्ता है अपने अपने देश की आवश्यक्ता हो के अनुसर सरकार को सहयता करना कि कौन-कौन सी नीतिय बनाई जाए कौन-कौन सी योजनाय बना जाए ताकि जो आम जंता उससे लाभानवित हो सके तो इस तरह से नीति आयोग केंद्र सरकार को सहता करता किसमें नीति निर्मान करने में सरकार के think tank के रूप में कारे करना सबसे important चीज़ यह यह नीतियायोग के think tank के रूप में कारे करता है think tank का मतलब होता है केंदर और राज्य सरकार को सलहा देना ठीक है तो जो जो आवश्यक्ता है उनके अनुरूप केंदर और राजी सरकार को सलहा देकर उस हिसाव से नीतियों का निर्मान कर सकते हैं तो इस तरह से नीतियायोग सरकार के ठिंग टैंक के रूप में विकारे करता तो इसके तीन प्रमूग कारे हो गए यह हो गए हमारा नीतियायोग एक बाइ फिर से देखते इसके कारियों को तो उसमें क्या है सहकारी पिर्तिसपर्दी संगवाद को बढ़ावा देना नेक्स्ट है नीति निर्मान में केंद सरकार की सहता करना और नेक्स्ट है सरकार के ठिंक टैंक के रूप में कारे करना तो यह तीनों इसको महत्पूर्ण कार्य जो तीनों अलग-अलग हैं लेकिन क्या है एक दूसरे के पूरग हैं अब हम कुछ में सबसे पहले कोस्टिन है निमली खित में से कौन सा धिकार भारते सम्विधान के हिर्दय और आत्मा को डॉक्टर भीम्राव अंबेड करने कहा था ठीक है तो कौन सा धिकार है जिसको की डॉक्टर भीम्राव अंबेड करने भारते सम्विधान के हिर्दय और आत्मा कहा था तो पता कीजिए क्योंकि कई बार कोस्टिन बन चुके हैं यहां से तो सबसे पहले भाषन की सवतंत्रता या फिर समानता का अधिकार या फिर धम की सवतंत्रता का अधिकार या फिर सम्मिधानिक उपचार का अधिकार तो इसका सही आंसर क्या होगा? गिल्हाराक उसका चांश करों का औन अधिकार आ हो साइं स already सम्मिधानिक उपचार्णों का अधिकार उसको डॉक्तोर भीम्रावं बेड़कर के दोारा सम्मिधान की आतमा कहा गया था नेक्स्ट कोश्चिन है, निमलिखित में से किसने भारत में जिला कलेक्टर का कार्यार बनाया, किसने बनाया था? उप्षण A है, लोड कानवालिस, उप्षण B है, वारन हैस्टिंग्स, उप्षण C है, विकेंद्री करन पर रोयल आयूग, और उप्षण D है, सर चालर्स मेटकॉफ, तो इसका जो सही आंसर होगा, वो होगा, उप्षण B, वारन हैस्टिंग्स, तो वारन हैस्टिंग्स के सबसे पहले हैं नमबर एक समिधान राश्टे ध्वज और रास्टे गान का सम्मान ये बी है विग्यानिक सवभव को विक्सित करने के लिए थर्ड है सरकार का सम्मान करना फोर्त है वन्नाजीवों की रक्शा करना तो अब देखते कौन कौन से इसमें से सही है तो क्या है मौलिक करतव्य ये भी है सम्मिधान और रास्टे द्वज और रास्टे कान का सम्मान करना ये भी ठीक है इसके लावा वैग्यानिक द्रस्टिकॉन विक्सित करना ये भी ठीक है लेकिन ये नहीं है सरकार का सम्मान ये हमारे मौलिक करतव्यों में सामिल नहीं है ठीक है? तो हम चाहे सरकार का सम्मान करे या ना करे तो ये हमारा करतव्य नहीं है सम्मिधान के नुसार तो ये क्या है? रॉंग है ठीक है, नец्ट है वन्ने जीवों की रक्षा करें हाँ ये बिल्कुल सही है कि हमारा मौलिक कर्तव है कि हम वन्ने जीवों की रक्षा करें तो इस तरह से क्या सही है 1, 2 और 4 तो इस तरह देखे, इसमें जो सही option है वो है option B 1, 2 और 4 next question दीखते है भारत के राष्टे पती सफ़त लेते हैं option A है भारत की संप्रगुता और अखंटता को बनाई रखने के लिए option B भारत के सम्मिधान के पृति सच्ची आस्था और निष्ठा रखना option C है देश के सम्मिधान और कानूनों को बनाई रखना और option D है सम्मिधान और देश के कानून का सन रक्षन रक्षा और बचाव करना तो भारत के जो राष्टे पते को किसली सफ़त लेते हैं कि सम्मिधान और देश के कानून का सन रक्षन रक्षा और बचाव करना तो इस तरह सा option D is a correct answer कौनसा रहो होसा है सब्सक्राइब पर कि नियाज़ते वियुकित के रूप में है यूग्य के नियालों के रूप में जो कि बारत की न्यायिश बनने के लिए योग्या सेaur है उससे लोक सभा और रजय सभा कि कारवाई में भाग लेने का अधिकार है फोर्थ उसका नष्छित कार कारेकाल है । इस च्रश स्अधु आंसर अपको मत शुन्ना तो राष्ट करता तो राश्ट्यपती को न्यूखती करता जो गद बॉर्ण करया ने सुटी सब्सक्राइबू कर नहीं कर सकता है तीसरा इसलोग सभा राज्यसभा की आप लेने का दिकार बिल्कुल गलत है क्योंकि उसे लोकसभा और राज्यसभा की कारवाई में भाग लेने का कोई दिकार नहीं है ठीक है इसके बाद में है उसका निश्चित कारेकाल है ठीक है हाँ उसका कारेकाल जो वो निश्चित होता तो इस तरह से जो बन रहा है वो एक और चार तो इस तरह से है option A is the correct answer तो friends इसके बाद में हमारी अगली सम्मिधानिक संस्था है संलोकसिवा आयोग यानि Union Public Service Commission शॉर्ट में हमें से UPSC भी वोल देते हैं तो आई जानते क्या होते है UPSC तो संलोकसिवा आयोग भारत का केंद्रिय भरती अभिकरण है या फिर भारत की केंद्रिय भरती अभिकरण संस्था है तो friends इसके बाद में हमारी next सम्मिधानिक संस्था है संलोकसिवा आयोग यानि Union Public Service Commission शॉर्ट में हम इसे UPSC भी बोल देते हैं तो क्या होती है UPSC या यह जानते हैं तो संलोकसिवा आयोग भारत की केंद्रि भरती अजेंसी है इसके माध्यम से क्या होता जो केंद्र में बड़े-बड़े अधिकारी होते है IS, PCS, IFS तो इन सभी की भरती इसके द्वारा UPSC की द्वारा ही इनकी भरती होती है यह है एक सुतंत्र सम्मेधानिक निकायान की संस्था है क्योंकि इसका गठन सम्मेधानिक प्रावधानों के मैध्यम से किया गया है तो सम्मेधानिके भाग 14 में अनुछे 315-323 तक संग लोग से वायोग यानि UPSC के बारे में बताया गया है इसकी सक्तिया क्या होंगे इसके कारी क्या होंगे इन सब के बारे में तो इसका जो अनुछेद है हमारे Constitution में वह है भाग 14 और अनुछेद है 315 से लेकर 323 तो यह क्या है यह हमारा हो गए UPSC से संबंदित अनुछेद इसकी सक्तियों के बारे में इसके कारियों के बारे में इन सब का इसमें वर्णन है क्यूंकि UPSC का उलेक हमारे सम्मिधान में है इसलिए यह एक सम्मिधानिक निकाय या फिर सम्मेधानी संस्था है तो ये क्या है संगलोग स्विवायों भारत के केंदरी भरती एजेंसी याद रखना आप और अगर हम बात करें इसके गठन का इसकी स्थापना की तो यह है एक अक्टूबर 1926 को सरकार के दुआरा सिवायों की रूप में स्थापित क्य गया था तो आजादी से पहले इसकी स्थापना हो चुकी थी और जो इसकी डेटर वो है एक अक्टूबर 1926 तो उस टाइम पे जो बिर्टिस सरकार थी बिर्टिस में भारत सरकार थी उन्होंने इसका गठन कर दिया था इसके बाद में भारत सरकार अधिनियम 1935 के बाद इस बाद में भारत सरकार के द्वारा संग्य सार्जनिक सेवायोग के रूप में पुनर गठित किया गया था बाद में जब भारत सरकार अधिनियम 1935 तो इसके बाद में क्या होता है कि भारत सरकार के द्वारा इसे संग्य सार्जनिक सेवायोग के रूप में गठित कर दिया ज जिसे की आधिकारिक तोर पर UPSC के रूप में भी जाना जाता है तो मुस्तली इसे UPSC के नाम से ही जाना जाता है तो संग की विभिन सिविल सेवाओं में न्यूक्ति के लिए परिक्षा आयोजित कराने के लिए अधिक्रत भारत में एक सम्मेधानिक निकाय है सबसे magic Då दो कर दिया जाएका तो इसतरे से जो है केंद्र में या संग में विभिन सिविल सिवाओं के निकाय अब बात कर आगार इसके मुख्याल़ा है वो नेदिल्ली में इस्थिता आप इतना याद रखिकी नेदिल्ली में स्थितां दहौलपूर हाउस में इसके अलावा न्यूपति, स्थानांतरन, पदोनती और अनुसासनात्मक मामलों से संबंदिक मामलों में सरकार के दुवारा परामर्स किया जाना आवशक है अगर किसी अधिकारी को कोई न्यूपति देनी है या फिर उसका जो ट्रांसफर करना गहीं पर या फिर उसका प्रमोशन करना और उस पर कोई अनुसासनात्मक कारवाई करनी है तो इन सबी मामलों में यूपति को सरकार से परामर्स आवशक है ठीक है यूपेस्ड क्या है यह डारेक्ट यूपा यह रास्टे पत्ति को रिपोर्ट करते हैं और बताते हैं कि क्या kia इस्थिती है ठिक है और उसके माध्यम से सरकार को सलह हुदे सकते ठीक बाध्यकारी यानि हो बाध्यकारी नहीं है तो सरकार सलह मानने के लिए बाध्यकारी नहीं है सम्वेधानिक प्राधिकरण होने के नाते UPSC कुछ संस्थानों में से है जो देश की उच्छ नियायपाली का और हाल ही में चुनाय आयोग के साथ स्वायता और स्वतंतरता दोनों के साथ कारे करते हैं यानि कि सम्वेधानिक प्राधिकरण होने के नाते UPSC कुछ उन चुनिंद संस्थानों में से है जो की उच्छ नियायपाली का और चुनाय आयोग के साथ में पूरी स्वतंतरता के साथ में और निस्पक्सता के साथ में कारे करते हैं तो यह किसी का जो इनके ऊपर कोई दवा नहीं रहता यह पूरी स्वतंतर होकर पूरी स्वतंतरा के साथ में अपना कारियां करते हैं यूप्यस्य यानि संगलोग सेवायों के अध्यक्स और अन्य सदस्य भारत के रास्टेपती के द्वारा न्यूक्त के जाते हैं तो यह बहुत इंपोर्टेंट फैक्ट है कि जो सदस्य हैं और इसके ध्यक्ष होते हैं यूप्यस्य के उनको जो उनकी न्यूक्ति वो किसके द्वारा होती है तो वह होती है रास्टेपती के द्वारा ठीक है तो इनकी न्यूक्ति किसके द्वारा होती है रास्टेपती के दिवारा तो आयोक के कम से कम आधे सदस्य केंद होना चाहिए या तो राज्य सरकार के अंडर या फिर केंद सरकार के अंडर ठीक है तो उन्हें दस साल का जो अनुभव आवश्यक है अगर उनको उपयासी के सदस्यक रूप में काम करना तो इस तरह से या वो कारे कर रही है या फिर वो र atual हो चुके हूँ ठीक है तो इस तरह से उन्हें 10 साल का एक्सपेरियैस आवश्यक है की सम्विधान में आयोग की संख्या का उलदिया कारे करेंगे जो आयोग की संहर्चना का निर्धारन करता है साधारन ता आयोग में अध्यक्स समेत 9 से 11 सदस्य होते हैं ठीक है तो इसके जो सदस्यों की संखा होते है वो 9 से 11 होते है अध्यक्स के साथ ही ठीक है अवश्यक्त पढ़ने पर इसकी संख्या को बढ़ाया भी जा सकता है लग 11 भी किया जा सकता है 9 तो और जो UPSC के बागी मेंबर्स होंगे उनकी सेवा सर्ते क्या होंगी तो इस तरह से राष्टेपती को अधिकार है उनकी सेवा सर्तों की निर्धार्थ करने का इसके बाद है आयो के अध्यक्स वै सदस्य पद ग्रहन करने की तारिक से 6 वर्ष के अधि या फिर 65 वर्ष की आयो तक इसमें से जो भी पहले हो अपना पद धारन कर सकते हैं तो इनकी जो न्यूंतम अब्धी है जो इनकी पद्धारन करने की वो है 6 वर्स या फिर अगर बात कर इनकी आई योगी तो वो 65 वर्स तो जो भी पहले हो जाए 6 वर्स या 65 वर्स तो ज्यादा तर बच्चे क्या करते हैं वो 5 वर्स लगा देते हैं तो 5 वर्स नहीं है इसके धक्स और सदश्यों की जो पतधारन करने की अफधिया, वो है छह वर्ज और जो एज है है वो है 65 यार्ज deviando कि इसके खबिबह बीचमें अपने करें आपने कारेकाल के दौरान राष्ट्य पतिक आ अपना जो इस्तिफा है वो दे सकते हैं उन्हें कारेकाल से पहले भी रास्ट्रेपती के द्वारा सम्विधान में वर्णित प्रिकरिया के माध्यम से भी हटाया जा सकता है तो उन्हें क्या है रास्ट्रेपती के द्वारा सम्विधान में प्रिकरिया होती है उसके तहत उन् यानि की election commission तो इसके बारे में जानते हैं तो निर्वाचन आयोग एक इस्थाइवे स्वतंत्र निकाय है और इसका गठन भारत के सम्मिधन के दुवारा देश में स्वतंत्र और निस्पक्ष चुनाव संपन कराने के देश से क्या गया था यानि जो हमारा इन निर्वाचन आ स्वधान के 324 अनुछेद में इसका वर्णन मिलता है तो इसके लिए 324 अनुछेद, आर्टिकल 324 इसमें चुनाव आयोग यानि निर्वाचन आयोगा जो वर्णन मिलता है तो सम्मिधान के अनुछे 324 के अनुछार संसध, राज्य विदान नंडल, राश्ट्य पती है, पदों के लिए, निर्वाचन के संचालन के लिए और निर्देशन की और नियंत्रण की जिम्मेदारी किसकी है चुनाव आयोकी, फिर से देखते हैं, सम्विधान के अनुचे 324 के अनुसार, संसद हो गया, राज्य विधान मंडल, रास्टे पती वे उपरास्टे पती, इन स सब के जिम्मेदारी किसकी है? वो चुनाव आयोकी है अत्रह चुनाव आयोकी एक अखिल भारतिय संह स्था है क्योंकि यह केंद्रवयर राज्य सरकार दोनों के लिए, तो यह ऐसा नहीं है, क्यों चुनाव आयोग इन उनको देख रेक करता है उनकी देख निगरानी करता है बलकि राज्य इस तरके जो चुनाव होते हैं विधान मंडल के विधान सभा कि इन सभी का भी जो चुनाव आयोग ही इनको देखता है ठीक है अब इसमें बताया गया है कि जो चुनाव आयोग है वो एक इस्थाई सम्म स्थापना 25 सफ़ीधान के अनुसार की गई थी। 25 जनवरी 1950 को ठीक है जिस दिन हमारा सम्विधन लागू हो था उससे एक दिन पहले ही चुनावायूकि स्थापना की गई थी और यह चौनावायूकि स्थापना की गई थी इसके लावा भारते सम्विधन के अनुचे टीन सो चौबिस के नुसार रास्टे पती मुख्य चुन चुनाव आयुक्त की नियुक्ति होती है हमारे रास्टेपति के द्वारा और ऐसे अन्य आयुक्ति की नियुक्ति करता है क्योंकि वह समय निर्धारित कर सकते ठीक है इसके लावा भी जो अन्य आयुक्ति होते है उनकी जो नियुक्ति हो रास्टेपति के द्वारा ही होती है अब हम बात करते हैं CEC यानि Chief Election Commissioner और चुनाव आयोगतों की न्युक्ति की जाती है ठीक है CEC आयोग के अध्यक्ष के रूप में कार्य करता है यानि Chief Election Commissioner जो आयोग होता है चुनाव आयोग होता है इसके अध्यक्ष के रूप में ये कार्य करते है तो CEC ही चुनावायोक के अध्यक्ष होते हैं अगर हम बात करें भारत के पहले चुनावायोक कौन थे या फिर Chief Election Commissioner कौन थे तो वो थे सुकुमार सेंड ठीक है तो सुकुमार सेंड भारत के पहले CEC थे ठीक है यह याद रखना अगर बात करें हम चुनावायोक की क्या-कय लक्ष थे तो इसके लिए सबसे पहले है भारत के संसदो राज्य विधान सभाव smallest और भारत के राश्टेपती और उपर्ष्टेपती कारियले के लिए सभी चुनावों का निरिक्षन करना यानि जो भारत की संसाद है इसके लावा जो राज्य विधान सबाय हैं भारत के रास्टे पते और उपरास्टे पते इन सब के लिए चुनाव का जो निरक्षन है वो कुन करता है चुनाव आयोग यान निर्वाचन आयोग इनके संबंधित चुनाव को जो हो नियंतरित करता और इस पर निगरानी रखता है ठीक और यही आयोजित कराता इसके लावा 1989 में पहली बार आयोग में दो अतिरिक्त आयुक्त निक्त किये गए थे ठीक है तो पहले क्या था उससे पहले दो यह अतिरिक्त आयुक्त नहीं थे ठीक है तो इसके बाद में 1989 में पहली बार दो अत एक्ट दा एलेक्षन कमिशनर अमेंड मेंट्मेंट एक रिवाध के बाद एक बार फिर बहु सदस्य आवधारना चालू होगई 1993 में क्या हो गया फिर से दो अत्रिक्त आयोग जो आयोग थे इनको नुक्ति होने लगे किसमें चुनाव आयोग में और फिर से जो हमारा यह आयोग है यह निर्वाचन आयोग यह फिर से बहु सदस्य आयोग की जो यह बन गया ठीक है अब हम देखते हैं कि जो चुनाव आयुक्त होते या मुख्य चुनाव आयुक्त होते उनको किस प्रकार से उनके पद से हटाया जा सकता है तो मुख्य चुनाव आयुक्त को कदाचार या अक्षमता के आधार पर उनके कारियाले से हटाया जा सकता है अगर सरकार को लगे कि वो कदाचार मतला उन पर कदाचार सिध्ध हो जाता है उन पर गलत आचरण सिध्ध हो जाता है या फिर लगे कि वो अपने पद के योगे नहीं है तो इस प्रकार से उनके पद से हटाया जा सकता है यदि संसद के दोनों सदनों में दो तीहाई सदसे निर्ने से अपनी सहमती दे देते हैं ठीक है तो जो संसद के जो सदसे हैं अगर वो दो तीहाई सदसे अपनी निर्ने कर देते हैं या फिर अपनी सहमती दे देते हैं, तो क्या हो जाएगा, जो मुख्य चुनावाय उत्त हैं, उनको उनके पद से हटा दिया जाएगा, सिद्ध कदाचारों और एक्षमता के आधार पर, ठीक है, इसके अलावा EVM का तो आपने काफी नाम सुना ही होगा, तो electronic voting machine यानि EVM का उ उपयोग कब से सुरू हो गया है, वो हो गया थे, 1990 के चुनावों से, तो चुनावों से भाग में electronic voting को लागू करने के लिए भारते सामान्या और राजय चुनाव में किया जा रहा है, यानि जब भारते संसत का चुनाव होते हैं, इन सभी में electronic voting machine यानि EVM का उपयोग किया इसमें क्या होता है, कि जो इसमें आपने देखा हो को जो शिल्प सी मिलती है तो उसकी कुछ ज़रूरत नहीं होते हैं, सिर्फ आपको एक बटन दवाना होता है, और जो आपके मन पसंद उम्मी दवार उनको आपका जो मत हो चला जाता है, तो इस तरह से जो कागजी मत पत आने का चुनावायोग ने फैसला किया वोटर वेरिफायर पेपर और ट्रेल यानी वीवी पीएटी पुर्णाली को भारतिय आम चुनाव तो इसको भारत में यह भारत की चुनाव पुर्णाली में आम भारती आम चुनाव में 2014 से एक राजनीतिक परियोजना के रूप में शुरू किया गया था ठीक है तो आप यह याद रखना यह हो गया आपका चुनाव आयोग लोगी हायर एजुकेशन में नहीं याड़ हो गय जैसे कि वेल साइक शिक्षा, तक्नीकी शिक्षा और कौस्वाला धारित शिक्षा तो सबसे पहले हम बात करते हैं वेल साइक शिक्षा, यानि प्रोफेश्णल एजुकेशन के बारे में तो ईल्ड़रण आज हम बात करते हैं कुछ updated topic की जो कि हमारे higher education में नए एड हुए हैं, जैसे कि website शिक्षा, तकनीकी सिक्षा, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कुछ updated topic की जो कि हमारे higher education में नए एड हुए हैं, जैसे कि website शिक्षा, तकनीकी सिक्षा और कौसालाधारित शिक्षा, तो सबसे प विए सिक्षा है जो की टक्निकी शिक्षा के उपर जोड़ नहीं देती यानी टेक्णिकल एजूकेशन के उपर फोकस नहीं करती बलकी है अगर शोहरी और प्रेटिकल के उपर ही म繼्दे फोकस करती है तो यह वेब साइक सिक्षा हो तो यह उप kiedy को क्रेक्षा कोर्सिず ओगए और किसी अधारत सिख्शा ये सभी क्या आ गएं है हमारी website सिख्षा यानि professional आ सिख्षा है इसके बाद है तक्नीकी सिख्षा तो तक्नी डेश के मानसादन विकास में अत्यंत महत्पुन भूमिका का निर्वहन करती है, यानि कि हमारे देश में या फिर किसी भी अन्य देश में जो तकनिकी सिक्षा होते हैं, वो मानव संसाधन विकास के लिए बहुत जादा अनिवारे हैं, उसमें अपनी बहुत महत्मुन भूमिका निभाती है, इसका कारण यह है कि वह कौशल युक्त मानविय शक्ति का निर्मान करती है, क्या करती है, वो कौशल युक्त मानविय शक्ति का निर्मान करती है, जो मानविय शक्ति होते हैं, लेबर्स वगरा होते हैं, उनमें कौशल आ जाता है, ठीक है, तो वो कौशल के साथ में ही कोई भी कारे करते हैं, अध्योगि कि शिक्षा के अंतरगत क्या क्या आती है जैसे प्रध्योग की हो गई इंजीनिरिंग हो गई इस्थापत्य कला प्रबंधन नगर्नियोजन अनुप्रियुक्त दस्तकारी एवं कला इसके लावा खानपान प्रबंधन तता होटल मैनेजमेंट आधी ये सभी किसमें आती है य आते हैं हमारी तक्निक यानि टेक्निकल एजुकेशन में फिर से देखते क्या कहता है इसमें जैसे इंजीनिरिंग हो गया इस्थापत्य कला हो गया मैनेजमेंट हो गया नगर्नियोजन हो गया अनुप्रियुक्त दस्तकारी एवं कला हो गया इसके लावा खानपान प्रब मानव संसाधन विकास मंत्राल है M.H.R.D. यह तकनीकी सिक्षा के लिए अवरिसना तक यानि ग्रेजुएशन लेवल के और पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल के और इसके लावा रिसर्च से संबंदी जो भी कारे करा में इनके आवश्यक्ताओं के पूरती करता है टेकनोलोज विक्सित प्रद्योग की सिक्षा दी जाती है महां पर लेवर्स को डिक है जिससे की वह जादा से जादा वरक कर पाते हैं अच्छे कोशल के साथ में अपना कारे कर पाते हैं, जिसके पर परेणाम सब्रूप अच्छी आये होती है और उचिस्थिति के कारण भारतिया जाए वो काफी जादा विक्सित हो जाएगा अभियांत्रिक एवं तकनीकी महा विध्यालों में प्रवेश के लिए भीड इसी तथ्या की घूतक है आज के टाइम में क्या हो रहा है आजकल जो विध्यारते वो तकनीकी एजुकेशन ही प्राप्त करना चाहते हैं आपने दे रही है जैसे मैनेजमेंट हो गया जैसे यह एम्बे वगरा के कोर्स हो गया तो यह भी युवावगों बहुत जादा अच्छे अवसर प्रदान कर रही है इसके अलावा जैसे विश्व में आर्थिक उदारीकरन बढ़ रहा है ठीक है उसी हिसाब से उपभोगता वस्त है कि रास्ट्य और अंतरास्ट्य प्रसार के कारण व्यापारिक संस्थानों उध्योग और कार्यालों में प्रबंद के विश्व की मांग में काफी तीरता आ गई है जैसे जैसे विश्व बहुत ज़्यादा उदारीकरन की जो नीति अपना लिए पूरे विश्व ने तो जो पूरा वर्ड है वो ग्लोबलाइजेशन में चेंज हो गया एक भूमंडली करन का जो दौर आ गया इससे क्या हो गया जो विभिन देशों में विभिन जगों पर जो ये कौशल है विभिन विश्व बढ़ गई है इनकी मांग में तीरता आ गई है इन्हें क्या मिलता फ भारते समाज के लिए एक विशिष्ट संस्तर बना रहा है तो यह विशेशक क्या करें हमारे भारते समाज को विक्सित बनाने में महत्पुन भूमी का निभा रहा है इसी प्रकार इलेक्ट्रोनिक्स और संचार प्रद्ध्यों के लिए अभिनव छेत रहे हैं आज की टाइ कि हमारे भारत में उसका इतिहास क्या रहा था तकनीकी सिक्षा के बैक्ग्राउंड क्या रहा था हम पाते हैं कि वास्तव में देश में तकनीकी सिक्षा का विकास मुख्यता अपने वेशिक सासनकाल में प्रारंब हुआ था जह हम उपने वेश थे ठीक है हमारे उपर दू अंग्रेज़ों का ये नहीं था कि हम भारत को विक्षित बनाएंगे भारत को अच्छा करेंगे ये उनका कोई मकसद नहीं था उनका सिर्फ मकसद इसके लाबब सेना नोसेना और विभाग के लिए ऐसे तकनीकी विदों की आवशकता थी कि वहां पर रखर कर सके खिए हैं वजह ये थी उनको तक्नीकी सिक्षा भारत में लाने की चूकि उस समय इंग्लेंट से आने वाले तक्नीकी विद काफी महंगे पड़ते थी जब उन्हें वहां से अपने जो टैक्नीशियन्स थे वो इंग्लेंट से बुलाने पड़ते थे वो काफी महंगे पड़ते थे इसलिए अनुगे जोनने चाहा कि भारत में ही इनको तयार कर दिया जाए इसलिए अंग्रेजोन ने भारत में ही तक्निकी विद्र तयार कनने की योजना बनाई इसी वज़े से देश में कैई अभियांत्री की महाविध्यालों की स्थापना की गई तो इंजीनिरिंग से संबंदित का जो महाविद्याला है कई कॉलीजों की स्थापना की गई इसी करम में अंग्रेजों ने सबसे पहले कलकत्ता और मुंबई में याद रखना आप 1842 में मदरास के गुइंडी में पहला औध्योगे की स्कूल प्रारम किया गया ठीक है तो इस प्रकार से एक स्कूल 1854 में पूना में में प्रारम किया गया इसी तरह का ऐसे ही टेकनोलोजी का स्कूल जो है वो पूना में भी 1854 में प्रारम किया गया और सबसे महत्पुन चीज यह है कि बिर्टिश शासनकाल के में जो पहला अभियांत्री की यानि पहला इंजिनिरिंग कॉलीज है वो 1847 में रूड़की में खोला गया 1847 में वो रूड़की में खोला गया ठीक है तो यह कई बार एक्जाम में पूछा भी गया है और यह भारत का जो पहला इंजिनिरिंग कॉलीज है जो की भारत में इस्थापित है ठीक है इसके बाद तीनो प्रेसिडेंसियों में वर्स 1856 में अभियांत्री की महाविद्यालों की स्थापना की गई अभियांत्री की का मतलब होता है इंजिनिरिंग ठीक है तो उसके बाद जो तीनो प्रेसिडेंसियों थी उनमें 1856 में इंजिनिरिंग कॉलीज की स्थापना की गई बंगाल में 1856 में कलकत्ता कॉलेज ओफ सिव दो यह ऐं 1856 में खुला गया था। यह महाविध्याला कल्कत्त्त विश्विध्याला से मानता प्राप्त पहें जो प्राबन गी थी इसके बाद 1858 में पूना मैं एक और अभियानत्री की यानी इंजिनिर कॉलेज शुरू किया गया जो की मुंबई विश्विध्याला से संबंद दी तर किस से ये विश्विध्याला से सम्बंद था उस समय पस्च्मी भारत का एक मात्र अभियांत्री की महाविध्याला था तो उस टाइम पे जो उप पर शाषणकाल में मदरास presidency में भी इसी परकार के एक अभियांत्री की महा उधा ले प्रारंब के आगई है जिस परकार से बंबै विष्र विद्धया ले था पुनविष्व विद्धया ले ठीक है तो इसी परकार से मदरास presidency में भी 1858 में एक engineering college हो लगया ठीक है उपन किया गया इस समय तक प्रारंब लगभग अभियांतरी की college में civil engineering का ही course पढ़ा जाता है स्टार्टिंग में क्या था इन college में engineering college में किवाल civil engineering का जो course है वही पढ़ा जाता था लेकिन बाद में 1887 में बंबई में विक्टोरिय जुबली तकनी की संस्थान की स्थापना की गई ठीक है इसका उद्देश था इलेक्ट्रोनिक मेकानिकल एंड टेक्स्टाइल छेतर के प्रिसिक्षकों को प्रिसिक्षन देना जो भी जो स्टुडेंट्स इनमें जो ट्रेनिंग चाहते हैं उनको ट्रेनिंग प्रदान करना 1915 में बैंगलॉर इस्थित भारती विज्यान संस्थान में इलेक्ट्रोनिक इंजिनेरिंग कोर्स प्रारंब किया गया कोशन बन सकता कि बैंगलॉर इस्थित जो भारती विज्यान संस् में रास्टे सिक्षा परिसद का गठन किया ठीक है कब क्या ये बंगाल में स्वेदेशी आंदोलन के नेताउने ये क्या था 1907 में और क्या था ये रास्टे सिक्षा परिसद तो रास्टे सिक्षपरिसद की क्या मांगती इसकी मांग थी की बंगाल में एक रास्टे विश्विध्याला खोला जाए ठीक है कैसे विश्विध्याला खोला जाए रास्टे विश्विध्याला वैसे यहां उस समय इंजिनेरिंग के कई संस्थन प्रारम हुए थे लेकिन जादपूर कॉलिज को छोड़कर धीरे-धीरे सबी बंद हो गए थे क्या था उस टाइम पे बहुत सार इंजिनिरिंग कॉलिज भी यहां पे शुरू कर दिये गए थे अब आगे हैं इसके बाद 1915 में सर थॉमस की अध्यक्स्ता में भारतिया अध्योगिक आयोग का गठन किया गया तो उसने अपनी अनुसंसाओं में कहा कि अभी भारत में इनजिनिरिंग का कोर्स प्रारं करने के आवश्रक्ता नहीं है तो इसलिए उन्होंने मतलब उसको मना किया था कि अभी इसकी जुरत नहीं है यहां पर अभी जो इलेक्ट्रोनिक उद्ध्यों के वो स्थाबित नहीं हुए हैं तथा इससे सम्मधिक छोटे-मोटे काम मेकैनिक ही कर लेते हैं जो भी मेकैनिक है अगर कभी जुरत पड़े तो वही इनमें कर लेंगे इसलिए इसको अलग से कोई कोर्स कर चलाने की कोई आफशकता नहीं है य कौन सा विश्विध्याले जहां पर मेकैनिकल इंजिनेरिंग का कोर्स आरंब किया गये सबसे पहले तो वह में बनारस से विश्विध्यालों में पहली बार में कैनिकल sortir कोह कोर्स सरो किया गया इटें इसके लगवग 15 वर्षों के बाद 18 1931 में सिंबपुर में सिंबफ में उसके बाद में 1931 से 32 में बंगाल इंजिनिरिंग कॉलेज की स्थापना की गई यहां मैकेनिकल एवं इलेक्ट्रोनिक इंजिनिरिंग का कोर्स चला जाता था कैसा था यहां पर सिप्पूर में जो बंगाल इंजिनिरिंग कॉलेज था उसमें किस प्रकार के कोर्स चला जा । कालीज की स्थापना तेजी से होने लगी। और यहां पर क्या है हमारे यहां पर जो इंजिनेरिंग की सिक्षा भी उसमें भी जो बढ़ोतरी होने लगी तथा तकनीक एवं पेसरवर सिक्षा का तीरता से विकास होने लगा आज कमोबेश देश में प्रयाप्त इंजिनेरिंग एवं तकनीकी कॉलिज वे सोध संस्थान आज आप देखते होंगे कि हमारे देश में बहुत सारे ही जो इंजिनेरिंग और तक्निकी कॉलीज और सोध संस्थान है जिनके सरकारी एवम नीजी दोनों छेतरों के संस्थान सामिल है ठीक है अलग गौर्मेंट भी है कुछ जो प्राइवेट इंस्टिटूट भी है तो इ क्या है अच्छा उत्तम भला सच्चा मित्र और संग्या के रूप में कल्यान हित लाव भलाई इत्यादिस है यानि कि अगर हम विशेशन के रूप में देखे इसका क्या अर्थ है तो वह हो जाएगा अच्छा उत्तम भला सच्चा मित्र और अगर हम संग्या के रूप में तो संग्या के रूप में जो अर्थ है वो हो जाएगा कल्यान हित भाव हित लाभ इत्यादी ठीक है भलाई ओके तो अत्य सामाने अर्थों में वह शाषन जो उत्तम हो क्या वह शाषन जो उत्तम हो जनहीत एवं भलाई का कार्य करे यानि कि वो शाषन जो की बहुत अच्छा करो उत्तमांती हो जंता हो और वो जंता की भलाई के लिए कारे करें वो क्या कहलाता है सुसासन नांगी governance तो वर्तमान में शाषन को सुशाषन के रूप में किसे शाषन को सुशाषन के रूप में परिवर्टित करने पर बल दिया जा रहा है जिसके लिए हम ICT का यूज कर रहे हैं सुशाषन सब्द का प्रियोग विश्व बैंक द्वारा इसके द्वारा ही लोग प्रियोग बनाया गया सुशाषन को यानि गवर्नेंस को विश्व बैंक यानि वर्ड बैंक के द्वारा इसे लोग तो इसमें शासन इनके अनुसार जो सिंपल का मतलब होता है सासन जो सरल होना चाहिए और सासन में आपचारिक और जटिल पिर क्या है नहीं होनी चाहिए यानि कि ऐसे कठोर नहीं होना चाहिए और ऐसा नहीं कि हमेशा इसमें पूरी करते रहें तो इस तरह किमनी होनी चाहिए वो सिर्फ एक सासन सरल होना चाहिए ताकि आम जनता को भी उसके बारे में पता रहे सासन का उद्देश परिणामर्जित करना है क्या करना उद्देश इसका मुख्या परिणामर्जित करना इसमें प्रिकरिया पर बल देना नहीं होता ठीक है प्रिकरिया चाहे जो भी हो लेकिन परिणाम अच्छे होने जाहिए तो यह होता ये simple का मतलब ठीक है next आता M4 moral moral अर्थात साशन में भाग लेने वाले जो भी पदाधिकारियां है वो नेतिक होने चाहिए ठीक है उनका जो दाइत्व है वो नेतिक होना चाहिए कि वे आम जनता के लिए सुलब रहे तथा उनकी मानदारी से सेवा करे कि जो भी अधिकारी है वो आसानी से जनता को मतलब अगर जनता जाए तो उनको मिल जाए और वो अपनी उन्हें जो जनता है वो अपनी परेशानी अपनी जरूरते उनको बताए और वो इमानदारी से उनके कारिये करे इमानदारी से उनकी शिवा करे नेक्स्ट होता ए यानि accountable क्या है accountable इसका मतलब होता अर्थात शाषन आम जर्णता के प्रति उत्तरदाई होनी चाहिए बनला जो शाषन का मुख्य कारे होता है वो होता है जनता की जो भी जरूरते हैं उनको ध्यान में रखकर कोई भी योजनाई बनाना और उनके प्रति वह पूरी तरस उत्तरदाई होनी चाहिए नेक्स्ट आपका आर आर फोर होता responsible क्या आर फोर होता responsible तो अर्थात शाषन आम लोगों के प्रति अनुक्रियाशील होना चाहिए जो ये शाषन है वो लोगों के लिए ही कारे करे हमेशा क्या है वो लोगों के हित में ही कारे करे उस से responsible होना चाहिए उसे लोगों के प्रती ही जिम्मेदार होना चाहिए तो यह हो गया आर से responsible का अर्थ अब next देखते क्या है T T4 होता transparent क्या है transparent साशन में गोपनियता को दूर करके पारदर्शीता का निर्मान होना चाहिए कैसी होनी जो जो साशन पद्धिती है वो होनी चाहिए पारदर्शी यानि उसमें साशन में कुछ भी गोपनियता नहीं होना चाहिए बलकि जन्ता को पता होना चाहिए कि हमारी सरकार कौन-कौन से योजनाई हमारे लिए बना रही है ताकि पृतिये एक व्यक्ति उन से लाव लेकर अपना विकास कर सके साशन द्वारा संचालित सभी कारिय एवं निर्न आम जन्ता के समक्ष प्रस्तुत होने चाहिए कि कौन-कौन से सरकार कारे कर रही है और कौन से कोई निर्न लिया गया डिसीजन लिया गया वो सभी वो जन्ता के सामने होने चाहिए अब देखते सुशाशन के निमलिखित आयम हैं क्या क्या आयाम है सुछासन के आइए देखते आं कि सबसे पहले मैं प्रशाशनिक यानि टर्टरदाई होना चाहिए can के उटरदाई पादरसी होना चाहिए औनुकिया सीलता होना चाय ये सह भागी ता भुनि चाहिए उसमें न्याय पूरह ना चाहिए कुषल आम स्थासन प्रभभर सासन इस्थापित यह यह होता है सुषाषन का जो प्रशाषनिक आयम है इसमें विये सामिल होते हैं तो इसमें क्या-क्या है पार्दर्सिता अनुक्रिया सीलता सह भागिता न्याय पूर्ण होना चाहिए और जो सहमती होती है वो वो सभी पर आधारित होने हैं, सभी की सहमती पर वो कार्य आधारित होना चाहिए, उसमें विदी का विसासन होना चाहिए, त्वेरित वे प्रभाविसासन विस्थापित होना चाहिए, तो ये सबी चीज़ें किसके अंदर गताते, प्रसासनिक आयम के अंदर गताते, नेक्स उसके लिए कानून आवश्यक है, यह नि एक जो बड़े-बड़े घराने हैं, कॉर्परेट घराने, उनके उपर कोई नियंतरन नहों सरकार का नहीं, उनके उपर भी बहुत जादा नियंतरन होना चाहिए, साथ ही उनका सामाजिक उत्तरदायत भी निर्धारित होना चाहिए कि क्या-क्या उनके सोसल जो रिस्पोंसिविल्टे वो क्या-क्या है, यह सभी उनको पता होनी चाहिए, सरकार एवं निजी उद्धमों की भागिदारी को बहतर बनाना चाहिए, कि जो सरकार है और निजी उद्धम है, उनकी आपस में क्या भागिदारी है, तो ठीक है, इस प्रितिस्पर्दा होनी चाहिए एक healthy competition होना चाहिए उनके बीच में corporate घरानों के द्वारा समाज से जो लाब प्राप्त किया जा रहा है उनका एक अंस समाज की भलाई के लिए भी प्र्यूक्त होना चाहिए जो भी companies वगेरा जो भी लाब कमारी profit कमारी है उसका कुछ न कुछ एक अंस खम एक अंस भी वह समाज के लिए वह होना चाहिए समाज की भलाई के लिए वह होना चाहिए नेक्स्ट आता सामाजिक आया सुशाशन का भी प्राय केवल प्रसासनिक कुसलता एवं दक्षता का निर्मान करना ही नहीं बलकि इसका सामाजिक पहलो भी अत्तधिक महत्पून है ये नहीं है कि सिर्फ प्रसासनिक कुसलता और ये हाँ दक्षता का ही निर्मान हो गया बलकि इसका जो सामाजिक पहलो भी बहुत जादा महत्पूर्ण है किसी अभावग्रस्त समाज में सुशाशन की कल्पना संभव नहीं है कि मान के चलिए वहां की जन्ता तो भूकी मर गई है वहां पे जो बिरोजगारी फैली तो वह समाज कैसे विकास कर पाएगा तो इसी तरह से यह बताए गया इसके में कि ज चाहिए कि अच्छे साशन के लिए अंदर क्या होना चाहिए एक तो व्यक्ति की सभी मूलभूत सुईधाय जो है उन्हें प्राप्थ होनी चाहिए और कोई गरीब ना हो लोगों के बीच में जो विसमता ना हो और कुपोशन ना हो यह सभी चीजों को सरकार को सभी चीजो अच्छा करे ठीक है तो इसके लिए कुछ ना कुछ नागरिक वह भी अपनी जिम्मेदार यह निभानी होती है नागरिक समाज समाज का दूसरा रूप है क्या है नागरिक समाज समाज का दूसरा ही रूप है नागरिक समाज से अभी प्राय समाज में सामिल वे व्यक्ति जो समाज की भलाई के लिए कारे कर रहे हैं ठीक है और वे सरकार के सदसे नहीं है बलकि चाहे वो सरकार के सदसे हो या नहीं हो लेकिन जो समाज है उसकी भलाई के लिए कुछ न कुछ वर्ग कर रहे हैं और नाही वानिजेग संगठनों से सामिल है तो नागरिक समाज में कौ फिल्म कार हो गए और गेर सरकारी संगठन ठीक है यानि जो छात्र है वो भी अपने कुछ अंदर लोनों के द्वारा सरकार को बताते हैं कि क्या क्या आवश्यक्ता है समाज की उनको पूरा किया जाए मीडिया भी अपनी रिपोर्टिंग के माध्यम से जो समाज का सही चेहरा है वो सरकार को दिखाती है इसके अलावा फिल्म कार यानि जो डारेक्टर्स वगेरा होते हैं जो फिल्मेकर्स होते हैं वो भी अपनी फिल्मों के माध्यम से समाज की कुछ समाजिक ब्राइयों को उठाकर उन्मुद्दों को उठाकर उन पर फिल्म बनाते जिससे की लोग नागरिक समाज कि अभी है विश्व बैंक ने सुशाशन के तीन विशिस्ट पहलों की पहचानी के यानि जो वर्ल बैंक है उसने कौन-कौन से सुशाशन क्या होने चाहिए उसके तीन पहलों की पहचान के पहले क्या है सबसे फर्स्ट है राजनीति का सभरूप, ठीक है यानि जो राजनीति विवसथा है उसका सभरूप कैसा होना चाहिए है संसदात्मक होना यह प不到 और सामाजिक संसाधनो के पुरबंधन में शक्ति के प्रियोग संबंदे क्यिया, कि जो एक देश है, वो अपने आर्थिक और समाजिक सनसाधनों के प्रबंधन में शक्ति का किस प्रिकार से प्रियोग करता है, यह सभी चीजुस में आती है, आपका तीसरा आता है, नीतियों के निर्माण और किरियानवय के संबंद में और सामानी रूप से सरकारी कारियों को संपन करने संबंदी सरकार की छमता क्या है इसका मतलब है कि जो नीतिया है वो किस प्रकार से लोगों के लिए जो नीतिया बनती है उनका निर्मान कैसे होगा उनका क्रियान वियान यानि वो लागू कैसे होगी इन सभी के विश्या में यह बताता है सामयनी रूप से सरकारी कारेों को संपन कराने के लिए सरकार की छमत क्या है ठीक है तो मतलब सरकार किसी स्तर पर कारे करते हैं सब इसके अंतरगत आता है दर असल सुसाशन के अवधारना जीवन स्वतंतरता और खुशी प्राप्त करने के लोगों के अधिकार से जुड़ी हुई है कि जहां पर लोगों को जीवन अच्छा जीवन प्राप्त हो कि अंपनी हर बात कहने की और लोगों के भीक में खुशहाली हुए किसी भी लोकतंतर में तभी पूरा हो सकता है जब 20 अजह नहीं कर सकता सुसाशन की धारणा निश्चेही सरकार को मानव उन्मुखी जनहितकारी और विकासात्मक तथा सहभागी बनाने के लिए मार्ग प्रिशस्त करती है यानि कि जो सुसाशन की धारणा है वो सरकार को किस प्रकार का बनाती है ताकि वो जन्ता के हित में ज़्यादा से ज़्यादा कारे करें, उनके विकास के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कारे करें और उन्हें अपनी नीतियों में सहभागी बनने के लिए जो उनका मार्ग वो पृशस्त करें, ठीक हैं? तो संछेप में कहा जा सकता है कि शूशाश जिससे कि जादा से जादा लोग अपना विकास कर सकें और गरिबी उनमल उनमूलन क्या है गरिबी हटा Ν pomoorn, morte अर्थाट तन्हों क्या होना चाहिए नयाय सस्तिकरं रोजगार एवं चंता-पूर्वग सेवा-परदयन सुनिश्चित होना चाहिए सुनीश्चित अम ईता हो क नेक्स्ट देखते हैं सुशाषन के प्रमुक्तत्व कौन-कौन से हैं नेक्स्ट है आपका सुशाषन के प्रमुक्तत्व क्या-क्या है संयुक्त रास्टे संग के अनुसार सुशाषन की निमलिकित विशेशताय होती है किसके अनुसार संयुक्त रास्टे संग ने बताय था ठीक है तो सिशाषन में कौन-कौन सी सिश्थाई होती एक तो उसमें होता विधी का शाषन क्या होता है विधी का शाषन होता है सेकिन क्या होता है समानता एवं समाविशन होता है ताकि वहां के जो नागरी के उनको समान अवसर मिले और सभी अपना समाविशन कर सके नेक्स् जो मतलब महत्तपून कारिया उनमें वो पार्टिसिपेट करें कैसे उनको क्रियासील बनाए नेक्स्ट होता बहुमत यानि मत्तेक्य कि लोगों को